हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब ठीक होंगे। और मुझे पता है आप लोगों ने दिवाली एकदम मजे से मनाई होगी, कई बच्चों ने, और कई बच्चों ने एकदम पढ़ते हुए मनाई होगी, है ना। लेकिन जिन बच्चों ने दिवाली मनाने की वजह से Lectures कंप्लीट नहीं करे हैं हमारे, उनसे मेरी रिक्वेस्ट है बच्चों कि अपना लेक्चर कंप्लीट कर लीजिए जो भी आपका बैकलॉग है, है ना। हमारा लास्ट लेक्चर लॉ का सेल ऑफ गुड्स एक्ट का आया था जो अराउंड नाइन आवर्स का है, और जिन बच्चों ने अभी तक उसे नहीं देखा है मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि उसको देख लें, because वो वेटेज बहुत अच्छी कैरी करता है एग्जाम्स में, है ना। तो आप उसको बस ऑप्शन में ना छोड़ दीजिए कि भैया पांच में से तीन एक्ट कर जाते हैं, दो ऑप्शन में छोड़ जाते हैं, ऐसा बिल्कुल ना करें। एटलीस्ट एक बारी देख तो जाइए, आपको इजीली समझ आएगा, आपको इजीली समझ आ जाएगा, ठीक है। तो आज हम लोग मेरे बच्चा एक नया एक्ट स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। कौन सा एक्ट पढ़ाएंगे सर आज आप? मेरे बच्चा आज आपके सर पढ़ाएंगे the Indian partnership act 1932, ठीक है। बेसिक से पढ़ेंगे, करेक्ट, लेमन लैंग्वेज में समझेंगे और फिर उसको एडवांस लेवल तक लेके जाएंगे जितना आपके एग्जाम CA Foundation लेवल पर रेलेवेंट होता है। ओके सर, अंडरस्टूड सर। तो चलो स्टार्ट करते हैं मेरे बच्चा। पहले कुछ बेसिक्स देख लेते हैं, indian partnership act का Introduction देख लेते हैं। ये एक्ट कहां एप्लीकेबल होता है? ये एक्ट पूरे के पूरे, पूरे के पूरे इंडिया में एप्लीकेबल होता है, यानी जिस एक्ट को हम पढ़ने जा रहे हैं वो पूरे इंडिया में एप्लीकेबल होता है। और मजे की बात क्या है कि जितने भी एक्ट आपके सिलेबस में है वो सारे के सारे पूरे इंडिया में ही एप्लीकेबल होते हैं। ऐसा कोई जो स्पेसिफिक किसी स्टेट के लिए एक्ट एप्लीकेबल है वो आपके सिलेबस में है ही नहीं। ओके सर, पहली तारीख कौन सी थी जब ये एक्ट एप्लीकेबल हुआ था? That is first October 1932। Mahatma Gandhi ji का बर्थडे कब हुआ था भैया? सेकंड अक्टूबर को हुआ था। उससे एक दिन पहले देखिए एक अक्टूबर, और ईयर कौन सा? 1932। तो 1 अक्टूबर 1932 को ये जो एक्ट है indian partnership act, ये इंडिया में लागू हुआ था। तो सर क्या उससे पहले कोई पार्टनरशिप का एक्ट था ही नहीं क्या? मेरे बच्चा था, उससे पहले था। आपके प्यारे, आपके प्यारे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में ही कुछ सेक्शंस हुआ करते थे जो इस पार्टनरशिप के लॉ से डील करते थे। यानी इंडियन कॉन्ट्रैक्ट 1872 में पहले पार्टनरशिप भी इंक्लूडेड था। बट हमें लगा कि भैया जो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के प्रोविजन है वो स्ट्रांग नहीं है, वो इतने अच्छे नहीं है कि सही से बता पाए। तो 1932 में हमने क्या करा, जो इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के प्रोविजन है पार्टनरशिप से रिलेटेड उनको डिलीट कर दिया गया। रिपील कहते हैं लॉ की लैंग्वेज में उसे, रिपील कर देना, डिलीट कर दिया गया, कैंसिल कर दिया गया और 1 अक्टूबर से एक नया एक्ट लेकर आ हम गए। क्लियर है सबको? यस और नो? Yes sir. और कितने सेक्शन लेके आए हम इस एक्ट में? सेक्शन 1 से लेके सेक्शन 74। हाउएवर सारे सेक्शंस आपके सिलेबस में नहीं है, but majority of the section आप मान लीजिए आपके सिलेबस में, यानी ऑल 74 सेक्शन पढ़ाने वाला हूं क्या? नहीं, because CA foundation पे सारे 74 तो नहीं है, बट यस आप मान लीजिए 90% सेक्शन जो है वो आपके सिलेबस में है। I hope ये इंट्रो आपको क्लियर होगा, इसमें कुछ दम नहीं था। मेन चलते हैं असली मुद्दे पर। सबसे पहला क्वेश्चन जो मेरे दिल में आना चाहिए पार्टनरशिप पढ़ के, वो ये आना चाहिए कि भैया हमें पार्टनरशिप की जरूरत क्यों पड़ी। जैसे जब मैंने आपको कंपनीज एक्ट पढ़ाया था तो यही तो क्वेश्चन आया था कि कंपनीज की क्यों जरूरत पड़ी, वैसे ही आपका सवाल आना चाहिए कि सर हमें पार्टनरशिप की जरूरत क्यों पड़ी, हम क्यों पार्टनरशिप में जाकर बिजनेस करते हैं, करेक्ट। तो देखिए लेमन लैंग्वेज में समझते हैं। ये हमारी एक बहुत ही पॉपुलर गायिका है, पॉपुलर सिंगर हैं, जिनका नाम क्या है बच्चों? ढिंचैक पूजा, ढिंचैक पूजा। और ये कौन सा गाना, आप इनका गाना पसंद करते हैं कि नहीं करते हैं? इनका कौन सा गाना पॉपुलर है? एक है दिलों का शूटर है मेरा स्कूटर, दिलों का शूटर है मेरा स्कूटर, है ना। सेल्फी मैंने ले ली आज, सर पे मेरे रहता ताज। बहुत ही पॉपुलर सॉन्ग्स हैं। और कौन सा था? स्वैग वाली टोपी मेरी स्वैग वाली टोपी, है ना। तो ये बहुत ही अच्छी सिंगर है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन पता नहीं लोग इनकी कला को ना समझ नहीं पाते थे, लोग इनकी कला को समझ नहीं पाते थे। भगवान ने तो इन्हें, भगवान ने तो इन्हें बहुत टैलेंट दिया था कूट कूट के, लेकिन जब ये गाना गा रही थी, इनकी जो लोग हैं वो इनकी कला को समझ नहीं पाए थे, क्योंकि शायद ये अपने टाइम से एडवांस गाने बनाती हैं। यानी आज की पब्लिक हो सकता है उन्हें सही ना समझती हो, बट आने वाले 100 इयर्स में जब पब्लिक घूम के देखेगी तो इन गानों को कहेगी वाह लेजेंड, लेजेंड लगा देंगी भैया इनके नाम के आगे, लेजेंड ढिंचैक पूजा। ठीक है सर, इसका पार्टनरशिप से क्या लेना देना है वो बताओ। अरे बेटा आ रहा हूं, आ रहा हूं, ठीक है आ रहा हूं, चिंता मत करो। तुम तो यार गुस्सा हो जाते हो यार, लेक्चर अभी शुरू हुआ नहीं कि गुरप्रीत सर पे गुस्सा हो गए। ओके हाँ चलिए आगे चलते हैं। तो ढिंचैक पूजा की भैया कला थी, लेकिन लोग इन्हें समझ नहीं पा रहे थे, तो इन्हें लगा कि इन्हें एक ऐसे म्यूजिक बनाने वाले की जरूरत है जो, जो वर्ल्ड का बेस्ट म्यूजिक बनाता हो। अगर इन्हें एक ऐसा पर्सन मिल गया जो वर्ल्ड का बेस्ट म्यूजिक क्रिएट करता हो, तो लोग ढिंचैक पूजा के गानों को भी पसंद करने लग जाएंगे। ऐसा ढिंचैक पूजा को लगा, ऐसा ढिंचैक पूजा को लगा। तो ये कहां गई? ढिंचैक पूजा जी गई हमारे great A R Rahman sir के पास, जो बहुत ही अच्छा संगीत बनाते हैं। ढिंचैक पूजा ने कहा, क्या कहा देखो, ढिंचैक पूजा ने कहा, कहा will you be my partner, ऐसा पूछा, will you be my partner. ठीक है, अब आपको पहले तो ये देख लें, ये लाइफ पार्टनर की बात हो रही है या बिजनेस पार्टनर की बात हो रही है। मेरे बच्चे, जब भी हम Partnership Act में बात करेंगे तो हम बिजनेस पार्टनर की बात करेंगे। आपके सर आपको बिजनेस पार्टनर्स के बारे में सिखाएंगे, लाइफ पार्टनर को सेलेक्ट करना आप मुझसे ज्यादा बेहतर जानते होंगे। ठीक है, so will you be my partner, ऐसा पूछा। क्यों, क्यों पूछा ढिंचैक जी ने, क्यों पूछा, क्या आप जानते हैं? क्योंकि उन्हें ए आर रहमान साहब की जरूरत थी, क्योंकि उन्हें पता है जैसे ही इनकी सॉन्ग्स पे, जैसे ही इनके जो बोल होंगे उन पे इनका म्यूजिक लगेगा तो वो गाना अपने आप हिट हो जाएगा, वो गाना अपने आप हिट हो जाएगा। तो इन्होंने क्या कहा, आ हा हा हा, इन्होंने कहा यस डीपी, डीपी मतलब ढिंचैक पूजा, यस ढिंचैक पूजा। अब देखिएगा, तुम्हें पुरानी बातों पे वापस ले जाता हूं। इसको बोलते हैं ऑफर और इसको बोलते हैं एक्सेप्टेंस। और क्या ये लीगली इन्फोर्सेबल होता है? The answer is yes. क्या ये लीगली इन्फोर्सेबल है? यानी यहां पे भी पार्टनरशिप भी, ये जो आपस में पार्टनर बन रहे हैं गाने गाने के लिए, ये भी एक कॉन्ट्रैक्ट है। इसीलिए पहले indian partnership act भी जो प्रोविजन थे वो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में ही थे, because partnership is also a special type of contract. ठीक है, अच्छा वापस आते हैं अपने सवाल पे कि हम पार्टनरशिप में क्यों जाते हैं। बताइए, डीपीजी जो हैं वो ए आर रहमान सर के पास क्यों गई? Because उन्हें लगा कि उन्हें उनकी जरूरत है, है ना। So there is some need of other person, यानी वो अकेले ये सब नहीं कर सकती, वो अकेले ये सब नहीं कर सकती। देखो मान लो ये ए है और ये बी है, ठीक है, ए है और बी है। ए और बी आप जानते हैं इंसान परफेक्ट नहीं होता, A is not perfect because कोई भी ह्यूमन परफेक्ट नहीं होता। इसमें कुछ अच्छी बातें होंगी और कुछ गलत बातें होंगी। और बी भी मेरे बच्चा is Not perfect. तो जब दोनों ही परफेक्ट नहीं हैं, जब दोनों ही परफेक्ट नहीं हैं, आप लोग मुझे बताएंगे अगर ये दोनों एक दूसरे की खामियों को दूर कर देंगे तो क्या होगा, ये दोनों पार्टनर बनने की कोशिश करेंगे। देखिए आगे, जैसे ये इसको मिला और ये इसको मिला, देखो मुलाकात हो गई इन दोनों की और दोनों ने क्या कर ली मेरे बच्चा, पार्टनरशिप कर ली। और यही सेम फोटो आपके स्टडी मटेरियल में भी बनी हुई है, यही सेम फोटो, बस उन्होंने ये फोटो बताई, मैंने पीछे की स्टोरी भी आपको बता दी। ओके सर, हाँ, तो नॉर्मली एक जो पर्सन होता है वो पार्टनरशिप में दूसरे पर्सन के लिए इसलिए जाता है expertise of the other person, यानी मेरे अंदर तो स्किल्स हैं लेकिन मुझे एक ऐसे बंदे की जरूरत है जो सामने वाले के पास, जो मुझे जरूरत है वो सामने वाले के पास स्किल्स है। मान लिया, एग्जांपल लेता हूं, मैं यहां पे आपको लेक्चर पढ़ा रहा हूं, टीचिंग कर रहा हूं, ठीक है, मुझे पढ़ाना आता है, मैं जानता हूं कैसे पढ़ाना है बच्चों को, क्या बताना है, सब मुझे पता है, ठीक है, क्योंकि टीचर भी कभी स्टूडेंट था, क्योंकि टीचर भी कभी स्टूडेंट था, इसलिए मुझे पता है भैया बच्चे को क्या जरूरत है, कहां समझ आता है, कहां समझ नहीं आता है, कहां वो रट्टा मारने की कोशिश करता है, है ना। लेकिन इस लेक्चर को रिकॉर्ड करने के लिए मुझे एक अच्छा कैमरामैन चाहिए भैया, एक ऐसा कैमरामैन जो जब चाहे जूम कर दे, जब चाहे सही पकड़े, एक अच्छा बंदा चाहिए जो इन सब चीजों को, टेक्निकल चीजों को मैनेज कर सके। तो मैं क्या करूंगा, अब या तो मैं ही कैम, अब बताओ मैं यहां पढ़ाऊं या कैमरा पकड़ूं, मैं यहां पढ़ाऊं या कैमरा पकड़ूं, तो भाई हम क्या करेंगे, हम तो पढ़ाने पे ध्यान देंगे ना, बिकॉज हमारा मेन टैलेंट क्या है भैया, हमारा मेन टैलेंट है टीचिंग। जिस बंदे का टैलेंट होगा आ, आ, क्या कहते हैं, वीडियो एडिटिंग, कैमरा को सही से एकदम अच्छे से करना कि गुरप्रीत सर हीरो लगे भाई साहब वीडियो में, है ना, तो हम उस बंदे के साथ क्या करेंगे, पार्टनरशिप करेंगे। इसीलिए हम सामने वाले पर्सन की एक्सपर्टाइज की वजह से उससे क्या करते हैं, पार्टनरशिप में जाते हैं, क्योंकि मुझे पता है मैं अकेला वो काम नहीं कर पाऊंगा। दूसरा कारण क्या हो सकता है, सामने वाले के पास कुछ रिसोर्सेज हो सकते हैं जो मेरे पास नहीं है। मेरे को मान लीजिए, मेरे को एक, आओ एक एग्जांपल लेते हैं तो और बेहतर समझोगे, ठीक है। ये आपके गुरप्रीत भैया हैं, ठीक है, गुरप्रीत भैया, और यहां एक भैया हैं श्याम भैया। गुरप्रीत भैया और श्याम भैया, ठीक है। गुरप्रीत भैया का बचपन से एक सपना था, बचपन से एक ड्रीम था कि वो क्या करना चाहते थे, वो अपने समोसे की शॉप खोलना चाहते थे, अपने हाथों से बनाए हुए समोसे लोगों को बेचना चाहते थे। तो मेरा बचपन से बच्चों एक ड्रीम था कि भैया मैं एक समोसे की दुकान खोलूं, या समोसे की दुकान नहीं एक स्टॉल खोलूं जहां पे मैं अपने हाथों से बनाए हुए गर्मा गर्म समोसे अपने प्यारे कस्टमर्स को बेच सकूं, अपने प्यारे कस्टमर्स को बेच सकूं।
लेकिन गुरप्रीत सर के पास समोसे बनाने का बहुत बढ़िया उम्दा टैलेंट था, बहुत बढ़िया समोसे बनाते थे। लेकिन मेरे बच्चा गुरप्रीत सर के पास पता है क्या नहीं था? गुरप्रीत सर के पास ना दुकान थी, ना दुकान को खरीदने के लिए पैसा था। गुरप्रीत सर के पास दोनों ही नहीं था। और जब मैं बैंक जाता था तो बैंक में मुझे कोई लोन नहीं देता था, कहता था हम तुम्हें किस बात पे लोन दे दें। मैं कहता था समोसे की दुकान खोलूंगा, करोड़ों रुपए कमाऊंगा, तुम्हें थोड़ा सा इंटरेस्ट भी दे दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है भाई साहब, करोड़ों वाला बिजनेस करूंगा, समोसे वर्ल्ड फेमस समोसे बनेंगे मेरे। श्याम भैया, श्याम भैया को मैं अच्छे से जानता था। श्याम भैया एक अमीर पार्टी हैं, श्याम भैया एक अमीर पार्टी हैं। तो गुरप्रीत भैया ने श्याम भैया को कहा कि मेरा ड्रीम है समोसे वाला खोलना। तो श्याम भैया ने पता है क्या कहा? श्याम भैया ने कहा देख गुरप्रीत, मुझे ये तो नहीं पता समोसे कैसे बनते, मुझे ये तो नहीं पता, लेकिन मुझे तेरे ऊपर भरोसा है कि तू ये कर सकता है। तो ऐसा करते हैं, मैं कैपिटल ले आता हूं, मैं शॉप ले आता हूं, जो भी चीजें लगेंगी, शॉप, फर्नीचर, करेक्ट, और यूटेंसिल्स बनाने के लिए, ये सब चीजें जो समोसे की दुकान में लगने वाली हैं वो मैं लेके आता हूं। गुरप्रीत तू क्या ले, तू अपना समोसे बनाने का टैलेंट लेके आ, तू अपने समोसे बनाने का टैलेंट लेके आ। यानी श्याम भैया की जो कमजोरी थी कि उन्हें समोसे नहीं बनाने आते थे, और गुरप्रीत भैया की कमजोरी थी कि उनके पास पैसा नहीं था, तो दोनों ने एक दूसरे की कमजोरी। अब गुरप्रीत सर ने उनके साथ, श्याम के साथ क्यों पार्टनरशिप करी है? Because I want the resources of Shyam भाई, because I want the resources of Shyam भाई। अगर श्याम भाई के पास जो रिसोर्सेज है मैं उन्हें यूज करना चाहता हूं, ठीक है। तो रिसोर्सेज के लिए श्याम भाई ने गुरप्रीत भाई से क्यों करी है? Because of his skills and experience, because मेरे अंदर जो स्किल्स थी इसलिए उसने हमारे साथ पार्टनरशिप करी। वो अगर खुद समोसे बनाने चाहता तो समोसे की जगह कुछ और ही बन जाता है ना। उन्हें तो ये भी नहीं पता समोसे में आलू डलते हैं कि कुछ और डलता है, श्याम भाई को इतना भी मालूम नहीं था, है ना। ओके, अमीर बंदा है ना, समोसे कभी खाए नहीं, हमेशा जाया करते थे मैकडोनल्ड्स वगैरह, तो पता नहीं चला, लेकिन इन्हें पता है कि भाई जीवन में जो है गुरप्रीत सर कर सकते हैं। क्या ये बात क्लियर हो गई? Yes sir. नेक्स्ट पॉइंट आता है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज शेयर हो जाती हैं और रिस्क टेकिंग एपेटाइट, यानी जो रिस्क टेकिंग थी, अगर एक बंदा अकेला जाता है, अकेला बिजनेस, आप जानते हैं कि बिजनेस रिस्की होता है, बिजनेस में रिस्क होता है तभी तो उसमें प्रॉफिट्स भी कमा पाते हो, क्योंकि रिस्क है कि कल को हो सकता है डूब जाए। तो लॉ कहता है जब लोग साथ में मिलकर बिजनेस करते हैं एज अ पार्टनर, तो जो रिस्क होता है वो भी बट जाता है। जो रिस्क होता है बिजनेस के फेल होने का वो सारा एक ही बंदे के ऊपर नहीं रहता है, वो भी अमंग्स the persons but जाता है, वो भी अमंग्स the person but जाता है, और रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी बढ़ जाती है कि भाई ये काम तू करेगा, ये काम मैं करूंगा। इसीलिए मेरे बच्चा लोग पार्टनरशिप में जाते हैं, इसीलिए मेरे बच्चा लोग पार्टनरशिप में जाते हैं। I hope आपको ये पॉइंट्स क्लियर हो गए होंगे। ये बेसिक्स था, बेसिक्स था, not as such mentioned in your books, but you, I think you should know.
अब आता है सबसे पहला सेक्शन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं, सेक्शन 4। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, ठीक है, एक बात बताना चाहता हूं। पार्टनरशिप में ना, ध्यान से समझना, बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। पार्टनरशिप एक्ट में ना दो टाइप के प्रोविजंस हैं, दो टाइप के प्रोविजंस हैं, ठीक है, नॉट सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट और दूसरा है सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है। सर इसका मतलब क्या है मेरे बच्चा? लॉ में पार्टनरशिप एक्ट में दो बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है। कुछ सेक्शन में वो लिखता है सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट और कुछ सेक्शन में वो सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट नहीं लिखता है। इसका क्या मतलब है? सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट का मतलब फील करिएगा, आपको सिखाया गया होगा पार्टनरशिप में, आपने जब पार्टनरशिप के अकाउंट्स पढ़े होंगे तो आपने एक चीज सीखी होगी, आज लॉ में भी सीखेंगे हम, लेकिन उसमें हमने ये चीज सीखी है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितनी होगी, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कितनी होगी, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। तो इसमें लॉ पता क्या बोलता है, आपका indian partnership act पता क्या बोलता है, इक्वल होगी। क्या होगी मेरे बच्चा? प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इक्वल होगी। दो पार्टनर होंगे दो में इक्वल होगी, तीन पार्टनर होगी तीन में इक्वल बटेगी, जितना भी है इक्वल होगी। लेकिन अगर डीड में कुछ और मेंशन है तो वो एप्लीकेबल होगी। यानी लॉ तो कहता है इक्वल है, बट अगर डीड में कुछ और मेंशन है तो वो है। इसका मतलब है कि कॉन्ट्रैक्ट जो पार्टनर्स के बीच में एग्रीमेंट हुआ है वो इस लॉ के प्रोविजन को ओवरराइड कर सकते हैं, वो इस लॉ के प्रोविजन को ओवरराइड कर सकते हैं। यानी लॉ में लिखा है प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो इक्वल है but it is subject to contract, मतलब कि कॉन्ट्रैक्ट में अगर इक्वल के अलावा कोई और रेशियो भी लिखी होगी तो वो ओवरराइड कर जाएगी। आपको यह बड़ा ध्यान रखना है पार्टनरशिप में। क्यों? क्योंकि जो सेक्शन सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट है ना, वो अगर पार्टनर ने कुछ और एग्री कर लिया तो वो ओवरराइड हो जाते हैं, फिर वो चलता है जो पार्टनर्स ने एग्री करा है, ना कि जो एक्ट में लिखा हुआ है। लेकिन जो मेरे बच्चा नॉट सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट है, मतलब यहां पे एक्ट में लिखा नहीं होगी ये लाइन, बट क्योंकि उसमें ये सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट वाला पॉइंट नहीं लिखा होगा, तो यानी वो चीजें कॉन्ट्रैक्ट करने के बाद भी चेंज नहीं हो सकती। यानी अगर पार्टनर्स ने कुछ और एग्री भी किया तो भी वो लॉ को ओवरराइड नहीं कर सकते। यानी इस केस में लॉ ओवरराइड हो जाता है जो भी पार्टनर्स ने एग्री करा, और इस केस में लॉ ओवरराइड नहीं होता है। धीरे धीरे हम आगे जाएंगे तो आपको और बेहतर से ये बात समझ आएगी, बट अभी के लिए मुझे लगा कि आपको पहले ही ये बात पता होनी चाहिए ताकि बाद में आप कंफ्यूज ना हो, बाद में आप कंफ्यूज ना हो, बिकॉज केस स्टडीज पे बड़ी प्यारी बन सकती है अगर इंस्टीट्यूट चाहे। इंस्टीट्यूट एक प्रोविजन ऐसा दे सकता है कि पार्टनर्स ने ये एग्री करा है, आप बताओ क्या एप्लीकेबल होगा, लॉ एप्लीकेबल होगा या जो पार्टनर्स ने एग्री करा है, तो आपको ये याद करना पड़ेगा कहीं वो सेक्शन सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट वाला तो नहीं है, ठीक है। ओके सर, चलिए वापस चलते हैं, इंपॉर्टेंट बात पे चलते हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट बात पे चलते हैं। सेक्शन 4 को मैं रीड करके बताता हूं, एक एक वर्ड का आज हम मतलब दिल से समझेंगे, ठीक है। सेक्शन 4 बोलता है पार्टनरशिप क्या है, what is partnership? Partnership is the relation. सबसे पहला वर्ड उसने क्या बताया, पार्टनरशिप एक रिलेशन है, ठीक है, ओके। किनके बीच की रिलेशन है? बिटवीन पर्सन लिखा हुआ है या पर्सन लिखा हुआ है? पर्सन्स लिखा हुआ है, यानी इंप्लाइड है दो या दो से ज्यादा, हाँ या ना? यस सर। डेफिनेशन में ही पर्सन्स वर्ड यूज हुआ है, जिन्होंने एग्री करा हो। एग्री मतलब एग्रीमेंट आ गया आपका, एग्री मतलब क्या आ गया मेरे बच्चा? एग्रीमेंट आ गया कि उन पर्सन्स के बीच में क्या होना चाहिए, एग्रीमेंट होना चाहिए। अब एग्रीमेंट आप जानते हैं कहां से, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में मैंने आपको सिखाया था एग्रीमेंट क्या होता है। टू शेयर द प्रॉफिट, क्या शेयर करना है? नेक्स्ट पॉइंट क्या आया? Sharing of profit. Next point क्या आया? शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट। किस चीज के? बिजनेस के, बिजनेस के, यानी बिजनेस होना भी जरूरी है पार्टनरशिप के लिए। और नेक्स्ट पॉइंट आया कैरिड ऑन बाय ऑल और any one of them acting for all. तो अगर मेरे बच्चा मैं पार्टनरशिप को पार्ट्स में बांट दूं तो देखो पांच पार्ट निकल के आएंगे। पहला क्या था भैया, एक तो ये टू और मोर पर्सन होने चाहिए। पहली बात जो डेफिनेशन, एक एक पॉइंट को समझेंगे, मैं पांच पॉइंट्स लिख रहा हूं। टू और मोर पर्सन होने चाहिए, ठीक है। जो एग्री करे, जो एग्री करे मतलब क्या होना चाहिए, एग्रीमेंट होना चाहिए, एग्रीमेंट होना चाहिए, इसको भी समझेंगे। और बिजनेस का प्रॉफिट शेयर होना चाहिए, यानी क्या होना चाहिए, पहले तो बिजनेस होना चाहिए और बिजनेस का क्या होना चाहिए, शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट होनी चाहिए, शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट होनी चाहिए। और लास्ट पॉइंट क्या था जो कि हमें डिटेल में समझना पड़ेगा, जो कि बच्चों को बिल्कुल समझ नहीं आता है, that is carried on by all और any one of any any of them acting for all. Last point क्या आया, कैरिड ऑन बाय ऑल और any of them acting for all. इसका दूसरा नाम भी आपको अभी बता देता हूं, इसका दूसरा नाम होता है म्यूचुअल एजेंसी। अभी मतलब बताया है क्या मैंने? नहीं, अभी तक मतलब नहीं बताया, जस्ट मैंने तोड़ा है चीजों को, मैंने ब्रेक डाउन किया है, समझाया कुछ नहीं है मेरे बच्चा। कहीं आप कहें कि गुरप्रीत सर ने समझा दिया, अभी नहीं समझाया, पढ़ के मैंने डेफिनेशन पढ़ी और डेफिनेशन के मुझे पता चला पांच टुकड़े हो गए, ठीक है, पांच टुकड़े हो गए। और लॉ इसी को ही बोलता है Elements of partnership. ये आपका थ्योरी क्वेश्चन आ सकता है पांच मार्क के लिए, ठीक है, कि पार्टनरशिप के एलिमेंट्स क्या है। दो या दो से ज्यादा पर्सन होने चाहिए, उनके बीच में एग्रीमेंट होना चाहिए, बिजनेस होना चाहिए, प्रॉफिट शेयरिंग होनी चाहिए। ये पांचों चीजें हैं तो वो पार्टनरशिप है। ये पांचों चीजें हैं तो वो एक पार्टनरशिप है, ठीक है। अभी इसको समझेंगे। चलो, हु आर पार्टनर्स? पार्टनर्स कौन होते हैं? पार्टनर्स वो लोग होते हैं जो पार्टनरशिप में एंटर करते हैं, यानी इन्हीं लोगों की बात कर रहे हैं जो दो, दो, दो या दो से ज्यादा लोगों ने एग्रीमेंट किया है, उन्हीं को पार्टनर बोलेंगे। और कलेक्टिवली इसे फर्म बोलते हैं, कलेक्टिवली इसे फर्म बोलते हैं। एक एग्जांपल ले लेते हैं तो हमें बेटर समझ आएगा। ये देखिए, बाबू भैया, राजू भैया और श्याम भैया। बाबू भैया, राजू भैया, श्याम भैया, इन्होंने क्या करा, इन तीन पर्सन ने एग्री करा। क्या एग्री करा कि हम मिलकर ना एक सर्कस स्टार्ट करते हैं और जितना भी प्रॉफिट होगा इस सर्कस से, उससे हम क्या कर लेंगे, उससे हम क्या कर लेंगे मेरे बच्चा, उससे हम प्रॉफिट को शेयर कर लेंगे, उस प्रॉफिट से जो भी बिजनेस से प्रॉफिट आएगा, ठीक है। तो इन्होंने एक फर्म खोली जिसका नाम क्या रखा इन्होंने, रॉयल सर्कस एंड को। तो पार्टनर्स कौन है? पार्टनर्स हैं बाबू भैया, राजू भैया, श्याम भैया, और इन तीनों को मिलाकर कहा जाता है फर्म। कई लोग इसे फर्म कहते हैं और कई लोग इसे पार्टनरशिप फर्म कहते हैं, बट लॉ में इसे सिर्फ फर्म कहा गया है, ठीक है। ओके सर, अब एक एक एलिमेंट को समझना चालू करते हैं, एक एक एलिमेंट को। जब ये एलिमेंट कवर हो जाएंगे तब आपको पता चल जाएगा रियलिटी में पार्टनरशिप क्या होती है। लेकिन जब तक ये एलिमेंट खत्म नहीं होंगे आपको पार्टनरशिप समझेगी नहीं, ठीक है। टू और मोर पर्सन, पहले इस बात को समझते हैं। आ जाओ, आ जाओ, चलो। टू और मोर पर्सन यानी पार्टनरशिप में हमेशा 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 या तो दो या दो से ज्यादा लोग होंगे, ठीक है। और पर्सन्स कौन होंगे? पर्सन कौन होंगे? वो पर्सन जो लॉ रिकॉग्नाइज करता है उनको पार्टनर बनाया जा सकता है। यानी देखना, इंडिविजुअल, क्या इंडिविजुअल पार्टनर बन सकता है? तो आप बताना मेजर है या इंडिविजुअल माइनर है? मेजर है या इंडिविजुअल माइनर है?
अगर इंडिविजुअल मेजर है तो बन सकता है पार्टनर, ठीक है, बट माइनर है तो बन नहीं सकता है। क्यों? बिकॉज इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट मना करता है ना भैया, याद है कि नहीं? इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बोलता है कि माइनर तो कॉन्ट्रैक्ट कर ही नहीं सकता है, वॉइड एब इनिशियो होते हैं, इसीलिए जो माइनर है वो मेरे बेटा पार्टनर नहीं बन सकता। हाँ, लेकिन माइनर एक बेनिफिशियरी बन सकता है, पार्टनर नहीं बन सकता। क्या बन सकता है? बेनिफिशियरी बन जाएगा लगे तो, बट पार्टनर नहीं बनेगा। और बेनिफिशियरी भी तब बनेगा जब सारे पार्टनर्स अप्रूव कर देते हैं, ठीक है। ये हो गई इंडिविजुअल की बात। क्या एक कंपनी, क्या एक कंपनी पार्टनर बन सकती है पार्टनरशिप फर्म में? The answer is yes. Why the answer is yes? Because company is a separate legal entity, because company law की नजरों में एक अलग पर्सन है, इसीलिए, इसीलिए मेरे बच्चा कंपनी पार्टनर बन सकती है। बट क्या एक फर्म, क्या एक पार्टनरशिप फर्म, क्या एक पार्टनरशिप फर्म दूसरी पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर बन सकती है क्या? The answer is no. Why? Because partnership firm is not a separate legal entity, यानी वो लॉ की नजरों में अलग नहीं है। अब इसका क्या मतलब है वो लॉ की नजरों में अलग नहीं है? मान लो ए और बी ने आपस में पार्टनरशिप करी तो लॉ इसको एक अलग पर्सन नहीं मानती, लॉ ये मानती है ये ए और बी ही है जो पार्टनरशिप है, इन दोनों को कलेक्टिवली मैं पार्टनरशिप बोल रहा हूं, कोई अलग पर्सन क्रिएट नहीं हुआ, इन दोनों को कलेक्टिवली ही क्या बोल रहा हूं, पार्टनर्स बोल रहा हूं। इसीलिए ए बी एंड को जो इन्होंने पार्टनरशिप खोली, ए बी एंड को, वो किसी और पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर नहीं बन सकती है, नहीं बन सकती है। चलो एक नॉलेज टेस्ट कर लेते हैं, देखना। मिस्टर राम जिनकी एज 20 साल है, आपको क्या लगता है पार्टनर बन सकते हैं या नहीं बन सकते हैं? जल्दी बताओ। मिस्टर राम जिनकी एज 20 साल है, क्या वो पार्टनर बन सकते हैं? यस, क्योंकि वो एक, why? Because he is a major. ये कैसी स्पेलिंग लिख दी यार मेजर की, ओ माय गॉड, क्या हो गया गुरप्रीत सर आपको, स्पेलिंग गलत लिख देंगे। अरे बेटा स्पेलिंग पे क्यों जा रहे हो, आओ। मिस्टर श्याम जिनकी एज 17 साल है, बताइए बन सकते हैं क्या? नहीं बन सकते। क्यों नहीं बन सकते? माइनर है, बट बेनिफिशियरी बन सकते हैं कि? The answer is yes. Reliance Industries Limited public company है, बन सकती है क्या पार्टनर? यस। क्यों बन सकती है? क्योंकि एक सेपरेट लीगल एंटिटी है, separate legal entity. ABC and co firm क्या बन सकती है partner? The answer is no. Why no? Because firm is not a separate legal entity, firm is not a separate legal entity. तो पहला एलिमेंट क्लियर हो गया क्या? यानी पार्टनरशिप की सबसे पहली रिक्वायरमेंट होती है दो या दो से ज्यादा लोगों का एसोसिएशन होना चाहिए, यानी वो साथ में आने चाहिए, पहला रिक्वायरमेंट था। और उसमें से भी कौन पार्टनर बन सकता है कौन नहीं बन सकता है, मैंने आपको बेसिक्स थोड़ा सा बता दिया है।
चलो आगे चलते हैं। ये दोबारा वही चीज लिखी हुई है, ठीक है, बट आपके स्टडी मटेरियल की लैंग्वेज में जो मैं ऑलरेडी समझा चुका हूँ। नेक्स्ट पॉइंट पे चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट पे नेक्स्ट एलिमेंट क्या था कि उनके बीच एक एग्रीमेंट होना चाहिए, एग्रीमेंट होना चाहिए, एग्रीमेंट होना चाहिए। आ जाओ, वापस आ जाओ। एग्रीमेंट को आपको याद होगा, एग्रीमेंट इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में क्या लिखा हुआ था? प्रॉमिस के बदले करा हुआ प्रॉमिस, करेक्ट? प्रॉमिस के बदले किया हुआ दूसरा प्रॉमिस, है ना? When promises or set of promises forming consideration for each other, yes or no? यही था कि नहीं था? ठीक है। और आप जानते हैं प्रॉमिस कैसे बनता है? ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस से बनता है। तो पार्टनरशिप भी, पार्टनरशिप भी वो ये कहना चाहते हैं, एग्रीमेंट मतलब हमेशा ऑफर और एक्सेप्टेंस से ही बनेगी, यानी पार्टीज उन्हें वॉलंटरी, वॉलंटरी बनाएँगी, यानी पार्टनरशिप कोई जबरदस्ती नहीं कर सकता है। दो या दो, दो लोग, एक बंदा आया और मुझे कहने लगा चल मेरे साथ पार्टनरशिप कर ले, नहीं, voluntary, offer plus acceptance, offer plus acceptance होगा, वॉलंटरी होगी, तभी वो एक पार्टनरशिप है, वरना वो पार्टनरशिप नहीं है। क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट, यानी जब मैं ये बोलता हूँ कि पार्टनरशिप एक कॉन्ट्रैक्ट है तो उसमें वो सारे एसेंशियल एलिमेंट्स होने चाहिए जो एक कॉन्ट्रैक्ट में मैंने आपको सिखाए थे। क्लियर है क्या ये बात? Yes sir, yes sir. So partnership must be result of an agreement. Agreement अब आप जान गए हैं, और ये वॉलंटरी होगी, करेक्ट? खुद से पार्टीज करनी चाहिए, उनका मन होना चाहिए पार्टनरशिप में आने का, जबरदस्ती नहीं। और कॉन्ट्रेक्चुअल नेचर की मतलब ये एक तरह का कॉन्ट्रैक्ट ही होता है, ठीक है। अच्छा, एग्रीमेंट आप जानते हैं एक्सप्रेस भी हो सकता है, इंप्लाइड भी, यानी हो सकता है एक्सप्रेस किया हो, बोल के ऑफर दिया हो, बोल के एक्सेप्टेंस आई हो, और इंप्लाइड मतलब कुछ कंडक्ट करके ऑफर दिया और कंडक्ट से एक्सेप्टेंस आ जाए, ठीक है। एग्रीमेंट ओरल भी हो सकता है और राइटिंग में भी हो सकता है, एक्सप्रेस में भी, यानी देखना क्या बोल रहे हैं ये, आहा कितनी प्यारी बात कही, ठीक है। अभी एक और एग्जांपल लूँगा तो आपको और मजा आएगा। एग्रीमेंट एक्सप्रेस भी हो सकता है पार्टनरशिप का और इंप्लाइड भी हो सकता है, यानी इंप्लाइड एग्रीमेंट भी हो सकता है, और एक्सप्रेस में ये ओरल भी हो सकता है और राइटिंग में भी हो सकता है। So agreement can be express और इंप्लाइड, और एक्सप्रेस में भी इट कैन बी ओरल और राइटिंग, बट एग्रीमेंट होना जरूरी है पार्टनरशिप के लिए उन दो या दो से ज्यादा लोगों के। अच्छा, मिनिमम पार्टनर्स कितने हो सकते हैं भैया? मिनिमम पार्टनर्स आप जानते हैं दो लोग होने चाहिए, और मैक्सिमम पार्टनर कितने होने चाहिए? मैक्सिमम 50। मैक्सिमम पार्टनर्स कितने अलाउड है? 50, सेक्शन 464 ऑफ कंपनीज एक्ट 2013। मैक्सिमम कितने? 50। तो मिनिमम पार्टनर दो, मैक्सिमम 50। अगर 50 से ऊपर जा रहे हैं आपके पार्टनर तो आपको उसको कंपलसरीली कंपनी या एलएलपी में कन्वर्ट करना पड़ेगा, कंपलसरी, नहीं तो उसको इलीगल माना जाता है। चलिए दो एग्जाम्पल लेता हूं मैं और आप मुझे बताइएगा कि इसमें एग्रीमेंट है या नहीं। ए बी, एक सी थे, एक मिस्टर सी थे, चलो और बढ़िया सा एग्जांपल लेते हैं। एक सी थे जिनके दो बेटे थे, ए और बी, जिनके दो बेटे थे ए और बी, ठीक है, सी अंकल थे जिनके दो बेटे थे। इनके पास एक दुकान थी जिसमें टीवी बिकते थे, टीवी की दुकान थी, ठीक है, टीवी की शॉप थी। ए और बी उनके दो बेटे थे, ठीक है, ओके। सी की डेथ हो गई तो लीगली ये जो दुकान है ये ए और बी के पास चली गई, आधी आधी। लीगली ये दुकान ए और बी को मिल गई, आधी आधी दुकान किसको मिल गई? आधी दुकान ए की है, आधी दुकान बी की है। आप मुझे बताओ अब ए और बी जो दुकान चलेगी, क्या ये पार्टनरशिप बोलूं इसको? जल्दी बताओ, क्या इसको मैं पार्टनरशिप बोल सकता हूं? ए और बी दो या दो से ज्यादा लोग, दो तो हैं लोग, बट क्या पार्टनरशिप बोलूं? The answer is no. Why no? Because ये वॉलंटरी है क्या? ये तो अपने आप ऑटोमेटिकली हुआ है, ठीक है। इसको हम बोलते हैं, ये जो हुआ है this is by status, this is by status. और पार्टनरशिप कभी भी स्टेटस से नहीं बनती, किससे बनती है? बाय एग्रीमेंट बनती है। यहां पे इन दोनों के बीच कोई एग्रीमेंट नहीं था, यहां तो ये ऑटोमेटिकली दुकान इनकी हो गई है, तो लॉ बोलेगा कोई पार्टनरशिप नहीं है। लेकिन यहीं ए और बी मिलकर आपस में एक एग्रीमेंट करते हैं, एग्री करते हैं, एक बंदा ऑफर देता है, दूसरा एक्सेप्टेंस देता है कि हाँ आओ दोनों मिलके एक टीवी की शॉप खोलेंगे, टीवी सेल करने की शॉप खोलते हैं, और वो टीवी सेल करते हैं वहां से और कहते हैं जितना भी प्रॉफिट होगा हम आपस में बांट लेंगे, प्रॉफिट शेयरिंग हो गई, तो लॉ कहेगा ये पार्टनरशिप है। क्या आपको फील हुआ कि कब एग्रीमेंट है और कब एग्रीमेंट नहीं है? अगर एग्रीमेंट नहीं है, फिर चाहे वो एक्सप्रेस हो चाहे इंप्लाइड, दोनों में से कोई भी अगर एग्रीमेंट नहीं है तो it is not a partnership because this is by status. But जहां पे एग्रीमेंट है, फिर चाहे वो ओरल ही क्यों ना हो, फर्क नहीं पड़ता, रिटर्न में होने की जरूरत नहीं है, but it will be considered as a partnership, it will be considered as a partnership, ठीक है, ओके। चलिए एक एग्जांपल लाया हूं, देखिए, mister A and mister B agree to start a restaurant business. दोनों ने एग्री करा कि हम एक रेस्टोरेंट खोलेंगे पुणे में, and to share the profit and losses equally from the restaurant business. बताइए, पहले ये बताइए टू और मोर पर्सन है क्या? टू और मोर पर्सन है क्या? The answer is yes, A and B. फिर मुझे बताओ एग्रीमेंट है क्या? क्या दोनों ने खुद से एग्री करा है या अपने आप बन गई है ये पार्टनरशिप? दोनों ने खुद से एग्री करा है तो एग्रीमेंट भी है। प्रॉफिट शेयरिंग हो रही है क्या? प्रॉफिट शेयरिंग हो रही है क्या? The answer is yes. Business है क्या? The answer is yes. तो लॉ बोलेगा ये जो है इसको हम बोलेंगे पार्टनरशिप। सिंपल।
वही नेक्स्ट आते हैं, ये आपका मेरा बच्चा एग्रीमेंट का जो आपके स्टडी मटेरियल में लिखा हुआ, क्या लिखा हुआ एक बार रीड कर लेते हैं। It may be observed that partnership must be the result of an agreement. Partnership हमेशा एग्रीमेंट से बननी चाहिए, वो भी दो या दो से ज्यादा पर्सन के बीच में। There must be an agreement जो सारे लोग करेंगे, ठीक है, जितने भी पार्टनर्स बन रहे हैं सबने एग्री करना चाहिए। और ये हमेशा क्या होगी, वॉलेंट्री और कॉन्ट्रेक्चुअल नेचर की होगी, इसको हमेशा वॉलेंट्री और कॉन्ट्रेक्चुअल कहा जाएगा। ये एक्सप्रेस भी हो सकती है, ये इंप्लाइड भी हो सकती है, ये ओरल भी हो सकती है और ये रिटर्न भी हो सकती है, ठीक है। तो सेकंड एलिमेंट भी हमने कवर कर लिया। फर्स्ट एलिमेंट क्या कवर किया पार्टनरशिप का, टू और more person, association of two और मोर पर्सन। सेकंड क्या कवर किया, एग्रीमेंट, ठीक है। थर्ड पे आते हैं। थर्ड पे आने से पहले थोड़ा सा और एक डिस्कशन मेरे को करना था एग्रीमेंट के ऊपर। कितने बच्चों को ये लगता है, वैसे तो मैं बता चुका हूं, कितने बच्चों को लगता है कि पार्टनरशिप जो डीड होती है, क्योंकि हम एग्रीमेंट को क्या बोलते हैं, पार्टनरशिप डीड बोलते हैं, हम एग्रीमेंट को क्या बोलते हैं, पार्टनरशिप डीड बोलते हैं। कितने बच्चों को लगता है कि ये राइटिंग में ही होनी चाहिए एज पर लॉ, राइटिंग में होनी चाहिए एज पर लॉ? क्या आपको लगता है, यस और नो बताओ, क्या आपको लगता है ये राइटिंग में ही होनी चाहिए? The answer is no. अभी हमने पढ़ा था, the answer is no. Law नहीं बोलता राइटिंग में होनी चाहिए आपकी पार्टनरशिप डीड। लॉ कहता है मुझे फर्क नहीं पड़ता आपका एग्रीमेंट ओरल में है या राइटिंग में है, मुझे फर्क नहीं पड़ता। यानी लॉ ने आपको दोनों ऑप्शन दिए हैं, ओरल भी कर सकते हो राइटिंग में। बट मुझे बताओ अगर कल को आप सीए बन जाएँगे और आपका क्लाइंट आपके पास आएगा तो आप उसे क्या एडवाइस करोगे? आप उसे, लॉ ने तो आपको दोनों ऑप्शन दिए, ओरल भी और राइटिंग भी, बट आप अपने क्लाइंट को क्या एडवाइस करना चाहोगे? ओरल वाले में जाने की एडवाइस करोगे या राइटिंग में एडवाइस करोगे? एज अ चार्टेड अकाउंटेंट आपको वो फीस दे रहा है पाँच हजार रुपये, पूछ रहा है कि सर पार्टनरशिप ओरली कर लें क्या, तो आपकी एडवाइस क्या होनी चाहिए? आप उसे कहना देखो लॉ ने भले ही आपको ऑप्शन दिया है, but writing is always advisable. What is advisable? Writing में करना। What is advisable? Writing में कर लेना, राइटिंग में कर लेना, ठीक है। क्यों एडवाइजेबल है? Because कल को अगर लड़ाई होती है तो याद थोड़ी रहता है मैंने क्या कहा था। मैंने आपको कहा था भैया आज मैं कह रहा हूं इक्वल शेयरिंग करेंगे, बट कल को मैंने कहा नहीं नहीं हमने तो ये एग्री करा था 90% प्रॉफिट मैं रखूँगा 10% तू, तो लड़ाई हो जाती है पार्टनर्स में। इसीलिए it is always advisable to have the deed in the writing, to have the deed in writing. एक चार मार्क के लिए क्वेश्चन आया था एग्जाम में, पता है क्या पूछा था सर? क्या पूछा था? पूछा था क्या फॉर्मेलिटीज होती हैं जब आप पार्टनरशिप डीड से रिलेटेड, पार्टनरशिप डीड से रिलेटेड क्या क्या फॉर्मेलिटीज होती है। तो देखिए क्या क्या फॉर्मेलिटीज होती है एक बार डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहली चीज, कोई फॉर्मेलिटी नहीं होती भैया। आ हा हा, चार मार्क के लिए आया था, पूछा था कि फॉर्मेलिटीज बता दो, और यहां पे क्या है, कोई भी फॉर्मेलिटीज नहीं होती है पार्टनरशिप की डीड के लिए, पार्टनरशिप की एग्रीमेंट के लिए, क्योंकि ये राइटिंग में भी हो सकता है और वर्बली भी हो सकता है, बट एडवाइजेबल क्या है, राइटिंग में आप इसे करें। ये एक्सप्रेस भी हो सकता है और इंप्लाइड भी हो सकता है, बट ये ध्यान रखना जब आप राइटिंग में बनाते हो ना तो फिर उसको क्या कर लेना, एक तो ध्यान से ड्राफ्ट करना सारे पॉइंट्स को, और उसको स्टैंप करा लेना। उसको क्या करा लेना, स्टैंप करा लेना as per stamp act 1899। Stamp act 1899 के हिसाब से उसे क्या करा लेना, स्टैंप करा लेना। अगर राइटिंग में कर रहे हो तो, अगर राइटिंग में कर रहे हो तो उसे स्टैंप करा लेना, ठीक है। और ये स्पेशल पॉइंट है, ये स्पेशल पॉइंट क्या है, अगर आपकी पार्टनरशिप में इमूवेबल प्रॉपर्टी यानी लैंड और बिल्डिंग भी इन्वॉल्व है, यानी आपकी पार्टनरशिप अगर लैंड एंड बिल्डिंग खरीद रही है या आप एज अ कैपिटल उसमें इंट्रोड्यूस कर रहे हो लैंड या बिल्डिंग को, तो लॉ कहता है कि भैया फिर आपको अपनी पार्टनरशिप डीड राइटिंग में करनी मैंडेटरी है। कब? अगर आपकी पार्टनरशिप में इमूवेबल प्रॉपर्टी इन्वॉल्व है, फिर आपको उसे स्टैंप भी कराना पड़ेगा एज पर स्टैंप एक्ट, और स्टैंप तो कराना ही पड़ेगा, साथ ही साथ रजिस्टर्ड भी कराना पड़ेगा as per registration act, as per registration act. तो ये आपका चार मार्क का सवाल है कि व्हाट आर द फॉर्मेलिटीज जब आप पार्टनरशिप डीड से रिलेटेड, या वो ये भी पूछ सकते हैं कि क्या-क्या बातों का ध्यान रखें पार्टनरशिप डीड को बनाते हुए। तो ये बात है भैया, किसी चीज का ध्यान नहीं रखना, oral writing, verbal, implied, express, लेकिन स्टैंप करा लेना, इमूवेबल प्रॉपर्टी है तो रजिस्टर भी करा लेना, दैट्स इट, दैट्स इट, ठीक है। नेक्स्ट चार मार्क का जो क्वेश्चन आता है, अभी हम एग्रीमेंट को ही मैं थोड़ा सा और डिटेल में डिस्कस कर रहा हूं, एलिमेंट को, ठीक है। नेक्स्ट चार मार्क का क्वेश्चन आता है कि एग्रीमेंट, पार्टनरशिप एग्रीमेंट या पार्टनरशिप डीड में क्या कंटेंट आना चाहिए, क्या कंटेंट आना चाहिए। तो ये कंटेंट आना चाहिए, बट हम इसको प्रैक्टिकली सीखेंगे। इस कंटेंट को कैसे सीखेंगे, ऐसे मजा नहीं आता, आओ प्रैक्टिकली सीखेंगे, ठीक है, प्रैक्टिकली। चलो, याद है आपको मैंने श्याम भैया के साथ पार्टनरशिप करी थी आपके गुरप्रीत भैया ने समोसे की दुकान के लिए, तो उन्होंने कहा, मैं, मैं आपको सिखा रहा हूं, अब श्याम भैया और गुरप्रीत भैया जब समोसे की दुकान के लिए पार्टनरशिप करने वाले हैं, आप मुझे बताना, आप मुझे बताना क्या मैं राइटिंग में करूंगा कि नहीं? बिल्कुल करूंगा, मैं तो आपको खुद कह रहा हूं राइटिंग में होनी चाहिए। तो मैंने कहा भैया पार्टनरशिप राइटिंग में होनी चाहिए ताकि बाद में हमारे बीच लड़ाई ना हो, ताकि बाद में हमारे बीच लड़ाई ना हो। फील करते जाना, इस बात को देखना। सबसे पहले मैंने, मैं आपके सामने आज बनाने जा रहा हूं, ठीक है, आज मैं आपके सामने एक पार्टनरशिप डीड बनाने जा रहा हूं।
मैंने कहा श्याम भाई अपनी Partnership का नाम क्या रखेंगे? उसने कहा भैया रखेंगे गुरप्रीत श्याम एंड को, गुरप्रीत श्याम एंड को। तो पहला क्लॉज मैंने पार्टनरशिप में डीड में लिखा, name of the, name of the firm is, क्या है बताओ? गुरप्रीत श्याम एंड को, ठीक है, गुरप्रीत श्याम एंड को, यानी पहली चीज जो आई वो आई name of the partnership. Second आएगी name of all the partners, second, ठीक है, नेम ऑफ पार्टनर वन क्या है बताइए? Gurpreet Singh. Name of partner two क्या आएगा बताओ? गुरप्रीत सिंह श्याम भैया, श्याम का पूरा नाम आएगा, भैया नहीं लगेगा। श्याम का पूरा नाम पता है क्या है? श्याम कुमार है, है ना, यहां भैया भैया नहीं चलेगा, पूरा नाम आएगा। Name of all the partners. अब आएगा बिजनेस का नेचर क्या है, बताओ बिजनेस का नेचर क्या है? नेचर ऑफ बिजनेस इज, क्या लिख दूं, समोसे बेचने की दुकान लिख दूं? ना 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 ना, थोड़ा सोफेस्टिकेटेड वर्ड लिखते हैं, है ना, अच्छा लगेगा। रेस्टोरेंट, थोड़ी बहुत कोल्ड ड्रिंक वोल्ड ड्रिंक भी तो बेचूंगा ना यार। रेस्टोरेंट सर्विसेज, रेस्टोरेंट सर्विसेज, ठीक है, टू सेल द ईटेबल्स। अच्छा, principal place and other place of business of firm, क्या मांग रहे हैं? प्रिंसिपल प्लेस और अदर प्लेस। प्रिंसिपल प्लेस मेरी जो दुकान है बेटा वो पुणे में रहेगी, पुणे का पूरा एड्रेस आएगा जहां पे रहेगी, तो पूरा एड्रेस लिख देता हूं। प्रिंसिपल प्लेस देखना आप, shop number 101 FC road Poona, pin code 41006। अरे ये क्या हो गया यार, हाँ ठीक है। और अदर प्लेस, अदर प्लेस अगर मेरी कोई ब्रांच भी है, हमारी एक ब्रांच भी है तो वो भी लिख देता हूं। अदर प्लेस मेरी एक और ब्रांच भी है जो कहां पे है, जो औरंगाबाद में है, तो शॉप नंबर 3 नियर मेला और उसके बाद औरंगाबाद और उसका पिन कोड, ठीक है। तो आपने ये भी बता दिया अपनी पार्टनरशिप डीड में। पार्टनरशिप किस तारीख से स्टार्ट हो रही है भैया? पार्टनरशिप किस स्टार्ट तारीख से ता-, स्टार्ट हो रही है? आज का लेक्चर आ रहा है आपका, आज की डेट क्या बताओ, लेक्चर कौन सी तारीख को आ रहा है? 30 तारीख को आ रहा है ना, तो आज की डेट है बेटा 30 तारीख, 30/10/2022, that is date of starting of the partnership, ये भी आ गई। Duration of the partnership firm, कितने सालों के लिए हम पार्टनरशिप कर रहे हैं, कितने सालों के लिए हम पार्टनरशिप कर रहे हैं, एक पेज ऐड कर देता हूं, कम पड़ गया, seven. Duration of the partnership firm, हम दोनों ने मिलकर कितने सालों के लिए करी है, मान लीजिए हम दोनों ने पांच सालों के लिए करी है, it's five years. Duration of partnership firm is five years, ये वाला पॉइंट भी डाल दिया। अच्छा, कैपिटल कौन कितनी लाएगा बताओ, कैपिटल कौन कितनी लाएगा? आप तो जानते हैं गुरप्रीत सर के पास पैसे नहीं है, श्याम के पास पैसे हैं। तो Shyam capital, Shyam capital is rupees one crore, Gurpreet capital is rupees ten thousand. मैं गरीब बंदा हूं, ये अमीर बंदा है, है ना। तो श्याम की कैपिटल कितनी है एक करोड़, गुरप्रीत की कैपिटल कितनी है दस हजार। कैपिटल कंट्रीब्यूशन आ गया ईच पार्टनर का। Profit sharing ratio, profit sharing ratio मैंने कहा भैया श्याम भाई कितनी रखूं बताओ profit sharing ratio, profit sharing ratio. तो उसने पता क्या कहा, उसने कहा एस रेशो जी, यानी श्याम और राम की जो रेशो रहेगी वो रहेगी eight ratio two, eight ratio two, यानी अगर सौ रुपए कमाए जाएंगे तो अस्सी रुपए श्याम भैया को मिलेंगे और बीस रुपए गुरप्रीत सर को मिलेंगे। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। चलिए ये भी हो गया। Provision for admission retirement expulsion, यानी एडमिशन होगा तो कैसे होगा, तो मैं इसमें लिख सकता हूं provision for admission, admission retirement और एक्सपल्शन कैसे होगा, with consent of all partners. मैंने लिख दिया क्या, with consent of all old partners, मतलब सारे पार्टनर्स की कंसेंट लगेगी तभी एक नया बंदा आएगा या पुराना जाएगा। चलिए ये भी हो गया। अच्छा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा या नहीं मिलेगा, ड्राइंग्स में मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो मुझे बताओ इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए। देखो श्याम कह रहा है मिलना चाहिए क्योंकि उसने तो एक करोड़ रुपए लगाया, मैंने कम पैसा लगाया, तो श्याम कभी नहीं मानेगा कि ना मिले। श्याम कहेगा भैया मिलना ही चाहिए, मेरा तो इतना पैसा लगा हुआ है, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा कितना, फाइव परसेंट पर एनम के हिसाब से, ये हमने डिसाइड करा। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। उसके बाद सैलरी मिलनी चाहिए कि नहीं, तो मैंने कहा भैया वर्किंग पार्टनर कौन है यहाँ पे, मैं काम करने वाला हूं, मैं समोसे बनाने वाला हूं, तुम्हारा तो पैसा लग रहा है, तो सैलरी भी मिलनी चाहिए। तो सैलरी मिलेगी to the working partner. Salary मैंने लिखा डीड में, सैलरी टू वर्किंग पार्टनर कितना रुपया, कितना ले लूं बच्चों सैलरी बताओ, तुम्हारे सर को कितनी मिलनी चाहिए, तीन हजार रुपए महीना, ठीक है, तीन हजार रुपए महीने की सैलरी मिलेगी गुरप्रीत सर को। तो ये आपकी पार्टनरशिप डीड बन गई। अब मैंने बना ली डीड, मैंने कहा श्याम भैया इस पे फटाफट क्या कर दो, साइन कर दो भैया, साइन। तो श्याम भाई ने कर दिए साइन, ये देखो श्याम, गुरप्रीत सर ने भी आपके साइन कर दिए, गुरप्रीत, दोनों के साइन हो गए। बल्कि ये तो है ही, साथ में विटनेस के भी साइन कराऊंगा और उसके बाद इसको क्या करा लूंगा, स्टैंप करा लूंगा। क्लियर है क्या सबको? यस और नो जल्दी बताइए, क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया? नेक्स्ट जो क्वेश्चन आपको आता है सिलेबस में, बार बार पूछा जाता है, क्या पूछा जाता है कि कंटेंट क्या होना चाहिए पार्टनरशिप डीड का, पार्टनरशिप डीड का। और यहां पे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पार्टनर्स चाहें तो जो ऊपर पॉइंट बताए गए हैं उससे ज्यादा पॉइंट्स लिख सकते हैं, और चाहे तो ऊपर लिखे हुए पॉइंट्स में से कुछ डिलीट भी कर सकते हैं। यानी हमने कोई मैंडेटरी, ऊपर जो लिखे हुए वो मैंडेटरी पॉइंट नहीं है, उनमें बढ़ाया भी जा सकता है, घटाया भी जा सकता है ड्राफ्टिंग करते हुए। ये तो बस हम सजेस्ट कर रहे हैं, नॉर्मली इतनी बातें लिख लेना, नॉर्मली इतनी बातें लिख लेना अपने एग्रीमेंट में या पार्टनरशिप डीड में। तो टोटल फाइव एलिमेंट्स थे मेरे बच्चा। पहला एलिमेंट था टू और more person, association of two और मोर पर्सन कर लिया गया, यस। सेकंड एलिमेंट था एग्रीमेंट। एग्रीमेंट से रिलेटेड मैंने आपको पार्टनरशिप डीड के बारे में भी सब बता दिया, जबकि ये वाला पॉइंट आपके स्टडी मटेरियल में एग्रीमेंट और पार्टनरशिप डीड का अलग-अलग डिटेल डिस्कशन कर रखा है दूर दूर, बट मुझे लगता है जब दोनों बातें एक ही हैं तो दूर दूर करने की क्या बात है, एक ही साथ कर लेना चाहिए। अब चलेंगे हम थर्ड एलिमेंट के ऊपर जो डेफिनेशन से बन के आया था। क्या एलिमेंट आया था मेरे बच्चा तीसरा? That is existence of business. There must be some business, there must be some business. Business की डेफिनेशन भी दे रखी है पार्टनरशिप एक्ट में, section two clause B, section two clause B बोलता है business includes every trade occupation profession. यानी आप कोई भी काम करते हो, चाहे वो फिर ट्रेड हो खरीद के बेचने का, कोई ऑक्यूपेशन हो या प्रोफेशन जैसे कि सीए, लॉयर, डॉक्टर, वो सारी चीजें बिजनेस मानी जाएंगी, यानी प्रोफेशन भी बिजनेस माना जाएगा। तो ये सारी चीजें बिजनेस है। अगर आप ये कर रहे हो तो लॉ कहेगा भैया ये this is very important for the partnership. अगर बिजनेस है तो पार्टनरशिप होगी, बट अगर बिजनेस नहीं है तो पार्टनरशिप नहीं होगी। और बिजनेस का मोटिव क्या होना चाहिए, आप वो क्यों कर रहे हो? गेन्स कमाने के लिए, यानी प्रॉफिट कमाने के लिए आप वो कर रहे हो, ठीक है। जहां पे आपकी इंटेंशन प्रॉफिट कमाने की नहीं है वहां पे पार्टनरशिप भी एग्जिस्ट नहीं करेगी, वहां पे पार्टनरशिप भी एग्री नहीं करेगी। इंपॉर्टेंट एग्जांपल है, देखिए बिजनेस के ऊपर है, बिजनेस कॉन्सेप्ट के ऊपर मिस्टर ए और मिस्टर बी ने एग्री करा कि हम एसोसिएशन में साथ में आते हैं और एक एक लाख रुपए हर साल डालेंगे, एक लाख रुपए कंट्रीब्यूट करेंगे हर साल। ये एसोसिएशन मिलके क्या करने वाले हैं, हम कपड़े बनाएंगे, will produce clothes and distribute the clothes to the needy people, ठीक है, फ्री ऑफ कॉस्ट। मुझे बताओ ये जो कपड़े बना के फ्री में बांट रहे हैं, क्या ये बिजनेस हो रहा है for profit? The answer is no. यानी यहां पे एसोसिएशन है क्या? यहां पे एसोसिएशन है क्या दो या दो से ज्यादा लोगों का? The answer is yes. यहां पर एग्रीमेंट है क्या? क्या दोनों पार्टी साथ में खुद से ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस है ये? The answer is yes. But क्या यहां पर बिजनेस हो रहा है for profit, for earning profit? The answer is no. तो जब ये बात सेटिस्फाई ही नहीं हुई तो लॉ कहेगा this is not a partnership, this is not a, this is not a clear case of, ये पार्टनरशिप की डेफिनेशन में फॉल नहीं करेगा, ये पार्टनरशिप की डेफिनेशन में फॉल नहीं करेगा। ओके सर, ओके सर, यानी बिजनेस का होना बहुत जरूरी है, बिजनेस का होना जरूरी है, plus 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 and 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 gains, profit कमाने के इंटेंशन से। बिजनेस करो बट प्रॉफिट कमाने के इंटेंशन से। अगर ये दोनों चीजें हैं तो हम पार्टनरशिप की तरफ जा सकते हैं, हम पार्टनरशिप की तरफ जा सकते हैं। So there must exist a business, ठीक है, और बिजनेस की डेफिनेशन फिर लिखी हुई है, ऑक्यूपेशन और प्रोफेशन, है ना। तो बिजनेस होना जरूरी है और साथ ही उसका मोटिव क्या होना चाहिए, प्रॉफिट्स को कमाना। उसका मोटिव क्या होना चाहिए, प्रॉफिट्स को कमाना। नेक्स्ट पॉइंट दैट इज, आप बिजनेस कर रहे हो, प्रॉफिट कमा रहे हो, लेकिन प्रॉफिट शेयरिंग भी मैंडेटरी है। अगर प्रॉफिट शेयरिंग नहीं हो रही है पार्टनर्स के बीच में तो वो पार्टनरशिप नहीं कहलाएगी, वो पार्टनरशिप नहीं कहलाएगी। So sharing of profit is mandatory but sharing of loss is not mandatory. Sir इसका क्या मतलब है? सर इसका क्या मतलब है? देखो केस स्टडीज लेते हैं, इस केस स्टडी से आपको क्लियर हो जाएगा। Mister A, mister B and mister C agreed to form an association to start swimming pool business. यानी ए बी सी ने कहा चलो मिलकर एक स्विमिंग पूल बनाते हैं, वहां पे स्विमिंग पूल बनाने के बाद क्या करेंगे, उसको लोगों को एक एक घंटे के रेंट पे कि लोग आके यहाँ पे स्विमिंग कर सके, hundred rupees two hundred rupees pay करके, तो वो वाला बिजनेस कमाएंगे टू अर्न प्रॉफिट। ठीक है, तो यहाँ पे दो या दो से ज्यादा लोग हैं, यस हैं। क्या दोनों एग्री, एग्रीमेंट है? क्या एग्रीमेंट है? The answer is yes. क्या बिजनेस है? स्विमिंग पूल का बिजनेस है भैया, स्विमिंग पूल खोलेंगे, और क्यों कर रहे हैं? प्रॉफिट कमाने के लिए। बट नेक्स्ट क्वेश्चन इज, क्या प्रॉफिट शेयरिंग करने वाले हो या नहीं करने वाले हो? तो देखो केस वन, अगर ये एग्री हुआ, एग्रीमेंट में उन्होंने ये एग्री करा कि सारा का सारा प्रॉफिट ए को मिलेगा, मतलब बी और सी को कोई प्रॉफिट नहीं मिलने वाला, जितना भी स्विमिंग पूल से प्रॉफिट आएगा वो सिर्फ ए को मिलेगा, तो लॉ कहेगा ये पार्टनरशिप नहीं है, क्योंकि यहां पे शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट का एसेंशियल एलिमेंट प्रेजेंट नहीं है जो कि होना चाहिए, यहां पे प्रॉफिट शेयर नहीं हो रहा है। बट वहीं केस टू, अगर ये एग्री करता कि प्रॉफिट तो हम तीनों इक्वली बांटेंगे, profit will be shared equally, तीनों में इक्वली बांटा जाएगा, बट फर्म का अगर लॉस हुआ तो वो एक ही जेब से जाएगा। क्या इसको पार्टनरशिप कह सकते हैं? The answer is yes. यानी लॉ कहता है प्रॉफिट शेयरिंग होनी चाहिए, लॉस शेयरिंग नहीं भी हुआ तो फर्क नहीं पड़ता, बट प्रॉफिट शेयरिंग बहुत जरूरी है, प्रॉफिट शेयरिंग बहुत जरूरी है, लॉस की शेयरिंग नहीं भी हुई तो कोई दिक्कत की बात नहीं है। और इस पॉइंट से मुझे एक और बात पता चली, क्या बात पता चली पता क्या? Profit sharing ratio can be different, profit sharing ratio can be different from loss sharing ratio, loss sharing ratio. यानी अगर आप चाहें तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो कुछ और रख सकते हैं, लॉस शेयरिंग रेशियो कुछ और रख सकते हैं, बट हाँ मोस्ट ऑफ द केसेस में ये दोनों सेम होती है। मोस्ट ऑफ द केसेस में आपने अभी तक जो सीखा होगा उसमें profit sharing ratio is equal to loss sharing ratio, but law आपको अलाउ करता है, आप चाहें तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो अलग रखें और लॉस शेयरिंग रेशियो अलग रखेंगे। तो unless otherwise agreed, unless otherwise agreed मतलब कॉन्ट्रैक्ट में अगर कुछ और एग्री नहीं हुआ है, एग्री नहीं हुआ मतलब ओरल या रिटन जैसा भी कॉन्ट्रैक्ट है उसमें अगर एग्री नहीं करा है तो लॉ कहता है प्रॉफिट इक्वली शेयर होगा पार्टनर्स के अमंग, बट हाँ अगर कुछ और एग्री हुआ है तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो वो होगी जो उन्होंने एग्री करी थी। और नॉर्मली लॉस भी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में ही बांटा जाता है, बट अगर आपने कुछ और एग्री करा है तो profit sharing ratio can be different from the loss sharing ratio, loss sharing ratio, ठीक है। Now coming towards the last last element जो बच्चों को समझने में बहुत डिफिकल्ट जाती है, that is business carried on by all और any one of them acting for all. And यहां देखो दिल भी बना हुआ है। वाई यहां पे दिल क्यों बना हुआ है पता है? Because this element is the heart and soul of the partnership law. अगर ये सेटिस्फाई हो रहा है तो पार्टनरशिप पक्का मानी जाती है। मतलब बाकी एलिमेंट्स तो चेक करना ही है, साथ में ये एलिमेंट भी चेक होगा। This is the cardinal principle of the partnership law, this is the conclusive evidence of the partnership law. इसको हम क्या बोलते हैं? म्यूचुअल एजेंसी भी बोला जाता है, म्यूचुअल एजेंसी भी बोला जाता है। But let's understand in the layman language.
पहले इसका मतलब समझते हैं, ये क्या मतलब है, ये म्यूचुअल एजेंसी का मतलब क्या है, ठीक है। ओके, एक एग्जांपल से समझाता हूं, पहले एक लाइन पढ़ देता हूं, उसके बाद एक एग्जांपल से समझाता हूं, आपको समझ जाएगा, और नहीं समझा तो बताना, ठीक है। हर पार्टनर प्रिंसिपल भी होता है और एजेंट भी होता है दूसरे पार्टनर का बिजनेस के लिए। चलिए, म्यूचुअल एजेंसी का मतलब यही होता है। एक एग्जांपल लेते हैं, A B C. A B C तीन पार्टनर्स हैं, इनका बिजनेस है purchase and sale of old cars. इनका बिजनेस क्या है? ओल्ड कार को खरीदते बेचते हैं ये तीनों लोग, ठीक है। अब एक बंदा आया मिस्टर डी, और उसकी मुलाकात ए से हुई। उसकी मुलाकात किससे हुई? ए से हुई। डी ने कहा मुझे एक कार चाहिए, मुझे एक कार चाहिए, ठीक है। एक और आगे भी डाल देता हूं, purchase and sale of old cars and spare parts, spare parts भी बेचते हैं मान लो, ठीक है। डी ने कहा भाई मुझे मेरी कार के लिए स्पेयर पार्ट चाहिए। डी ने क्या कहा? मुझे मेरी कार के लिए स्पेयर पार्ट चाहिए। तो ए ने पूछा भैया कौन सी कार के लिए स्पेयर पार्ट चाहिए? तो उसने कहा मेरे को चाहिए अल्टो 800, अल्टो 800 कार है, उसके लिए मुझे ये वाला स्पेयर पार्ट चाहिए। ए ने, ए ने उस दिन दुकान पे बी और सी नहीं थे, उस दिन दुकान पे बी और सी नहीं थे, सिर्फ ए बैठा हुआ था दुकान पे। ए ने कहा भैया ये लो स्पेयर पार्ट, डी ये लो स्पेयर पार्ट, और ये स्पेयर पार्ट आपकी कार में लग जाएगा। उसने कहा पक्का मेरी अल्टो 800 में लग जाएगा ना? इसने कहा हाँ। वो गया और उसे घर जाके जब उसने मैकेनिक को, मैकेनिक की शॉप पे गया, और मैकेनिक की शॉप पे जब उसने वो पार्ट दिया मैकेनिक को, तो मैकेनिक कहा अबे क्या उठा लाए तुम, ये क्या उठा लाए, ये अल्टो 800 का पार्ट नहीं है, ये तो किसी और गाड़ी का, अल्टो 800 में नहीं लगेगा। डी दौड़ा दौड़ा वापस आया, दौड़ा दौड़ा वापस आया और देखता है कौन बैठे हैं दुकान पे, बी और सी बैठे हैं, ए नहीं बैठा है। बताओ बात किसने करी थी, डी को सामान किसने बेचा था, बी सी ने या ए ने? बी सी ने या ए ने? सर ए ने बेचा था सामान, ए ने बोला था अल्टो 800 में लगेगा। क्या ये बात बी और सी ने कही थी क्या? The answer is no. But law कहता है पार्टनरशिप में म्यूचुअल एजेंसी का कॉन्सेप्ट लगता है। मतलब ये बात जब ए ने कही तो वो एज अ एजेंट एक्ट कर रहा था, किसका? बी और सी का एजेंट। बी और सी का वो क्या था? एजेंट था। इसीलिए जब डी दोबारा दुकान पे जाएगा और बी और सी दुकान पे बैठे होंगे जब बी और सी दुकान पे बैठे होंगे और ए नहीं होगा और डी जाएगा और कहेगा भैया ये अल्टो 800 का पार्ट दिया था, तो अब वो ये नहीं कह सकते हैं कि हमने तुम्हें नहीं बेचा था, बिकॉज लॉ ये मानता है कि बी और सी के बिहाफ पे ही ए ने सेल किया था एज अ पार्टनरशिप। तो लॉ बोलता है कि बी और सी भी लायबल रहेंगे, यानी उन्हें डी का सामान वापस लेके उसे पैसे देने पड़ेंगे, उसे पैसे देने पड़ेंगे, बिकॉज सेल बाय डिस्क्रिप्शन वाली इंप्लाइड कंडीशन ब्रेक हो गई थी। ठीक है, क्लियर है क्या? यस और नो? यस सर, एकदम क्लियर है। सर एक और एग्जांपल लीजिए ना, एक और एग्जांपल लीजिए, चलो एक और एग्जांपल लेते हैं। म्यूचुअल एजेंसी समझाने की कोशिश कर रहा हूं। पहले एग्जांपल में मैंने क्या कहा, ए ने जो बात बोली, भले ही बी और सी को नहीं पता थी कि ए ने बात वो बोली है, बट ऐसा लॉ ऐसा मानता है कि ये बात बी और सी ने भी बोली है, ये बी और सी से पूछ के बोली गई है, क्योंकि there is a mutual agency concept. Next example same लेते हैं ताकि आप लोग रिलेट कर पाए। एबीसी थ्री पार्टनर्स, अगेन किसका, purchase and sale of old cars and its spare parts. F आया, एबीसी एफ आ गया भैया, ठीक है सर। एफ ने एक पुरानी कार बेची, ओल्ड कार सेल करी, किसको, सी को। उस दिन दुकान पे ए और बी नहीं थे, सी को बेची गई है दुकान। कौन सी बेची गई, ओल्ड कार बेची गई एफ ने। लेकिन एफ ने ओल्ड कार बेचते हुए सी को यह कहा कि भैया ये कार चोरी की है। ये कार कैसी है, चोरी की है। ये बात एफ ने सी को बताई। सी ने कहा कोई बात नहीं यार, चोरी की हम देख लेंगे, मैं खरीद लेता हूं। और सी ने वो चोरी की कार पता होते हुए भी उसे परचेज कर लिया। तो लॉ कहता है अगर सी ने परचेज करा है, ये बात हम ऐसा मानेंगे कि ए और बी को भी पता है, भले ही उन्हें पता हो चाहे ना पता हो। भले ही ये बात ए और बी को ना पता हो कि वो गाड़ी की चोरी की है, बट लॉ ऐसा मानता है कि वो बात ए और बी को पता है कि सी ने भैया चोरी की कार खरीदी है। क्यों? Because these a now here C is acting as the agent and B, B and A are acting as the principal. This is the concept of mutual agency. ये होना बड़ी जरूरी है, ये होना बड़ी जरूरी है। तो अगर पांचों चीजें हैं आपकी में, दो या दो से ज्यादा लोग भी, यानी एसोसिएशन ऑफ टू और मोर पर्सन। सेकंड, वो कोई बिजनेस कर रहे हैं, फॉर एक्विजिशन ऑफ गेन्स कर रहे हैं, उनमें एग्रीमेंट है, प्रॉफिट शेयरिंग है और म्यूचुअल एजेंसी है, तो हम कहते हैं पार्टनरशिप। अब इशू पता है कहां आता है सर, कहां आता है इशू? आप ना जब आपको सवाल आएगा एग्जाम में, कि ये पार्टनरशिप है या नहीं, तो आप ये बात चेक कर सकते हो कि दो या दो से ज्यादा लोग नहीं गिन लोगे। आप ये बात भी चेक कर सकते हो कि वो बिजनेस कर रहे हैं या नहीं। आप ये बात भी चेक कर सकते हो कि उन्होंने आपस में एग्री करा है या लॉ ने उनके ऊपर ये डाल दिया है। लेकिन म्यूचुअल एजेंसी है या नहीं ये कैसे चेक करोगे? ये आप चेक ही नहीं कर पाते हो। जैसे भी कुछ सवाल लेंगे तो आपको क्लियर होगा, देखना। देखो मैं कुछ एग्जाम्पल लाया हूं, आप मुझे बताओ ये पार्टनरशिप है कि नहीं। एक दो तीन चार पांच छह सात, आपके पास दो मिनट हैं यस नो यस नो लिखने के लिए। मैं इन पे नंबर डाल देता हूं ताकि आप लिख पाओ, ठीक है। मुझे बताओ, आप मुझे बताओ कि ये है या नहीं है। Number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven. आप मुझे बताना ये पार्टनरशिप्स में कवर हो रहे हैं नहीं, ये सातों के सातों पॉइंट। कमेंट सेक्शन में मैं वेट कर रहा हूं मेरे बच्चा, सातों के सातों। <coughs> देखते हैं कौन बच्चा आंसर आज सही देता है, देखते हैं आज कौन बच्चा आंसर सही देगा। कर लिया क्या बेटा? बताओ। अरे सर करने दो, दो करो करो। बच्चा कह रहा है सर आपकी बोतल तो पिंक कलर की है, लड़कियों वाला कलर है। बेटा कलर क्या होता है लड़कियों वाला कलर? ये कोई बात हुई कहने वाली है? बताओ। पिंक है ये, तुम्हें दिख रही है कैमरे में, ये अच्छा ही कलर है। बच्चा कह रहा है नहीं नहीं सर लगता है अपनी वाइफ की बोतल लेके आते हैं और फिर अपनी बताते होंगे, इसीलिए पिंक कलर की। कैसी बातें करते हो बेटा तुम, कभी कभी मुझे लगता है कि तुम मेरे ही स्टूडेंट हो या नहीं हो। चलो करें, सॉल्व करना स्टार्ट करें। यस सर, आई होप आप सबने कमेंट सेक्शन में आंसर लिख दिए होंगे। चलो, mister A wants to do business of trading in books. वो किताबों को खरीदना बेचना चाहता था ए। इस बिजनेस के लिए उसने दस एम्प्लॉइज हायर करे। मुझे बताओ क्या ये दस एम्प्लॉय और ये ए दस एम्प्लॉइज और ये ए, क्या ये, क्या ये मेरे बच्चा पार्टनरशिप बोला जाएगा क्या? द आंसर इज नो, क्योंकि यहाँ कोई प्रॉफिट शेयरिंग की बात ही नहीं हो रही है। यहाँ पे तो एम्प्लॉइज रखे गए हैं, पार्टनरशिप भी, ये पार्टनरशिप का रिलेशन नहीं है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का रिलेशन है, एम्प्लॉयर एम्प्लॉय का relation, not a partner relation, ठीक है। ओके, मिस, ये तो दोनों बड़े ही प्यारे हैं, मुझे बड़े पसंद है ये दोनों। मिस्टर सी और मिस्टर डी एक लैंड के को ओनर्स हैं, एक लैंड के को ओनर्स हैं, ठीक है। उनके पास एक लैंड है जिसके वो क्या है, मालिक है, यानी आधे आधे लैंड के मालिक हैं। इस लैंड से रेंट आता है। मुझे बताओ अगर लैंड से रेंट आएगा, ठीक है, अगर लैंड से मान लो ये रेंट, ये लैंड है दस एकड़ की, पांच एकड़ सी की है, पांच एकड़ डी की है, अब इससे रेंट आता है रुपीज टेन लाख। मुझे बताओ क्या आधा आधा बढ़ जाना चाहिए या नहीं बढ़ जाना चाहिए? ये कहने की भाई जब लैंड आधी आधी ओनर मैं हूं, आधा तू है, तो जो रेंट आएगा वो भी तो, ये मैं चाहता नहीं भी हूं तो भी तो बटेगा ही ना यार। So rent from the land is shared as per co ownership percentage. तो लॉ कहेगा भैया ये पार्टनरशिप नहीं है, because there is no agreement between us, just because we are co owners, तो हमारे बीच शेयर हो रहा है, तो हमारे बीच शेयर हो रहा है। बट वहीं मैंने थोड़ा सा अगर आंसर चेंज कर दिया कॉन्सेप्ट में कि दोनों लैंड के को ओनर्स थे, दोनों ने एग्रीमेंट करा कि हाँ हम एक बिजनेस करेंगे और प्रॉफिट को इक्वली बांटेंगे, तो लॉ कहेगा भैया ये क्या हो गई, पार्टनरशिप हो गई। और आप हर जगह देख रहे होंगे मैं म्यूचुअल एजेंसी का कॉन्सेप्ट, मैं दो या दो से ज्यादा लोग टेस्ट कर रहा हूँ, एग्रीमेंट टेस्ट कर रहा हूँ, profit sharing, but mutual agency test नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे क्या पता इन दोनों के बीच में एजेंसी है या नहीं। रियल लाइफ में चेक करनी पड़ती है, बट सवालों में कैसे चेक करूं, है ना। Okay, mister L and mister N agreed, यानी इनके बीच में एग्रीमेंट हुआ है, दो या दो से ज्यादा लोग हैं क्या, एल और N? Yes. To manufacture woollen clothes, manufacturing कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, but for distributing it to the poor person. तो रियलिटी में ये एक ट्रेडिंग तो है, मैन्युफैक्चरिंग तो है, बट प्रॉफिट मोटिव नहीं है उस बिजनेस का, तो हम क्या कहेंगे, यहां पे पार्टनरशिप नहीं होगी, यहां पे पार्टनरशिप नहीं होगी। बट वहीं इस क्वेश्चन में जब मैंने पुअर पर्सन हटा के अर्निंग प्रॉफिट्स कर दिया, ठीक है, अर्निंग प्रॉफिट कर दिया, तो यहां पे दो या दो से ज्यादा लोग हैं क्या? यस। यहां पे बिजनेस है क्या फॉर अर्निंग प्रॉफिट? यस। तो एसोसिएशन भी है, एग्रीमेंट भी है, बिजनेस भी है, बट प्रॉफिट कह रहे हैं सारा का सारा प्रॉफिट किसे मिलेगा? एल को मिलेगा और एन को सिर्फ सैलरी मिलेगी। तो अगर एल को सारा प्रॉफिट मिलेगा तो शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट वाला एलिमेंट हो रहा है क्या सेटिस्फाई? नहीं हो रहा है। ये भी पार्टनरशिप माना जाएगा। मुझे लगता है बहुत बच्चों ने ये वाला गलत कर दिया होगा, क्योंकि प्रॉफिट शेयरिंग पे बाकी सारे एलिमेंट थे बट शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट भी तो होना चाहिए था। यहाँ पे हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट अगर एल को मिल रहा है तो प्रॉफिट शेयरिंग कहाँ हो रही है? तो लो बोलेगा नहीं, ठीक है। Mister L and mister N, ठीक है, यहाँ पे दो या दो से ज्यादा पर्सन, एग्रीड यानी agreement, manufacturing woollen cloth for earning profit यानी business for doing profit. However क्या डिसाइड करा, कि प्रॉफिट तो दोनों में इक्वली बटेगा बट लॉस एन ही पूरा का पूरा बियर करेगा। मुझे बताओ क्या शेयरिंग ऑफ लॉस होना चाहिए क्या पार्टनरशिप में? द आंसर इज नो। हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, बट शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट होना ही चाहिए। तो yes this is a partnership, yes this is a partnership. चलो ये एक और स्पेशल क्वेश्चन आ गया, आहा प्यारा सवाल, ये देखेंगे भाई कितने लोगों ने सही करा। इसको तो मैं एक अलग पेज पे ले जाऊं क्या? Two firms each having 12 partners. आओ, एक फर्म है, अरे एक फर्म है जिसमें 12 पार्टनर्स हैं और एक फर्म है जिसमें 12 पार्टनर्स हैं। दोनों फर्म ने एग्री करा क्या कि हम दोनों कंबाइन होकर एक ही फर्म बन जाते हैं 24 पार्टनर्स वाली, 24 पार्टनर्स वाली। अब इसको डिफरेंशिएट करना बेटा, इसको डिफरेंशिएट करना कि क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है। क्वेश्चन में ये बोला हुआ है 12 पार्टनर वाली फर्म एंड 12 पार्टनर वाली फर्म एक फर्म में पार्टनर बनना चाहते हैं, एक फर्म में पार्टनर बनना चाहते हैं, यानी इसको पार्टनर 1 और इसको पार्टनर 2। तो फर्म तो कभी पार्टनर नहीं बन सकती, फर्म कभी भी पार्टनर नहीं बन सकती है, फर्म कभी भी पार्टनर नहीं बन सकती है दूसरी फर्म में। तो अगर ये दोनों फर्म किसी तीसरी फर्म में पार्टनर बनना चाहते हैं तो लॉ बोलता अलाउड नहीं है, बट यहां पे वो किसी और फर्म में पार्टनर नहीं बनना चाहते, वो सारे के सारे कंबाइन करके एक फर्म बन जाना चाहते हैं। यानी दिस इज द केस कि ये सारे के सारे नाउ 24 के 24 लोग किसी एक फर्म में पार्टनर होंगे, तो ये पॉसिबल है। तो ये जो नई पार्टनरशिप बनी है, this is a partnership with, partnership with 24 partners, मतलब पार्टनरशिप है किनके बीच में, अमंग 24 पार्टनर्स, अमंग 24 पार्टनर्स, ठीक है। तो पार्टनरशिप पार्टनर बन सकती है कि द आंसर इज नो। यहां पे पार्टनरशिप पार्टनर नहीं बन रही है, वो क्या हो रही है, वो कंबाइन हो रही है एक फर्म में, यानी दोनों फर्म क्लोज हो जाएंगी और एक नई फर्म बनेगी जिसमें 24 पार्टनर टोटल होंगे। आंसर लिखा कि नहीं मैंने? नहीं सर आपने आंसर नहीं लिखा, लिख देता हूं यस, लिख देता हूं यस। ये एक प्यारा सा सवाल लगा था मुझे जो आपको पता होना चाहिए, और दोनों में ही फर्क बता दिए जहां पे आपकी कंफ्यूजन होती है। एक और टेस्ट योर नॉलेज क्वेश्चन आया है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, आओ समझते हैं, ठीक है। एक बंदा था मिस्टर कामत, बंदा क्या था, मिस्टर कामत, और उसके साथ 6 अदर पर्सन थे।
इन्होंने आपस में एग्रीमेंट करा, इन सात लोगों ने आपस में क्या करा, एग्रीमेंट करा। बट एग्रीमेंट में देखो क्या क्या बातें लिखी थी। एग्रीमेंट में लिखा था सारा काम, सारा काम कामत ही करेंगे, सारा काम कामत ही करेंगे, सारा काम कामत ही करेंगे, प्रॉफिट शेयरिंग रहेगा इक्वल, प्रॉफिट शेयरिंग रहेगा इक्वल। ठीक है, आप क्या इसे पार्टनरशिप कहोगे? यानी ये कोई बिजनेस भी कर रहे थे, बिजनेस तो ये कर रहे थे, उसमें प्रॉफिट भी हो रहा था, प्रॉफिट इक्वली भी, लेकिन प्रॉब्लम पता क्या थी? प्रॉब्लम ये थी कि सारा का सारा काम सिर्फ कामत ही करते थे, बाकी छह लोग काम करते ही नहीं थे। सारा का सारा काम कौन करता था? कामत करते थे, बट जब प्रॉफिट बढ़ता था तो भैया सब में बढ़ता था बिजनेस का। तो आपको क्या लगता है, क्या ये कामत एंड को, इस फर्म का नाम इन्होंने रखा था कामत एंड को, आप मुझे बताइए क्या ये पार्टनरशिप फर्म मानी जानी चाहिए या नहीं मानी चाहिए? पार्टनरशिप फर्म मानी जानी चाहिए या नहीं मानी चाहिए? या आप कहेंगे कि नहीं क्योंकि सारा काम कामत कर रहा है तो हम इसे पार्टनरशिप फर्म नहीं मानेंगे। हाँ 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 हाँ, आओ एक लाइन पढ़ते हैं, ये आपका आंसर ना इस लाइन में छुपा हुआ है, ठीक है। क्या लाइन है? Business carried on by all, या तो सारे के सारे बिजनेस कर सकते हैं, या, या लॉ कहता है कोई भी बिजनेस कर सकता है सबके बिहाफ पे। यही तो म्यूचुअल एजेंसी है। तो जरूरी नहीं है कि सातों पार्टनर्स ही काम करने चाहिए। अगर कामत ही काम कर रहा है और सब पार्टनर्स के बिहाफ पे काम कर रहा है तो भी लॉ उसे क्या मानेगा? पार्टनरशिप मानेगा, because this is known as concept of mutual agency, this is known as concept of mutual agency. तो भले ही सारा काम कामत कर रहा है, but he is doing the work on the behalf of all partners, he is doing the work on the behalf of all partners. तो ये केस सुप्रीम कोर्ट तक गया था और सुप्रीम कोर्ट ने देखो क्या कहा, ये केस था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा पहली चीज there should be an agreement. क्या एग्रीमेंट है क्या? हाँ है। किस चीज का एग्रीमेंट होना चाहिए? To share the profit as well as the losses of the business. Profit और लॉस को शेयर करने का भैया एग्रीमेंट होना चाहिए, बिल्कुल है भैया। बिजनेस होना चाहिए, अब बिजनेस चाहे सारे करें चाहे सबके बिहाफ पे कोई एक करे, कोई फर्क नहीं पड़ता, इसको हम पार्टनरशिप बोलेंगे। और इस केस में, इस केस में फर्क नहीं पड़ता कि सारी की सारी पावर और कंट्रोल कामत के पास था, एक ही पार्टनर को सारा कंट्रोल दे दिया था, उससे फर्क नहीं पड़ता, चाहे उसके पास बैंक अकाउंट चलाना है वो भी उसके पास पावर थी, फर्म के नाम पे उधार लेना है वो भी उसके पास पावर थी, बट लॉ कहता है क्योंकि म्यूचुअल एजेंसी है तो ये पार्टनरशिप मानी जाएगी, क्योंकि यहाँ पे बाकी सारी चीजें भी सेटिस्फाई हो रही हैं।
बाकी सारी चीजें सेटिस्फाई हो रही हैं। क्लियर है क्या सबको? यस और नो जल्दी बताओ। ठीक है, अब आप सीख चुके हैं, क्या सीख चुके हैं हम, क्या क्या सीख चुके हैं? पार्टनरशिप क्या होती है, पार्टनरशिप के एलिमेंट्स क्या होते हैं, पाँच एलिमेंट सिखाए थे, और पार्टनरशिप है या नहीं वो चेक करना भी आपने सीख लिया, वो चेक करना भी आपने सीख लिया। अगर आपको चेक करना है ये जो दो लोग साथ में घूम रहे हैं ये पार्टनर है या नहीं, बिजनेस पार्टनर, तो लॉ कहता है आपको थ्री टेस्ट करने होते हैं, थ्री टेस्ट ऑफ पार्टनरशिप होते हैं, थ्री टेस्ट। अगर आप ये थ्री टेस्ट कर लोगे, इन्हीं को हम बोलते हैं true test of partnership, true test, true three test of partnership. अगर आप ये तीन टेस्ट कर लेते हो तो लॉ बोलता है और ये सेटिस्फाई हो जाते हैं, सेटिस्फाई हो जाते हैं तो ये पार्टनरशिप है। और ये हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, ये हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। अगर आप देखेंगे ये हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। क्या क्या है? पहला है एग्रीमेंट होना चाहिए। पहला क्या है मेरे बच्चा? एग्रीमेंट। क्या एग्रीमेंट मैं आपको डिटेल में कवर करा चुका हूं? यस और नो जल्दी बताओ। यस सर, कवर करा चुके हैं। सेकंड क्या है? प्रॉफिट शेयरिंग होनी चाहिए बिजनेस की, एग्रीमेंट होना चाहिए, शेयरिंग ऑफ प्रॉफिट्स होना चाहिए, करेक्ट। और थर्ड आप जानते ही हैं म्यूचुअल एजेंसी होनी चाहिए। फिर इसमें से एक और क्वेश्चन आता है, इसमें से कंक्लूसिव एविडेंस कौन सा है? तो लॉ कहेगा सबसे कंक्लूसिव एविडेंस होता है म्यूचुअल एजेंसी का, यानी ठीक है। तो लॉ क्या कहेगा, सबसे कंक्लूसिव एविडेंस क्या है। अब क्या है आपके स्टडी मटेरियल में देखना, हाँ आपके स्टडी मटेरियल में पाँच एलिमेंट्स अलग से दिए हुए हैं और ये तीन टेस्ट अलग से दिए हुए हैं, बट अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि भैया उन पाँचों एलिमेंट में से ही तो तीन एलिमेंट्स को ट्रू टेस्ट बना दिया गया है। So I am not repeating those true test again here because elements में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं, बस मैंने आपको उन पाँचों में से निकाल के बता दिया कि ये तीनों जो हैं क्या है मेरे बच्चा, ट्रू टेस्ट माने जाते हैं। अगर आपको चेक करना है पार्टनरशिप है या नहीं तो चेक करो उनके बीच एग्रीमेंट है या नहीं, प्रॉफिट शेयरिंग का क्लॉज है या नहीं, और म्यूचुअल एजेंसी का कॉन्सेप्ट है या नहीं। अगर ये तीनों चीजें हैं तो वो पार्टनरशिप है, अगर ये तीनों चीजें हैं तो वो पार्टनरशिप है। यही बात आपकी सेक्शन सिक्स में लिखी हुई है कि इन डिटरमाइनिंग कि ये जो ग्रुप ऑफ लोग खड़े हुए हैं ये फर्म है, ये पार्टनरशिप फर्म है या नहीं, ठीक है, तो आपको देखना पड़ेगा, या ये पर्सन पार्टनर है या नहीं फर्म में, तो आपको कैसा देखना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा पार्टनर्स के बीच की रिलेशन, सारे रेलेवेंट फैक्ट्स को देख के। और कैसे देखोगे पार्टनरशिप की रिलेशन, इन तीन चीजों से, इन तीन टेस्ट करके। ठीक है सर, अंडरस्टूड सर, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब एक बड़ा ही प्यारा केस लो है सुप्रीम कोर्ट का, क्या बोलता है, Santi Ranjan Das Gupta versus Dasharan Murzammal following factors. अब इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपके बीच में कोई भी पार्टनरशिप नहीं है, और किस बेसिस पर डिसीजन लिया, वो बेसिस ये थे। पहला बेस ये था, पार्टीज के पास कोई भी टर्म्स एंड कंडीशन नहीं थी पार्टनरशिप की, यानी उनकी जो पार्टनरशिप डीड थी वो ओरल थी। पहली चीज उन्होंने बोली कि उनकी पार्टनरशिप डीड ओरल थी, आया ना? यस सर। पहली पॉइंट उन्होंने बोला कि आपकी पार्टनरशिप ओरल है, बट आप कहेंगे सर अगर आपने अभी तो बताया था पार्टनरशिप ओरल हो सकती है, बिल्कुल सही हो सकती है, इससे इतनी प्रॉब्लम नहीं थी, but this is one of the reason कि उन्होंने कहा आपकी जितनी भी पार्टनरशिप की कैश है, प्रॉफिट शेयरिंग सब कुछ ओरल है, यानी उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। मतलब यही तो हुआ कि वो ओरल थी, बस आपके बीच में बात हुई होगी कभी, तो अगर उनका कोई रिकॉर्ड नहीं है किसी भी तरीके का तो वो ओरल थी, बट ओरल तो चल जाती है। उन्होंने कहा चलो कोई बात नहीं। उन्होंने कहा अच्छा पार्टनरशिप बिजनेस के अकाउंट्स हमेशा अलग बनते हैं, सोल प्रोपराइटर के अलग बनते हैं, पार्टनरशिप के अलग बनते हैं, तभी तो आप सीखते हैं अपने अकाउंट्स में पार्टनरशिप के अकाउंट्स बनाना, है ना। तो लॉ कह रहा है आपने तो कोई, सुप्रीम कोर्ट ने कहा आपने कोई बुक्स ऑफ अकाउंट्स ही नहीं बना रखे अपने पार्टनरशिप के, तो जब आपके कोई बुक्स ऑफ अकाउंट है ही नहीं तो प्रूफ, अब पैसा कोई जमा कराने आया आपकी पार्टनरशिप में, वो कितना जमा कराया, कहां जमा कराया, उसका कोई रिकॉर्ड है? अब प्रॉफिट शेयरिंग है, आपने बोला हम इक्वल प्रॉफिट बांटते हैं, लेकिन अकाउंट से ही तो पता चलता है कि पार्टनरशिप को कितना प्रॉफिट हुआ, तभी तो बांट पाओगे। जब अकाउंट है ही नहीं तो कितना प्रॉफिट बांटना है वो पता कैसे चलता है आपको? तो आपके पास कोई बुक्स ऑफ अकाउंट्स ही बना के नहीं रखे हुए पार्टनरशिप ने, तो भैया एक और ये पॉइंट आ गया। तीसरी चीज, आपने कोई बैंक अकाउंट भी नहीं खोला है पार्टनरशिप का अलग से, कि कोई कलेक्शन होना है या पार्टनरशिप का कोई पेमेंट करना है, वो अपने ही अकाउंट में से करते रहते हो, कभी ये कर देता है, कभी ये कर देता है, कभी एक पार्टनर कभी दूसरा पार्टनर, तो पता कैसे चलता है, अकाउंट है नहीं, जब मन करा जिसका जैसे मर्जी। तो लॉ ने कहा भैया, और ना ही आपने कोई रिटर्न इंटीमेशन दिया था डेप्यूटी डायरेक्टर ऑफ प्रोक्योरमेंट को, ये बहुत पुरानी बात है, अब देना नहीं पड़ता, बहुत पुरानी बात है तो इतना फर्क नहीं पड़ता है, बट लॉ कह रहा है क्योंकि ये सारी चीजें देखकर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप दोनों के बीच में कोई पार्टनरशिप नहीं है, आप दोनों के बीच में कोई partner, because there is no evidence which can prove कि भैया आपके बीच पार्टनरशिप हुई थी, there is no evidence. Clear है क्या यहां तक कॉन्सेप्ट सबको? जल्दी बताइए, क्या यहां तक सारे कॉन्सेप्ट मेरे बच्चों को क्लियर हो चुके हैं? यस और नो? यस सर, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुके हैं। Now I am going towards the next point, that is types of, types of partner. Firm में जो पार्टनर होते हैं वो कितने तरीके के होते हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ। चलो सारे के सारे सीखेंगे एक एक करके। सबसे पहले सीखते हैं एक्टिव पार्टनर। एक्टिव पार्टनर, इसको हम एक्चुअल पार्टनर भी कहते हैं या ऑस्टेंसिबल पार्टनर भी बोला जाता है, ऑस्टेंसिबल पार्टनर भी बोला जाता है। ये पार्टनर कौन सा होता है? ये पार्टनर एग्रीमेंट से पार्टनर बनता है। एग्रीमेंट से पार्टनर बनता है मतलब ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस। और ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट इसका क्या है, बिजनेस में सबसे ज्यादा भाग यही लेता है। सबसे ज्यादा भाग कौन लेता है? हमारे पार्टनर। तो जो पार्टनर पार्टनरशिप के कंडक्ट में एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है उसको हम बोलते हैं एक्टिव पार्टनर। और जब भी ये पार्टनर रिटायर होगा ना तो इसको पब्लिक को नोटिस देना होता है, इसको पब्लिक को नोटिस। अब पब्लिक को नोटिस कैसे दिया जाता है आपको पता है क्या? पब्लिक को नोटिस देने कैसे दिया? अब मैं यहाँ पे लिखा तो हुआ है must give public notice on retirement, यानी जब ये बंदा रिटायर होगा तो इसे पब्लिक को नोटिस देना है। तो क्या करेगा ये, ऐसे चिल्लाने लगेगा सुनो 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 मैं रिटायर हो गया हूँ इस फॉर्म से, ऐसा होगा? The answer is no. Public notice देने का मतलब है न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट देना, एक इंग्लिश न्यूज़पेपर में और एक लोकल लैंग्वेज के न्यूज़पेपर में आपको एडवर्टाइज देना है कि मैं अब इस फर्म का हिस्सा नहीं रहा हूँ, इस तारीख से मैं रिटायर हो गया हूँ। अब लोग पढ़े चाहे नहीं पढ़े, आपने पब्लिक को बता दिया था न्यूज़पेपर में ऐड देके कि हाँ मैं भैया अब इस फर्म का हिस्सा नहीं हूँ, तो वही कह रहा है एक्टिव पार्टनर को पब्लिक नोटिस देना पड़ता है। और if public notice not given, अगर इसने बंदे ने पब्लिक नोटिस नहीं दिया तो उसके बाद भी, Retirement के बाद भी अगर पार्टनरशिप कोई काम लोन वगैरह लेती है तो उसके लिए लायबल रहेगा, उसके लिए ये लायबल रहता है। If public notice not given, liable for all the acts done by other partners even after the retirement, even after the retirement. क्योंकि पब्लिक को तो अब भी यही लगेगा ना भैया, क्या लगेगा पब्लिक को? यही लगेगा कि आप आज भी पार्टनर हैं। तो वही चीज सेम लिखी हुई है आपके स्टडी मटेरियल में। ये एक पर्सन होता है जो पार्टनर एग्रीमेंट से बनता है एंड जो एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है पार्टनरशिप में, और ये जब जाता है तो इसको क्या देना होता है, पब्लिक नोटिस देना होता है। और अगर ये पब्लिक नोटिस नहीं देता है तो भैया ये लायबल रहता है अदर एक्ट्स के even after the retirement. Next type of partner आता है स्लीपिंग पार्टनर, डोरमेंट पार्टनर, है ना, स्लीपिंग पार्टनर या डोरमेंट पार्टनर। देखिए सो रहा है, सो रहा है, उठ जा। स्लीपिंग पार्टनर का मतलब यहाँ पे सोने वाला पार्टनर नहीं है, पहली बात। स्लीपिंग पार्टनर का मतलब यहाँ पे सोने वाला पार्टनर नहीं है, यहाँ पे वो पार्टनर है जो पार्टनरशिप की रिस्पेक्ट में सो रहा है। मतलब ये भी एग्रीमेंट से ही बनता है, लेकिन ये एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करता। जैसे एक्टिव पार्टनर तो एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है, but sleeping partner actively participate नहीं करता है इन दी बिजनेस और in the conduct of partnership. और क्योंकि ये एक्टिवली पार्टिसिपेट करता ही नहीं है तो लोगों को पता ही नहीं होता है ये पार्टनर है, इसीलिए जब ये रिटायर होता है तो इसको पब्लिक नोटिस देने की जरूरत नहीं है।
यानी एक्टिव पार्टनर, देखो एक्टिव पार्टनर वो पार्टनर जो एक्टिवली पार्टिसिपेट करता है और स्लीपिंग पार्टनर वो पार्टनर जो एक्टिवली पार्टिसिपेट नहीं करता है। एक्टिव पार्टनर अगर जा रहा है रिटायर होके, रिटायर होके, I am talking about retire होके, तो पब्लिक नोटिस देना जरूरी है। वहीं अगर स्लीपिंग पार्टनर जा रहा है तो उसको क्या नहीं देना जरूरी है, नोटिस देना, पब्लिक नोटिस देना, यानी न्यूज़पेपर में ऐड देना जरूरी नहीं है। यही बात आपके स्टडी मटेरियल में भी लिखी हुई है, यही बात मेरे बच्चा आपके स्टडी मटेरियल में भी लिखी हुई है। Next type of partner, nominal partner. ठीक है, नॉमिनल पार्टनर एक ऐसा पार्टनर होता है जो पार्टनर होता ही नहीं है। वाह क्या लाइन बोली ना मैंने। नॉमिनल पार्टनर एक ऐसा पार्टनर है जो पार्टनर तो नहीं है लेकिन फिर भी पार्टनर है। सर समझ नहीं आया सर कुछ, पहले पढ़ लेते हैं फिर एक एग्जांपल लूंगा। देखिए हमारे एक एग्जांपल लूंगा ना तब आपको समझ आएगा। यहां लाया हूं मैं एग्जांपल। देखिए, as we all know that Cristiano Ronaldo is one of the most famous football player in the world right now. World में सबसे फेमस प्लेयर है क्रिस्टियानो रोनाल्डो। क्रिस्टियानो रोनाल्डो कैसे बोलते हो यार तुम इनका नाम, रोनाल्डो भैया। सपोज एक फर्म ने, एक पार्टनरशिप फर्म ने रोनाल्डो को अप्रोच किया, ठीक है, और कहा कि तुम हमारे यहां ना नॉमिनल पार्टनर बन जाओ, ठीक है, हमारे वेंचर में, यानी तुम अपना नाम हमें यूज करने के लिए दे दो, तुम अपना नाम हमें यूज करने के लिए दे दो। अब क्या होगा, जैसे ही फर्म ये बताएगी लोगों को कि क्रिस्टियानो रोनाल्डो हमारा पार्टनर है, तो क्या लोग उस फर्म के प्रोडक्ट्स खरीदने लग जाएंगे या नहीं? बिल्कुल खरीदने लग जाएंगे। तो they will use the name of Ronaldo as their partner, और जैसे ही वो, क्योंकि उनकी ह्यूज फैन फॉलोइंग है, तो लोग उनका क्या खरीदने लग जाएंगे, फर्म का प्रोडक्ट या सर्विसेज जो भी था वो खरीदने लग जाएंगे और इवन मनी भी इन्वेस्ट करेंगे। नाउ द क्वेश्चन इसके रोनाल्डो को बदले में क्या मिलता है, रोनाल्डो को बदले में क्या मिलता है? यहाँ पे रोनाल्डो को हम बोलेंगे नॉमिनल पार्टनर। तो नॉर्मली ये वो एग्रीमेंट से बनता ही नहीं है, यानी इसको प्रॉफिट मिलता ही नहीं है, ये सिर्फ फर्म को अपना क्या देता है, नाम देता है। Liable to third parties for all acts, लेकिन थर्ड पार्टी को ये ऐसे लाइबल होता है क्योंकि दुनिया को तो नहीं पता ना कि ये सिर्फ नाम का पार्टनर है, नॉमिनल मतलब नाम का पार्टनर, दुनि-, बाहरी दुनिया को तो लगता है ये सच में पार्टनर है जबकि असलियत में पार्टनर नहीं है। लेकिन जब अगर कुछ फर्म में गड़बड़ होती है तो लॉ कहेगा ये थर्ड पार्टीज को पूरा का पूरा लाइबल रहेगा और इसको प्रॉफिट भी नहीं मिलते, ये नॉर्मली फीस चार्ज करता। आओ एक एग्जांपल लेते हैं।
हम्म, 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 हम्म। मान लो एबीसी एंड को एक फर्म है, उन्होंने शाहरुख खान को बोला कि आप हमारे क्या बन जाएं, नॉमिनल पार्टनर बन जाओ, सिर्फ नाम के पार्टनर। जैसे ही आपका नाम हमारी फर्म के साथ जुड़ेगा, हमारी ब्रांड इमेज, हमारे प्रोडक्ट की सेल सब कुछ बढ़ने लगेगा। तो शाहरुख कहेगा मुझे बदले में क्या मिलेगा, तो ये नॉर्मली शाहरुख को एक फीस दे देते हैं, लमसम फीस दे देते हैं, 10 करोड़, 20 करोड़, 30 करोड़, जो भी देना है। लेकिन उस फीस के बदले शाहरुख खान लोगों की नजरों में एबीसी एंड को का पार्टनर बन जाता है। यानी कल को अगर एबीसी को कुछ भी गलत करती है तो उसके लिए शाहरुख खान पे भी केस हो सकता है, because he is a nominal partner. क्या ये प्रॉफिट शेयर करता है? The answer is no. क्या ये बिजनेस में पार्ट लेता है? The answer is no. ना ये प्रॉफिट शेयर करता है, ना ये बिजनेस में पार्ट लेता है, ये कुछ नहीं करता है, बस ये नाम का पार्टनर होता है। तो देखिए, ही लैंड्स हिज नेम, बस इसका फर्म में कोई भी रियल इंटरेस्ट नहीं है, यानी सच का पार्टनर नहीं है, इसे प्रॉफिट में भी कोई हिस्सा नहीं मिलता है ना, तो एक्चुअली में पार्टनर होता ही नहीं है। Does not take part in the conduct of the business, does not take part in the conduct of the business. ये बिजनेस में भी कोई पार्ट नहीं लेता क्योंकि इसका कोई फर्म से लेना देना नहीं है। लेकिन स्पेशल पॉइंट क्या है, थर्ड पार्टीज को ये ऐसे लायबल रहता है जैसे कि बाकी नॉर्मल पार्टनर्स है, बाकी पार्टनर जो सच में पार्टनर्स है उनकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है, तो इस नॉमिनल पार्टनर की भी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है, इस नॉमिनल पार्टनर की भी लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है। ठीक है, ओके सर। इसके बाद आता है पार्टनर्स इन प्रॉफिट्स ओनली। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि आप profit sharing ratio and loss sharing ratio को अलग रख सकते हो, लॉस शेयरिंग रेशो को अलग रख सकते हो। जैसे एबीसी पार्टनर हैं तो इन्होंने प्रॉफिट शेयरिंग रखी हुई है one ratio one ratio one, this is their profit sharing ratio. But loss sharing ratio इन्होंने रखी है A B one ratio one. ABC one ratio one ratio one profit sharing ratio, यानी प्रॉफिट हुआ तो तीनों में इक्वली बटेगा, बट लॉस हुआ तो सिर्फ कौन बॉन्ड करने वाला है, ए और बी इक्वली करेंगे। सी यानी यहां पे हम सी को बोलेंगे क्योंकि सी प्रॉफिट्स में तो हिस्सेदार है बट किसमें हिस्सेदार नहीं है, लॉसेज में नहीं है, तो C will be known as partner in profits only. A partner who is entitled to share the profits only without being liable for the losses is known as partners. Sir लेकिन हम ऐसे बंदे को रखते क्यों हैं? बहुत सारी अलग-अलग रीजंस होते हैं बेटा। हो सकता है इसका बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस हो, इसका बहुत ज्यादा एक्सपीरियंस हो, और इसे हमें फर्म में चाहिए था और ये फर्म में आने को रेडी नहीं हो रहा था। तो हमने कहा चलिए सर, लॉस हुआ तो मैं उठा लूंगा, हम दोनों उठा लेंगे, प्लीज आप हमारी फर्म ज्वाइन कर लीजिए, हम आपको इक्वल प्रॉफिट का हिस्सेदार बनाएंगे। तब जाके ये रेडी हुआ, तो हमने इसे आखिरकार बुला ही लिया, आखिरकार हमने इसे बुला ही लिया। तो इसी केस में होता है जब ये ज्यादा, दूसरी पार्टी ज्यादा दमदार होती है। ठीक है सर, ठीक है sir. Next concept, incoming partner जो आ रहा है और आउटगोइंग पार्टनर जो जा रहा है। पहले इनकमिंग पार्टनर क्या होता है वो समझते हैं। इसके लिए पुराने पार्टनर्स ये गाना गाते हैं, आ जा आई बहार पार्टनर्स, यानी ओल्ड पार्टनर्स है बेकरार। जैसे एबीसी एंड को एक फर्म थी, उसमें एक नया पार्टनर आना चाहता है डी, तो डी को जब वो अपनी फर्म में ऐड कर लेंगे तो डी को बोलेंगे इनकमिंग पार्टनर। डी को क्या बोलेंगे? आने वाला पार्टनर, यानी incoming partner. D can be active partner और ना sleeping partner, but he is a incoming partner. So when new person is admitted into partnership, जब नया पर्सन एडमिट होता है पार्टनरशिप के अंदर तो हम उसे क्या बोलते हैं? इनकमिंग पार्टनर बोलते हैं। और इसे आने के लिए बाकी सारे पार्टनर्स हां कहने चाहिए, यानी डी पार्टनरशिप में डी तब तक नहीं आ सकता है जब तक ए बी सी हां ना बोले कि वो डी को पार्टनर बनाने के लिए रेडी है, वो डी को पार्टनर। अच्छा ये देखना, पार्टनरशिप फर्म खुली थी 1/4/2022 को, ठीक है, Start डेट, और डी का एडमिशन हुआ, डी एडमिशन 6 जुलाई 2022 को। तो मुझे बताओ डी कब से लायबल होगा थर्ड पार्टीज को, यानी बाहरी दुनिया को, फर्म के कामों के लिए? क्या 1 अप्रैल से लेकर 6 जुलाई, यानी 5 जुलाई, एक दिन पहले, 1 अप्रैल से लेकर 5 जुलाई तक क्या वो लायबल रहेगा? Not liable. D is not liable. D is not liable for this period. Only old partners will be liable. But आगे के पीरियड के लिए जब तक अब डी रिटायर नहीं होता है तब तक वो क्या रहने वाला है? लायबल। यानी उसकी लायबिलिटी कब से स्टार्ट हो गई कि फर्म कोई भी गलत काम करती है और जेल जाएंगे जब पार्टनर्स, तो डी उसमें जेल जाएगा या नहीं, वो इस पर डिपेंड करता है वो काम यहां करा गया था या वो काम यहां करने के बाद किया गया था। तो यही बात लिखी हुई है मेरे बच्चा, not liable for any acts done prior to his admission by other partners. Admission से पहले करे गए कोई भी पार्टनर्स ने काम करे हो उसके लिए डी लायबल नहीं रहता है। और इसके लिए कौन सा गाना गाएंगे? एबीसी कह रहे आजा आई बहार तू है, पार्टनर्स है बेकरार। ओके, नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है मेरे बच्चा आउटगोइंग पार्टनर का। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट क्या है?
आउटगोइंग पार्टनर, आउटगोइंग पार्टनर को हम दूसरे नाम भी से भी जानते हैं। सर क्या नाम है दूसरा पार्टनर, यही लिख देता हूं। जो पार्टनर रिटायर हो रहा है, जो पार्टनर रिटायर हो रहा है, ठीक है, ओके। तो कोई भी पार्टनर जो फर्म को छोड़ के जा रहा है, लीव कर रहा है वॉलेंटरली, और उसके बाद रिटायर होने के बाद फर्म जो है कंटिन्यू कर रही है अपना बिजनेस, तो लॉ बोलेंगे कि जाने वाले पार्टनर को कहा जाएगा आउटगोइंग पार्टनर। और इसके लिए कौन सा गाना गाया जाता है? जा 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 बाहर तू है एकदम बेकार। एक एग्जांपल लेते हैं तब ज्यादा बेटर समझेगा। एबीसी को एक फर्म थी, उसमें से सी को लगा कि यार धंधे में कोई मजा नहीं आ रहा है, तो सी रिटायर हो गया, सी रिटायर हो गया। इस सी को रिटायर वाले बंदे को ही हम कहेंगे आउटगोइंग पार्टनर, आउटगोइंग पार्टनर। और एक और बात का ध्यान रखना Retirement का, अगर सी एक एक्टिव पार्टनर था, अगर जाने वाला एक एक्टिव पार्टनर था, ये एक एक्टिव पार्टनर था, तो ये पब्लिक नोटिस देगा। बट अगर वहीं ये एक स्लीपिंग पार्टनर था या डोरमेंट पार्टनर था, तो ये पब्लिक नोटिस नहीं देगा जाते हुए। ये याद रखना, यानी आउटगोइंग पार्टनर जाते हुए नोटिस देगा या नहीं देगा वो डिपेंड करता है कि वो एक एक्टिव पार्टनर था या स्लीपिंग पार्टनर था। ओके सर, एक केस स्टडी भी लाया हूं मैं ताकि आप मुझे बता पाए। बाबू भैया and Raju was partner since last ten years. बाबू भैया और राजू लास्ट दस सालों से पार्टनर हैं और एक पार्टनरशिप बिजनेस चला रहे हैं जिसका नाम है royal circus and co. Royal circus and co नाम का एक बिजनेस चला रहे हैं। दस जनवरी दो हज़ार बाईस को Shyam, Shyam was admitted to the partnership. दस जनवरी को हमने श्याम को एडमिट कर लिया, तो श्याम को अब क्या बोलेंगे हम, क्योंकि हमने उसे एडमिट कर लिया, इनकमिंग पार्टनर बोला जाएगा। और किसकी कंसेंट लगेगी उसे पार्टनर बनाने के लिए? पुराने पार्टनर्स की, यानी बाबू भैया और राजू भैया, दोनों की कंसेंट लगेगी। दोनों की कंसेंट लगने के बाद मेरे बच्चा, मुझे सवाल क्या था, सवाल यह है कि श्याम की लाइबिलिटी कौन सी तारीख से स्टार्ट होगी, यानी दस जनवरी दो हज़ार बाईस से पहले करे गए बाबू भैया और राजू भैया के कामों के लिए क्या श्याम लायबल रहेगा या नहीं रहेगा।
तो लॉ क्या बोलता है, शाम की लायबिलिटी कब से स्टार्ट होगी? लॉ क्या बोलता है, शाम की लायबिलिटी कब से स्टार्ट होगी? The, from the date he has joined, यानी फ्रॉम टेंथ जनवरी, उसके पिछले करे गए पार्टनर्स के कोई भी काम के लिए श्याम लायबल नहीं रहने वाला है, श्याम लायबल नहीं रहने वाला है। क्लियर है मेरे बच्चा? यस और no? So whether Shyam will be liable before, before, the answer is no, the answer is no. But यही वर्ड अगर मैं लिख दूं on and after, the answer is yes, the answer is yes. Clear है क्या? सो इनकमिंग पार्टनर क्या होता है एक बार ही देख लेते हैं स्टडी मटेरियल में क्या लिखा हुआ है। A person who is admitted as a partner into an already existing firm. जब एक पुरानी फर्म को कोई नया पर्सन ज्वाइन करता है विद द कंसेंट ऑफ पुराने पार्टनर्स, तो हम उसको बोलते हैं इनकमिंग पार्टनर। और जब कोई पार्टनर छोड़ के जाता है फर्म को और बाकी के पार्टनर्स फर्म को कंटिन्यू कर देते हैं, तो हम उसको बोलते हैं आउटगोइंग या रिटायरिंग पार्टनर। और इस पार्टनर को पब्लिक नोटिस देना होता है अगर वो क्या है, एक एक्टिव पार्टनर है तो। अगर वो एक एक्टिव पार्टनर है तो इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर लेंगे, इस वाले पार्टनर को इंपॉर्टेंट मार्क कर लेंगे, ठीक है। और इस वाले जो मैं समझा रहा हूं इसमें एक और डिफरेंस भी बड़ा प्यारा समझाऊंगा ताकि आपको और क्लैरिटी आए। तो पार्टनर बाय होल्डिंग आउट, इसको एक एग्जांपल से समझेंगे फिर पढ़ेंगे। पार्टनर बाय होल्डिंग आउट, और इसका दूसरा नाम है मेरे बच्चा partner by estoppel. Partner by estoppel. Estoppel word का मतलब बता दूं, कुछ ऐसा दिखाना जो है नहीं, कुछ ऐसा दिखाना जो है नहीं। जैसे मैंने आपको कहा ये जो टीवी लग रहा है ना, जिस टीवी पे मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ये जो डिजिटल पैनल है ये मेरा है, बट सच में ये मेरा नहीं है। किसका है? PhysicsWallah का है, pw कंपनी को बिलोंग करता है। बट मैंने आपको क्या बताया कि ये मेरा है, क्योंकि मेरे घर लगा होता, हो सकता है आप बिलीव कर लो कि भाई गुरप्रीत सर के घर पे भैया ये टीवी लगा हुआ है, तो बिलीव कर लो कि ये मेरा है। बट मैंने आपको एक्चुअली में सिर्फ ऐसा दिखाया कि ये टीवी मेरा है, बट सच में मेरा नहीं है। यानी कुछ ऐसा दिखाना जो सच में नहीं है, उसको क्या बोलते हैं? एस्टोपल। ठीक है, एस्टोपल का मतलब वो होता है। एक एग्जाम्पल लेता हूं, आपने अगर मेरे पुराने Lectures देखे होंगे तो आप जानते होंगे कि मैं और सलमान भाई बहुत अच्छे दोस्त हैं, थे, मतलब अब नहीं रहे, बहुत अच्छे दोस्त थे। और उसकी एक वजह भी है क्यों नहीं रहे। आज मैं आपको वो वजह भी बताना चाहता हूं कि सलमान और मेरी दोस्ती क्यों टूट गई, जबकि हम तो जिगरी हुआ करते थे, करेक्ट। कभी वो मेरे को पैसे दे जाता था, कभी मैं उससे पैसे ले आता था, बहुत अच्छे दोस्त थे हम लोग। अब ऐसा क्या हुआ देखना, मैंने क्या करा था आपको याद है? गुरप्रीत ने एक फर्म खोली थी श्याम के साथ मिलकर। गुरप्रीत ने एक फर्म खोली थी शाम के साथ मिलकर, क्या नाम था उसका? गुरप्रीत शाम एंड को। किस चीज की वो फॉर्म थी बताओ? सर समोसा बनाने की। बिल्कुल सर। मुझे पता चला, मुझे क्या पता चला, मुझे यह पता चला कि कैटरीना की शादी विक्की भैया के साथ हो रही है। कैटरीना की शादी विक्की भैया के साथ हो रही है, तो मुझे लगा ये बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है। किस चीज की? बिजनेस के लिए। क्योंकि जब कैटरीना की शादी होगी तो वहां समोसे भी तो रखे जाएंगे, तो वहां समोसे किसके होने चाहिए? कैटरीना की दुकान, कैटरीना की शादी पे गुरप्रीत शाम एंड को के। बट मैं कैटरीना जी को इतनी मेरी बात नहीं थी, क्योंकि मुझे पता था कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा ये कैटरीना से मिल जाएगा। मैं सलमान भाई के घर पहुंचा, मैंने कहा सलमान भाई, सलमान भाई कैटरीना जी की शादी है। कह रहे पता है अरे मुझे, मुझे मत बता। मैंने कहा यार वो उनकी शादी होने वाली है, तो जो समोसे का कॉन्ट्रैक्ट है ना वो मुझे दिलवा दो आप। सलमान भाई ने गाड़ी उठाई, मुझे बाजू में बिठाया और हम लोग चलने लगे। कैटरीना के घर गए, सलमान भाई उतरे, मैं उतरा। कैटरीना वहां पे खड़ी थी, मैं बात कर रहा था कैटरीना जी से। मैंने कहा कैटरीना जी हमारे जो समोसे हैं ना वो वर्ल्ड फेमस है, वर्ल्ड फेमस, बहुत पसंद आएंगे आपके गेस्ट को, बाकी हो सकता है वो कुछ और ना खाएं, समोसे ही खा के चले जाएं, इतने बेस्ट हैं। कह रही लेकिन यार तुम्हारा तो नाम भी कोई नहीं जानता तुमसे। मैंने कहा अरे बहुत बढ़िया है, आपको मैं बताऊं सलमान जो है ना, सलमान वो हमारे पार्टनर हैं, वो हमारे पार्टनर हैं, वो हमारे पार्टनर हैं, ठीक है। उन्होंने कहा ठीक है, सलमान हमारे पार्टनर है। ऐसा हुआ, चलो सलमान को मैंने अपना पार्टनर बता दिया, ठीक है। क्या सलमान सर सच में पार्टनर थे? The answer is no. Katrina ji ने कहा हमें 50 लाख समोसों का कॉन्ट्रैक्ट देना, हमारी शादी में 50 लाख लोग आने वाले हैं, क्योंकि हम बहुत पॉपुलर हैं, तो 50 लाख लोग आने वाले हैं। मैंने 50 लाख का कॉन्ट्रैक्ट तो मैं कहां से दूंगा पैसे? इतना बड़ा ऑर्डर तो मुझे जीवन में कभी नहीं मिला, मुझे तो 50 लाख समोसे बनाने के लिए बहुत सारे पैसों की जरूरत है। तो मैंने क्या करा, मैंने एक जगह से उधार लिया पैसा, और जहां पर मैंने पैसा उधार लिया ना, जहां से मैंने पैसा उधार लिया वहां पर मैं सलमान भाई को ले गया, वसूली भाई के पास बेसिकली। मैंने कहा वसूली भाई, वसूली भाई, वसूली भाई ने कहा क्या? मैंने कहा मुझे ना कटरीना की शादी का कॉन्ट्रैक्ट मिल गया है, मतलब शादी का कॉन्ट्रैक्ट मिल गया है, मतलब उनके वहां समोसे बनाने का कॉन्ट्रैक्ट, तो भैया वसूली भाई मुझे आपसे थोड़े 50 करोड़ रुपए उधार चाहिए।
मेरी फर्म को आपसे पचास करोड़ रुपए उधार चाहिए। वसूली ने कहा तेरी तो इज्जत, तेरी तो औकात लग नहीं रही है, तू पचास करोड़ रिटर्न कर पाएगा, नहीं तुझे नहीं दूंगा। मैंने कहा सर मेरी औकात नहीं लग रही है तो क्या हुआ, मेरे पार्टनर है ना सलमान भाई, सलमान भाई हमारी फर्म में पार्टनर है, ये लोग तो दे देंगे, आपको क्यों चिंता है। सलमान भाई वहां पे चुप खड़े रहे, चुप। जब मैंने उन्हें वसूली भाई को अपना पार्टनर बताया तो सलमान भाई क्या रह गए, वहां पर चुप खड़े रहे। तो लॉ कहता है यहां पर वो पार्टनर बन गए बाय होल्डिंग आउट, उन्होंने आपको होल्ड आउट कर लिया, उन्होंने अपने आप को रोक लिया ये कहने से कि भैया मैं पार्टनर नहीं हूं। और जब वसूली भाई ने सलमान की तरफ देखा और सलमान भाई चुप रहे, इसका मतलब तो यही है ना कि सलमान भाई भैया एक्सेप्ट कर रहे हैं कि मैं पार्टनर हूं इनकी फर्म में, यस और नो। यानी वो बन गए partner by estoppel, partner by estoppel बन गए, यानी वो रियलिटी में पार्टनर नहीं है बट इस ट्रांजैक्शन के लिए वो पार्टनर माने जाएंगे। तो वसूली भाई ने मुझे पचास करोड़ का बैग दिया, मैं गया, मैं, मैंने कहा चार दिन बाद कटरीना जी की शादी है, वहां पे समोसे देने हैं, पचास करोड़ रुपए आ चुके हैं। शाम ये देखकर, शाम ने जब देखा कि पचास करोड़ आए, तो शाम जो मेरा असली पार्टनर था, मैंने उसे कहा कि भाई पचास करोड़ आ गए समोसे, वो लेकर लंदन भाग गया, वो लेकर लंदन भाग गया पचास करोड़ रुपए, और हम ना कॉन्ट्रैक्ट पूरा कर पाए और ना ही पैसे दे पाए, हम ना ही कॉन्ट्रैक्ट पूरा कर पाए, ना ही वसूली भाई के पैसे दे पाए। अब बताओ क्या वसूली भाई जब फर्म पे केस करेंगे तो गुरप्रीत श्याम एंड को पे, तो क्या उसमें सलमान को भी घसीटा जाएगा या नहीं? लॉ बोलेगा यस, क्योंकि वसूली भाई की नजरों में सलमान भी पार्टनर है और उन्होंने इसी बेसिस पे ही तो लोन दिया था। वो पचास करोड़ गुरप्रीत और श्याम के नाम पे कभी ना देते, उन्होंने ये लोन दिया ही सिर्फ सलमान की शक्ल देख कर दिया था। और इसीलिए लॉ कहता है कि अगर वो पार्टनर बाय एस्टोपल हैं, यानी वो सच में पार्टनर नहीं थे बट उन्होंने पार्टनर दिखाया खुद को, तो वो भी लायबल रहेंगे और सलमान भाई पे लीगली केस हो सकता है वसूली भाई से, और वसूली भाई अपना पैसा लीगली रिकवर कर सकते हैं सलमान भाई से, यानी वो फर्म पे केस करेंगे। बट आप तो जानते हैं कि पार्टनर्स की लायबिलिटी क्या होती है, अनलिमिटेड होती है। तो अगर हम दोनों पचास करोड़ नहीं दे पाएंगे तो कौन देगा? सलमान भाई, क्योंकि उनकी लायबिलिटी, उनके पास तो बहुत पैसा है। अच्छा, अब बच्चा कहता है सर मेरे, मुझे कंफ्यूजन हो गई। मैंने कहा बेटा क्या कंफ्यूजन हो गई? सर नॉमिनल पार्टनर में भी वो नाम का पार्टनर था, हाँ या ना, सच में पार्टनर नहीं था। और सर पार्टनर बाय स्टॉपल में भी वो सच का पार्टनर नहीं है, बस दिखा रहा है। दोनों में ही वो थर्ड पार्टी को लायबल है, दोनों में ये थर्ड, तो इन दोनों के डिफरेंस मुझे बताइए, इन दोनों के डिफरेंस मुझे बताइए। चलो लिखता हूं, not a real partner, not a real partner.
not a real partner. अबे जब दोनों ही रियल नहीं है तो डिफरेंस कैसे हो गया सर? अरे ये तो मैंने कॉमन चीज लिख दी, बात तो सही कह रहे हो, दोनों ही रियल पार्टनर नहीं है। ओके ठीक है, तो मेन डिफरेंस क्या है इन दोनों में? Main difference nominal partner, nominal partner और पार्टनर बाय एस्टोपल में जो मेन डिफरेंस है, ये पूरी दुनिया के लिए पार्टनर है, पूरी दुनिया यानी all third parties, all third parties, all third parties knows that he is a partner. All third party knows that he is a partner in the firm. But partner by estoppel में पूरी दुनिया को नहीं पता है, सिर्फ वसूली भाई के सामने अगर मैंने सलमान को बोला अपना पार्टनर, तो वसूली भाई ही, only that person, only that person, वो पर्सन, वो third party to whom it has been represented, जिसको आपने रिप्रेजेंट करा, टू हुम जिसको आपने रिप्रेजेंट करा कि ये पर्सन पार्टनर है, वही पार्टी को ये लायबल रहता है। यानी partner by estoppel is liable only to that person, यानी वसूली भाई के अलावा और कोई पर्सन भी अगर हमारी फर्म पे केस करेगा तो सलमान को नहीं पकड़ेंगे, लेकिन अगर वसूली भाई केस करेंगे तो सलमान को पकड़ लिया जाएगा। क्लियर है क्या? मेन एग्जाम्पल जो मुझे आपको बताना था। अब देखो, जब पर्सन या तो खुद से, खुद से मतलब अगर सलमान भाई खुद से ही वसूली को कहते थे हाँ हाँ मैं इनका पार्टनर हूं, तो यानी खुद से उसने कहा, या परमिट कर रहा है, परमिट कर रहा है मतलब मैंने बोला ये पार्टनर है, मैंने बोला ये पार्टनर है हमारी फर्म में, और वो चुप रहे, मतलब वो परमिट कर रहे हैं। क्या रिप्रेजेंट होना partner in a firm, firm में पार्टनर बनने के लिए, जबकि सच में वो पार्टनर नहीं है, जबकि सच में वो पार्टनर नहीं है, तो लॉ कहता है he is liable like a partner. वो लायबल तो रहेंगे एज अ पार्टनर, लेकिन किसको? सिर्फ उसी पर्सन को लायबल रहेंगे जो उस बात पे सच्चाई, जिसको आपने झूठ बोला था और जिससे उधार लिया था, जिसने फर्म को उधार दिया था, यानी वसूली भाई, सिर्फ वसूली भाई हैं जो केस कर सकते हैं सलमान के ऊपर भी एज अ पार्टनर। बाकी कोई पर्सन जिनको पता ही नहीं है कि वो पार्टनर सच में हमने और किसी को बताया नहीं, तो वैसा रहेगा। क्या ये बात क्लियर है क्या आपको? यस और no? Yes sir, yes sir, clear है सर।
तो कितने मेथड्स होते हैं? How many methods are there to become a partner by estoppel? एक, जब वो खुद से कहता है कि हाँ मैं पार्टनर हूँ, यानी ही himself represent himself as partner, जब वो खुद से कह देगा तो भी भैया वो पार्टनर बाय एस्टोपल हो जाएगा। या allow others to represent him, या वो किसी और को अलाउ करता है, जैसे इस केस में मैंने कहा था, तो allow others to represent him. Even एक और बात बताऊँ? यस सर, एक और बात बताइए, बहुत प्यारी बात है, ध्यान देना। एबीसी पार्टनर थे, 4 जुलाई 2022 को सी रिटायर हो गया फर्म से, सी रिटायर हो गया 4 जुलाई 2022 को। ये एक एक्टिव पार्टनर था और ये रिटायर हो गया। इसने पब्लिक नोटिस नहीं दिया। इसने क्या नहीं दिया? पब्लिक नोटिस नहीं दिया। मुझे बताओ इसे पब्लिक नोटिस देना चाहिए था या नहीं देना चाहिए था? बताओ। एक एक्टिव पार्टनर जब रिटायर होता है तो उसको देना चाहिए होता है या नहीं देना होना चाहिए होता? देना चाहिए होता है, बिल्कुल देना चाहिए होता है। अब इसने अगर एक्टिव पार्टनर ने पब्लिक नोटिस नहीं दिया और इसके बाद कोई भी ट्रांजैक्शन हुई जिसने ये बिलीव करा कि सी अभी भी पार्टनर है, तो उसके लिए तो ये बन जाएगा ना पार्टनर बाय एस्टोपल, क्योंकि सी असलियत में अब पार्टनर नहीं रहा। लेकिन जिस पर्सन ने ये बिलीव करके सी इस फर्म को क्रेडिट दे दिया 4 जुलाई के बाद, तो लॉ बोलेगा सी उसके लिए बन जाएगा पार्टनर बाय एस्टोपल, क्योंकि वो सच में पार्टनर नहीं है, बट सामने वाली पार्टी बिलीव कर रही है। और नॉर्मली पता है ऐसा कब होता है? जब पार्टनरशिप फर्म के लेटर हेड पे पुराना नाम यूज करा जाता है। अगर पार्टनरशिप के फर्म पे अभी भी पुराना नाम यूज करा जा रहा है पार्टनर का, तो उसे तो लगेगा ना कि सी अभी भी पार्टनर है, सी अभी भी पार्टनर है। चलिए एक टेस्ट योर नॉलेज का क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में आता है ये वाला, बहुत फेवरेट है इनका पार्टनर बाय एस्टोपल। बाकी सारे पार्टनर्स में से पार्टनर बाय एस्टोपल इनका बड़ा फेवरेट है, ठीक है, ओके। एक्स और वाई पार्टनर्स थे, तो देखो एक्स और वाई कौन है? पार्टनर्स। एक्स ने इंट्रोड्यूस करा ए को, ए कौन है? एक पर्सन है ए, जो कौन है? मैनेजर है, पार्टनर नहीं है। कौन है मेरे बच्चा? मैनेजर है। एक्स ने ए को इंट्रोड्यूस करा, इंट्रोड्यूस करा, जेड को बोला कि ए मेरा पार्टनर है, यानी जेड, जेड को एक्स ने क्या बोला कि ए भी मेरा पार्टनर है, जबकि ए कौन था? मैनेजर था।
ए साइलेंट रहा, ए ने कुछ नहीं बोला। जब एक्स ने जेड को यह बात कही कि ए मैनेज, ए मैनेजर नहीं ए पार्टनर है, तो ए साइलेंट रहा, यानी ए ने क्या करा, अलाउ कर दिया अदर्स कि वो पार्टनर बता रहे हैं, वो एक्सेप्ट कर लिया। जेड ने ये बिलीव करके कि ए पार्टनर है, 100 टीवी फर्म को दिए, उसने जेड ने क्या दिए, 100 टीवी फर्म को दिए उधारी पे, क्रेडिट पे। अब क्रेडिट पीरियड खत्म हो गया। जब क्रेडिट पीरियड खत्म हो गया, Z did not get the amount of TV set sold, firm ने जेड को पैसा नहीं दिया। जेड जो है उसने केस फाइल कर दिया एक्स और ए के अगेंस्ट। आप मुझे बताओ क्या जेड जीत जाएगा या हार जाएगा? क्या एक्स ए के अगेंस्ट केस कर सकता है या नहीं कर सकता है? मेन क्वेश्चन यही है। एक्स के अगेंस्ट तो कर सकता है जेड, बट ए के अगेंस्ट कर सकता है? The answer is yes, because A क्या बन गया था, पार्टनर बाय एस्टोपल बन गया था, इसीलिए जेड ए के अगेंस्ट केस कर सकता है। So in the given case A the manager is also liable for the price because he becomes a partner by holding out, है ना। Therefore Z will succeed in the case, therefore Z will succeed in the case. And the same case, ये जो सेम आपने सेक्शन पढ़ा है सेक्शन 28, ये सेम Retirement के केस में भी एप्लीकेबल होता है, जहां पे आप पब्लिक नोटिस नहीं देते हैं, जहां पे आप पब्लिक नोटिस नहीं देते हैं तो सामने वाला पर्सन जो होता है वो आपको मान लेता है पार्टनर कि आप अभी भी पार्टनर हो, और पार्टनर बाय एस्टोपल का कॉन्सेप्ट लग के आप हो सकते हो। जैसे एग्जांपल, अब पार्टनरशिप फर्म जिसमें चार पार्टनर थे, P Q R and S, चार पार्टनर, एस रिटायर हो गया फर्म से, लेकिन उसने पब्लिक नोटिस नहीं दिया और उसका नेम अभी भी कहां पे यूज हो रहा था, लेटर हेड्स पे यूज हो रहा था। लॉ कहता है एस जो है वो as a partner by holding out मान के लायबल होगा। किसको लायबल होगा? जो भी उस फर्म को उधार देगी एस को पार्टनर मान के, उसके केसेस में एस को भी अपनी जेब से पैसा देना पड़ेगा, पैसा देना पड़ेगा। यहां पे मेरे बच्चा खत्म होते हैं। क्या खत्म हो गया सर? क्या खत्म हो गया बेटा? खत्म हो गया बेटा, टाइप्स ऑफ पार्टनर का कॉन्सेप्ट खत्म हो चुका है। आगे चलें, बताओ। यस सर, आगे चलते हैं। Types of partnership, types of partnership, kinds of partnership दो टाइप की होती हैं, एक ड्यूरेशन से रिलेटेड, एक बिजनेस से रिलेटेड। ड्यूरेशन से रिलेटेड इधर, बिजनेस से रिलेटेड इधर। चलो सबसे पहले समझते हैं पार्टनरशिप कौन सी वाली इजी है, यहाँ पे फिक्स्ड आएगा। सबसे पहले इजी वाली समझते हैं, partnership for a fixed period. जब पार्टनर्स मान लो ए और बी ने ये डिसाइड करा कि हम दो साल के लिए पार्टनरशिप में आ रहे हैं, हम दो साल के लिए पार्टनरशिप में आ रहे हैं, तो लॉ कहेगा this will be known as partnership for fixed period, यानी आपने फिक्स्ड पीरियड डिसाइड कर लिया। सेकंड है partnership at will. Partnership at will वो होती है जहां पे ड्यूरेशन डिसाइड नहीं होती, ड्यूरेशन डिसाइड नहीं होती, हमने डिसाइड नहीं करा हम कितने सालों के लिए आ रहे हैं, कितने दिनों के लिए आ रहे हैं, कुछ भी डिसाइड नहीं है। साथ में हमने कोई प्रोविजन भी नहीं रखा, प्रोविजन भी नहीं रखा मतलब कई बार क्या होता है ना, हमने ड्यूरेशन तो डिसाइड नहीं करा होता है, ड्यूरेशन तो डिसाइड नहीं करा होता है, लेकिन ये बोला होता है कि ये बिल्डिंग हम जब बनाएंगे, जब ये खत्म हो जाएगी ना, जिस दिन ये बिल्डिंग खत्म हो जाएगी हमारी पार्टनरशिप खत्म हो जाएगी। मुझे बताओ हमने ड्यूरेशन डिसाइड करी क्या कि कितने साल? नहीं, लेकिन हमने ये इवेंट डिसाइड कर लिया कि जिस दिन ये बिल्डिंग कंप्लीट हो जाएगी तो मेरी आ, क्या कहते हैं पार्टनरशिप खत्म हो जाएगी। यानी कभी ना कभी हमें पता है कि पार्टनरशिप खत्म होने वाली है, तो वो पार्टनरशिप एट will नहीं होती। यानी एक ऐसी पार्टनरशिप जहां पे ना ही ड्यूरेशन डिसाइडेड है और ना ही कितनी ड्यूरेशन होने का फॉर्मूला डिसाइडेड है, उसको हम बोलते हैं पार्टनरशिप एट will. और विल का तो मतलब आप जानते ही हो ना, मेरी इच्छा है, जब तक चाहूंगा तब तक कंटिन्यू करूंगा और जब मन करेगा छोड़ के चला जाऊंगा। यानी चल रही है तो हो सकता है सौ सौ साल चल रही है पार्टनरशिप, और नहीं चल रही तो कल ही बंद हो जाएगी। ठीक है, so partnership at will is where जहां पे ना ड्यूरेशन डिसाइडेड है और ना पे ना ये डिटरमाइन करा है कि कितने टाइम तक चलेगी, तो उसको हम बोलते हैं पार्टनरशिप एट will. ठीक है, okay, so let's read partnership at will. Section seven में दिया हुआ है पार्टनरशिप विल वो होती है जहां पर देखना दो कंडीशन है, ना ही फिक्स्ड पीरियड डिसाइड हुआ है, पीरियड भी डिसाइड नहीं हुआ, और ना ही कोई ऐसा प्रोविजन है जिसमें यह निकाला गया है कि पार्टनरशिप कितने समय तक चलेगी, यानी ये भी एग्री नहीं हुआ है कि भैया कितने सालों तक चलेगी। ठीक है, तो ना ही टाइम डिसाइड हुआ है, ना ही कोई प्रोविजन डाला है कि भैया ये बिल्डिंग कंप्लीट हो गई तो कर देंगे, ये प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया तो कर देंगे। अगर ऐसी भी कोई बात नहीं डाली, दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं, तो हम बोलते हैं this is a partnership at will. ये चलने को तब तक चलती है जब तक पार्टनर्स कंटिन्यू करना चाहते हैं। ठीक है, ओके सर, तो दोनों ही कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए। अच्छा सर, जब हमें पता ही नहीं है कि हमारी पार्टनरशिप कब खत्म होगी, तो अगर इस पार्टनरशिप को खत्म करना है तो कैसे करेंगे? तो लॉ कहता है अब पार्टनरशिप एट will, अगर आपने पार्टनरशिप एट will करी हुई है तो ये बंद हो सकती है, डिसॉल्व हो सकती है। कब? जब कोई भी पार्टनर नोटिस दे देगा राइटिंग में। कैसे नोटिस देना है? ओरली नहीं, राइटिंग में जैसे ही नोटिस दे देगा, किसको? बाकी पार्टनर्स को। किस चीज का? कि वो इस फर्म को क्या करना चाहता है, वो रिटायर नहीं होना चाहता, वो इस फर्म को डिसॉल्व करना चाहता है, तब से मेरे बेटा ये क्या हो जाएगी, डिसॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अच्छा, सेकंड हमने पढ़ा बेटा फिक्स पीरियड का। फिक्स पीरियड क्या होता है? जहां पे आपने कॉन्ट्रैक्ट करते हुए, चाहे ओरल हो चाहे रिटर्न हो, लेकिन ड्यूरेशन डिसाइड कर ली थी। अगर आपने ड्यूरेशन डिसाइड कर ली थी तो उसको बोलेंगे partnership for a fix period, partnership for a fix period. Normally जब वो पीरियड खत्म हो जाता है तो लॉ बोलता है पार्टनरशिप भी खत्म हो जाती है, पार्टनरशिप भी खत्म हो जाती है अगर पीरियड खत्म हो जाता है। सिंपल, अगर ए और बी ने दो साल के लिए पार्टनरशिप करी थी और दो साल एक्सपायर हो गए, फिनिश हो गए, खत्म हो गए, तो लॉ बोलेगा at the end of second year this partnership is no more. But कई बार ये पार्टनरशिप दो साल के बाद भी, एक्सपायर होने के बाद भी कंटिन्यू करते रहते हैं, क्योंकि उनका बिजनेस अच्छा चल रहा होता है, उन्होंने सोचा ये दो साल तक ही करेंगे, बट बिजनेस अच्छा चलने लगता है तो वो इसको कंटिन्यू करते हैं। तो जहां पे आप पार्टनरशिप फिक्स पीरियड की कंटिन्यू करने लगते हैं ना, एक्सपायरी टर्म खत्म होने के बाद भी, तो लॉ कहता है भैया इसको फिर हम पार्टनरशिप एट will मानना चालू कर देंगे। यानी अगर दो साल खत्म होने के बाद भी, यानी फिक्स ड्यूरेशन खत्म होने के बाद भी आप नया ड्यूरेशन डिसाइड नहीं कर रहे हो और पार्टनरशिप को कंटिन्यू, नॉर्मली वो बंद हो जानी चाहिए थी, बट आप उसे कंटिन्यू करते जा रहे हो, तो लॉ कहेगा हम इसे बोलेंगे पार्टनरशिप एट will. और फिर पार्टनरशिप एट will को अगर खत्म करना है तो क्या होगा, किसी एक पार्टनर को नोटिस देना पड़ेगा बाकी सारे पार्टनर्स को राइटिंग में लिखकर कि भैया मैं द इंटेंशन कि मैं इस फर्म को क्या करना चाहता हूं, डिसॉल्व करना चाहता हूं। तो पार्टनरशिप एट will हो गया, पार्टनरशिप फॉर फिक्स्ड पीरियड हो गया। Now coming towards particular partnership and this general partnership. Particular partnership तब होती है जब हम किसी बिजनेस, स्पेसिफिक बिजनेस एडवेंचर के लिए आते हैं। जब हम किसी स्पेसिफिक बिजनेस एडवेंचर के लिए आते हैं, मान लीजिए आ, हाँ, ए के पास पैसा है और बी के पास लैंड है। ए के पास पैसा है, बी के पास लैंड है। दोनों ने पार्टनरशिप स्टार्ट करी कि भैया हम यहां क्या बनाएंगे, एक रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट बनाएंगे, रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट बनाएंगे, ठीक है। ये पूरा का पूरा तुम्हारी, तुम लैंड देना, मैं पैसा लगाऊंगा, उसके ऊपर रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट, तो जितना भी प्रॉफिट होगा हम आपस में बांट लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया पर्टिकुलर पार्टनरशिप, यानी यहां पे किसी स्पेसिफिक एडवेंचर के लिए ये लोग साथ में आए थे। और जब ये रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाएगा तो लॉ कहता है इन दोनों की पार्टनरशिप भी खत्म हो जाएगी। यानी जब ये रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट कंप्लीट हो जाता है, जब ये पर्टिकुलर एडवेंचर कंप्लीट हो जाता है, तो ये पार्टनरशिप भी खत्म हो जाती है और इन दोनों की जो लायबिलिटी होती है वो सिर्फ इस रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट तक ही सीमित रहती है।
आओ पढ़ते हैं क्या लिखा हुआ है। तो where a person becomes a partner with another person in any particular adventure और अंडरटेकिंग, किसी पर्टिकुलर एडवेंचर के लिए यानी बिजनेस के लिए, the partnership is called a particular partnership. ठीक है, अब पार्टनरशिप जो सिंगल एडवेंचर के लिए होती है वो नॉर्मली बंद हो जाती है, वो नॉर्मली बंद हो जाती है एडवेंचर पूरा होते ही, but again this is subject to the contract, मैंने आपको बताया था। यानी लॉ तो बोल रहा है वो जैसी एडवेंचर कंप्लीट होगा बंद हो जाएगी, बट क्योंकि ये सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट है तो मैंने आपको क्या सिखाया था, अगर कोई चीज सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट है तो क्या होती है, तो अगर वो चाहें तो इसे कंटिन्यू कर सकते हैं। लॉ तो बोल रहा है कि वो एडवेंचर पूरा होते ही ये पार्टनरशिप फर्म क्या हो जानी चाहिए, बंद हो जानी चाहिए, बट क्योंकि this is subject to an agreement, मतलब अगर वो बाकी के पार्टनर्स चाहें एडवेंचर खत्म होने के बाद भी उसे कंटिन्यू कर सकते हैं। और पर्टिकुलर का उल्टा क्या होगी, जनरल पार्टनरशिप। जनरल पार्टनरशिप क्या मतलब, कोई स्पेसिफिक चीज के लिए नहीं आया, but business is general, general business के लिए आया, it is called general partnership, simple. ठीक है, और ये डिफरेंट होती है पार्टिकुलर पार्टनरशिप से, क्योंकि पार्टिकुलर में किसी पर्टिकुलर एडवेंचर के लिए आते हैं, जनरल में ऐसा डिसाइड नहीं करा कि इस प्रोजेक्ट के लिए आए, बस साथ में बिजनेस करना है इसीलिए आए हैं। ठीक है, पर्टिकुलर पार्टनरशिप में लायबिलिटी सिर्फ उस पर्टिकुलर एडवेंचर तक की होती है, लेकिन जनरल में लायबिलिटी ज्यादा होती है, जनरल में लायबिलिटी ज्यादा होती है। तो यहां पे बेटा खत्म होता है आपका Types of partnership. तो ध्यान से पढ़ना क्वेश्चन में, explain the type of partners आया या explain the type of partnership आई है। नॉर्मली दो दो मार्क्स के लिए इनकी डेफिनेशन पूछी जाती है, ठीक है, और जब भी इनकी डेफिनेशन आएगी तो एग्जाम्पल लिखना मत भूलना, ठीक है, एग्जाम्पल लिखना मत भूलना। दो मार्क्स के लिए एक डेफिनेशन एक पार्टनर की पूछ लेगा, एक किसी टाइप की पार्टनरशिप की पूछ लेगा, चार मार्क का सवाल आपको एग्जाम में बना के दे देता है। डायरेक्ट थ्योरी क्वेश्चन होता है, आपको सीधा क्या करना होता है, एक्सप्लेन पर्टिकुलर पार्टनरशिप लिख दो उसका मतलब, एक्सप्लेन पार्टनरशिप बाय एस्टोपल लिख दो उसका मतलब, ठीक है, ओके सर। अब जाके आप पार्टनरशिप को सही से समझे हैं, now you have understood the partnership. But दो या दो से ज्यादा लोग जरूरी नहीं है सिर्फ पार्टनरशिप में आए, और भी चीजें होती हैं जैसे कि कंपनी, जैसे कि क्लब, जैसे कि Hindu undivided family, co ownership association. तो पार्टनरशिप कंपनी से कैसे अलग है, पार्टनरशिप क्लब से कैसे अलग है, पार्टनरशिप हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली से कैसे अलग है, क्योंकि यहां पर भी नॉर्मली दो या दो से ज्यादा लोग ही हैं। तो जब यहां पर भी दो या दो से ज्यादा लोग हैं, यहां पर भी दो या दो से ज्यादा लोग हैं, तो पता कैसे चलेगा इन दोनों में क्या अंतर है, है ना। और कल को अगर आपका क्लाइंट आएगा कि सर मुझे बिजनेस करना है, पार्टनरशिप खोलूं या कंपनी खोलूं, तो उसे एडवाइस भी तो करनी पड़ेगी। लेकिन वो एडवाइस कब कर पाओगे, जब आपको इनके बीच का फर्क पता होगा, जब आपको इनके बीच का फर्क पता होगा तभी तो मेरे बच्चा बता पाओगे। तो now what we are going to do is we are going to learn the difference between the partnership and company, then partnership and club, then partnership and HUF, ये सब का डिफरेंसेस अब हम पढ़ने जा रहे हैं, ठीक है। ओके सर, एक एक करके स्टार्ट करते हैं बेटा, एक एक करके स्टार्ट करते हैं। चलो थोड़ा सा और बेसिक बता दूंगा, स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा बेसिक और बता देता हूं, उसके बाद पढ़ेंगे तो ज्यादा आप बेहतर पढ़ें। मुझे बताओ पार्टनरशिप में पार्टनर्स की लाइबिलिटी क्या होती है? जल्दी बताओ पार्टनर्स की लाइबिलिटी क्या होती है? सर पार्टनर्स की लाइबिलिटी होती है अनलिमिटेड, ठीक है। मुझे बताओ यहां पे एग्रीमेंट होना जरूरी है, करेक्ट? एग्रीमेंट होना जरूरी है, बट वो ओरल होना चाहिए या रिटर्न होना चाहिए? यहां पे रिटर्न एग्रीमेंट होना चाहिए, ओरल कुछ भी हो सकता है। मैं बस पुरानी बातें रिवाइज करा रहा हूं ताकि आपको आगे जाके दिक्कत ना आए। ओरल और रिटर्न। अच्छा, पार्टनरशिप फर्म रजिस्टर्ड होनी चाहिए या अनरजिस्टर्ड होनी चाहिए? क्या उसका रजिस्टर, जैसे कंपनीज एक्ट में पार्टनरशिप फर्म कंपनीज का रजिस्ट्रेशन कराना कंपलसरी है, वैसे ही पार्टनरशिप में क्या पार्टनरशिप का रजिस्ट्रेशन क्या है? ऑप्शनल है, ऑप्शनल रजिस्ट्रेशन है। आगे जाके हम पढ़ेंगे रजिस्ट्रेशन के बारे में डिटेल में, बट रजिस्ट्रेशन क्या है मेरे बच्चा? ऑप्शनल है। उसके बाद मिनिमम कितने लोग चाहिए पार्टनरशिप में? मिनिमम दो। मैक्सिमम कितने चाहिए? मैक्सिमम एक्चुअली बताऊं ना तो कंपनीज एक्ट में सौ लिखे हुए हैं और रूल्स में पचास लिखे हुए हैं, तो हम कौन सा फॉलो करेंगे? हम फिफ्टी, यानी हंड्रेड एक्ट में लिखा हुआ है कंपनीज एक्ट में, बट कंपनी रूल्स में फिफ्टी प्रेस्क्राइब करी हुई है आज की तारीख में, तो हम कौन सा पढ़ेंगे? फिफ्टी लेके चलेंगे, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा। ये सारी बातें हमने पार्टनरशिप के बारे में सीखी। अब स्टार्ट करते हैं difference between partnership and company, difference between partnership and company, ठीक है। सबसे पहले बताओ लीगल एंटिटी कौन सी होती है? बताओ पार्टनरशिप एक लीगल एंटिटी है, सेपरेट लीगल एंटिटी है, कंपनी? जल्दी बताओ। सर फर्म एक अलग लीगल एंटिटी नहीं होती है, जबकि कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, और यह बात सैलोमोन वर्सेस सैलोमोन में सिद्ध भी करी गई थी। ओके बेटा, म्यूचुअल एजेंसी किसमें होती है? Mutual agency, mutual agency partnership में होती है, यानी हर पार्टनर एजेंट होता है बाकी पार्टनर्स का, है ना, लेकिन कंपनी का मेंबर दूसरे मेंबर्स का एजेंट नहीं होता है, ठीक है। अच्छा, प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन किसमें जरूरी है? सर प्रॉफिट का डिस्ट्रीब्यूशन पार्टनरशिप फर्म में मैंडेटरी है, ठीक है। पार्टनरशिप फर्म में जो भी प्रॉफिट कमाया वो हम डिस्ट्रीब्यूट करते ही हैं, लेकिन कंपनी में शेयर होल्डर्स को प्रॉफिट देना है या नहीं देना वो उनके ऊपर होता है, तो जनरली हम सारा प्रॉफिट नहीं देते, यहां पे कोई कंपल्शन नहीं होता है, जब मन करा तब डिविडेंड दे दिया, जब मन करा तब डिविडेंड नहीं दिया।
ओके, देन लायबिलिटी बताओ, लायबिलिटी क्या होती है? पार्टनर की लायबिलिटी क्या होती है? सर अनलिमिटेड होती है। पार्टनर्स की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है, यानी फर्म के डेट्स को पे करने के लिए अगर फर्म के एसेट पूरे नहीं पड़ते हैं तो लॉ कहता है भैया पार्टनर्स के पर्सनल एसेट्स को भी दिया जाएगा। बट कंपनी की लायबिलिटी क्या होती है? कंपनी में मेंबर्स की लायबिलिटी क्या होती है? डिपेंड्स। आप लिमिटेड मत कहने लगना, बहुत बच्चे होते हैं जो लिमिटेड कहते हैं। अब आप जानते हो लिमिटेड बाय शेयर्स में लिमिटेड होगी अनपेड अमाउंट तक, लिमिटेड बाय गारंटी में लिमिटेड होगी अप टू द अमाउंट जो गारंटी दिया, बट अगर वो अनलिमिटेड कंपनी है तो फिर अनलिमिटेड भी होती है। तो यहां पे वही तीनों बातें लिखी हुई हैं। प्रॉपर्टी किसके नाम पे होती है? आप जानते हैं कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, तो वो अपने नाम पर, अपने नाम पर प्रॉपर्टी ले सकती है, करेक्ट, अपने नाम पर प्रॉपर्टी ले सकती है, ठीक है। लेकिन पार्टनरशिप फर्म क्योंकि एक सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं होती है, तो फर्म की प्रॉपर्टी ज्वाइंटली बिलोंग करती है किसको? उसके पार्टनर्स को। यानी वो जो प्रॉपर्टी हम फर्म की कह रहे हैं वो सच में फर्म की नहीं है, बिकॉज फर्म तो अलग पर्सन नहीं है, वो jointly hold by the partners होती है, ठीक है। शेयर ट्रांसफर, क्या हम शेयर अपना हिस्सा ट्रांसफर कर सकते हैं? तो पार्टनरशिप के केस में आप अपना हिस्सा ट्रांसफर कर सकते हो, लेकिन तब तक ट्रांसफर नहीं कर सकते जब तक बाकी पार्टनर्स की कंसेंट नहीं आ जाती। यानी पार्टनरशिप के केस में आप अपना शेयर, अपना जो राइट्स हैं वो ट्रांसफर कर सकते हो, but it can be transfer only जब पार्टनर्स की, सारी पार्टनर्स की कंसेंट मिल जाती है। जबकि यही अगर मैं कंपनी की बात करूं तो शेयर होल्डर ट्रांसफर कर सकते हैं, अगर प्राइवेट कंपनी है तो आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन को फॉलो करते हुए, और अगर एक पब्लिक कंपनी है तो ऐसी कोई रेस्ट्रिक्शंस होती नहीं है। तो in case of a public company shares जो होते हैं वो नॉर्मली लिस्टेड होते हैं और यहां पे आप किसी को भी खरीद बेच सकते हैं बिना किसी से पूछे। मैनेजमेंट कौन करता है बताओ, कौन मैनेजमेंट करता है? नॉर्मली सारे के सारे पार्टनर्स पार्टनरशिप में मैनेजमेंट करते हैं, यानी सारे पार्टनर्स जो होते हैं वो आ, हिस्सा लेते हैं, लेकिन हाँ in the absence of an express agreement, यानी अगर आपने किसी को स्लीपिंग पार्टनर बना दिया तो अलग बात है, वरना नॉर्मली ये मानते हैं सारे एक्टिव पार्टनर्स हैं और मैनेजमेंट में पार्ट ले रहे हैं। लेकिन बताओ यहां पे मैनेजमेंट कौन करता है? यहां पे बेटा मेंबर जो होते हैं ना वो मैनेजमेंट नहीं करते हैं। यहां पे कौन मैनेजमेंट करते हैं? डायरेक्टर्स मैनेजमेंट करते हैं, डायरेक्टर्स मैनेजमेंट करते हैं। क्लियर है क्या? यस और नो? जल्दी। यस सर। अच्छा, रजिस्ट्रेशन किसका कंपलसरी है, पार्टनरशिप का या कंपनीज का? पार्टनरशिप में रजिस्ट्रेशन क्या है मेरे बच्चा? ऑप्शनल है। क्या है? नो कंपल्शन मतलब ऑप्शनल। जबकि कंपनीज एक्ट में कंपनी तब तक एग्जिस्टेंस में आती ही नहीं है जब तक कि इसका रजिस्ट्रेशन का प्रोसीजर फॉलो ना हो जाए, ठीक है।
ओके सर, ओके सर, आगे चलते हैं। वाइंडिंग अप मतलब बंद करना। क्या पार्टनरशिप फर्म बंद हो सकती है? यस, आपका जब मन करे सारे पार्टनर्स जैसे ही एग्री करेंगे पार्टनरशिप फर्म बंद हो जाएगी। लेकिन अगर कंपनी बंद करनी होती है तो आपको क्या करना होता है? ट्राइब्यूनल के पास जाना होता है या रजिस्ट्रार ऑफ कंपनीज में जाके उसका नाम कटवाना होता है। दो रास्ते होते हैं वाइंडिंग अप के। थोड़ा सा मुश्किल होता है कंपनी को बंद करना और थोड़ा ज्यादा टाइम लगता है, जबकि इसमें टाइम कम लगता है। अच्छा, नंबर ऑफ मेंबरशिप, पार्टनर्स कितने हो सकते हैं? पार्टनर्स कितने हो सकते हैं मैक्सिमम? 50। कितने पार्टनर्स हो सकते हैं? 50 हो सकते हैं, जबकि एक्ट में 100 लिखा हुआ है, मैक्सिमम 100, बट आज की तारीख में लिमिट क्या दी हुई है? 50 दी हुई है। इसमें कितने मैक्सिमम हो सकते हैं कंपनी में मेंबर्स? प्राइवेट कंपनी है तो मैक्सिमम 200, प्राइवेट कंपनी है तो मैक्सिमम 200, और पब्लिक कंपनी है तो there is no limit, there is no limit. ये हमने कंपनी एक्ट में ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, इसलिए दोबारा मैं बता नहीं रहा हूं अलग से, ठीक है। यस सर, दोबारा आ गया क्या रजिस्ट्रेशन वाला पॉइंट? हाँ दोबारा आ गया बेटा, दोबारा आ गया, तो इसको मैं कट कर देता हूं। It's a repeated point, so I have cut it down, है ना। Okay sir, duration of existence, partnership कब तक चलती है और कंपनी कब तक चलती है? आप जानते हैं कंपनी के पास होती है परपेचुअल सक्सेशन, यानी जब तक लॉ नहीं चाहेगा तब तक वो लॉ की प्रोसेस फॉलो नहीं होगी, तब तक वो बंद नहीं होती। भले ही मेंबर्स मरते रहे, भले ही मेंबर जीते रहे, कोई फर्क नहीं पड़ता, मेंबर चेंज होते रहे, बट यहां पर फर्क पड़ता है क्योंकि वो अलग पर्सन नहीं होता है। तो अगर कोई पर्सन रिटायर, इंसॉल्वेंट या डेथ वगैरह हो जाती है तो नॉर्मली फर्म क्या हो जाती है, बंद हो जाती है। अगर किसी पार्टनर की डेथ, इंसॉल्वेंसी हो जाती है तो नॉर्मली हम फर्म को क्या कर देते हैं, डिसॉल्व कर देते हैं। तो यहां पे बेटा डिफरेंस खत्म होता है पार्टनरशिप वर्सेस कंपनी का। इंपॉर्टेंट डिफरेंस है पार्टनरशिप कंपनी का, बड़ा है, आएगा तो 6-7 मार्क के लिए एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं, डिफरेंस पार्टनरशिप और क्लब में। पार्टनरशिप तो अब आप जान गए हो, क्लब क्या होता है वो समझते हैं। क्लब होता क्या है, एक लेमन लैंग्वेज में एग्जांपल समझ लेते हैं, उसके बाद पढ़ेंगे डिफरेंस को। क्लब क्या होता है, देखिए ये ए है, ये चाहता है कि इसे स्विमिंग पूल मिल जाए, ये चाहता है इसके पास क्या हो, स्विमिंग पूल की फैसिलिटी हो, ठीक है। मुझे बताओ स्विमिंग पूल कितने का आता है? मान लो स्विमिंग पूल बनता है 20 लाख रुपए का, ए बेचारा इतना अमीर नहीं है कि स्विमिंग पूल बना सके, बट इसका सपना है कि स्विमिंग पूल जो है होना चाहिए, ठीक है। ऐसे ही इसकी सोसाइटी में हजारों लोग हैं, ऐसे ही इसकी सोसाइटी में ऐसे लोग हैं जो चाहते हैं कि स्विमिंग पूल हो। तो ये क्या करते हैं, ये सारे लोग मिल जाते हैं, ठीक है, और सारे लोग मिलके पैसा कंट्रीब्यूट करते हैं, मान लो 20 लाख रुपए, और क्या बना लेते हैं, एक स्विमिंग पूल बना लेते हैं। तो ये जो लोग जिन्होंने पैसा कंट्रीब्यूट किया है, these are the members of the club, these are the members of club, ठीक है। बट इन्होंने ये क्यों बनाया है स्विमिंग पूल? ये स्विमिंग पूल इन्होंने अपने यूज के लिए बनाया, अपने बेनिफिशियल पर्पस के लिए बनाया, रिक्रिएशनल फैसिलिटी के लिए बनाया है। तो ये पार्टनरशिप नहीं है, ये बिजनेस की पार्टनरशिप नहीं है कि स्विमिंग पूल चला के आगे लोगों को देंगे और पैसा। ये क्लब है कि जो भी क्लब का मेंबर बनेगा वो क्या कर सकता है, स्विमिंग पूल। अब स्विमिंग पूल बन तो गया है, लेकिन इसकी रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस भी तो होगी हर साल, उसका भी खर्चा आएगा, तो वो भी कौन देगा, ये लोग देने वाले हैं। तो इस तरह के क्लब बनते हैं। सो अ क्लब एसोसिएशन ही होता है पर्सन्स का, क्लब भी एसोसिएशन ही होता है पर्सन्स का, बट इसका ऑब्जेक्टिव प्रॉफिट कमाने का नहीं था, सिर्फ बेनिफिशियल पर्पस था, यानी अपने मेंबर्स के बेनिफिट, या हो सकता है हेल्थ को इंप्रूव करना, या हो सकता है रिक्रिएशन ऑफ द मेंबर्स। जो मैंने एग्जांपल लिया था वो किसका था, रिक्रिएशन फैसिलिटी, यानी उन्हें मजा आना चाहिए, मजा आना चाहिए। आपकी सिटी, अगर आप एक बड़ी सिटी से हो तो नॉर्मली बड़ी सिटीज में बड़े फेमस क्लब्स होते हैं। गोल्फ क्लब होता है भाई साहब, गोल्फ क्योंकि बहुत एक महँगा होता है, उसमें बहुत बड़ी लैंड लगती है, तो लोग नॉर्मली क्लब बना लेते हैं। गोल्फ क्लब हो गया, और भी बड़े सारे पूना क्लब, लखनऊ क्लब, ऐसे हर सिटी में नॉर्मली बड़ी बड़ी सिटीज में अपने क्लब होते हैं। और उस क्लब की जैसी आप मेंबरशिप ले लेते हो तो वहाँ जितनी भी फैसिलिटीज है वो आप यूटिलाइज कर सकते हो मेंबरशिप फी पे करके। मेंबरशिप फी पे करो, क्लब के मेंबर बन जाओ, ठीक है, और इंजॉय करो। तो देखो पार्टनरशिप क्या है, एसोसिएशन ऑफ पर्सन है जो प्रॉफिट कमाने के लिए आए हैं, सेक्शन 4 की डेफिनेशन दे दी। क्लब क्या है, जो प्रॉफिट कमाने के लिए नहीं आए, बस किसी बेनिफिशियल पर्पस के लिए आए हैं। अच्छा, यहां पे जो लोग पार्टनरशिप में आते हैं उनको क्या बोलते हैं, पार्टनर्स बोलते हैं, और एक पार्टनर दूसरे का एजेंट होता है। जबकि क्लब में जो लोग होते हैं उनको क्या बोलते हैं, मेंबर्स बोलते हैं। These are the members of the club, और मेंबर जो होते हैं वो एक दूसरे के एजेंट्स नहीं होते, यानी यहां पे म्यूचुअल एजेंसी का कॉन्सेप्ट नहीं होता है। प्रॉपर्टी पता है किसके नाम पे होती है? नॉर्मली जो फर्म की प्रॉपर्टी होती है वो पार्टनर की भी प्रॉपर्टी होती है, ज्वाइंट प्रॉपर्टी होती है, बट जो क्लब की प्रॉपर्टी होती है वो मेंबर की प्रॉपर्टी नहीं होती, वो क्लब की ही होती है। अच्छा, बंद करना है तो अगर देखना, अगर पार्टनर चेंज होते हैं तो नॉर्मली फर्म बंद कर दी जाती है। अगर कोई पार्टनर मर जाता है, इंसॉल्वेंट हो जाता है, तो नॉर्मली पार्टनरशिप बंद हो जाती है। लेकिन क्लब के केस में ऐसा नहीं है। क्लब के केस में अगर मेंबर चेंज हो रहे हैं, मर रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्लब चलता रहता है, उसकी एग्जिस्टेंस पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, उसकी एग्जिस्टेंस पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया या नहीं? यस और नो?
यस सर, क्लियर हो गया सर, एकदम क्लियर हो गया। चलें अगले टाइप पे, चले जाए, चला जाए या नहीं चला जाए। चलो बेटा, कंसेप्ट क्या समझने वाले हैं हम, partnership versus joint Hindu family. But कई बच्चों को यही नहीं पता होगा ज्वाइंट हिंदू फैमिली होती क्या है या हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली क्या होती है। इसको डिटेल में समझ लेते हैं। तो ज्वाइंट हिंदू फैमिली या इसका दूसरा नाम क्या है बच्चों, और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली, ठीक है। डिटेल में तो नहीं जाऊंगा बट एक बेसिक स्ट्रक्चर आपको बता देता हूं ये होती क्या है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली। तो नॉर्मली क्या होता है, जब कोई एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी, ठीक है, इसमें क्या होता है, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी होती है जो फैमिली को बिलोंग करती है और वो किसको मिलती जाती है, फैमिली मेंबर्स को मिलती जाती है। किसको मिलती जाती है, फैमिली मेंबर्स को मिलती जाती है। और ये जो बिजनेस करती है फैमिली मेंबर एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी से, इसमें मेंबर्स होते हैं, फैमिली के मेंबर्स होते हैं, जिसमें जो मेन पर्सन होता है कर्ता, मेन पर्सन कौन होता है, कर्ता होता है, जो क्या करता है, बिजनेस को मैनेज करता है। बिजनेस को मैनेज करता है वो कौन होता है, कर्ता होता है। और बाकी के सारे मेंबर बिजनेस से कोई लेना देना नहीं, लेकिन उनका भी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में हिस्सा होता है, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में हिस्सा होता है। तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली में फैमिली मेंबर्स होते हैं जिसमें मेन मेंबर कर्ता होता है जो बिजनेस को मैनेज करता है, और प्रॉपर्टी कौन सी होती है, जो आपकी एंसेस्ट्रल होती है। एंसेस्ट्रल मतलब फादर, ग्रैंडफादर, करेक्ट, या ग्रेट ग्रैंडफादर से जो मिली होती है, ठीक है, डिसेंडेंट्स को, वो आपकी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी होती है और उस प्रॉपर्टी से ये बिजनेस किया जाता है। किसको मिलता है, फैमिली मेंबर्स को ऑटोमेटिकली मिलता है, ठीक है, और कर्ता मेन पर्सन होता है, बाकी सारे मेंबर्स भी रहते हैं लेकिन बिजनेस में इतना ज्यादा कोई ध्यान नहीं देता है, ठीक है, ओके। नाउ क्वेश्चन कम्स कि पार्टनरशिप जो है वो कैसे अलग है इस ज्वाइंट हिंदू फैमिली से। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो डिफरेंस है वो क्या है कि दोनों क्रिएट कैसे होती हैं। देखना, पार्टनरशिप हमेशा हमेशा किससे क्रिएट होगी, एग्रीमेंट से होगी। ये हमने सेक्शन 4 में भी पढ़ा था कि सारे पार्टनर जब मिलके एग्री करेंगे कि वो पार्टनरशिप में आना चाहते हैं तब होती है, जबकि ज्वाइंट हिंदू फैमिली किससे क्रिएट होती है, स्टेटस से क्रिएट होती है, यानी बाय बर्थ। वहां पे एग्रीमेंट नहीं, जो पर्सन उस फैमिली के अंदर जन्म ले लेता है, जो पर्सन उस फैमिली के अंदर जन्म ले लेता है बाय बर्थ, बाय बर्थ, ठीक है, वो उस उस फैमिली का क्या बन जाता है, मेंबर बन जाता है। जबकि पार्टनर का बेटा पार्टनर बनेगा वो जरूरी नहीं है, बट हिंदू फैमिली में बाय बर्थ ही उस फैमिली का मेंबर क्या बन जाता है, फैमिली का मेंबर बन जाता है और उसमें उसका प्रॉपर्टी में हिस्सा आ जाता है। कई बच्चा ये पूछता है सर हिंदू फैमिली के सिर्फ, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली के सिर्फ हिंदू लोग ही चला सकते हैं, मुस्लिम लोग नहीं चला सकते? तो बेटा लॉ बोलता है हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली हिंदू लॉ से गवर्न होती है, ठीक है। उसमें नॉर्मली हिंदू तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली बना सकते हैं, even Sikh and Jain person भी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली बना सकते हैं, उनकी चल सकती है, लेकिन एक मुस्लिम पर्सन हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली नहीं बना सकता। I hope ये क्लियर हो गया होगा, ये बहुत बच्चों को डाउट आता है। अच्छा, जब मेंबर मर जाता है, जब मेंबर मर जाता है यानी पार्टनर, अगर पार्टनरशिप में पार्टनर की डेथ हो गई तो पार्टनरशिप का क्या होता है, नॉर्मली वो बंद हो जाती है। यानी अगर चार पार्टनर में से एक पार्टनर बंद हो जाता है तो नॉर्मली पार्टनरशिप लॉ बोलता है बंद हो जानी चाहिए। हाउएवर सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट होता है, मतलब अगर बाकी तीन पार्टनर चाहें तो कंटिन्यू कर सकते हैं, बट लॉ बोलता है नॉर्मली वो बंद हो जानी चाहिए। लेकिन वहीं अगर फैमिली का कोई मेंबर मर जाता है, फैमिली का मेंबर मर जाता है तो उससे फैमिली बिजनेस पे कोई फर्क नहीं पड़ता है, फैमिली बिजनेस पे कोई, यानी अगर चार मेंबर थे फैमिली में एक मर भी जाता है तो कोई दिक्कत नहीं। सर अगर करता ही मर जाता है जो बिजनेस को मैनेज कर रहा था, तो जो सबसे एल्डेस्ट मेंबर होता है दूसरा, उसके जाने के बाद उसको कर्ता बना दिया जाता है, उसको कर्ता बना दिया जाता है। अच्छा, मैनेजमेंट कौन करता है? पार्टनरशिप में सारे के सारे पार्टनर्स को हक है कि वो मैनेज कर सकते हैं। हाउएवर अगर आप एग्रीमेंट से चाहो तो एक्टिव पार्टनर और स्लीपिंग पार्टनर का कॉन्सेप्ट लगा सकते हो, वरना लॉ तो सारे पार्टनर्स को ही हक देता है बिजनेस मैनेज करने का। जबकि ज्वाइंट हिंदू फैमिली में यह हक किसके पास होता है? सिर्फ और सिर्फ कर्ता के पास होता है, यानी जो सबसे बड़ा मेंबर होता है, वो हो सकता है मेल मेंबर हो, हो सकता है फीमेल मेंबर हो। पहले सिर्फ, पहले सिर्फ मेल मेंबर ही कर्ता बन सकता था, बट अब मेल मेंबर या फीमेल मेंबर दोनों में से कोई भी कर्ता बन सकता है। कई बच्चों को आज भी, भी यही लगता है सिर्फ मेल मेंबर कर्ता हो सकते हैं, नहीं, अब लॉ चेंज हो चुका है। Now mail और फीमेल दोनों में से जो भी एल्डेस्ट होगा उसको हम कर्ता बना सकते हैं और मैनेजमेंट उसी के पास रहती है। ओके सर, क्योंकि यहां पे म्यूचुअल एजेंसी होती है तो हर पार्टनर दूसरे पार्टनर को या फर्म को बाइंड कर देता है, यानी मैं अगर कोई एक्शन लेता हूं तो उससे बाकी पार्टनर्स पे भी लायबिलिटी आ जाती है। जबकि एचयूएफ के केस में सिर्फ कर्ता के पास ये पावर होती है कि वो फैमिली को बाइंड कर सके, बल्कि बट बाकी लोगों के पास ये पावर नहीं होती है, बाकी मेंबर्स के पास ये पावर नहीं होती है, because कर्ता is managing the whole business. Liability किसकी रहेगी? पार्टनरशिप में सारे पार्टनर्स की लायबिलिटी क्या है? अनलिमिटेड होती है। जबकि एचयूएफ में ये बड़ा स्पेशल पॉइंट है कि कर्ता की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है क्योंकि वो बिजनेस की रेख देख कर रहा है, लेकिन जो बाकी मेंबर्स होते हैं जिसको हम बोलते हैं को पार्सनर, को पार्सनर यानी बाकी मेंबर्स ऑफ द फैमिली, वो सिर्फ और सिर्फ अनलिमिटेड लायबिलिटी नहीं होती है, सिर्फ और सिर्फ उतने ही लायबल होते हैं जितना उनका फैमिली बिजनेस में शेयर होता है, उतना ही परसेंट वो लायबल होता है, बट कर्ता की लायबिलिटी अनलिमिटेड मानी जाती है। अच्छा, क्या आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स मंगा सकते हो क्या? जब पार्टनरशिप बंद होती है तो क्या आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स मांग सकते हो क्या? तो लॉ कहता है पार्टनर केस कर सकता है फर्म के ऊपर कि मुझे, ठीक है, अकाउंट्स दिखाओ, क्योंकि अगर फर्म बंद हो रही है तो मुझे अकाउंट्स, बुक्स ऑफ अकाउंट्स देखने हैं। लेकिन अगर ज्वाइंट हिंदू फैमिली सेपरेट हो जाती है, अलग-अलग हो जाते हैं लोग, तो मेंबर बुक्स ऑफ अकाउंट नहीं मांग सकते हैं फैमिली बिजनेस के। ये भी बड़ा डिफरेंस है कि पार्टनर तो पार्टनरशिप के अकाउंट्स मांग सकता है, बट फैमिली फैमिली बिजनेस के अकाउंट मांग नहीं सकती है। ओके सर, पार्टनरशिप किससे गवर्न होती है सर? indian partnership act 1932 से। और जबकि ज्वाइंट हिंदू फैमिली किससे गवर्न होती है? हिंदू लॉ से गवर्न होती है। अच्छा, क्या माइनर पार्टनर बन सकता है क्या? The answer is no. Minor partner नहीं बन सकता है, लेकिन वो बेनिफिट्स, बेनिफिशियरी बन सकता है, करेक्ट, बेनिफिट्स के लिए एडमिट हो सकता है। बट एचयूएफ के केस में तो आप जानते हैं पैदा होते ही, पैदा होते ही मेंबर बन जाता है, इसलिए minor becomes a member of the ancestral business by the birth. Birth से ही माइनर एचयूएफ का मेंबर बन जाता है, उसको मेजॉरिटी तक का वेट करने की जरूरत नहीं होती है। ओके, कॉन्टिन्यूटी, अगर पार्टनर मर जाता है या इंसॉल्वेंट हो जाता है तो नॉर्मली फर्म बंद हो जाती है, लेकिन ज्वाइंट हिंदू फैमिली तब तक चलती रहती है, तब तक चलती रहती है, तब तक चलती रहती है जब तक कि वो सेपरेट ना हो, जब तक कि ज्वाइंट हिंदू फैमिली के मेंबर्स अलग होने का डिसीजन ना लें। नंबर ऑफ मेंबर्स, पार्टनरशिप में मैक्सिमम मेंबर कितने चाहिए होते हैं? मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? 50, उससे ज्यादा जा सकते हैं कि नहीं? बट एचयूएफ में बर्थ से बनते हैं, जितने मर्जी बर्थ करो, कोई दिक्कत ही नहीं है। So members of HUF is unlimited number, जितने लोग पैदा होते जाएंगे उस फैमिली में वो सारे मेंबर्स बनते जाएंगे, वो सारे के सारे मेंबर्स बनते जाएंगे, तो कोई दिक्कत वाली बात है ही नहीं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बिजनेस में कितना हिस्सा होगा? तो पार्टनरशिप में आपका बिजनेस में हिस्सा डिवाइडेड होता है, डिफाइंड होता है। पार्टनरशिप में आपका शेयर डिफाइंड होता है। देखो एक एग्जांपल लेता हूं, तब आप ज्यादा बेहतर समझेंगे इस पॉइंट को। मान लीजिए ए बी सी पार्टनर्स हैं, इन्होंने कहा ए का हिस्सा है 20%, बी का हिस्सा है 40% और सी का हिस्सा है 40%। तो लॉ कह रहा है पार्टनरशिप में हिस्सा ना पता होता है किसको कितना मिलने वाला है पहले से ही। बट एचयूएफ में क्या हुआ देखना, एचयूएफ में पहले तीन लोग थे E F G, HUF में पहले तीन लोग थे ई एफ जी। प्रॉपर्टी ये रही, ये प्रॉपर्टी है 100 करोड़ की, पहले ये प्रॉपर्टी तीनों को बिलोंग करती थी। अब एक और मेंबर का बर्थ हो गया E F G H, H का बर्थ हुआ, तो अब क्या होगा, ये प्रॉपर्टी चार लोगों को बिलोंग कर जाएगी। एक और बर्थ हो गया आई, तो ये प्रॉपर्टी सेम है, बढ़ते जा रहे हैं लोग, और अगर यही डेथ होती, इनकी डेथ होती तो कम होते जाते। तो यहां पर एचयूएफ के केस में जो हिस्सा है वो फ्लोटिंग होता है। अगर लोग पैदा हो रहे हैं फैमिली में तो लोगों का हिस्सा कम होता जाता है उस प्रॉपर्टी में ऑटोमेटिकली, करेक्ट। और अगर लोगों की डेथ हो रही है फैमिली में तो बाकी जो सर्वाइविंग लोग हैं उनका हिस्सा बढ़ता जाता है। यही बात इसमें मेरे बच्चा बोली गई है, यही बात इसमें बोली गई है कि एचयूएफ में डेफिनेट हिस्सा नहीं होता किसी भी मेंबर का। को पार्टनर्स मतलब मेंबर, उस फैमिली के मेंबर, उसका इंटरेस्ट फ्लक्चुएटिंग होता है, ठीक है। डेथ होगी तो हिस्सा बढ़ेगा और बर्थ होंगे तो हिस्सा घटेगा, जबकि पार्टनरशिप में ऐसा नहीं है, पार्टनरशिप में तो डिसाइडेड है, ठीक है। और अगर नया पार्टनर, और वो भी अगर आ रहा है, आप कहोगे सर अगर नया पार्टनर आएगा तो नया पार्टनर इनके पूछ के ही तो आता है, कंसेंट से। वहां पे क्या है, वहां पे तो फैमिली में से किसी में भी कि घर पे भी बच्चा हो गया या किसी का भी, तो वहां पे हिस्सा जो है बढ़ जाता है। यस और नो। तो यहां पे हमारा बेटा खत्म होता है partnership versus joint Hindu family. I hope ये पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। डायरेक्ट थ्योरी क्वेश्चन आएगा, अगर आएगा तो इस पे कि डिफरेंशिएट बिटवीन these thing, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट आता है पार्टनरशिप और को ओनरशिप। को ओनरशिप आप जानते हैं, ठीक है, को ओनरशिप आप जानते हैं, बट एक बार फिर भी आपको बता देता हूं को ओनरशिप के बारे में क्या होती है। को ओनरशिप क्या होती है, दो, दो रास्तों से बताता हूं। By law, co ownership by law क्या होती है। सर आपकी राइटिंग सर मैं देख के सर आपका फैन हो जाता हूं सर, आप कैसे लिख लेते हो बेटा, दिन रात प्रैक्टिस करता हूं लिखने की, ऐसे थोड़ी। और बाय एग्रीमेंट, ठीक है, को ओनरशिप बाय लॉ और बाय एग्रीमेंट। को ओनरशिप पहले बाय लॉ का एग्जांपल लेते हैं। ए के पास एक शॉप थी, ए की डेथ हो गई, तो उसका बेटा बी जो सन था और उसका सी जो सन था, इन दोनों को ये प्रॉपर्टी मिल गई, तो बी और सी क्या हो गए, को ओनर बन गए। यानी ये शॉप किसकी हो गई, दोनों की हो गई, को ओनर बन गए। किसके, शॉप के। कैसे, बाय लॉ, अपनी मर्जी से नहीं बने हैं, बाय लॉ इसके को ओनर बन गए, यानी इस शॉप में इन दोनों का हिस्सा है। This is known as co ownership by law. By agreement का अगर एग्जांपल लूं, ए और बी ने मिलकर एक लैंड खरीद ली, लैंड परचेज करी बट मिलकर। अगर दो लोग मिलकर लैंड परचेज कर रहे हैं तो ये बाय एग्रीमेंट को ओनर बने हैं, अपनी मर्जी से ये लोग ओनर बनना चाहते थे, इसलिए इन्होंने साथ में मिलकर लैंड खरीदी। नॉर्मली हम लोग ऐसा जो कॉइंट को ओनरशिप बनते हैं, जैसे कई बार हम प्रॉपर्टी लेते हैं तो मैं चाहता हूं कि यार वाइफ के नाम पे भी हो जाए, तो आधा आधा ले लेते हैं कि भैया वाइफ भी ओनर रहेगी मैं भी रहूंगा, तो दोनों मिल के ले लेते हैं। That is known as co ownership, but that is by agreement. ये लोन ने नहीं करा, ये हम दोनों ने आपस में डिसाइड किया कि जो नया लैंड लेंगे ना वो हम दोनों के नाम पे लेंगे, है ना। इसमें कई बार टैक्स प्लानिंग भी होती है। टैक्स प्लानिंग कैसी कि भैया क्या होता है ना, मान लो लॉ में लिखा हुआ है कि भैया स्टैम्प ड्यूटी अगर वुमन खरीदती है तो देनी नहीं पड़ेगी, वुमन खरीदेगी तो देनी नहीं पड़ेगी। तो हम क्या करते हैं, अपना हिस्सा भी ले लेते हैं, वुमन को भी नाम दिलवा देते हैं ताकि उसके हिस्से पे हमें टैक्स पे ना करना पड़े। क्लियर है क्या? यस सर, क्लियर हो गया। तो देखिए पहले फॉर्मेशन को ओनरशिप के दो रास्ते होते हैं, या तो वो एग्रीमेंट से बनेगी या लॉ, लॉ मतलब इनहेरिटेंस, ठीक है। जबकि पार्टनरशिप हमेशा हमेशा एग्रीमेंट से ही बनेगी, चाहे वो एक्सप्रेस हो चाहे इंप्लाइड हो। अच्छा, इंप्लाइड म्यूचुअल एजेंसी किसमें होती है बताओ? म्यूचुअल एजेंसी, इंप्लाइड एजेंसी मतलब म्यूचुअल एजेंसी की बात कर रहे हैं, मैं लिख देता हूं फिर आप भूल जाएंगे, फिर कहेंगे सर ये क्या लिखा हुआ है, म्यूचुअल एजेंसी। सर वैसे भी हम भूल जाएंगे, आपकी राइटिंग इतनी अच्छी है। अब पार्टनर एजेंट होता है अदर पार्टनर्स का, बट को ओनर में ऐसा होता है कि नहीं, को ओनर दूसरे को ओनर का एजेंट नहीं होता है। नेचर ऑफ इंटरेस्ट, अच्छा पार्टनरशिप में पार्टनर का इंटरेस्ट होता है, प्रॉफिट एंड लॉस जो होते हैं वो शेयर होते हैं, बट को ओनरशिप में जरूरी नहीं है कि प्रॉफिट और लॉसेस शेयर हो, जरूरी नहीं है। अच्छा, पार्टनर अपना शेयर ट्रांसफर कर सकता है, कैसे? बाकी पार्टनर से पूछ के, लेकिन को ओनर के केस में वो बिना दूसरे को ओनर से पूछे हुए भी अपना इंटरेस्ट ट्रांसफर कर सकता है। यानी अगर ये लोग शॉप बेचना चाहते हैं, कहां गया ये बंदा, हाँ, अगर सी सी जो है वो बेचना चाहता है तो उसको बी से पूछने की जरूरत नहीं है। अगर सी अपना हिस्सा शॉप में बेचना चाहता है तो जरूरी नहीं है मेरे बच्चा कि उसको बी से पूछना पड़े, वो बेच सकता है। लेकिन अगर पार्टनर अपना हिस्सा बेचना चाहता है तो उसे हमेशा बाकी पार्टनर्स की कंसेंट लगती है। ये पॉइंट अभी आगे डिटेल में आएगा, ये पॉइंट आएगा, इसकी चिंता मत करना, ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट वाली डिटेल में कवर होगा। ओके सर, लास्ट डिफरेंस मेरे बच्चा, लास्ट डिफरेंस पे आते हैं, ठीक है। क्या बोलता है लास्ट डिफरेंस? पार्टनरशिप और एसोसिएशन। पार्टनरशिप का मीनिंग दिया, इसमें कुछ खास बताया नहीं है, इसमें पार्टनरशिप की डेफिनेशन लिख दी सेक्शन फोर की, और एसोसिएशन में बोला जहां पे बिजनेस नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ आप सोशल कोज के लिए आते हैं। जैसे हमने एग्जाम्पल लिया था नीडी पर्संस को, दो तीन लोग आए कि हम एक लाख रुपए महीना डालेंगे और वुलन क्लोथ बना के गरीबों में बांटेंगे, that is known as association. कि एसोसिएशन तो है, वो साथ में तो आए हैं बट किसी सोशल कोज के लिए आए हैं, बट प्रॉफिट कमाने के लिए नहीं, इसलिए वो डिफरेंस है किससे? पार्टनरशिप से, ठीक है। अच्छा, example partnership to run a business and earn the profit, that is partnership. और एसोसिएशन क्या है? मेंबर्स ऑफ चैरिटेबल सोसाइटी, जो चैरिटेबल सोसाइटी हो गए या इंप्रूवमेंट हो गए, बिल्डिंग कॉर्पोरेशन, ये सारे लोग क्या होते हैं? एसोसिएशन होते हैं, ठीक है। ज्यादा इसमें कुछ खास इसमें बात नहीं है। इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट तो अब आया जाके, अब जाके कुछ मसालेदार बात आई है। क्या लिखा हुआ है भैया? लिखा हुआ है, सवाल पढ़ो कितना प्यारा लिखा हुआ है आपकी इतनी बड़ी स्क्रीन पे। क्या पार्टनरशिप फर्म का रजिस्ट्रेशन कराना मैंडेटरी, मतलब क्या?
कंपलसरी है क्या? indian partnership act में क्या आपको पार्टनरशिप फर्म जो है रजिस्टर करानी मैंडेटरी है या ऑप्शनल है, ये पूछा गया है। वैसे तो हम बहुत सारी जगह पे ये डिस्कस हो चुका है, थोड़ी बहुत हिंट आ चुकी थी, बट आपको क्या लगता है मैंडेटरी है या ऑप्शनल है? मैंडेटरी है, लॉ क्या बोल रहा है? लॉ क्या बोल रहा है? मैंडेटरी है या ऑप्शनल है? मैंडेटरी है या ऑप्शनल है? तो आओ चेक करते हैं। लॉ कहता है इंडिया में जो indian partnership act 1932 लगता है वहां पे फर्म का रजिस्ट्रेशन कराना ऑप्शनल है, आपकी मर्जी के ऊपर है, आप चाहें तो रजिस्ट्रेशन कराएं और चाहें तो अपनी फर्म का रजिस्ट्रेशन ना कराएं। बट बाहर इंग्लिश लॉ यानी इंडिया के बाहर मेरे बच्चा इंग्लिश लॉ में ये कंपलसरी होता है, ये कंपलसरी होता है। बट एक बात ध्यान रखना, कह रहे इंडिया में फर्म का रजिस्ट्रेशन ऑप्शनल तो है, लेकिन उसकी वजह से, उसकी वजह से क्या होता है, फर्म को जो अनरजिस्टर्ड फर्म होती है उसको बहुत सारी पावर्स उसको नहीं दी जाती। यानी अनरजिस्टर्ड फर्म के पास क्या नहीं होती है, बड़ी सारी पावर्स नहीं होती है, जो हम आगे जाके सीखेंगे। और क्योंकि उसके पास वो पावर्स नहीं होती, तो अगर किसी फर्म को वो पावर्स चाहिए तो उसको रजिस्ट्रेशन कराना चाहिए। It is advisable कि आप रजिस्ट्रेशन कराएं, नहीं तो आपको वो पावर्स नहीं मिलेंगी जो एक रजिस्टर्ड फर्म के पास होती हैं। ठीक है, अभी बढ़ेंगे। अच्छा, और रजिस्ट्रेशन अगर आप क-, वैसे तो ऑप्शनल है, बट अगर आप कराना चाहते हैं तो मान लो चार पार्टनर्स हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता दो पार्टनर्स कह रहे हैं रजिस्ट्रेशन कराओ और दो पार्टनर्स कह रहे हैं नहीं नहीं रजिस्ट्रेशन मत कराओ। दो पार्टनर्स चाहते हैं कि रजिस्ट्रेशन हो और दो पार्टनर्स चाहते हैं रजिस्ट्रेशन ना हो, तो लॉ कह रहा है जब तक सारे पार्टनर्स एग्री नहीं करेंगे रजिस्ट्रेशन के लिए, यानी जब तक चारों एग्री नहीं करेंगे तब तक आपका रजिस्ट्रेशन होना नामुमकिन है, तब तक क्या नहीं होगा, रजिस्ट्रेशन नहीं होगा। क्लियर है क्या आपको ये बात? यस सर, ये बात हमें क्लियर हो गई। नेक्स्ट चलते हैं, what is the procedure of registration. अगर आप करवा, वैसे तो ऑप्शनल है, बट अगर आप रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं, हाँ एक और बात बता दूं, कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं, जो लोग महाराष्ट्र में रहते हैं उनके लिए बता रहा हूं। महाराष्ट्र में सिर्फ महाराष्ट्र एक ऐसा स्टेट है जहां पे मेरे बेटा रजिस्ट्रेशन को कंपलसरी करा हुआ है, ठीक है, फर्म के वैसे तो इंडिया लेवल पे क्या है, ऑप्शनल है, बट रजिस्ट्रेशन महाराष्ट्र में क्या हो गया, कंपलसरी हो गया। अब प्रॉब्लम क्या आती है मुझे बताओ, जो CA Foundation एग्जाम है वो इंडिया लेवल एग्जाम है या सिर्फ महाराष्ट्र वाले बच्चे दे रहे हैं? वो तो इंडिया लेवल एग्जाम है, इसीलिए महाराष्ट्र के बच्चों को भी यही याद रखना है कि कंपलसरी नहीं होता, ऑप्शनल होता है, ठीक है। तो जिन बच्चों को कंफ्यूजन है कि गुरप्रीत सर गलत पढ़ा रहे हैं, हमारे यहाँ तो मैंडेटरी है, उन्हें मैंने बता दिया कि भैया आपको ये याद रखना है, और आपके इंस्टीट्यूट के मटेरियल में भी कहीं ये बात नहीं लिखी हुई है कि महाराष्ट्र के लिए कंपलसरी है, इसलिए आपको ऑप्शनल ही रखना है, because question कौन पूछेगा, इंस्टीट्यूट, चेक कौन करेगा, इंस्टीट्यूट। चलिए आगे चलेंगे मेरे बच्चा। यस सर, चलिए गोपाल, लकी और माधव एक पार्टनरशिप फर्म खोलना चाहते थे। गोपाल, लकी, माधव तीनों पार्टनर्स बनना चाहते थे। तो क्या प्रोसीजर है देखिएगा, व्हाट इज द प्रोसीजर। उन्हें एक स्टेटमेंट फाइल करनी है जो किससे साइन होगी, तीनों पार्टनर से साइन होनी चाहिए, और साथ में फीस, फीस किसके पास ये फाइल होती है बेटा, ये फाइल होती है रजिस्ट्रार ऑफ फर्म के पास। ये किसके पास फाइल होती है मेरे बच्चा, रजिस्ट्रार ऑफ फर्म, ठीक है। सो गोपाल, लकी, माधव ये पार्टनर्स हैं, मतलब बनना चाहते हैं, पार्टनर्स बनना चाहते हैं पार्टनरशिप में। इन्होंने स्टेटमेंट फाइल करी साइंड बाय ऑल पार्टनर्स। मैंने क्यों कहा कि भैया जब तक सारे पार्टनर्स एग्री नहीं करेंगे तब तक आप रजिस्टर नहीं करा सकते, बिकॉज ये जो रजिस्टर, जो स्टेटमेंट जा रही है रजिस्ट्रार ऑफ फर्म के पास, वो कौन साइन करेगा, सारे पार्टनर्स, और जब तक सारे पार्टनर्स एग्री नहीं करेंगे वो साइन नहीं करेंगे। And with fees, and with fees. और पार्टनर अगर खुद साइन नहीं कर सकता, अगर पार्टनर कोई कंपनी है तो खुद से कैसे साइन करेगा, तो उसका एजेंट जिसको इस चीज की अथॉरिटी मिली हुई है वो अपने एजेंट से ये साइन कराएगा, ठीक है। अब रजिस्ट्रार ऑफ फर्म के पास ये स्टेटमेंट भी चली गई और फीस भी चली गई, ये स्टेटमेंट भी चली गई प्लस फीस चली गई। वो क्या करेगा, चेक करेगा आपकी स्टेटमेंट को और फीस को कि फीस उतनी आई है जितनी मांगी थी और स्टेटमेंट ठीक है ना। जब ये रजिस्ट्रार ऑफ फर्म के पास मिलेगी, आफ्टर चेकिंग वो इसको क्या कर देगा, अप्रूव। अब अप्रूव का मतलब समझिए क्या होता है, सिर्फ अप्रूव कहने के लिए नहीं, इसका नाम क्या है, registrar of firms. Registrar of firm के पास ना वैसे ये स्टेट वाइज होते हैं, हर स्टेट में नॉर्मली एक दो रजिस्ट्रार खोले हुए हैं, ठीक है, एक दो जगह सेंटर खोले हुए हैं, स्टेट वाइज होते हैं। और आप उस रजिस्ट्रार के पास जाते हैं जिस स्टेट के अंदर आपका प्रिंसिपल ऑफिस आता है। ओके सर, ये चेक करने के बाद क्या करेगा, इसके पास ना एक रजिस्टर है जिसका नाम है रजिस्टर ऑफ फर्म्स। ये उस रजिस्टर को खोलेगा और आपके नाम की एंट्री करेगा। क्या करेगा देखो, रजिस्टर ऑफ फर्म क्या करेगा देखना, ये रजिस्टर खोलेगा और रजिस्ट्रार में लिखेगा, आपने सपोज अपनी फर्म का नाम क्या दिया था, G L M and co, G L M and co, ये आपका नाम लिख लेगा, नेम ऑफ द फर्म लिख लेगा। फिर पार्टनर्स के नाम भी अपने रजिस्टर में लिख लेगा। क्या क्या नाम है, गोपाल लकी माधव। वैसे तो पूरा नाम आता है बट मैं यहां सिर्फ लिख रहा हूं गोपाल लकी माधव, ये भी लिख लेगा। फिर और भी चीजें लिख लेगा जो बेसिक इंसिडेंटल है, वो सारी चीजें लिखकर जैसे ही वो आपकी चीजें लिख लेगा उस रजिस्टर के अंदर, तो आपको एज अ प्रूफ, प्रूफ देगा। क्या प्रूफ देगा सर? कुछ प्रूफ भी तो देना चाहिए। तो आपको देता है सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन। आपको क्या इशू होता है? Certificate of registration. जब आप कंपनीज को रजिस्टर कराते हैं तो मिलता है सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, कि आपकी कंपनी बन गई है, इनकॉर्पोरेट हो गई है, जिंदा हो गई है। लेकिन जब आप फर्म को रजिस्टर कराते हैं तो मिलता है सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन। ठीक है, ओके। कौन इशू करता है? आरओसी। आपको एक स्पेसिमेन, आपको एक स्पेसिमेन मैं दिखाना चाहता हूं सर्टिफिकेट कैसा दिखता है। ये देखिए, आइए इसको समझते हैं। मैं एक स्पेसिमेन लेके आया हूं, department of registration government of Kerala, यानी केरला के रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स ने ये इशू करा है। Acknowledgement of registration of firm, ये एक सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन है। क्या लिखा होता है देखो, the registrar of firm, Kerala के रजिस्ट्रार ऑफ फर्म ने एक्नॉलेज करा है क्या, कि उन्हें स्टेटमेंट मिल गई। कौन सी स्टेटमेंट? जो पार्टनर्स ने भेजी थी, जो सेक्शन 58 में प्रिस्क्राइब्ड है। कौन से? indian partnership act 1932 में। स्टेटमेंट रजिस्ट्रार ने फाइल कर ली है और जो फर्म का नाम है गोपिका फर्म, ये गोपिका फर्म थी, Gopika firm has been entered in the registrar of number as तीन बटा दो हजार सत्रह। दो हजार सत्रह ईयर में थर्ड फर्म है जो रजिस्टर हुई है। 2017 ईयर में थर्ड फर्म है गोपिका फर्म जो रजिस्टर हुई है केरला के अंदर। फिर ये रजिस्टर ऑफ फर्म का डिजिटली साइंड है, उनका डिजिटल साइन हुआ हुआ है, तारीख लिखी हुई है किस दिन ये इशू करा गया है एंड प्लेस ऑफ इशू लिखा गया है। I hope आपको समझ आ गया होगा। प्रैक्टिकली भी मैंने आपको बता दिया है कि जब आप रजिस्ट्रेशन करा लेते हैं तो एज अ प्रूफ आपको क्या मिलता है। सर अब एक प्रैक्टिकल क्वेश्चन करते हैं, सर हमें कैसे पता चलता है फर्म रजिस्टर है या नहीं? ठीक है, हमें कैसे पता चलता है कि फर्म रजिस्टर है कि नहीं? नॉर्मली पता क्या, अगर एबीसी एंड को लिखा हुआ है, एबीसी एंड को, और अगर किसी का नाम लिखा हुआ एबीसी एंड को ब्रैकेट में रजिस्टर्ड, तो एबीसी एंड को सिर्फ लिखा हुआ है तो लॉ कहेगा ये एक अनरजिस्टर्ड फर्म है, अनरजिस्टर्ड है, ठीक है। और एबीसी एंड को ब्रैकेट में रजिस्टर्ड लिखा हुआ है तो लॉ कहता है ये कौन सी फर्म है, रजिस्टर्ड फर्म है। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अब आप कहेंगे सर लेकिन अगर ये फर्म अनरजिस्टर्ड है तो भी तो अपने नाम के आगे रजिस्टर्ड लगा सकती है।
तब तो लॉ, तो आपको अगर फिर भी शक हो रहा है, अगर इस बंदे ने रजिस्टर्ड लगाया हो बट आपको लगता है ये फर्म अनरजिस्टर्ड है, तो इससे क्या मांगोगे? सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन मांग लेना। जैसे ही वो आपको सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन दिखाएगा आपको प्रूफ हो जाएगा कि ये फर्म एक रजिस्टर्ड फर्म है, ये फर्म एक रजिस्टर्ड फर्म है। क्या ये बात क्लियर हो गई? ठीक है, यहां पे आपका प्रोसेस कंप्लीट हो गया। ठीक है, एक बार डिटेल में हम लोग इसको रीड कर लेते हैं एक एक पॉइंट को जो आपके स्टडी मटेरियल में दिया हुआ है, है ना। अच्छा, एक क्वेश्चन और आपको आता है कि सर <clears throat> ये जो स्टेटमेंट फाइल हुआ है, इस स्टेटमेंट में क्या डाटा जाता है, इस स्टेटमेंट में क्या डाटा जाता है, क्या क्या बातें बतानी होती है? बेटा बेसिक बातें बतानी होती है। क्या क्या? फर्म का नाम, principal place of business, partner का नाम और उनका address, name place where the firm has branches, अगर फर्म की कोई और ब्रांचेस है तो वो भी बताना पड़ेगा, पार्टनर्स ने कब कब ज्वाइन करा वो भी बताना पड़ेगा, डेट बिजनेस कब से स्टार्ट किया और पार्टनरशिप फर्म की ड्यूरेशन क्या है, एट will है या कुछ महीनों के लिए, वो भी आपको बतानी पड़ेगी। ये सात चीजें आपको उस स्टेटमेंट में बता के फाइल करनी होती है रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स को विद the prescribe fees. और एक और बात बताऊं, जब भी इन पर्टिकुलर्स में चेंज होता है, या तो आप फर्म का नाम बदल रहे हैं या पार्टनर्स चेंज हो रहे हैं, तो ये बात आपको फिर से रजिस्ट्रार ऑफ फर्म को कम्युनिकेट करनी पड़ती है कि इनमें से अगर कोई भी चीज चेंज होती है, इनमें से अगर कोई भी चीज चेंज होती है तो लॉ कहता है आपको ये बात रजिस्ट्रार ऑफ फर्म को बतानी है। बट क्यों, what is the purpose? क्योंकि उसके रजिस्टर में पुराना डाटा लिखा हुआ है, क्योंकि उसके रजिस्टर में पुराना डाटा लिखा हुआ है तो नया डाटा लिखने के लिए आपको बताना पड़ेगा, है ना। ये आगे जाके मैं कॉन्सेप्ट यूज करने वाला हूं, आगे जाके यूज होगा इसलिए बता रहा हूं। अच्छा, फर्म का नाम जब आप देते हो रजिस्ट्रार ऑफ फर्म को, तो आप कुछ चीजें नहीं यूज कर सकते हो। क्या नहीं यूज कर सकते हो? आप क्राउन वर्ड अपने नाम में यूज नहीं कर सकते हो। जैसे मैंने सोचा एम्परर वर्ड यूज नहीं कर सकते हो, जैसे मैंने सोचा एम्परर गुरप्रीत एंड को, मैं खोलना चाहता था एम्परर गुरप्रीत एंड को, इस नाम से लॉ कह रहा है आप एम्परर गुरप्रीत एंड को नहीं खोल सकते हो, because emperor word is not allowed. Emperor word नहीं, आप एम्पायर वर्ड यूज नहीं कर सकते हो, आप इंपेरियल वर्ड यूज नहीं कर सकते हो, आप किंग वर्ड, क्वीन वर्ड, ठीक है, रॉयल वर्ड, एम्परर दोबारा आ गया है, है ना, तो ये वर्ड्स आप यूज नहीं कर सकते। जैसे किंग, किंग गुरप्रीत, नहीं तो क्वीन गुरप्रीत लिखते हैं। आओ क्वीन गुरी एंड को मैं खोलना चाहता था, क्या लॉ अलाउ करेगा? लॉ कहता है नहीं नहीं भैया आप ये नाम यूज नहीं कर सकते हो, और ऐसा भी कोई नाम यूज नहीं कर सकते हो जो गवर्नमेंट से लिंक हो, जो गवर्नमेंट से, जिससे लगता हो कि आपकी पार्टनरशिप फर्म गवर्नमेंट से लिंक है, ठीक है। लेकिन अगर स्टेट गवर्नमेंट के पास आपका रिटर्न अप्रूवल है, अगर स्टेट गवर्नमेंट ने आपको रिटर्न में अप्रूवल दिया है, तो फिर आप ऐसा नाम यूज कर सकते हो जो गवर्नमेंट से लिंक है, क्योंकि गवर्नमेंट ने उसे अप्रूव करा है, क्योंकि गवर्नमेंट ने उसे अप्रूव करा है। बट ये crown, emperor, empire, imperial, king, queen, royal, ये नाम आप यूज नहीं कर सकते हैं, ये नाम आप यूज नहीं कर सकते हैं अपने पार्टनरशिप फर्म के नाम में, ठीक है। अब एक बार स्टडी मटेरियल से रीड कर लेते हैं क्या दिया हुआ है ना, समझ तो हम लोग गए ही हैं, एक बारी मैं रीड कर देता हूं। The registration of a firm may be affected at any time by sending by post. Any time, इस वर्ड को समझिए, एनी टाइम का मतलब क्या है? आपने जब जिस दिन पार्टनरशिप स्टार्ट करी, आप चाहें तो उस दिन भी रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं, बट क्योंकि रजिस्ट्रेशन ऑप्शनल है तो आपने उस दिन नहीं कराया। तीन चार साल बाद आपको लगा कि इसका रजिस्ट्रेशन कराना है तो आप तीन चार साल बाद भी करा सकते हैं, यानी you have option. Firm incorporate हुई उसी टाइम करा लो रजिस्ट्रेशन, या फर्म इनकॉर्पोरेशन को टाइम हो चुका है, आपने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया था, जब दिल में आए तब करा लो, मतलब एट एनी टाइम जब मन में आए तब रजिस्ट्रेशन करा लो। कैसे? पोस्ट से या खुद जाके डिलीवर करके। किसको? रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स को डिलीवर करके। क्या डिलीवर करना है? उस एरिया के रजिस्ट्रार को डिलीवर करना है जहां पे आपका place of business main situated होने वाला है। बट देना क्या है? उसे स्टेटमेंट देनी है और साथ में क्या देना है? प्रिस्क्राइब्ड फीस देनी है, ठीक है। स्टेटमेंट और प्रिस्क्राइब्ड फीस। सर स्टेटमेंट में क्या क्या आएगा? फर्म का नाम आएगा, वही सात चीजें जो मैंने बताई थी। फर्म का नाम, principal place of business, branches के बिजनेस, डेट कब से जब पार्टनर ने ज्वाइन करा, name in full and permanent address उनके, और duration of the firm, duration of the firm, ठीक है। अच्छा, ये स्टेटमेंट कौन साइन करेगा? सारे के सारे पार्टनर साइन करेंगे, ठीक है, ओके। और फर्म के नाम में क्या नहीं आएगा? क्राउन एम्परर वगैरह नहीं आएगा, ठीक है, ओके। और ये जरूरी है क्या कि फर्म स्टार्टिंग से ही रजिस्टर होनी चाहिए? The answer is no. जब आपका मन करेगा तब रजिस्टर करा लेना, जब आपका मन करेगा तब रजिस्टर करा लेना, ठीक है। फिर क्या होगा? रजिस्ट्रार आपकी स्टेटमेंट को चेक करेगा। चेक करने के बाद अगर उसे लगेगा कि सब कुछ ठीक है तो वो आपकी फर्म का नाम कहां लिख देगा, कौन से रजिस्टर में लिखेगा, जिसको हम बोलते हैं रजिस्टर ऑफ फर्म्स में आपका नाम लिख देगा और स्टेटमेंट अपने पास रिकॉर्ड्स में रख लेगा। और फिर आपको क्या देगा, इशू कर देगा सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन। आपको क्या इशू कर देगा, सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन इशू कर देगा। और फर्म जैसे ही रजिस्टर हो जाती है उसके नाम के आगे वर्ड क्या यूज होने लगता है, ब्रैकेट में रजिस्टर्ड लिखा होना चालू हो जाता है। इसलिए मैंने आपको कहा था कि जब आप फर्म का नाम पढ़ेंगे तो रजिस्ट्रेशन दे सकते हैं। अगर कोई भी चीज फ्यूचर में चेंज होती है, नाम पता या कुछ भी, तो आपको वो रजिस्टर ऑफ फर्म को दोबारा से बताना पड़ता है ताकि वो अपने रजिस्टर में ये चीजें अपडेट कर लें, ताकि वो ये चीजें अपडेट कर लें। ये आया है इंपॉर्टेंट पॉइंट। ये पॉइंट क्या बोलता है इसको समझेंगे। रजिस्ट्रेशन फर्म का हम मान लेंगे उसी दिन पूरा हो गया था जिस दिन आपने एप्लीकेशन हमें दी थी, जिस दिन आपने एप्लीकेशन हमें दी थी, ठीक है। और भले ही रजिस्ट्रार ने उसको कुछ दिनों बाद ही रजिस्टर में लिखा हो। चलिए एक अप्रैल 2022 को हमने पार्टनरशिप फर्म बनाई। एक अप्रैल 2022 को हमने क्या बनाई? पार्टनरशिप फर्म बनाई। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। चार अगस्त दो बाईस को हमने स्टेटमेंट विद फीस हमने रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स के साथ फाइल कर दी। फाइल्ड विद किसके साथ फाइल कर दी? उस रजिस्ट्रार ऑफ फर्म के पास जिसके ऊपर कंट्रोल था, जहां पे हमारा बिजनेस था, उसको जो बिलोंग करता था उस आरओएफ के पास हमने कर दी। अब क्योंकि रजिस्ट्रार ऑफ फर्म एक गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है तो इनसे थोड़ा डिले हो गया, इनसे डिले हो गया। मान लो अगस्त था ना, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, तीन नवंबर 2022 को, तीन नवंबर 2022 को आरओएफ ने क्या करा होगा? आरओएफ ने क्या करा होगा? रजिस्टर में नाम लिखा, enters the firm name in register of firms. Register of registrar of firm ने रजिस्टर ऑफ फर्म में नाम लिखा कौन सी तारीख को? तीन सितंबर को, और आपको इशू करा। क्या इशू करेगी? सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन। आपको सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन दी। ठीक है, ओके सर। अब लॉ क्या मानेगा? नॉर्मली मेरे बच्चा, नॉर्मली नॉर्मली तीन सितंबर को आपका रजिस्ट्रेशन हुआ। अगर सच में देखा जाए तो फर्म ने आपको सर्टिफिकेट कब दिया? तीन सितंबर को। बट लॉ पता क्या कह रहा है? लॉ कह रहा है मैं चार अगस्त को ही मान लूंगा, डीम्ड रजिस्ट्रेशन मान लूंगा। मैं कौन सी तारीख को डीम्ड रजिस्ट्रेशन मान लूंगा? चार तारीख को ही मान लूंगा डीम्ड रजिस्ट्रेशन, जब आपने फीस के साथ कंप्लीटेड स्टेटमेंट दी थी। अगर उसमें कोई भी गलती नहीं थी ना, तो मैं मान लूंगा चार अगस्त को ही आपका रजिस्ट्रेशन, डीम्ड रजिस्ट्रेशन की डेट चार। रियल एक्चुअल डेट क्या? What is the actual date is three September, but as per law deemed registration की डेट इज फोर्थ अगस्त, जिस दिन आपने क्या कर दिया था, रजिस्ट्रार के साथ फाइल कर दिया था। बस यही बात लिखी हुई है कि registration is deemed to be completed. जैसे ही आप एप्लीकेशन यानी वो फॉर्म वगैरह फीस वगैरह दे देते हैं, भले ही बाद में एंट्री हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। ठीक है, ओके, क्लियर है सर, क्लियर है। Now comes the most confusing part. Most confusing क्यों कंफ्यूजिंग है? बिकॉज बच्चा जो पढ़ रहा होता है वो ऊपर तक ये पढ़ के आता है कि भैया रजिस्ट्रेशन ऑप्शनल है, मन करना है कराओ, नहीं मन करना मत कराओ, मन कर रहा है कराओ, नहीं मन कर रहा है मत कराओ। बट नीचे आके जब वो पढ़ता है तो नीचे क्या लिखी हुई है? पेनल्टी लिखी हुई है। कितनी पेनल्टी लिखी हुई है? सौ रुपए पर ईयर और पार्ट देयर ऑफ और पार्ट देयर ऑफ, ठीक है, और पार्ट देयर ऑफ की आपको दी हुई है सौ रुपए पर ईयर और पार्ट देयर ऑफ की आ, क्या पेनल्टी। सर अगर फर्म का रजिस्ट्रेशन ऑप्शनल है तो पेनल्टी किस बात की है, पेनल्टी किस बात की है, समझो अब इस बात को, मुझे भी ये पसंद नहीं है बट क्या करें। लॉ कहता है आपने अगर नहीं रजिस्ट्रेशन नहीं कराया ना, हमें कोई दिक्कत नहीं, हम आपके पास आके कोई पेनल्टी नहीं लगाएंगे। अगर आपने अपनी फर्म चला रहे हो बिना रजिस्ट्रेशन के, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, आप चलाते रहो, मैं कुछ नहीं कह रहा। लेकिन अगर आप कुछ टाइम बाद उसे रजिस्ट्रेशन कराने लाए, रजिस्ट्रेशन कराने लाए तो मैं आपसे पेनल्टी लूंगा। किस चीज की, कि आप डिले कर दिया। मैंने वैसे आपको मन मर्जी करी थी, लेकिन भैया आपसे कितनी एक नॉमिनल सी फीस ले लूंगा एक साल, यानी अगर आपने दस साल डिले करा है तो हजार रुपए, ठीक है। इस पे भी एक केस स्टडी आ सकती है, बना लेते हैं। केस स्टडी आती है, आपको टू इयर्स लेट हुआ तो बताओ कितनी भरोगे, टू इयर्स थ्री मंथ हुआ तो कितनी भरोगे penalty. Calculate the amount of penalty two years और टू इयर्स थ्री मंथ, बताओ दो साल है तो कितनी भरोगे, two into hundred, two hundred rupees, two hundred rupees भरोगे, दो साल के सौ रुपए, दो सौ रुपए। बट दो साल तीन महीने हुए तो कितनी पेनल्टी भरेंगे, तो लॉ कहता है क्योंकि वर्ड यूज है और पार्ट देयर ऑफ, तो यहां पे दो साल तीन महीनों को माना जाएगा तीन साल और तीन into hundred that is three hundred rupees. यानी अगर दो साल से एक महीना भी ज्यादा हुआ, दस दिन भी ज्यादा हो गए तो पेनल्टी पूरे साल की लगेगी, अगले साल की। अच्छा इसका निकाल के बताओ, एट इयर्स फोर डेज, आठ साल चार दिन लेट हुए रजिस्ट्रेशन में, मुझे बताओ आठ साल चार दिन लेट हुए तो कितनी लगेगी, तो यहां पे आठ नहीं लगेगी, नाइन इंटू हंड्रेड लगेगी, that is nine hundred rupees penalty लगेगी। I hope ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। अमाउंट कैलकुलेशन आज तक तो पूछा नहीं है, बट अगर पूछ लिया तो आपको निकालते आना चाहिए, आपको निकालते आना चाहिए। चलो नेक्स्ट पॉइंट आता है, फर्म का रजिस्ट्रेशन कराना ऑप्शनल है, मन में आए तो कराओ, नहीं आए तो मत कराओ। बट मैंने आपको बताया था कुछ ऐसी सुपर शक्तियां, कुछ ऐसी सुपर शक्तियां, कुछ ऐसी शक्तियां मेरे बच्चा जो सिर्फ और सिर्फ रजिस्टर्ड फर्म को मिली हुई है। अगर अनरजिस्टर्ड फर्म है तो ये पावर्स उसके पास नहीं है, उसको हम बोलते हैं डिसेबिलिटीज ऑफ अनरजिस्टर्ड फर्म। जैसे अगर आपकी फर्म अनरजिस्टर्ड है तो एक अनरजिस्टर्ड फर्म कभी भी कभी भी थर्ड पार्टी के ऊपर केस नहीं कर सकती है। एक अनरजिस्टर्ड फर्म थर्ड पार्टी के ऊपर केस नहीं कर सकती, लेकिन थर्ड पार्टी एक अनरजिस्टर्ड फर्म के ऊपर केस कर सकती है। कुछ एग्जांपल्स लूंगा और इस लाइन को समझने की कोशिश करेंगे, एकदम एडवांस लेवल एग्जांपल्स होंगे ताकि मजा आए। एक कंपनी है और एक अनरजिस्टर्ड फर्म है, एक कंपनी है और एक अनरजिस्टर्ड फर्म है, दोनों के बीच कॉन्ट्रैक्ट हो गया, दोनों के बीच कॉन्ट्रैक्ट हुआ था, ठीक है, इधर से भी प्रॉमिस हुआ इधर से भी। मान लो कंपनी ने ब्रीच कर दिया, मान लो कंपनी ने क्या कर दिया, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कर दिया, ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट कर लिया, तो क्या होना चाहिए? लॉजिकली इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट क्या बोलता है कि अगर एक पार्टी ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट करती है तो दूसरी पार्टी के पास राइट होता है वो इसके ऊपर डैमेज इसका क्लेम कर दे, डैमेज इसका केस कर दे। But Indian partnership act override कर जाता है। indian partnership act क्या बोल रहा है, एक unregistered partnership firm third party के ऊपर केस नहीं कर सकती है। मुझे बताओ क्या अनरजिस्टर्ड फर्म क्या आप कंपनी के ऊपर केस कर सकती है? यस और नो, जल्दी बताओ, यस और no. The answer is no, the answer is no. Unregistered firm company के ऊपर केस नहीं कर सकती। वहीं अगर ये जो केस होता, आ हा हा हा, अगर ये केस होता ब्रीच अनरजिस्टर्ड फर्म ने किया होता, इस बारी ब्रीच किसने किया कॉन्ट्रैक्ट का, किसने अपना वादा तोड़ा? अनरजिस्टर्ड फर्म ने, तो क्या कंपनी केस कर सकती है क्या अनरजिस्टर्ड फर्म पे? जल्दी बताओ, क्या कंपनी कर सकती है क्या अनरजिस्टर्ड फर्म पे? The answer is yes, the answer is yes, क्योंकि थर्ड पार्टी अनरजिस्टर्ड फर्म पे केस कर सकती है। वाह वाह वाह, देख रहे हो अनरजिस्टर्ड फर्म है, कह रहे हैं ऑप्शनल है मत कराओ, लेकिन जब केस करने की बारी आई तो हमें राइट ही नहीं दिया। क्या गलत फील हो रहा है कि नहीं? इसलिए हमेशा अपने क्लाइंट को कहना कि भैया अपनी फर्म रजिस्टर करा ले, वरना अगर कल को तेरे साथ कुछ गलत हो गया ना तो तू क्या नहीं कर सकता है, केस नहीं कर सकता है थर्ड पार्टी के ऊपर। चलो थोड़ा सा और एडवांस लेवल लेके जाते हैं, आ जाओ। एक फर्म है एबीसी एंड को और एक फर्म है डीईएफ एंड को, दोनों ही अनरजिस्टर्ड फर्म है, दोनों ही अनरजिस्टर्ड फर्म है। मुझे बताओ पहला question, can ABC and co file case against, can ABC and co file case against DEF and co? क्या लगता है आपको? दोनों अनरजिस्टर्ड फर्म है, क्या एबीसी डीईएफ के ऊपर केस कर सकती है क्या? बताओ क्या लगता है आपको, कर सकती है नहीं कर सकती है? The answer is no, the answer is no. क्यों नहीं कर सकती है? Because firm, आपको सिर्फ क्या चेक करना है, केस करने वाली फर्म रजिस्टर्ड है या अनरजिस्टर्ड है। तो अगर ये केस करने वाली फर्म अनरजिस्टर्ड है तो ये सामने वाली के ऊपर केस नहीं कर सकती है। Case question number two, can DEF and co file case against ABC and co? बताओ क्या लगता है आपको, आपका दिल क्या कह रहा है, क्या डीईएफ केस कर सकती है क्या? The answer is again no. Why no? Because an unregistered firm can not file a case against the third party. चलो एक और एग्जांपल लेते हैं। ABC and co registered firm है, DEF and co unregistered firm है, ठीक है। ABC and co registered firm है, D and F co registered unregistered firm है। पहला question same, can ABC and co file case against DEF and co? बताओ क्या एबीसी एंड को फाइल कर सकती है डीएफ एंड के अगेंस्ट? जल्दी बताओ। तो एबीसी रजिस्टर्ड है, एक रजिस्टर्ड फर्म तो किसी के अगेंस्ट भी केस फाइल कर सकती है, चाहे वो अनरजिस्टर्ड हो या रजिस्टर्ड हो। The answer is yes. But वहीं अगर मेरा क्वेश्चन होता can DEF and co file case against ABC and co, बताओ कर सकती है क्या? क्या डीईएफ एबीसी के ऊपर केस कर सकती है क्या? The answer is no. Why? Because an unregistered firm can not file a case against third party. Clear है क्या? यस और नो? आओ एक और एग्जांपल लेते हैं। सर इतने मत एग्जांपल लिया करो सर, कितने एग्जांपल ले रहे हो सर, मैं नहीं सर, मैं नहीं देख सकता बस, और सर मैं सोने जा रहा हूं। अरे बेटा कहाँ जा रहे हो सोने, देखते तो जाओ। दोनों ही इस बारी रजिस्टर्ड ले लेता हूं। आ हा हा, दोनों इस बारी रजिस्टर्ड फॉर्म ले लेता हूं। आओ चलो, हाँ फिर से वही question, can ABC and co file case against DEF and co? इसका आंसर अब मैं नहीं दूंगा, ठीक है, आप दोनों कमेंट सेक्शन में लिख देना, मुझे पता चल जाएगा कि आपको कॉन्सेप्ट समझा है या नहीं। Files case against ABC and co, ठीक है, दोनों के आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के बताना, क्या एबीसी डीएफ पे केस कर सकती है और डीएफ क्या एबीसी पे केस कर सकती है क्या? अगर दोनों फर्म रजिस्टर्ड है तो, दोनों फर्म रजिस्टर्ड है तो आपका आंसर क्या आएगा? पहले ए का यस या नो और बी का भी यस या नो। कमेंट सेक्शन में मुझे लिख के बता देना, मैं इस पे अब और डिस्कशन नहीं कर रहा हूं, मुझे लगता है कि आप समझ गए होंगे और इस बात को आप बता पाएंगे, इस बात को आप इजीली बता पाएंगे। क्या ये दोनों डिसेबिलिटी आपको डिटेल में समझ आ गई कि अनरजिस्टर्ड फर्म थर्ड पार्टी पे केस नहीं कर सकती है, बट थर्ड पार्टी रजिस्टर्ड और अनरजिस्टर्ड कोई फर्क नहीं हो, थर्ड पार्टी केस कर सकती है। चलें आगे, अब बची दो और डिसेबिलिटी, ठीक है, दो और डिसेबिलिटी। लेट्स No relief for set off of claim for more than rupees hundred. अगर आपका क्लेम सौ रुपए से ज्यादा है, अगर आपका क्लेम कितना है, सौ रुपए से ज्यादा है, तो आप उसे सेट ऑफ नहीं कर सकते। सेट ऑफ, चलो एग्जाम्पल में समझते हैं। एक कंपनी थी जिसका फर्म ने कितना देना था, रुपीज थ्री हंड्रेड देना था। एबीसी एंड को एक अनरजिस्टर्ड फर्म ने कंपनी के तीन सौ रुपए देने थे, ठीक है। कंपनी के कितने रुपए देने थे? एबीसी एंड को ने तीन सौ रुपए देने थे, ओके। और कंपनी ने एबीसी एंड को के पांच सौ रुपए देने थे। कंपनी ने पांच सौ रुपए देने थे। कम कर दूं क्या? लोग कम कर देते हैं, थोड़ा सा बेटर रहेगा एग्जांपल। आए भगवान, आ रुपीज डेढ़ सौ, ठीक है। कंपनी ने अनरजिस्टर्ड फर्म के डेढ़ सौ देने थे। अब ये फर्म तीन सौ रुपए नहीं दे रही थी, ये फर्म तीन सौ रुपए नहीं दे रही थी कंपनी के। कंपनी कोर्ट जा सकती है क्या? जा सकती है, because third party can file a case against ABC. Case चले गए, कोर्ट में चले गए। कोर्ट ने कहा, कोर्ट ने कहा हे एबीसी चल इसके तीन सौ रुपए दे दे। तो एबीसी ने कहा तीन सौ रुपए नहीं दूंगा मैं, मैं सेट ऑफ करना चाहता हूं, तीन सौ रुपए मुझे इनसे डेढ़ सौ रुपए लेने भी तो हैं, मुझे इनसे डेढ़ सौ रुपए लेने भी तो हैं, तो मैं इसे सेट ऑफ करना चाहता हूं और सिर्फ बैलेंस डेढ़ सौ पे करूंगा, यानी क्योंकि मैंने इन्हें तीन सौ देने हैं और डेढ़ सौ इनसे लेने हैं, तो इनडायरेक्टली मैंने सिर्फ डेढ़ सौ रुपए ही तो देना है। तो लॉ कहता है अगर आपका क्लेम सौ रुपए से ज्यादा का है तो आप सेट ऑफ नहीं कर सकते, यानी एबीसी को पूरे के पूरे तीन सौ रुपए ही कंपनी को देने पड़ेंगे, वो सेट ऑफ नहीं कर सकती है। क्यों नहीं कर सकती है? Because it is an unregistered firm. But यही अगर ये फर्म रजिस्टर्ड होती ना मेरे बच्चा, तो वो सिर्फ नेट डेढ़ सौ रुपए ही पे करती। क्या आप फील कर पा रहे हो? ये एक और लिमिटेशन है कि अगर भैया सौ रुपए तक का है तो तो सेट ऑफ हो जाएगा, बट अगर सौ रुपए से ज्यादा का है तो सेट ऑफ करने नहीं देंगे, तो हम सेट ऑफ करने नहीं देंगे, ठीक है, ओके। फिर आता है ए बी सी, तीनों A B C and co unregistered firm के, A B C unregistered firm के क्या है? पार्टनर्स हैं। These three are partner one, partner two, partner three. These three are the partners of this firm, these three are the partners of the firm, ठीक है।
मान लो क्योंकि ये फर्म अनरजिस्टर्ड है, ये तो किसी थर्ड पार्टी के ऊपर केस नहीं कर सकती, बट लॉ कहता है ये पार्टनर्स भी किसी दूसरे पार्टनर के ऊपर केस नहीं कर सकते, यानी ए बी और सी के ऊपर केस नहीं कर सकता और A A B C and को के ऊपर भी केस नहीं कर सकता। यानी अगर फर्म अनरजिस्टर्ड है तो ना तो पार्टनर फर्म के ऊपर केस कर सकता है और ना ही पार्टनर किसी दूसरे पार्टनर के ऊपर केस कर सकता है। मतलब अगर पार्टनर ने ही कुछ गड़बड़ कर दी तो आप दूसरे पार्टनर पे केस नहीं कर सकते, क्योंकि आपकी फर्म क्या थी, अनरजिस्टर्ड थी। इसीलिए भी आपको क्लाइंट को कहना है कि अपनी फर्म रजिस्टर करा दो, क्योंकि आप फिर केस नहीं कर सकते। लेकिन इस रूल का एक्सेप्शन है। इस रूल का क्या एक्सेप्शन है? रूल ये बोलता है एक पार्टनर दूसरे पार्टनर पे केस नहीं कर सकता या अनरजिस्टर्ड फर्म पे केस तो नहीं कर सकता। सो, लेकिन एक जगह है जहां पे वो केस कर सकता है। किस चीज का? वो फर्म को बंद करवाने के लिए केस कर सकता है, डिसोल्यूशन के लिए, ठीक है, या अकाउंट्स के लिए भी केस कर सकता है कि भैया मुझे मेरे हिस्से का पैसा दे दो। तो लॉ कह रहा है एक partner of unregistered firm can not file case. किसके ऊपर? Partner of unregistered firm can not file case against other partners and the unregistered firm. तो partner of unregistered firm can not file case against other partners और unregistered firm, but there are two exception. क्या एक्सेप्शन है? Can not की जगह क्या एक्सेप्शन है? दो एक्सेप्शन है। एक, वो केस फाइल कर सकता है डिसोल्यूशन ऑफ फर्म के लिए कि भैया फर्म को बंद करा जाए, इस चीज का वो केस कर सकता है, भले ही फर्म रजिस्टर्ड हो चाहे अनरजिस्टर्ड हो, डिसोल्यूशन का केस तो हो ही सकता है कि फर्म को बंद कर दिया जाए, इसका केस हो ही सकता है, ठीक है। दूसरा है मेरे बेटा डिसोल्यूशन ऑफ फर्म, दूसरा है वो अकाउंट्स भी मांग सकता है, case for accounts and realisation, उसका जो हिस्सा था उसका share, realisation of his share on dissolution, यानी डिसोल्यूशन पे जो उसके अकाउंट्स या हिस्सा बनता है वो भी वो मांग सकता है। तो ये दो केस अनरजिस्टर्ड फर्म का पार्टनर भी कर सकता है। इसके अलावा कोई और चीज का केस वो अदर पार्टनर्स और अनरजिस्टर्ड फर्म पे नहीं कर सकता है एज पर Partnership Act. क्या ये चारों पॉइंट अभी क्लियर हो गए? यस और नो? अभी इसमें मुझे थोड़ा सा और डिटेल में जाना है, इसमें और डीप डाउन करना है, बट बेसिकली क्या ये चार चीजें आपको कवर हो गई या नहीं हो गई? जल्दी मुझे बताओ क्या हो गई या नहीं हो गई। सर एकदम क्लियर हो गई, कोई दिक्कत वाली बात मुझे इसमें नहीं लग रही है। ओके बेटा, गुड गुड। तो और डिटेल में चलें? हाँ हाँ सर डिटेल में चलो, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
चलो फिर आगे चल ही लेते हैं जब तुम लोग कह रहे हो इतना, आ जाओ। हाँ दोबारा से वही बोल रहा हूं, नो केस आप सिविल कोर्ट में फाइल नहीं कर सकते फर्म, जब थर्ड पार्टी के अगेंस्ट, थर्ड पार्टी के अगेंस्ट आप केस नहीं कर सकते हो। क्यों नहीं कर सकते हो? क्यों नहीं कर सकते हो? जब तक आपकी फर्म रजिस्टर्ड ना हो, जब तक आपकी फर्म रजिस्टर्ड ना हो आप तब तक केस नहीं कर सकते। इसमें एक और कंडीशन छिपी हुई है। क्या कंडीशन छुपी हुई है? एंड द पर्सन जो केस कर रहे हैं फर्म के बिहाफ पे, उनका नाम रजिस्टर ऑफ फर्म में एज अ पार्टनर लिखा होना चाहिए। इसको मैं तीन स्टार मार्क कर देता हूं। लॉ कहता है एक अनरजिस्टर्ड फर्म कभी भी केस नहीं कर सकती है थर्ड पार्टी के अगेंस्ट, करेक्ट। लेकिन एक रजिस्टर्ड फर्म भी तभी केस कर सकती है जब, एक रजिस्टर्ड फर्म भी तभी केस कर सकती है जब उसके पार्टनर्स का नाम जो केस कर रहे हैं उनका नाम रजिस्टर ऑफ फर्म्स में लिखा हो। सर समझ नहीं आया, सर समझ नहीं आया, अभी आएगा बेटा, चिंता मत करो, अभी आएगा। Don't take tension when Gurpreet sir is here, don't take tension. देखो फील करना तब समझ आएगा, वरना कद्दू समझ नहीं आएगा। ओके सर, एक फर्म है जिसका नाम है ए एंड को, इसमें कौन कौन पार्टनर है? ये 2017 में रजिस्टर हुई थी, तो ये 2017 में, तो यानी मैं इसके आगे रजिस्टर्ड लिख दूं क्या? क्योंकि एक रजिस्टर्ड फर्म है तो मैंने इसके, ये 2017 में रजिस्टर हुई थी, तो ए एंड को रजिस्टर्ड फर्म है। इसमें कौन पार्टनर्स हैं? ए बी सी, ये तीनों इसमें क्या है? पार्टनर्स हैं। चलो अब हुआ क्या, 2018 में, यानी 2017 के बाद 2018 में ए डाइड, ए मर गया, आहा हा, ए मर गया। बट मेरा आपसे एक सवाल है, मुझे बताओ जब A B and C firm register हुई थी तो रजिस्ट्रार ने रजिस्टर में नाम लिखे होंगे पार्टनर्स के, यस और नो? Yes sir. तो रजिस्टर में जो रजिस्ट्रार ऑफ फर्म के पास रजिस्टर ऑफ फर्म्स पड़ा हुआ है, करेक्ट, उसमें किसका नाम एज अ पार्टनर लिखा हुआ है? जल्दी बताओ, उसमें किसका नाम एज अ पार्टनर लिखा हुआ है? रजिस्टर ऑफ फर्म में किसका नाम एज अ पार्टनर लिखा हुआ है? जल्दी बताओ। सर लिखा हुआ है ए बी एंड सी का नाम लिखा होगा, बट ए मर चुका है, ए मर चुका है, बट क्या अभी भी उसका नाम लिखा हुआ है क्या? यस। ये नाम कब हटेगा? ये नाम तब हटेगा जब हम रजिस्ट्रार ऑफ फर्म्स को बता देंगे कि ए मर चुका है, तो वो उसका नाम उस रजिस्टर में से हटा देगा। अब हुआ क्या, 2018 में जब ए मर गया, उसके बाद एक साल बाद बी और सी ने एक्स के ऊपर केस करा in the name of the firm, यानी फर्म के नाम पे बी और सी जिंदा थे, ए तो नहीं रहा। बी और सी ने किसके अगेंस्ट केस करा?
एक्स के अगेंस्ट केस करा, फाइल केस, फाइल्ड केस। अब लॉ कहता है कि एक रजिस्टर्ड फर्म केस कर सकती है, लेकिन कब? जब जो लोग केस कर रहे हैं उसके बिहाफ पे उनका नाम यानी बी और सी का नाम रजिस्टर ऑफ फर्म में एज अ पार्टनर लिखा होना चाहिए। आप मुझे बताओ क्या बी और सी का नाम रजिस्टर में लिखा हुआ है या नहीं लिखा हुआ है? यस और नो। अगर लिखा हुआ है तो ये केस एक वैलिड केस है, ये केस एक वैलिड केस है। बट अगर ये नाम नहीं लिखा हुआ तो ये केस एक इनवैलिड केस माना जाएगा। मुझे बताओ क्या लिखा हुआ है? बिल्कुल बी और सी का नाम लिखा हुआ है, भले ही ए के साथ लिखा हुआ है बट बी और सी का नाम लिखा हुआ है ना, यानी जो लोग केस कर रहे हैं उनका नाम एज अ पार्टनर रजिस्टर में लिखा हुआ है। If yes then it is a valid case, then it is a valid case. तो whether the suit is maintainable, the answer is yes. Whether the suit is maintainable, the answer is yes. But अगर मैं यहीं पे ये लो थोड़े से फैक्ट्स चेंज कर दूं, थोड़े से फैक्ट चेंज कर दूं, देखना, हाँ 2017 में फर्म रजिस्टर हुई थी, 2018 में, 2018 में क्या हुआ, हाँ ए मर गया, ठीक है, ए मर गया, मान लो ए मर गया और इन्होंने डी को एज न्यू पार्टनर एडमिट कर लिया। पहले वाले क्वेश्चन में ऐसा नहीं हुआ था, बट इसमें मान लो डी को as a new partner admit कर लिया, तो ए चला गया और न्यू पार्टनर एडमिट हो गया। 2019 में, 2019 में B C and D, correct, यही तीनों बचे, ए तो चला गया था, बी सी एंड डी ने फाइल करा case against X, against X. क्या ये केस वैलिड है या नहीं है? ये केस स्टडी बन के क्वेश्चन आएगा, फिर से समझना। लॉ कहता है कि एक रजिस्टर्ड फर्म कर सकती है, बताओ क्या ये फर्म रजिस्टर्ड है? हाँ, ये तो 2017 से ही रजिस्टर्ड है, बट जो लोग केस कर रहे हैं उनका नाम रजिस्टर ऑफ फर्म में एज अ पार्टनर होना चाहिए। मैंने रजिस्टर ऑफ फर्म का नाम खुलवाया, रजिस्टर ऑफ फर्म खुलवाया और देखा वहां पे किसका नाम लिखा, वहां लिखा हुआ ए बी एंड सी का नाम लिखा हुआ है। आप मुझे बताओ क्या डी का नाम वहां पर है क्या रजिस्टर में? नहीं। वो कैसे आता? वो तब आता जब मैं इंटीमेट करूंगा, क्योंकि उससे सपने तो नहीं आ रहे कि भैया ए मर गया, ये रजिस्टर ऑफ फर्म को सपना नहीं आएगा। तो ए बी एंड सी यानी जो लोग केस कर रहे हैं उसमें से क्या सारे लोगों के नाम रजिस्टर में लिखे हुए हैं? The answer is no. तो ये जो सूट है ये नॉट मेंटेनेबल रहेगा, ये जो सीट है ये क्या रहेगा? नॉट मेंटेनेबल रहेगा, नॉट मेंटेनेबल रहेगा। तो सर यानी रजिस्टर्ड फर्म भी सिर्फ तभी केस कर सकती है जब वो केस करने वाले लोग का नाम रजिस्टर्ड, यानी अनरजिस्टर्ड फर्म तो कर ही नहीं सकती है, और रजिस्टर्ड फर्म भी तभी कर सकती है जब उनके नाम क्या होंगे, अपडेटेड होंगे, या एटलीस्ट उन लोगों के नाम रजिस्टर में लिखे होने चाहिए जो लोग कर रहे हैं, जो लोग केस कर रहे हैं। I hope ये पॉइंट आपको एकदम क्लियर हो चुका होगा। तो यहीं पे बेटा हमारे चारों, ये वही है आगे जो मैंने एग्जांपल लिया, बस उसी के आगे दोबारा बात करी हुई है, ठीक है। ओके सर, समझ गए सर, हम आपकी बात को समझ चुके हैं। चलो, आपने ये सीखा, क्या सीखा कि चार डिसेबिलिटीज हैं, चार डिसेबिलिटीज हैं जो एक अनरजिस्टर्ड फर्म फेस करता है। पहली क्या कि एक अनरजिस्टर्ड फर्म थर्ड पार्टी के ऊपर केस नहीं कर सकता, लेकिन third party, second third party unregistered firm के ऊपर केस कर सकती है। थर्ड, सेट ऑफ क्लेम नहीं हो सकता अगर क्लेम का अमाउंट सौ रुपए से ज्यादा का है तो। और चौथा, पार्टनर दूसरे पार्टनर्स पे या अनरजिस्टर्ड फर्म के ऊपर केस नहीं कर सकता एक्सेप्ट फॉर डिसोल्यूशन और अकाउंट्स। ये चार problem. But now the question comes कि एक अनरजिस्टर्ड फर्म फिर क्या कर सकती है, ये चार चीजें नहीं कर सकती तो उसे क्या चीज अलाउड है, वही चीजें यहां पे लिखी हुई है एक्सेप्शन में कि क्या क्या कर सकती है। देखो, थर्ड पार्टी तो केस कर ही सकती है फर्म पे और उसके पार्टनर पे, लेकिन देखना पार्टनर किस चीज का केस कर सकता है, क्या चीज अनरजिस्टर्ड फर्म को अलाउड है, पार्टनर के पास राइट है, वो किस लिए केस कर सकता है, एक तो डिसोल्यूशन के लिए केस कर सकता है, यस और नो, और सेकंड अकाउंट्स के सेटलमेंट के लिए कि भैया मेरा जो अकाउंट सेटल कर दो, या realisation of property of a dissolved firm कि भैया सारी प्रॉपर्टी बेचो और मेरा अकाउंट सेटल कर दो, उसके लिए केस कर सकता है। ये अनरजिस्टर्ड फर्म कर सकता है, ठीक है, okay sir. The power of an, अगर कोई पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाता है तो उसका जो ऑफिशियल असाइनी या ऑफिशियल रिसीवर अपॉइंट होता है, ठीक है, जब भी कोई बंदा इंसॉल्वेंट होता है ना तो उसकी जगह एक और बंदा आता है जो उसके सारे एसेट्स को छीनता है, बेचता है और लाइबिलिटीज को पे करता है, उसी को बोलते हैं ऑफिशियल असाइनी या ऑफिशियल रिसीवर। वो बंदा, वो बंदा क्या करेगा, वो बंदा केस कर सकता है। किसके ऊपर केस कर सकता है? फर्म के ऊपर। क्यों? क्योंकि उसे प्रॉपर्टी चाहिए इंसॉल्वेंट पार्टनर की, यानी मेरा जो हिस्सा इंसॉल्वेंट पार्टनर का जो हिस्सा फर्म में पड़ा हुआ है उस हिस्से का अब हकदार कौन होगा, ऑफिशियल असाइनी लेगा और उसे लेने के बाद बेचेगा, ठीक है। अनरजिस्टर्ड फर्म क्या कर सकती है, अनरजिस्टर्ड फर्म क्या कर सकती है, क्लेम कर सकती है सेट ऑफ। कब? अगर वैल्यू कितनी होगी, सौ रुपए से ज्यादा की नहीं होती तो सेट ऑफ हो सकता है, और अगर सौ रुपए से ज्यादा की नहीं होगी, ज्यादा की होगी तो सेट ऑफ नहीं हो सकता। यानी एक अनरजिस्टर्ड फर्म का अगर क्लेम सौ रुपए तक का है तो वो सेट ऑफ हो सकता है। बट ये आज की तारीख में देखो, जब ये लॉ बना था तब सौ रुपए लिखा था, बट आज की तारीख में सौ रुपए की वैल्यू क्या है, सौ रुपए में तो एक अच्छी आइसक्रीम भी नहीं आती है ना, हाँ या ना? ओके, डिसीज्ड पार्टनर, अगर फर्म के किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है तो उसका जो लीगल रिप्रेजेंटेटिव है वो अनरजिस्टर्ड फर्म के ऊपर केस करके क्या मांग सकता है, फर्म के अकाउंट्स और फर्म में अपना हिस्सा मांग सकता है। क्योंकि पार्टनर, पहले तो पार्टनर मांग सकता था कि भैया फर्म बंद करो और मेरा हिस्सा दे दो, अब जब पार्टनर ही नहीं रहा तो उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव को वो हिस्सा दे दिया कि भैया वो मांग लेगा। That's it, simple. Yes और नो? Yes sir. यहां पे बेटा हमारा कॉन्सेप्ट कवर होता है रजिस्ट्रेशन का, ठीक है। यहां पे हमारा कौन सा कॉन्सेप्ट कवर होता है? रजिस्ट्रेशन का कॉन्सेप्ट कवर हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है डिसोल्यूशन ऑफ फर्म या डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप। कई बच्चे को फर्क नहीं पता है और वो इंटरचेंजेबली इन शब्द को यूज करते हैं, फर्म का डिसॉल्व होना और पार्टनरशिप का डिसॉल्व होना, ठीक है, पार्टनरशिप का डिसॉल्व होना। वैसे इसका एक और नाम भी है डिसोल्यूशन ऑफ फर्म का, इसको हम बोलते हैं, कभी-कभी हम इसको ये भी बोलते हैं डिसोल्यूशन, ताकि आपको बाद में कोई कंफ्यूजन ना रहे, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म, ठीक है, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप फर्म, इसका ये भी नाम है, इसका ये भी नाम है वर्सेस डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप। इसका मतलब समझना, हम्म, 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 हम्म। देखो जब भी मेरे बच्चा फर्म खत्म हो जाती है, फर्म क्या हो जाती है, खत्म, एंड आ जाता है, उसको हम बोलते हैं डिसोल्यूशन ऑफ फर्म। यानी अब आगे बिजनेस कंटिन्यू नहीं हो रहा है, फर्म पूरी तरह से क्या हो गई है, बंद हो चुकी है। लेकिन डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप के केस में जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि मेरे बच्चा क्या हो, फर्म बंद हो। एग्जाम्पल लेते हैं, चार पार्टनर थे, एग्जाम्पल देखना, चार पार्टनर थे, चारों पार्टनर ने यह डिसाइड करा let's close the firm, let's close the firm. तो यहां पे हम बोलेंगे क्या हो गया, डिसोल्यूशन हो गया पूरी फर्म का, यानी पूरी फर्म ही खत्म हो गई, अब इसके आगे कोई बिजनेस नहीं होने वाला है फर्म के नाम पर। लेकिन वहीं मान लो चार पार्टनर में से एक पार्टनर रिटायर हो गया, करेक्ट, या उसकी डेथ हो गई, या इंसॉल्वेंट हो गया। चारों पार्टनर में से एक पार्टनर मान लो रिटायर हो गया, डेथ हो गया या इंसॉल्वेंट हो गया, बट बाकी रिमेनिंग थ्री पार्टनर्स ने रिमेनिंग थ्री पार्टनर्स ने डिसाइड करा to continue the business, to continue the firm, to continue the firm. तो लॉ कहता है यहां पे डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप हो गया, पार्ट स्पेलिंग गलत हो गई क्या, येलो, ठीक है, डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप हो गया, ठीक है। तो यहां पर डिसोल्यूशन ऑफ फर्म बंद हुई क्या? There is no dissolution of firm, यहां पे फर्म बंद नहीं हुई है, सिर्फ पार्टनरशिप मतलब डिसॉल्व हो गई, मतलब इस पार्टनर की पार्टनरशिप डिसॉल्व हो गई, इस पार्टनर की जो पार्टनर गया ना, इस पार्टनर की पार्टनरशिप डिसॉल्व हो गई, बाकी लोग तो अपना धंधा आगे कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है। बेसिक लैंग्वेज में समझ गया। अब समझते हैं जो आपके इंस्टीट्यूट के मटेरियल में दिया हुआ है, जो इंस्टीट्यूट ने मटेरियल में दिया हुआ डिफरेंसेस, डायरेक्ट चार मार्क के लिए थ्योरी क्वेश्चन गिरा सकते हैं। Dissolution of firm versus dissolution of partnership. मुझे बताओ बिजनेस किसमें कंटिन्यू होगा, डिसोल्यूशन ऑफ फर्म में कंटिन्यू होगा या पार्टनरशिप में? जल्दी बताओ किसमें कंटिन्यू होगा। सर सर अभी तो आपने बताया फर्म में डिसकंटिन्यू हो जाता है, अगर डिसोल्यूशन ऑफ फर्म हुआ यानी पार्टनरशिप खत्म हो गई, स्वाहा हो गई, खत्म हो गया। लेकिन डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप में क्या होगा, it does not affect the business, इसमें सिर्फ फर्म का रिकॉन्स्टिट्यूशन हुआ है, फर्म बंद नहीं होती, फर्म का बिजनेस बंद नहीं होता, चलता रहता है, चलता रहता है। अच्छा, वाइंडिंग अप किसमें होगा? अब कई बच्चों को वाइंडिंग अप का कह रहे डिसोल्यूशन में वाइंडिंग अप कहां से आ गई, ठीक है, डिसोल्यूशन में वाइंडिंग अप कहां से आ गई? तो पहले डिसोल्यूशन वर्सेस वाइंडिंग अप का डिफरेंस बताना पड़ेगा, जिन बच्चों को वही नहीं पता है वो भी तो मुझे बताना पड़ेगा। डिसोल्यूशन वर्सेस वाइंडिंग अप, ठीक है, dissolution versus winding up. Dissolution का मतलब होता है, अगर मैं फर्म की बात करूं, डिसोल्यूशन ऑफ फर्म की बात करूं, यानी हमने डिसाइड कर लिया कि अब हम फर्म का बिजनेस कंटिन्यू नहीं करेंगे, अब फर्म का बिजनेस जो है वो कंटिन्यू नहीं होगा, यानी आपने फर्म बंद कर दी तो आपने ये डिसाइड कर लिया कि अब फर्म का बिजनेस आगे नहीं चला जाएगा, खत्म। जब आप ये डिसाइड कर लेते हो कि फर्म का बिजनेस अब आगे नहीं चलाया जाएगा, उस मोमेंट से स्टार्ट होती है वाइंडिंग अप। मतलब क्योंकि अब आप बिजनेस करने वाले हो क्या? The answer is no, the answer is no. तो इसीलिए अब फर्म के जितने भी एसेट्स होंगे वो बेच दिए जाएंगे। वाइंडिंग अप मतलब अब फर्म के जो एसेट हैं वो क्या होंगे, रियलाइज कराए जाएंगे। रियलाइज मतलब सेल कराए जाएंगे और उससे पे करी जाएंगी क्या, लाइबिलिटीज। और लाइबिलिटीज पे करके अगर सरप्लस बच गया तो वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा पार्टनर्स के बीच। यानी जब आप फर्म को बंद करने का डिसीजन लेते हो, that is dissolution of firm, और उसके बाद स्टार्ट होती है वाइंडिंग अप, क्योंकि अब फर्म जब कोई बिजनेस करने ही नहीं वाली तो वो अपने सारे एसेट्स को बेच के लाइबिलिटीज को पे कर देती है। यही मेरे बच्चे पूछा गया है वाइंडिंग अप के केस में।
कि जब आप फर्म को पूरी तरीके से बंद करते हो तो क्या वाइंडिंग अप होती है? The answer is yes, क्योंकि उसमें आप अपने सारे एसेट्स बेच देते हो और लायबिलिटीज को पे ऑफ कर देते हो। बट जब डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप होता है तो क्या, तो क्या वाइंडिंग अप होती है? क्या आप एसेट्स को बेचते हो? नहीं, क्योंकि बिजनेस तो कंटिन्यू कर रहा है, इसलिए एसेट्स को बेचने की जरूरत नहीं है। इसीलिए इसमें सिर्फ रीवैल्यूएशन होता है, यानी एसेट्स और लायबिलिटीज की वैल्यू दोबारा से ऊपर नीचे as per the market value देखी जाती है। हाँ, फर्म को पूरी तरह से बंद करने में कोर्ट आ सकता है। कोर्ट यानी आप अपनी मर्जी से भी फर्म को बंद कर सकते हो या कोर्ट के ऑर्डर पे भी फर्म को बंद कर सकते हो, लेकिन पार्टनरशिप का जो डिसोल्यूशन यानी पार्टनर रिटायर हो रहा है, इंसॉल्वेंट, और आप कंटिन्यू कर रहे हो, उसमें कभी भी कोर्ट बीच में नहीं आएगा, उसमें कभी भी कोर्ट बीच में नहीं आएगा। अच्छा, जब भी डिसोल्यूशन ऑफ फर्म, फर्म बंद होती है तो सारे पार्टनर्स के बीच में पार्टनरशिप खत्म हो जाती है। जब फर्म बंद होता है तो सारे पार्टनर्स के बीच में क्या हो जाता है? डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप हो जाता है, क्योंकि अब सारे पार्टनर्स ही अलग-अलग हो गए हमेशा के लिए। लेकिन पार्टनरशिप में जरूरी नहीं है कि फर्म का जो है डिसोल्यूशन हो, जरूरी नहीं है कि फर्म बंद हो, हो सकता है चल भी रही हो। फाइनल क्लोजर, बुक्स हमेशा के लिए किसमें बंद करी जाएँगी? ऑब्वियसली जब फर्म हमेशा के लिए बंद हो रही है तो बुक्स भी इसी में बंद करी जाएगी, करेक्ट। बट पार्टनरशिप में तो क्योंकि बिजनेस कंटिन्यू हो रहा है तो बुक्स हमेशा के लिए क्लोज नहीं होती है, बुक्स हमेशा के लिए क्लोज नहीं होती है। क्लियर है क्या सबको? Yes sir. Now next question come, जो कि इंपॉर्टेंट है, that is what are the modes of dissolution of firm. बताओ मैं क्या सिखा रहा हूं, किसके मोड सिखा रहा हूं? डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप के सिखा रहा हूं या डिसोल्यूशन ऑफ फर्म के सिखा रहा हूं? सर आप डिसोल्यूशन ऑफ फर्म के सिखा रहे हो, इसका क्या मतलब है? क्या फर्म हमेशा के लिए बंद होने जा रही है या सिर्फ कुछ पार्टनर्स में हेरा फेरी हो रही है? फर्म हमेशा के लिए बंद होने जा रही है सर, हमेशा के लिए बंद हो जाने जा रही है। तो लॉ बोलता है there are two ultimate ways, दो अल्टीमेट रास्ते हैं जिससे कि आपकी फर्म को बंद करा जा सकता है। एक, बिना कोर्ट के पास जाए, कोर्ट के पास ना जाना, आपस में ही डिसाइड कर लेना। और दूसरा है जिसमें आपको कोर्ट के पास जाना पड़ेगा, जिसमें आपको कोर्ट के पास जाना पड़ेगा। कोर्ट के पास ना जाना और कोर्ट के पास जाना। सबसे पहले कौन सा सीखना चाहोगे? बिना कोर्ट के जाए कैसे कैसे बंद हो सकती है फर्म हमेशा के लिए, वो रास्ते सीखते हैं। तो there are four ways, one two three four, चार रास्ते हैं। चार रास्ते मेरे बच्चा बिना कोर्ट के पास जाए आप बंद कर सकते हो। देखो चार रास्तों में से पहला रास्ता आपको सिखाता हूं। पहले पूछो पार्टनरशिप कौन से टाइप की है। अगर पार्टनरशिप एट विल है और अगर पार्टनरशिप other than at will है, अदर देन एट विल है। पार्टनरशिप अगर विल पे है, अब विल पे है क्या था इसका मतलब? विल पे है इसका मतलब क्या है कि जब तक, मतलब हमें नहीं पता ये कब तक चलेगी, जब तक मन कर रहा है सारे पार्टनर्स का पार्टनरशिप चल रही है, जिस, जिस दिन मन खत्म हो गया उस दिन खत्म हो गए। तो जब आपकी पार्टनरशिप एट विल होती है तो लॉ कहता है partner has to give notice in writing. जब आपकी पार्टनरशिप एट विल होती है तो पार्टनर को नोटिस देना पड़ता है इन राइटिंग। किसको? टू अदर पार्टनर्स को। अदर पार्टनर्स को किस चीज का? हिज इंटेंशन का। किस चीज की इंटेंशन का? कि वो फर्म को बंद करना चाहता है, टू डिसॉल्व द फर्म। तो अगर आपको पार्टनरशिप एट विल को खत्म करना है तो आपको नोटिस इन राइटिंग देना पड़ेगा। टू गिव, अरे नोटिस ही नहीं लिखा क्या मैंने, बताओ। To give notice in writing to other partners of his intention to dissolve the firm. वो रिटायर नहीं होना चाहता, वो फर्म को बंद ही करना चाहता है। अगर वो नोटिस दे देता है तो पार्टनरशिप एट विल बंद हो जाती है, ठीक है। लेकिन अगर अदर देन एट विल है, यानी हो सकता है किसी फिक्स्ड पीरियड के लिए हो, तीन साल के लिए बनाई हो, दो महीने के लिए बनाई हो, तो क्या होगा? लॉ कहता है इसमें आपके पास दो रास्ते हैं, इसमें आपके पास दो रास्ते हैं। एक है, पहला रास्ता है या तो आपको लगेगी विद कंसेंट, आपको कंसेंट लगेगी। किसकी कंसेंट लगेगी? With consent of all the partners. अगर अदर देन एट विल है तो with consent of all the other partners. एक तो ये रास्ता है, अगर आपका एग्रीमेंट साइलेंट है तो ये रास्ता है कि कंसेंट लगेगी सारे पार्टनर्स की। अगर अदर देन एट विल है मतलब किसी स्पेसिफिक पीरियड के लिए, या अगर एग्रीमेंट में कुछ लिखा हुआ है इसके अलावा कुछ और लिखा हुआ है तो in accordance with the, in accordance with the, in accordance with the agreement, जो भी एग्रीमेंट में लिखा हुआ है उसके हिसाब से आप बंद कर सकते हो, जो भी लिखा हुआ है। तो अगर एग्रीमेंट में लिखा हुआ है तो एग्रीमेंट के हिसाब से, अगर एग्रीमेंट में कुछ नहीं लिखा हुआ तो अदर पार्टनर्स की कंसेंट लगेगी, ठीक है। और अगर पार्टनरशिप एट विल है तो नोटिस इन राइटिंग। क्लियर है यहां तक सबको? यस और नो? तो ये आपके मेरे बेटा दो पॉइंट कवर हो गए, dissolution by agreement and dissolution by notice only in case of partnership at will. Clear है? एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें विल वाले में, पढ़ के बताता हूं तो ज्यादा मजा आएगा। जब आप नोटिस देते हो तो किस दिन माना जाता है कि डिसॉल्व होगी? फर्म उस दिन डिसॉल्व हो जाती है उस तारीख से जो नोटिस में मेंशन होती है as the date of dissolution. और अगर कोई डेट मेंशन नहीं होती है तो डेट ऑफ कम्युनिकेशन की मानी जाती है। एक दो एग्जांपल लेंगे और समझेंगे इस लाइन का मतलब क्या है।
ABC and को फर्म है, एबीसी एंड को क्या है मेरे बच्चा, एक पार्टनरशिप फर्म है, ठीक है, ओके। ए जो है, और ये एट विल है, एट विल वाली है, ठीक है, एट विल वाली है, तो ये कैसे खत्म होगी? नोटिस देखिए, ए ने 4 जुलाई 2022 को, 4 जुलाई 2022 को नोटिस दिया बी एंड सी को, 4 जुलाई को नोटिस दिया, तो date of communication of notice, date of communication of notice is 4 July 22, ठीक है। एंड डेट कौन सी डेट थी यहां पे, date mentioned in the notice, हाँ, date mentioned in the notice, date mentioned in the notice, date notice में मेंशन थी 1 जुलाई 2022। आपसे वो केस स्टडी में पता है क्या पूछेगा, आपसे पूछेगा इसमें से कौन सी तारीख को माना जाएगा कि फर्म डिसॉल्व हो गई, इसमें से कौन सी तारीख को माना जाएगा, 4 जुलाई या 1 जुलाई, 4 जुलाई या 1 जुलाई। तो लॉ क्या कह रहा है भैया, लॉ ने बोला है the firm is dissolved from the date mentioned in the notice. सबसे पहले प्रायोरिटी किसे दी जाएगी, सबसे पहले हम ये देखेंगे नोटिस में क्या डेट थी, नोटिस में कौन सी डेट थी, 1 जुलाई, यानी 1 जुलाई। अगर यहां पे कोई डेट नहीं लिखी होती नोटिस में तो डेट ऑफ कम्युनिकेशन लेंगे, तो डेट ऑफ कम्युनिकेशन लेंगे, करेक्ट, ठीक है। तो इसमें कौन सी डेट मानी जाएगी, आंसर क्या होगा बेटा, आंसर क्या होगा, that is 1 July 2022 is the date of dissolution. Example number 2 same करते हैं, बस डेट ऑफ कम्युनिकेशन बता देता हूं, 4 जुलाई 22, और डेट मेंशन्ड इन नोटिस बता देता हूं, नोटिस में कौन सी डेट लिखी हुई है, मान लीजिए 16 अगस्त 22, फ्यूचर की डेट का उसने नोटिस मेंशन करके दिया है कि भैया इस तारीख से करना चाहता हूं, तो कौन सी डेट होगी, द आंसर will be 16 अगस्त। हमेशा सबसे पहली प्रेफरेंस जाएगी date mentioned in the notice, date जो नोटिस में मेंशन है। But third example, date of communication 4 July 22, date mentioned in notice, no date mentioned in notice, no, कोई डेट मेंशन नहीं है नोटिस में, इन नोटिस, तो कौन सा लोगे मेरे बच्चा, तो फिर डेट ऑफ कम्युनिकेशन लोगे। Now your answer will be 4 July 2022। I hope इन तीन एग्जांपल से आपको क्लियर हो गया होगा। हमेशा सबसे पहले लेंगे date mention in the notice, अगर नोटिस में कोई डेट मेंशन नहीं है तो डेट ऑफ कम्युनिकेशन ली जाएगी as the date of dissolution in case of partnership at will, in case of partnership at will. आगे चलें अगले मेथड पे।
कंपलसरी डिसोल्यूशन ऑफ फर्म, यानी हम तो नहीं चाहते थे, पार्टनर्स नहीं चाहते थे कि डिसॉल्व हो, लेकिन कुछ ऐसा हो गया जिसकी वजह से अब रोका ही नहीं जा सकता, फर्म डिसॉल्व होगी ही होगी। तो देखना कंपलसरी डिसोल्यूशन में पहले मैं इंसॉल्वेंसी बताता हूं। इंसॉल्वेंसी आप मुझे बताओ बच्चों, इंसॉल्वेंसी का मतलब क्या होता है? आप मुझसे बेहतर जानते हो सर। इंसॉल्वेंसी का मतलब वो होता है जहां पे पर्सन्स के एसेट लेस देन लाइबिलिटीज होते हैं, करेक्ट, ठीक है। अगर ऑल पार्टनर्स इंसॉल्वेंट हो जाते हैं, अगर ऑल पार्टनर्स इंसॉल्वेंट हो जाते हैं, सारे के सारे पार्टनर्स अगर फर्म के इंसॉल्वेंट हो जाते हैं, तो लॉ कहता है क्या होगा? कंपलसरी डिसोल्यूशन होगा। कंपलसरी डिसोल्यूशन होगा, कोई उपाय ही नहीं बचा है, फर्म को बंद करना ही पड़ेगा। कंपलसरी डिसोल्यूशन ऑफ फर्म होगा अगर सारे पार्टनर्स इंसॉल्वेंट हो जाते हैं। अगर फर्म इंसॉल्वेंट हो जाती है, पार्टनरशिप फर्म ही इंसॉल्वेंट हो गई तो क्या होगा? इसमें कौन इंसॉल्वेंट हुआ था? पार्टनरशिप फर्म हुई थी या सारे पार्टनर? सर सारे पार्टनर इंसॉल्वेंट हुए थे। अगर फर्म ही इंसॉल्वेंट हो जाती है, लॉ फिर से कहता है भैया क्या होगा? अगर फर्म का दिवालिया निकल जाता है तो कंपलसरी डिसोल्यूशन होगा, ठीक है। थर्ड केस, इंसॉल्वेंट हो रहे हैं partners, insolvent partners but not all, but सारे नहीं हुए, बट नॉट ऑल, यानी दो पार्टनर्स अगर अभी भी सॉल्वेंट है और बाकी सारे इंसॉल्वेंट हो जाते हैं तो लॉ कहता है कंपलसरी डिसोल्यूशन नहीं होगा, remaining partners will decide. Law क्या बोलेगा? रिमेनिंग पार्टनर्स विल डिसाइड, ठीक है। अगर फर्म इंसॉल्वेंट हो गई, यानी फर्म के एसेट्स लाइबिलिटीज से कम हो गए फर्म के, तो कंपलसरी डिसोल्यूशन। अगर सारे ही पार्टनर इंसॉल्वेंट हो गए तो कंपलसरी डिसोल्यूशन। बट दो पार्टनर सॉल्वेंट है, बाकी कोई भी इंसॉल्वेंट होता रहे फर्क नहीं पड़ता, तो लॉ कहता है बाकी पार्टनर चाहें तो डिसाइड कर सकते हैं फर्म को बंद करना है या कंटिन्यू रखना है, फर्म को बंद करना है या कंटिन्यू रखना है, ठीक है। एक और आता है कंपलसरी डिसोल्यूशन में, अगर आपका बिजनेस इलीगल डिक्लेयर हो जाता है, इलीगल, तो लॉ कहता है आपका क्या हो जाएगा? कंपलसरी डिसोल्यूशन हो जाएगा, कंपलसरी डिसोल्यूशन हो जाएगा। अगर क्या होगा, अगर आपका जो बिजनेस है वो इलीगल डिक्लेयर हो जाता है। इसमें दो एग्जांपल लूंगा, दोनों से ही आपको क्लियर हो जाएगा। Case one, ABC and को एक केमिकल बनाती थी, उस केमिकल का नाम था अजीनोमोटो। उस केमिकल का नाम क्या था? अजीनोमोटो। एबीसी फर्म एक केमिकल मैन्युफैक्चरर है जो कौन सा केमिकल बनाती थी? अजीनोमोटो। गवर्नमेंट ने इसे बैन कर दिया। गवर्नमेंट ने इसे क्या कर दिया? बैन कर दिया इसको, क्योंकि इसमें कोई हानिकारक पदार्थ थे, इसकी वजह से सरकार ने इसे बैन कर दिया। तो लॉ कहेगा अब एबीसी एंड को को क्या होना पड़ेगा? कंपलसरी डिसॉल्व होना पड़ेगा, कंपलसरी डिसॉल्व होना पड़ेगा। बट वहीं केस टू लेता हूं, एबीसी एंड को दो बिजनेस में है, business one and business two, business one and business two. Business one is furniture, furniture की trading, business one is furniture की ट्रेडिंग, ठीक है। और business two, business two is Ajinomoto manufacturing, ठीक है, अजीनोमोटो बनाना। गवर्नमेंट ने अजीनोमोटो को बैन कर दिया, अजीनोमोटो को गवर्नमेंट ने बैन कर दिया। तो लॉ कहेगा यहां पर क्या कंपलसरी डिसोल्यूशन होगा? तो लॉ कहेगा ये बिजनेस तो बंद हो जाएगा, यहां पे डिसोल्यूशन ऑफ बिजनेस होगा, यहां पे डिसोल्यूशन ऑफ इस बिजनेस को डिसॉल्व कर दिया जाएगा, dissolution of business two. But क्या पूरी फर्म बंद होगी? क्या पूरी फर्म बंद होगी? The answer is no. ABC will continue its furniture trading business, ABC will continue its furniture trading business. तो लॉ कहता है अगर आप एक ही बिजनेस में थे वो इलीगल हो गए तो आपकी फर्म बंद कर देंगे, बट अगर आप मल्टीपल बिजनेसेस में थे उसमें से एक बिजनेस को इलीगल कर दिया तो वो बिजनेस बंद हो जाएगा, बट बाकी आप कंटिन्यू रख सकते हो, यानी फर्म उसमें बंद नहीं होती है लेकिन वो बिजनेस उसमें बंद हो जाता है, डिसॉल्व हो जाता है। I hope ये पॉइंट्स आपको एकदम क्लियर हो गए होंगे। कोई सा भी क्वेश्चन आएगा तो आप देख लेना कि उसके मल्टीपल बिजनेस है या एक बिजनेस है, आंसर उसके हिसाब से आएगा कि डिसोल्यूशन ऑफ फर्म हुआ है या डिसोल्यूशन ऑफ बिजनेस हुआ है। ठीक है सर, अंडरस्टूड सर, जो आप कहना चाहते थे वो हम आपकी बात समझ चुके हैं, हम आपकी बात एकदम क्लियर समझ चुके हैं, कोई दिक्कत वाली बात इसमें अब नहीं लग रही है। तो कंपलसरी डिसोल्यूशन में यही लिखा हुआ है मेरे बच्चा कि फर्म कंपलसरी डिसोल्यूशन दो बारे में होती है। एक, जब कोर्ट उसके सारे पार्टनर्स को इंसॉल्वेंट कर देता है, अगर उसके सारे पार्टनर इंसॉल्वेंट हो गए तो कंपलसरी डिसोल्यूशन होगा, या all the partners but one, all the partners of all the partners but one, अगर फर्म इंसॉल्वेंट हो जाती है, ठीक है, ठीक है, तो भी ये हो जाता है। और इवन एक और बात बताऊं, बताइए सर, बड़ी प्यारी बात याद आई है। चार पार्टनर्स थे, उसमें से तीन इंसॉल्वेंट हो गए, चार पार्टनर्स थे, तीन इंसॉल्वेंट हो गए, बताओ फर्म बंद करनी पड़ेगी या नहीं? सारे नहीं हुए, चार हो गए, एक अभी भी सॉल्वेंट है, एक सॉल्वेंट है, बाकी तीन इंसॉल्वेंट हो गए, बताओ फर्म डिसॉल्व कर दूं कि नहीं? क्यों? क्योंकि एक पार्टनर अगर रहेगा तो वो पार्टनरशिप कहलाएगी नहीं, तो भी आपकी फर्म बंद हो जाएगी, तो भी आपकी फर्म हो बंद हो जाएगी। क्लियर है क्या? Yes sir. सेकंड है, अगर आपका बिजनेस अनलॉफुल हो जाता है तो आपकी पार्टनरशिप फर्म कंपलसरी डिसॉल्व हो जाती है। बट अगर आपके मोर देन सेपरेट अलग अलग बिजनेस थे, उसमें से एक बिजनेस इलीगल हो जाता है तो बाकी के बिजनेस चलते रहेंगे और वो वाला बिजनेस बंद नहीं होगा, वो वाला बिजनेस बंद नहीं होगा। Now coming to the fourth method मेरे बच्चा, फोर्थ मेथड ये रहा, dissolution on happening of certain contingencies. कुछ ऐसा होना जिससे कि फर्म बंद हो सकती है, बट यहां पे कंपलसरी बंद नहीं होगी, पार्टनर्स चाहें तो बंद भी कर सकते हैं और पार्टनर्स चाहें तो कंटिन्यू भी कर सकते हैं। यानी this provision of dissolution firm is subject to contract between the partners, यानी पार्टनर्स चाहेंगे तो इन केसेस में फर्म को कंटिन्यू भी किया जा सकता है। ऐसे कौन से केसेस हैं जरा देखते हैं। देखो सबसे पहला है, अगर आपने पार्टनरशिप फर्म को फिक्स्ड टर्म के लिए, मान लो दो साल के लिए बनाया था, दो साल के लिए बनाया था और वो दो साल खत्म हो गए, तो लॉ कहता है आपकी फर्म नॉर्मली बंद हो जानी चाहिए, आपकी फर्म बंद हो जानी चाहिए। लेकिन अगर पार्टनर्स चाहें तो इसको कंटिन्यू भी कर सकते हैं। यानी लॉ तो बोल रहा है बंद हो जानी चाहिए, बट क्योंकि ये subject to contract between the partners हैं, इसीलिए आप चाहें तो इसे कंटिन्यू भी कर सकते हैं। आप चाहें तो और आप जानते हैं अगर फिक्स टर्म वाली को मैं कंटिन्यू करता हूं तो वो कौन सी पार्टनरशिप मानी जाती है, बिना आगे का पीरियड डिसाइड करे, पार्टनरशिप एट will. आपने फर्म को किसी एडवेंचर के लिए करने के लिए किया था और वो एडवेंचर कंप्लीट हो गया, यानी पर्टिकुलर पार्टनरशिप करी थी, आपने कहा था ये प्रोजेक्ट बनाएंगे इसलिए पार्टनरशिप करी, वो प्रोजेक्ट कंप्लीट हो गया, तो लॉ कह रहा है नॉर्मली आपकी फर्म बंद हो जानी चाहिए, बट अगर पार्टनर्स चाहें तो उसे क्या कर सकते हैं, कंटिन्यू भी कर सकते हैं, ठीक है, चाहे तो। अगर आपके किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है तो नॉर्मली फर्म बंद हो जानी चाहिए, बट जो सर्वाइविंग पार्टनर्स हैं वो चाहें तो फर्म को कंटिन्यू कर सकते हैं, वो चाहें तो फर्म नॉर्मली बंद हो जानी चाहिए, बट फर्म पार्टनर चाहे तो कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर कोई पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाता है तो, मैंने आपको बताया था, अगर कोई पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाता है तो बाकी पार्टनर जो सॉल्वेंट्स हैं और प्रोवाइडेड कि वो एक से ज्यादा हो, करेक्ट, तो वो लोग भी क्या कर सकते हैं, कंटिन्यू कर सकते हैं। वरना ये, यानी यहां पे ये रूल है, लॉ बोलता है बंद हो जानी चाहिए, लॉ क्या बोल रहा है, डिसोल्यूशन कर दो फर्म का, लॉ बोल रहा है डिसोल्यूशन कर दो फर्म का, ठीक है, ये लॉ बोल रहा है, बट बोल रहा है subject to contract between the partners, but अगर कॉन्ट्रैक्ट पार्टनर्स कुछ और एग्री कर लेते हैं तो वही होगा, यानी अगर वो कॉन्ट्रैक्ट में कंटिन्यू करना चाहते हैं तो वही होगा, तो subject to contract between the, ठीक है। चलो यहां पे आपके सारे के सारे बिना कोर्ट के इंटरवेंशन के सारे के सारे मेथड खत्म हो गए। अब आते हैं कब हम कोर्ट के पैर पकड़ेंगे और कोर्ट के पास जाएंगे और क्या कहेंगे भैया, कोर्ट के पास हम ये जाके कहेंगे सर प्लीज हमारी फर्म को बंद कर देना चाहिए, हमारी फर्म को प्लीज आप क्या कर दीजिए, बंद कर दीजिए। और ये मेथड्स नहीं है, ये रीजंस हैं, ये वो रीजंस हैं जिन रीजंस को लेकर आप कोर्ट के पास जा सकते हैं। यानी बिना कोर्ट के जाए आपके पास चार रास्ते थे फर्म जब बंद होती है, लेकिन कोर्ट के पास जाने का, ये तो कोर्ट के पास जाना ही एक रास्ता है, उसके अलग-अलग रीजन है कि कब कब आप कोर्ट के पैर पकड़ सकते हो। सो कितने रीजन है, 1 2 3 4 5 6, there are 6 reasons जहां पे कि आप कोर्ट के पास जाके उसके पैर पकड़ सकते हो और कह सकते हो कि भैया इसको क्या कर दे, बंद कर दें, इसको क्या कर दें, किसको बंद कर दें। अच्छा एक और बात, ये जो रास्ते हैं इसमें किसी के पास कोर्ट के पास जाना पड़ेगा, क्योंकि कोर्ट के वो सपना तो नहीं आ रहा कि फर्म बंद हो जानी चाहिए, यानी कोई तो होगा जो कोर्ट के पास जाता है, नॉर्मली पार्टनर्स ही कोर्ट के पास जाते हैं और इसको बंद करवाते हैं। पानी पीते रहना चाहिए ना, बिल्कुल, नहीं तो मेरा सिंगिंग करियर खराब हो जाएगा ना यार, इंडियन आइडल में जाने का सपना है मेरा, इसलिए पानी पीते रहता हूं, नहीं तो क्या होगा ना, I will not be able to sing in front of Neha madam.
ठीक है, यस सर, ठीक है सर, एकदम कड़क। तो एक एक रीजन को पढ़ते हैं और आगे चलते हैं। सब लोग मेरे साथ है ना? हाँ हाँ सर, हम लोग आपके साथ ही हैं सर, कहाँ जाएंगे आपको छोड़ के सर, कहीं नहीं जाने वाले सर, हम आप ही के बिल्कुल लगे लगे आपके साथ चलेंगे, है ना। पहला रीजन क्या था? इनसेनिटी और अनसाउंड माइंड। जब भी एक एक्टिव पार्टनर, जब भी एक एक्टिव पार्टनर यानी स्लीपिंग पार्टनर नहीं, जब एक एक्टिव पार्टनर पागल हो जाता है, अनसाउंड माइंड का हो जाता है, तो कोर्ट में dissolve the firm on the suit of other partners. बाकी पार्टनर जाके इसके कोर्ट के पास जाके कह सकते हैं कि हे कोर्ट, ये पार्टनर अब पागल हो चुका है जो काम करता था, अब इस फर्म का कोई फायदा नहीं है, प्लीज इसे क्या कर दीजिए, बंद कर दीजिए। या कौन, या तो पार्टनर जा सकता है या जो पागल पार्टनर है उसका दोस्त जा सकता है, ठीक है। लेकिन यहां पे पागलपन टेम्परेरी नहीं होना चाहिए, परमानेंट होना चाहिए। यानी टेम्परेरी सिकनेस के लिए आप कोर्ट के पास नहीं जा सकते हैं, बट अगर लंबे समय का पागलपन है तो आप जा सकते हैं, ठीक है। अब यहां पे कोर्ट में क्यों जाना पड़ रहा है ये सोचो। सर वो पागल हो गया तो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट तो बोलता है कि कॉन्ट्रैक्ट जो पागल ने करे होते हैं वो तो खत्म हो जाने चाहिए, अब तो वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता। बट बेटा वो तो पार्टनर कब बना था? जब वो ठीक था, अब पागल हुआ है, करेक्ट। तो अब पुराने कॉन्ट्रैक्ट तो वैलिड रहेंगे ना तब तक जब तक चल रहा था। अब वो इशू क्या आता है, कई बार लोग इसका मिसयूज कर सकते हैं। कैसे? अगर कोर्ट के पास जाने की जगह मैं खुद ही कह दूं, मैं तो कह दूंगा मुझे इस पार्ट, इस बंदे के साथ पार्टनरशिप नहीं करनी है और आगे, तो मैंने कहा ए तू तो पागल है रे, पूछ नहीं रहा हूं, बस बता रहा हूं भैया ये पागल हो गए थे इसलिए पार्टनरशिप खत्म कर दी। अरे भैया कोर्ट आएगा, आप कोर्ट के पास जाओगे, कोर्ट उसके चेकअप कराएगा, एक रिपोर्ट लेगा, मेडिकल रिपोर्ट जिसपे ये प्रूफ हो रहा होगा। देखो कहने से किसी को पागल, वो पागल नहीं होता है, प्रूफ करने के लिए मेडिकल रिपोर्ट्स लगते हैं कि ये सच में अनसाउंड माइंड का है, वो भी परमानेंट, ना कि टेम्परेरी। जस्ट बिकॉज दस दिन बुखार हो गया था या दस दिन वो उठ नहीं पा रहा था तो आपने कह दिया भैया ये तो पागल हो गया। The answer is no, it should be in the permanent nature. तो आप कोर्ट के पास जा सकते हैं। कौन कोर्ट के पास जा सकता है? जो पार्टनर्स पागल नहीं हुए है वो, या जो पार्टनर पागल हुआ है उसका दोस्त जा सकता है। क्या जा सकता है कि ये पार्टनरशिप फर्म को क्या कर दिया जाए, खत्म कर दिया जाए, डिसॉल्व कर दिया जाए। सेकंड है परमानेंट इनकैपेसिटी। परमानेंट इनकैपेसिटी मतलब वो बंदा पागल नहीं हुआ है, लेकिन उसके साथ कुछ ऐसा हो गया है कि अब वो अपनी ड्यूटीज को निभा नहीं सकता है। मतलब वो जा रहा था और उसका एक्सीडेंट हो गया जिसमें उसने अपने दोनों हाथ खो दिए। अब उस बंदे, उस पार्टनर ने अपने दोनों हाथ खो दिए, तो मुझे बताओ क्या वो पागल हो गया? The answer is no. लेकिन वो पार्टनर, ठीक है, परमानेंटली इनकेपेबल हो गया है अपनी ड्यूटीज को निभाने का। हमने उसे ड्यूटी दी हुई थी, मेरी समोसे की दुकान पे वो पार्टनर बर्तन मांजने का काम करता था, मैं समोसे बनाता था, वो बर्तन मांजता था। अब एक्सीडेंट होके उसके हाथ चले गए, ठीक है, एक्सीडेंट होके उसके हाथ चले गए। आप लोग मुझे बताइए कि क्या अब वो बर्तन मांज पाएगा, धो पाएगा क्या? Can he wash the utensils now? The answer is no. तो ही is permanently. तो मैं क्या करूंगा, गुरप्रीत सर जाएंगे कोर्ट में और कहेंगे कोर्ट कोर्ट प्लीज प्लीज इसको क्या कर दीजिए, डिसॉल्व कर दीजिए। सच परमानेंट इनकैपेसिटी हो सकता है फिजिकल डिसेबिलिटी, हाथ पैर टूटने से हो सकता है, वो इलनेस, कोमा वोमा में चला गया, करेक्ट, तो वो अपना काम नहीं कर सकता। तो अगर परमानेंट नेचर की कोई उसे बीमारी हो गई या उसके बॉडी पार्ट्स को कुछ हो गया तो हम कोर्ट के पास जाके उसे बंद करा सकते हैं। थर्ड रीजन है मिसकंडक्ट। आहा हा, मिसकंडक्ट मतलब जहां पे पार्टनर बिजनेस इस तरह से करता है जिससे दूसरे पार्टनर्स को दिक्कत होती है, कुछ गलत करता है, तो वहां पे होता है मिसकंडक्ट, ठीक है, वहां पे होता है मिसकंडक्ट। और मिसकंडक्ट जरूरी नहीं है कि बिजनेस से रिलेटेड हो, मिसकंडक्ट जरूरी नहीं है बिजनेस से रिलेटेड हो। तो जहां पे अगर पार्टनर मिसकंडक्ट कर देता है, कोई गलत काम कर देता है, चाहे वो बिजनेस से रिलेटेड हो चाहे ना हो, और हमें लगता है कि ये बात सही नहीं है, तो आप कोर्ट के पास जाके कोर्ट को बताएंगे कि हे इस पार्टनर ने हमारे साथ गलत किया है, बिजनेस में गलत किया है। कोर्ट सुनेगा आपकी बात को, और अगर उसे लगेगा कि हाँ सच में मिसकंडक्ट हुआ है, तो कोर्ट क्या कर देगा, उसको पार्टनरशिप फर्म को बंद करा देगा। Next is persistent breach of agreement. Persistent breach of agreement मतलब वो जानबूझकर पार्टनर गलत काम कर रहा है, एग्रीमेंट को तोड़ रहा है, मिसकंडक्ट नहीं कर रहा है बट एग्रीमेंट को आ, क्या कर रहा है, तोड़ रहा है, ठीक है, या बिजनेस को इस तरह से कर रहा है कि हम बाकी पार्टनर्स अपना काम नहीं कर पाते हैं, तो भी कोर्ट क्या कर सकता है कि भैया, तो भी कोर्ट क्या कर सकता है भैया, बंद कर सकता है। Now what are the examples, तो एग्जाम्पल्स बेटा यहां दिए हुए हैं। पार्टनर एम्बेजलमेंट कर रहा है, एम्बेजलमेंट मतलब सामान उठाकर, पार्टनरशिप फर्म का सामान उठा के घर ले जाता है चुपचाप, हमें नहीं बताता है, एम्बेजलमेंट कर रहा है, थोड़ा सा कैश उठाता है घर पे, कैश पड़ा हुआ है घर ले जाता है। तो लॉ कहता है अगर ये बार बार कैश अपने घर ले जाता है चुपके से तो ये एम्बेजलमेंट कर रहा है, इसके साथ तो हम रहेंगे नहीं। बुक्स ऑफ अकाउंट गलत रख रहा है, बुक्स ऑफ अकाउंट गलत मतलब दिन में हंड्रेड गुड्स सॉल्व हुए हमारे, हंड्रेड गुड्स, सौ समोसे बिके और सेल बुक में सिर्फ पता कितना दिखा रहा है, पचास समोसे। इनवॉइस सिर्फ पचास समोसे का बना रहा है, बाकी पैसा अपनी जेब में रख लेता है। तो एरनियस अकाउंट रखता है, तो हम कोर्ट के पास जा सकते हैं कि भैया ये सही नहीं कर रहा है। नेक्स्ट, एग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि भैया हर पार्टनर्स मैक्सिमम अपने पास फर्म का दस हजार रुपए कैश रख सकता है, इससे ज्यादा नहीं, बट अपने पास ये दो दो लाख रुपए कैश लेके घूम रहा है फर्म का। तो जब भी पार्टनर अपने पास जितना एग्रीमेंट में लिखा हो उससे ज्यादा कैश लेके घूमता है तो हम बोलते हैं इसने परसिस्टेंट ब्रीच ऑफ एग्रीमेंट किया है और हम जाके कोर्ट को बता सकते हैं। या जब भी हम इससे अकाउंट्स मांगते हैं ये हमें अकाउंट दिखाता नहीं, हम बार बार कहते हैं अरे भैया कितनी सेल हुई थी दिखा दो, कितना कितना सामान लाए थे दिखा दो, तुम ही तो लाए थे, चलो बताओ। हम बार बार मांग रहे हैं अरे कल दिखाऊंगा परसों दिखाऊंगा, तो भी आप कोर्ट के पास जा सकते हैं। यानी these are the examples of persistent breach of agreement, persistent breach of agreement, ठीक है। तो आप कोर्ट के पास जाके बंद करा सकते हैं। ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट, इस पे अभी मैंने आपको बताया इंटरेस्ट के ऊपर ट्रांसफर पे एक डिटेल डिस्कशन बाकी है। बट जब भी पार्टनर, जब भी पार्टनर अपना सारा का सारा पार्टनरशिप फर्म का इंटरेस्ट किसी थर्ड पार्टी को दे देता है, थर्ड पार्टी को दे देता है, मतलब कहता है कि अब जितना भी प्रॉफिट होगा जो मेरे हिस्से का है वो मुझे नहीं, किसी थर्ड पार्टी को बेच देता है या प्लेज कर देता है, ठीक है, तो लॉ कहता है इस पर्सन का इंटरेस्ट खत्म हो गया। अब ये पार्टनर उतने मन से काम नहीं करेगा जितने मन से ये अपना इंटरेस्ट ट्रांसफर करने से पहले करता था। तो ये दिक्कत वाली बात है। और कई लोग क्या होते हैं, कई बार ना कई पार्टनर्स लैंड रेवेन्यू यानी लैंड के ऊपर लगा हुआ टैक्स पे नहीं करते, तो लैंड के ऊपर लगा हुआ टैक्स पे करने के लिए वो अपना पार्टनरशिप का इंटरेस्ट ट्रांसफर कर देते हैं सरकार को, कहते हैं जब तक आपका लैंड टैक्स रिकवर नहीं होता तब तक आप इसके क्या बन गए हैं, पैसे ले सकते हैं, ठीक है। तो आप कोर्ट के पास जाएंगे। क्यों कोर्ट के पास जाएंगे? बिकॉज आपको पता है ये पार्टनर जिसके साथ आपने पार्टनरशिप करी थी ये अब सही से काम नहीं करेगा। क्यों सही से काम नहीं करेगा? वाई सही से काम नहीं करेगा? बिकॉज, बिकॉज, बिकॉज अब इसने अपना सारा हिस्सा बेच दिया है, और क्योंकि इसने अपना सारा हिस्सा बेच दिया है तो इसको तो पैसा मिल चुका है, अब इसका इंटरेस्ट ही नहीं रहा है काम करने में, इसलिए आप कोर्ट के पास जाते हैं और कहते हैं प्लीज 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 बंद कर दीजिए। कॉन्टिन्यूज और परपेचुअल लॉसेस। जब आपका पार्टनरशिप का बिजनेस आपको पता है फ्यूचर में सिर्फ नुकसान पे ही चलेगा, तो आप कोर्ट के पास जाके उसे बंद करा सकते हैं। इसमें बड़ा प्यारा एग्जाम्पल मुझे याद आया। आप मेरे दोस्त करण को तो जानते ही होंगे, हमने लेक्चर वन में उसे इंट्रोड्यूस कराया था। करण और मैं अच्छे दोस्त थे, हमने कहा क्यों ना इस दोस्ती को पार्टनरशिप में बदल दिया जाए। तो करण और मैंने एक पार्टनरशिप खोली और हम दोनों ने अराउंड बहुत साल पुरानी बात होगी, मान लो दस साल पुरानी बात है, जब मैं सोलह साल का था वो भी सोलह साल का था, हम दोनों ने सिक्सटीन ईयर्स में, फिर आप कहोगे यार आप माइनर हो, चलो अठारह अठारह साल मान लेते हैं ना, फिर आप कहोगे कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं हो सकता, उस सब में चले जाओगे, अठारह साल कर देते हैं। हम दोनों अठारह साल के थे।
हम दोनों ने मिलकर नोकिया कंपनी की फ्रेंचाइजी ली। किसकी फ्रेंचाइजी ली? नोकिया कंपनी की फ्रेंचाइजी ली हम दोनों ने फोन बेचने के लिए। उस टाइम पे नोकिया के फोन एकदम ताबड़तोड़ चलते थे, बहुत ज्यादा बिकते थे नोकिया के फोन, ठीक है। अब नोकिया के फोन बढ़िया बिक रहे थे, बहुत ज्यादा थी भैया, हमें मिल गई फ्रेंचाइजी, हमने खूब प्रॉफिट कमाया, बहुत प्रॉफिट कमाया, बहुत प्रॉफिट कमाया भाई साहब, हम दोनों हो गए लखपति। आ हा हा, ओहो, करोड़पति तो नहीं हो पाए बट लखपति हो गए थे हम दोनों, बहुत पैसा कमाया। लेकिन फिर मार्केट में एंड्रॉइड फेमस होने लगा, एंड्रॉइड फोन्स आने लगे जो फेमस होने लगे, ओप्पो, लावा, माइक्रोमैक्स, उस टाइम की बात है, वो आने लगे और वो नोकिया से अच्छे फीचर्स देने लगे सस्ते में। नोकिया पुराना एंड्रॉइड नहीं चला रहा था और हमारे पास किसकी फ्रेंचाइजी थी? नोकिया। धीरे धीरे सेल्स गिरने लगी, धीरे धीरे बिजनेस में घाटा होने लगा। मैंने कहा करण यार हमें लगता है ये पार्टनरशिप को बंद कर देना चाहिए। उसने कहा क्यों? मैंने कहा यार अब ये बिजनेस नहीं चलने वाला, ये बिजनेस मुझे नहीं लग रहा। तो करण कह रहा नहीं नहीं हम तो कंटिन्यू करेंगे, हम तो कंटिन्यू करेंगे, हम नहीं बंद करेंगे। एग्रीमेंट में लिखा था कि फर्म तब बंद होगी जब दोनों का कंसेंट होगा, जब दोनों का कंसेंट होगा तब बंद होगी। दूसरा पर्सन करण मान ही नहीं रहा है कि भैया, मैंने कहा भाई नोकिया बंद होने वाला है, इस फ्रेंचाइजी का कोई दिक्कत नहीं है, बंद करते हैं इस बिजनेस को, तू कुछ और धंधा देख ले यार, ये नहीं चल पाएगा। बट करण नहीं मान रहा था। करण को होप थी कि नोकिया एक दिन दोबारा से उठेगा और इसलिए उसे लग रहा था कि नहीं नहीं ये सिर्फ एक स्ट्रगलिंग फेस है जो चला जाएगा। मैंने कहा बेटा ये स्ट्रगलिंग फेस नहीं है, इसमें फेस नहीं जाएगा बेटा, अपना सब कुछ चला जाएगा करण भाई, अपना सब कुछ चला जाएगा। तो वो मान नहीं रहा था। तो लॉ कहता है, फिर मैं कोर्ट के पास गया और मैंने कहा कोर्ट कोर्ट हे कोर्ट हे कोर्ट, जो हम बिजनेस करते हैं ना, अगर हम उसे फ्यूचर में कंटिन्यू करते हैं तो उसमें सिर्फ और सिर्फ हमें लॉस ही होने वाला है और कुछ नहीं होने वाला है, ये क्लियर हो चुका है। तो कोर्ट सारे सर्कमस्टांसेस को देखते हुए हो सकता है डिसोल्यूशन ऑर्डर कर दे कि भैया हाँ हाँ इसमें तो लॉस ही होने वाला है, सही तो कह रहा है गुरप्रीत, बंद करो बंद करो, ठीक है, ओके सर, क्लियर है सर। नेक्स्ट आता है just and equitable grounds. Just and equitable grounds का क्या मतलब है? कह रहे ऊपर के रीजंस में अगर रीजंस फॉल नहीं भी करता हो बट कोर्ट को लगता है कि ये रीजन सही है, ऊपर जो रीजन बढ़ाए गए अगर वो रीजन नहीं भी है बट कोर्ट को लगता है कि वो रीजन सही है, तो उस रीजन की वजह से भी आपकी फर्म को बंद किया जा सकता है। कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, कुछ एग्जाम्पल दिए हुए हैं, तीन एग्जाम्पल दिए हुए हैं, बट इसके अलावा भी अगर कोई और रीजन कोर्ट को पसंद आता है तो उसमें भी हो सकता है। तीन क्या है? Deadlock in the management, deadlock in the management यानी पार्टनर्स जो हैं डेडलॉक हो गया, डिसीजन नहीं लिया जा रहा है। डेडलॉक का मतलब है कि मैनेजमेंट में जो डिसीजंस लेने चाहिए वो नहीं हो पा रहे हैं, तो पार्टनरशिप फर्म बंद हो सकती है, क्योंकि भैया डिसीजन हो ही नहीं रहे हैं कि सामान खरीदना है बेचना है, कुछ चीजें हो ही नहीं रही है, सब कुछ डेडलॉक हो गया तो नहीं होगा। या जब पार्टनर जो है वो टॉकिंग टर्म्स पे नहीं है, जब पार्टनर जो है वो टॉकिंग टर्म्स पे नहीं है तो भी या लॉस ऑफ सब्सट्रेंटम, जिस चीज के लिए आपने बनाई थी पार्टनरशिप फर्म वही खत्म हो गई। जैसे हमने टाइपराइटर्स बेचने के लिए बनाई थी, टाइपराइटर्स बेचने के लिए हमने बनाई थी, बट आज की तारीख में टाइपराइटर्स कोई लेता ही नहीं है, तो वो सब्सटेंस ही खत्म हो गया। जिस मार्केट को हम कैप्चर करना चाहते थे वो मार्केट ही खत्म हो गई, जिस मार्केट के लिए हम लाए थे वो मार्केट ही खत्म हो गई। लॉ कहता है बात खत्म, बंद कर सकते हैं। या अगर कोई पार्टनर स्टॉक एक्सचेंज पे जाके पार्टनर जो है गैम्बलिंग करने लगा, पार्टनरशिप फर्म का पैसा गैम्बलिंग में उड़ा रहा है, तो भी लॉ बंद कर सकता है। These are just the example, but there can be more example जो इसमें कवर हो जाते हैं। यहां पे आपके खत्म होते हैं मेरे बच्चा रीजंस। यहां पे क्या खत्म हो गए आपके रीजंस खत्म हो गए हैं, ठीक है, रीजंस खत्म हो गए हैं डिसोल्यूशन के कि क्या क्या रास्ते थे। अब आता है पार्टनर्स की लायबिलिटी क्या होती है डिसोल्यूशन के बाद। चलो इस पे डिस्कशन करते हैं। डिसोल्यूशन के बाद पार्टनर की लायबिलिटी कितनी होती है। एक प्यारा सा एग्जांपल लूंगा, उसमें सब कवर कर लूंगा, ठीक है। 2017 की ये एक रजिस्टर्ड फर्म है, 2017 की ये एक रजिस्टर्ड फर्म है जिसमें कितने पार्टनर हैं, ए बी सी डी, ठीक है, ई। ए जो है वो एक्टिव पार्टनर है। इस एग्जांपल से सब कवर कर लूंगा, ध्यान देना, ठीक है। एक्टिव पार्टनर है। बी जो है वो स्लीपिंग पार्टनर है, ठीक है। सी और डी भी एक्टिव है और ई स्लीपिंग बना दो एक्टिव, चलो स्लीपिंग बना देते हैं, ठीक है, ताकि ज्यादा कम। तो टोटल पांच पार्टनर है बेटा फर्म में, A B C D E, जिसमें से कि दो स्लीपिंग है, बी और ई। 4 जुलाई 2022 को ई की डेथ हो जाती है, ई की डेथ हो जाती है और सी इंसॉल्वेंट हो जाता है। दो इवेंट होते हैं बेटा इस तारीख को। ई स्लीपिंग पार्टनर था, इसकी डेथ हो गई, और सी एक्टिव पार्टनर था, ये इंसॉल्वेंट हो गया। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, ठीक है।
ठीक है, 4 जुलाई को, अब आप जानते हैं जब कोई पार्टनर इंसॉल्वेंट होता है तो हमें ऑप्शन मिलता है, चाहे तो फर्म को कंटिन्यू कर ले, चाहे तो फर्म को बंद कर ले। इन्होंने एग्री करा कि फर्म को बंद कर लेना चाहिए। इन्होंने क्या एग्री करा, फर्म को क्लोज डाउन कर लेना चाहिए। यानी 4 जुलाई को डिसीजन लिया गया किस चीज का, Dissolution of firm, dissolution of firm. यानी लॉ कहता है, लॉ क्या कहता है, 4 जुलाई तक जितने भी एक्ट करे होंगे उनके लिए ये सब लोग लायबल होंगे, सारे पार्टनर्स लायबल होंगे थर्ड पार्टीज को। यस और नो? Yes sir. But 4 जुलाई के बाद जो एक्ट होंगे उसके लिए लायबल होंगे कि नहीं? तो लॉ कहता है आपको लॉजिकली देना चाहिए पब्लिक नोटिस, आपको पब्लिक नोटिस देना चाहिए किस चीज का, कि फर्म बंद हो चुकी है। आपको क्या देना चाहिए, पब्लिक नोटिस देना चाहिए कि ये जो आपकी फर्म थी ये क्या हो चुकी है, बंद हो चुकी है। यानी एडवर्टाइजमेंट देना चाहिए न्यूज़पेपर में। अगर आप पब्लिक नोटिस नहीं दोगे तो इसके बाद भी जो एक्ट होंगे, इसके बाद भी जो एक्ट होंगे वो पता है क्या माने जाएंगे, वो लायबल हो जाओगे आप लोग अगर आपने पब्लिक नोटिस नहीं दिया। अब मान लो A B C D E ने नोटिस नहीं दिया, A B C D E ने फर्म बंद होने पे, यानी फर्म ने किसी ने भी नोटिस नहीं दिया, कोई भी दे सकता था बट किसी, ये तो वैसे भी नहीं दे सकता, ये तो मर गया, ये इंसॉल्वेंट हो गया, किसी ने भी नोटिस नहीं दिया। अब ए जो है ना, ए ने 4 जुलाई को फर्म वो हुई, ये क्या, इसने क्या करा, ये बड़ा चालू था ए, इसने 12 अगस्त को ए ने 5 लाख का लोन लिया। ए ने क्या लिया, 5 लाख का लोन ले लिया in the name of firm. अब थर्ड पार्टी को क्या पता भैया फर्म बंद हो चुकी है, उसने दे दिया भैया in the name of firm. A active partner ने 5 लाख का लोन ले लिया। लॉ कहता है अगर आपने पब्लिक नोटिस नहीं दिया, ए ने लोन लिया है तो आप लोग लायबल रहोगे। यानी अब क्वेश्चन आता है कि ये पैसा किस किस को पे करना पड़ सकता है, किस किस को पे करना पड़ सकता है। अब समझना इस बात को, लॉ कहता है सबको पे करना पड़ेगा एक्सेप्ट 3 लोग, एक्सेप्ट 3 लोग। स्लीपिंग पार्टनर से आप नहीं मांग सकते हो, इंसॉल्वेंट पार्टनर से आप नहीं मांग सकते हो, और जिसकी डेथ हो गई है उसकी प्रॉपर्टी में से ये पैसा नहीं मांग सकते। यानी क्या ए से ये पैसा मांगा जा सकता है? तो पूछो ए क्या एक्टिव, क्या स्लीपिंग पार्टनर है? The answer is no. क्या ए की डेथ हुई है? The answer is no. क्या ए इंसॉल्वेंट है? The answer is no. Yes, A भी लायबल रहेगा, पैसे भी पैसा उसी ने लिया। क्या बी से ये पैसा मांगा जा सकता है आफ्टर डिसोल्यूशन ऑफ फर्म? तो लॉ कहता है अगर वो डॉर्मेंट पार्टनर है और फर्म डिसॉल्व हो चुकी है, भले ही पब्लिक नोटिस ना दिया हो, आप इससे पैसा नहीं मांग सकते, आप बी से पैसा नहीं मांग सकते। थर्ड, क्या सी से पैसा मांगा जा सकता है? लॉजिकली मांग लेना चाहिए था क्योंकि एक्टिव पार्टनर था, बट लॉ कहता है अगर वो इंसॉल्वेंट पार्टनर है तो उससे भी पैसा नहीं मांगा जा सकता। यानी ना आप डॉर्मेंट से पैसा मांग सकते हो, ना आप इंसॉल्वेंट से मांग सकते हो।
डी से मांगा जा सकता है क्या? बताओ, क्या डी इंसॉल्वेंट है? नहीं। क्या डी की डेथ हुई है? नहीं। क्या डी स्लीपिंग है? The answer is no. तो इससे भी पैसा मांगा जा सकता है। बट ई एक स्लीपिंग पार्टनर था जिसकी डेथ हो गई, वैसे भी स्लीपिंग से तो मांगा ही नहीं जा सकता, और जिसकी डेथ हो गई उसकी प्रॉपर्टी से भी नहीं मांगा जा सकता, तो इससे भी, यानी इन 5 लाख रुपए के लिए फर्म में से कौन-कौन लायबल रहा? सिर्फ ए और डी, यानी वो पार्टनर्स जो डोरमेंट नहीं थे, जिनकी डेथ नहीं हुई है और जो इंसॉल्वेंट नहीं हुए, उन तीनों को छोड़ के बाकी जितने भी एक्टिव पार्टनर थे, यानी जितने भी एक्टिव पार्टनर जो मरे नहीं है, इंसॉल्वेंट नहीं हुए, उनसे मांगा जाएगा ये पैसा अगर पब्लिक नोटिस नहीं दिया है तो। बस यही बात मेरे बच्चा इसमें लिखी हुई है कि फर्म भले ही डिसॉल्व होगी उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, पार्टनर जो है वो लायबल रहेंगे थर्ड पार्टीज को। कोई भी एक्ट अगर किया जाएगा जो फर्म का एक्ट होता है, जब तक पब्लिक नोटिस नहीं दोगे, जब तक पब्लिक नोटिस नहीं दोगे तब तक। और पब्लिक नोटिस कौन दे सकता है? कोई भी पार्टनर दे सकता है, कोई भी पार्टनर दे सकता है, लेकिन तीन लोगों से, तीन लोगों को इसमें बोला गया, एक जो पार्टनर मर गया था उसकी प्रॉपर्टी से नहीं ले सकते हो, इंसॉल्वेंट पार्टनर से भी नहीं ले सकते हो, और स्लीपिंग पार्टनर या डोरमेंट पार्टनर से भी नहीं ले सकते हो। इन तीन लोगों से, इन तीन लोगों से आप नहीं ले सकते हो। क्या भले ही पब्लिक नोटिस ना दिया हो, इन तीन लोग लायबल नहीं रहेंगे डिसोल्यूशन ऑफ फर्म। बट हाँ, ये लोग लायबल रहेंगे 4 जुलाई से पहले के जितने भी एक्ट्स होंगे उनके लिए ये लायबल रहेंगे, फिर चाहे एक्टिव हो चाहे स्लीपिंग हो। क्लियर है क्या सबको? यस और नो, जल्दी बताओ। Yes sir. अब आप जानते हैं कि जिस दिन हम डिसाइड करते हैं, जिस दिन हम डिसाइड करते हैं कि फर्म बंद हो जानी चाहिए, हम जिस दिन भी डिसाइड करते हैं कि फर्म बंद हो जानी चाहिए, उस दिन से क्या स्टार्ट हो जाती है, क्या आपको पता है? जिस दिन हम ये डिसाइड कर लेते हैं पार्टनर्स मिलके कि फर्म बंद हो जानी चाहिए, उस दिन से क्या स्टार्ट हो जाती है? उस दिन से स्टार्ट होती है वाइंडिंग अप। स्टार्ट होती है वाइंडिंग अप। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि उस दिन से फर्म के एसेट्स को बेचा जाएगा और जितने भी एसेट से पैसा आएगा वो पैसा लायबिलिटीज, थर्ड पार्टीज की लायबिलिटीज को पे कर दिया जाएगा, और थर्ड पार्टी की लायबिलिटीज पे करने के बाद अगर सरप्लस बचता है तो वो पार्टनर्स में बांट दिया जाएगा। That is known as winding up. तो इस दिन से 4 जुलाई से, मान लो 4 जुलाई को हमने करा था, 4 जुलाई से फर्म तो बंद हो गई, यानी अब आगे से अगले दिन से कोई 5 तारीख से कोई दुकान नहीं खुलेगी, कोई बिजनेस नहीं होगा, लेकिन सारे के सारे एसेट्स बेच दिए जाएंगे। तो लॉ कहता है जिस दिन आपने फर्म डिसॉल्व कर दी, on the dissolution of a firm, सारे पार्टनर्स और उनके रिप्रेजेंटेटिव ठीक है, सारे पार्टनर्स और उनके रिप्रेजेंटेटिव क्या कर सकते हैं, केस कर सकते हैं। उनके पास राइट है। किस चीज का राइट है? इस चीज का राइट है कि वो बोलेंगे, वो बोलेंगे कि फर्म के सारे एसेट्स को बेच दिया जाए और उससे क्या पे कर दिया जाए, थर्ड पार्टीज की डेट्स एंड लायबिलिटी, यानी फर्म ने जो थर्ड पार्टी को पैसा देना है वो पे कर दिया जाए, और अगर कुछ सरप्लस बच जाता है तो वो बाकी पार्टनर्स या उनके रिप्रेजेंटेटिव, यहां पे रिप्रेजेंटेटिव क्यों लिखा है, क्योंकि अगर किसी पार्टनर की डेथ हो गई थी इसलिए डिसोल्यूशन हुआ है तो उसके रिप्रेजेंटेटिव को देंगे, ठीक है, अकॉर्डिंग टू their rights बांट देना चाहिए। प्लस अब वाइंडिंग अप कौन करेगा, कौन बेचेगा ये सारे के सारे एसेट्स? ये पार्टनर ही तो बेचने वाले हैं, ये पार्टनर ही तो बेचने वाले हैं। तो लॉ कहता है अब वो बिजनेस के लिए कोई काम नहीं कर सकते, बट हाँ वो फर्म के एसेट बेचने की पावर उनके पास रहेगी, फर्म के एसेट बेचने की पावर उनके पास रहेगी। यानी डिसोल्यूशन होने के बाद हर पार्टनर के पास कितनी पावर रहेगी? Only and only that power which is necessary to wind up. मतलब क्या क्या? एसेट्स को बेचने की पावर, लायबिलिटीज को रिपे करने की पावर और डिस्ट्रीब्यूट करने की पावर, ये तब तक रहेगी, कब तक? जब तक कि, जब तक कि फर्म बंद नहीं हो जाती, अल्टीमेटली सब कुछ सेटल नहीं हो जाता, ये तब तक पावर उनके पास रहनी है। यानी after the dissolution of a firm the authority of each partner, कि वो फर्म के बिहाफ पे काम कर रहा है, वो सिर्फ कितनी रहेगी, उतनी ही रहेगी, उतनी ही रहेगी, उतनी ही रहेगी जितनी की वाइंडिंग अप के लिए जरूरी है, जितनी की वाइंडिंग अप के लिए जरूरी है। क्लियर है क्या सबको? यस और नो? अच्छा, आप अकाउंट्स में सीखते होंगे डिसोल्यूशन, तो इसको मैं दो पार्ट्स में बांटता हूं। आपने डिसोल्यूशन में मतलब पहले किसको पैसा देना है, तो लॉ कहता है देखना अगर आपके लॉसेज हो रहे हैं फर्म में, लॉसेज है तो वो पहले किससे सेट ऑफ होंगे, फिर किससे सेट ऑफ होंगे, और तीन लॉसेज ऑफ फर्म, जो भी लॉसेज हैं फर्म के या डेफिशिएंसी है वो किससे सेट ऑफ होगी। सबसे पहला सेक्शन 48 बोलता है सबसे पहले लॉसेज, सबसे पहले लॉसेज प्रॉफिट के अगेंस्ट सेट ऑफ होंगे। सबसे पहले लॉसेज किससे सेट ऑफ होंगे मेरे बच्चा? प्रॉफिट ऑफ फर्म। फर्म का जितना भी प्रॉफिट होगा उनसे लॉसेज को सेट ऑफ कर दिया जाएगा। अगर लॉसेज सफिशिएंट नहीं, लॉसेज प्रॉफिट सफिशिएंट नहीं है, फिर किससे सेट ऑफ करेंगे? कह रहे फिर जो कैपिटल बची है, कैपिटल जो ऑलरेडी पेड है, कैपिटल ऑफ पार्टनर, पार्टनर से सेट ऑफ किया जाएगा, जो भी पार्टनर्स की कैपिटल है। अगर प्रॉफिट भी खत्म हो गया, कैपिटल भी खत्म होगी, बट लॉसेस अभी भी बचे हुए हैं, तो क्या होगा? तो लॉ कहता है ये हम पार्टनर से मंगाएंगे, किस रेशो में? जिस रेशो में वो प्रॉफिट शेयर करते थे, जिस रेशो में वो प्रॉफिट शेयर करते थे। लेकिन यहां पे एक और बात याद रखना, this section is subject to agreement. Agreement मतलब सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट, कि अगर कुछ और पार्टनर डिसाइड करेंगे तो वो होगा, बट नॉर्मली यही माना जाता है, लॉ ने यही लिखा हुआ है। थर्ड चीज क्या करेंगे, प्रॉफिट भी सेट ऑफ हो गया, कैपिटल से भी हो गया, बट अभी भी लॉसेस बचे हैं, तो लॉ कहता है भैया पार्टनर से मंगा लेना, बट किस रेशो में? प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। क्या ये बात क्लियर होगी आपको? लॉसेस कैसे सेट ऑफ होंगे? पहले प्रॉफिट से, फिर कैपिटल से, और फिर पार्टनर की प्रॉफिट शेयरिंग रेशो से। अब आता है एसेट्स को कैसे अप्लाई करेंगे, एसेट्स को कैसे अप्लाई करेंगे, पहले किसका पैसा देंगे, सबसे पहले किसका पैसा देना चाहिए, दूसरा किसका पैसा देना चाहिए, थर्ड किसका पैसा देना चाहिए, फोर्थ किसका, पहले किसका पैसा देंगे? तो लॉ क्या बोल रहा है, सबसे पहले पैसा देंगे थर्ड पार्टीज का, सबसे पहले थर्ड पार्टी का पैसा देंगे। सबसे पहले किसका लोन अदा करेंगे बताओ? थर्ड पार्टी का। सर थर्ड पार्टी कौन होती है? यानी फर्म और पार्टनर्स को छोड़ के बाकी सारी पार्टी क्या होती है? थर्ड पार्टी होती है। तो सबसे पहला पैसा थर्ड पार्टी का देंगे। उसके बाद किसका पैसा देंगे? उसके बाद पैसा देंगे बेटा, हाँ, पार्टनर्स के लोन्स एंड एडवांसेस का। थर्ड पार्टी के बाद हम पैसा किसका देंगे? पार्टनर्स लोन एंड एडवांसेस। उसके बाद पार्टनर्स कैपिटल, उसके बाद पार्टनर्स के कैपिटल का पैसा देंगे। और अगर फिर भी सरप्लस बचता है, अगर उसके बाद भी पैसा बच जाता है तो वो डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे अमंग पार्टनर्स, डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे अमंग पार्टनर्स, ठीक है। किस रेशो में? प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। किस रेशो में? In profit sharing ratio, in profit sharing ratio. देखो तो सिंपल सी बात है, लॉ कह रहा है अगर प्रॉफिट्स हैं थर्ड पार्टी को दो, लोन्स एंड एडवांसेस पे करो, कैपिटल पे करो, सरप्लस जो है वो बांट दो। बट अगर लॉसेज हैं तो थर्ड पार्टी को देते देते क्या करोगे? पहले प्रॉफिट में से सेट ऑफ करोगे, कैपिटल में से सेट ऑफ करोगे। अगर फिर भी आप थर्ड पार्टी को पे नहीं कर पा रहे हो तो पार्टनर से उनके प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में और मंगा लेना। But this is subject to contract between the partners, मतलब ये रेशियो चेंज हो सकता है। वो चाहे तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो की जगह क्या कर सकते हैं, कोई और रेशियो में भी पैसा मंगाया जा सकता है। जैसे ये एग्जांपल है, स्टार मार्क कर देता हूं, ठीक है, ये एग्जांपल है, बड़ा ही लवली एग्जांपल, बड़ा ही प्यारा एग्जांपल। चलिए कलर चेंज कर लेंगे सर? हाँ सर, कब तक व्हाइट कलर से ही पढ़ाते रहोगे, कुछ बढ़िया लिया करो।
X and Y were partners sharing profit and losses equally. देखना, हाँ बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, मुझे बड़ा प्यारा लगता है ये क्वेश्चन। सर आपको प्यारा लगने से क्या होता है, हमें भी तो प्यारा लगना चाहिए। एक्स और वाई पार्टनर्स है जिनका रेशियो क्या है, one ratio one, this is their profit sharing ratio. And X मर गया, ओ my gods, X died, X died. On taking on taking partnership account, जब हमने पार्टनरशिप अकाउंट एक्स के मरने पे देखा तो पता क्या पता चला, क्या बात पता चली कि एक्स ने कितना कैपिटल डाला हुआ था, छह लाख साठ हजार, छह लाख साठ हजार, और वाई ने कितना कैपिटल डाला हुआ था, चालीस हजार रुपए। एक्स ने छह लाख साठ हजार डाला हुआ था, वाई ने चालीस हजार रुपए डाला हुआ था कैपिटल। ठीक है, एसेट्स की वैल्यू जब निकाली गई तो सिर्फ कितनी है मेरे बेटा, दो लाख रुपए। तो यानी देखो यहीं लिख दूं क्या, लाइबिलिटी कितनी है, कैपिटल कितनी है आपकी, छह लाख साठ हजार प्लस चालीस हजार, छह साठ प्लस चालीस कितना हो गया, सात लाख रुपए। ये कैपिटल है आपकी, लाइबिलिटी, कैपिटल भी तो एक लाइबिलिटी होती है क्योंकि वो पार्टनर्स को पे करनी होती है वापस। और एसेट्स कितने के हैं, दो लाख रुपए के। एसेट्स कितने के हैं मेरे बच्चा, दो लाख रुपए के। अब डेफिशिएंसी कितनी, आपको कितना पैसा कम पड़ गया बताओ, कितना पैसा कम पड़ गया, पांच लाख रुपए डेफिशिएंसी होगी। सेवन लाख माइनस टू लाख, यानी कितना पैसा आपके पास शॉर्ट है, फाइव लाख रुपीस। अब क्या होगा, लॉ कहेगा ये जो लॉस है ये किसमें, लॉ में क्या लिखा हुआ है, प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में बटेगा। प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में बटेगा, इसका मतलब क्या, इक्वल बटेगा। पांच लाख में से ढाई लाख का लॉस किसका हो जाएगा, ढाई लाख का लॉस एक्स का होगा और ढाई लाख का लॉस वाई का होगा। यानी देखना आपको और आगे ले जाऊं कि नहीं ले जाऊं, मुझे डर लगता है कभी कभी, बट ठीक है मुझे लगता है ले जाना चाहिए। एसेट बिकेंगे तो दो लाख कैश आएगा, हाँ या ना। अब ये मान लो दो लाख कैश आके पड़ा है, अब ये एक्स और वाई में बटना है, लेकिन एक्स कितने पैसे मांग रहा है, एक्स कह रहा है मेरे तो छह लाख साठ हजार आने बाकी है, और वाई कितने कह रहा है मेरे कितने आने बाकी है, मुझे तो चालीस हजार ही चाहिए। यस और नो। एक्स मांग रहा है, कह रहा है मेरे छह लाख साठ हजार दो जो मैंने फर्म को दिए थे, वाई कह रहा है मुझे चालीस हजार दो क्योंकि ये मेरा कैपिटल है, मुझे रिटर्न मिलना चाहिए। बट पार्टनरशिप कह रही है मेरे पास तो सात लाख रुपए है ही नहीं, मेरे पास तो दो लाख पड़े हैं, मैं क्या करूं। तो लॉ कहता है इन दो लाख में से, क्योंकि पांच लाख का शॉर्टेज है, तो ये एक्स का लॉस होगा, वाई का लॉस होगा। तो एक्स का कितना लॉस हुआ, एक्स को छह लाख साठ हजार चाहिए थे, बट उसको ढाई लाख रुपए का लॉस बियर करना पड़ेगा। वहीं वाई को चालीस हजार चाहिए थे, बट उसे ढाई लाख का लॉस बियर करना पड़ेगा। ठीक है, ढाई लाख का लॉस बियर करना पड़ेगा। तो एक्स को कितने पैसे मिलेंगे, कैलकुलेटर ले लूं क्या?
चलिए स्टार्ट करते हैं मेरे बच्चा। छह लाख साठ हजार रुपए माइनस ढाई लाख रुपए, यानी एक्स को कितना मिलेगा वापस रिटर्न? चार लाख दस हजार रुपए मिलना चाहिए। चार लाख दस हजार रुपए एक्स को मिलना चाहिए, लॉस के बाद चार लाख दस हजार मिलना चाहिए। और वाई को चालीस हजार मिलने थे, बट उसे ढाई लाख रुपए बियर करने हैं, तो एक्चुअली में वाई को डिपॉजिट कराने हैं। वाई को कितने डिपॉजिट कराने पड़ेंगे, क्योंकि नेगेटिव आ रहा है। Y have to deposit two lakh ten thousand, यानी उसका चालीस हजार रुपए का कैपिटल तो चला ही गया, साथ ही साथ मेरे बच्चा चालीस हजार का कैपिटल तो चला ही गया, साथ ही साथ उसका दो लाख दस हजार रुपए और डिपॉजिट कराना पड़ेगा। अब देखो क्या होगा, फर्म के पास दो लाख रुपए पहले से पड़े हुए हैं, ये यस और नो, दो लाख दस हजार वाई डिपॉजिट करा देगा, यस। तो टोटल फर्म के पास कितने आ जाएंगे, चार लाख दस हजार रुपए, और ये चार लाख दस हजार रुपए किसे मिल जाएंगे, एक्स को मिल जाएंगे। क्या ये पूरी अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो गई कि नहीं, जल्दी बताओ। पूरी अंडरस्टैंडिंग हो गई क्लियर कि कैसे सेटलमेंट होगा अकाउंट्स का। दोनों ने ढाई ढाई लाख का लॉस बियर करा, इसने क्योंकि चालीस हजार ही पे करे हुए थे पहले से फर्म को, और ढाई लाख रुपए बियर करना था, इसलिए इसको दो लाख दस हजार रुपए जमा कराने पड़े। बट लॉ कहता है, ये तो एज पर लॉ हो गया प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, बट अगर ये ये डिसाइड करते एग्रीमेंट में कि लॉस जो है वो कैपिटल रेशियो में बांटा जाएगा, हमने अभी कैसे बांटा था लॉस, कैसे बांटा था अभी हमने लॉस बांटा था प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में, that is equal one ratio one में, बट ये लोग कुछ भी डिसाइड कर सकते हैं, तो अगर ये ये डिसाइड करते तो फिर इस रेशियो में लॉस बांटा जाता, इस रेशियो में लॉस बांटा जाता। वो कैलकुलेशन आप खुद करके देख लेना, वैसे तो इजी है, कोई दिक्कत वाली उसमें मुझे बात नहीं लगती है। नेक्स्ट सेक्शन, सेक्शन 49, बड़ा ही इजी सेक्शन है मेरे बच्चा। Section 49 is a very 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 easy section है ना। ये सिर्फ ये बोलता है, देखना, पार्टनरशिप फर्म के कुछ, पार्टनरशिप फर्म के कुछ पार्टनरशिप एसेट्स होंगे, ठीक है, और पार्टनरशिप फर्म की कुछ पार्टनरशिप की लायबिलिटीज होंगी। पार्टनरशिप फर्म के कुछ एसेट्स होंगे, पार्टनरशिप फर्म की कुछ लायबिलिटीज होंगी, और हर पार्टनर के, हर पार्टनर के कुछ उसके सेपरेट एसेट्स होंगे। हर पार्टनर के, ईच पार्टनर का खुद का कुछ सेपरेट एसेट होगा और खुद की कुछ सेपरेट लायबिलिटीज होंगी।
लॉ बोलता है सेक्शन 49 सिर्फ सिंपल सी बात यह बोलता है कि पार्टनरशिप के एसेट्स सबसे पहले पार्टनरशिप की लायबिलिटी पे करने के लिए लगेंगे, फर्स्ट प्रेफरेंस, और अगर फिर बच जाता है तो वो पार्टनर्स में बांट दिए जाएंगे ताकि वो अपनी लायबिलिटीज पे कर सके। बट पार्टनर्स के जो सेपरेट एसेट्स हैं वो पहले सेपरेट लायबिलिटीज पे लगेंगे, अगर कुछ बच जाता है then, यानी फर्स्ट प्रेफरेंस है सेपरेट लायबिलिटी को, अगर उसके बाद बच जाता है तो वो पार्टनर की लायबिलिटीज में, पार्टनरशिप फर्म की लायबिलिटीज में लगेंगे। बस इतनी ही बात मेरे बच्चा सेक्शन 49 में लिखी हुई है कि पार्टनरशिप फर्म के एसेट्स पहले पार्टनरशिप लायबिलिटी को पे करेंगे, अगर कुछ बच जाता है तो पार्टनर को दे देंगे ताकि पार्टनर अपनी लायबिलिटी पे कर सके, और पार्टनर के खुद के एसेट्स, पर्सनल एसेट्स जो उसके सेपरेट एसेट्स है वो पहले खुद की लायबिलिटीज को पे करेगा, अगर कुछ बच जाता है तो वो पार्टनर की लायबिलिटीज को पे करने वाला है। यही बात मेरे बच्चा लिखी हुई है। The property of the firm shall be first applied in payment of the debts of the firm only, यानी फर्म की प्रॉपर्टी फर्म के डेट्स को पहले पे करेगी और अगर सरप्लस बचता है तो वो पार्टनर को बांट देंगे ताकि वो लोग अपना डेट पे कर सके, सेपरेट डेट पे कर सके। और सेपरेट प्रॉपर्टी ऑफ जो पार्टनर है, पार्टनर की जो सेपरेट प्रॉपर्टी है वो पहले वो अपने सेपरेट डेट्स देगा और अगर कुछ सरप्लस बचता है तो वो फर्म की लायबिलिटी पे कर सकता है। क्लियर है क्या? यस और नो? तो बच्चों क्या क्या कर लिया हमने? हमने कवर कर लिया है भैया what is partnership, हमने क्या क्या कवर कर लिया? हमने कवर कर लिया है what is partnership जो आपकी सेक्शन 4 में बताई हुई है। टाइप्स ऑफ पार्टनर कवर कर लिए हैं क्या? यस, टाइप्स ऑफ पार्टनर भी कवर कर लिए हैं। Types of partnership, yes sir, वो भी कवर हो गई हैं यहां तक। Types of partnership, registration cover हो गया है, yes sir, registration of firm, dissolution, yes sir, वो भी कवर हो गया है, डिसोल्यूशन ऑफ फर्म। अब हमने ये देख लिया कि पार्टनरशिप होती क्या है, बनती कैसे है, उसे रजिस्ट्रेशन कैसे कराना होता है और उसको बंद कैसे कराना होता है। अब हम एक अगले टॉपिक पे जाएंगे कि किसी पुरानी पार्टनरशिप में अगर किसी पार्टनर को जाना है बिना पार्टनरशिप बंद करें तो वो कैसे जा सकता है, किसी नए पार्टनर को आना है तो वो कैसे आ सकता है। So I am talking about the admission of new partner, retirement of the old partner, death of the old partner, है ना। तो उसके बारे में अब हम लोग धीरे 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 चर्चा करेंगे, ठीक है। ओके सर, चलिए, तो पार्टनर गोइंग इन है ना, partner going in and partner going out, यानी पार्टनर आ रहा है और पार्टनर जा रहा है, ठीक है। पार्टनर हमेशा याद रखना, जब भी आता है आपको अकाउंट्स में सिखाया जाता है admission of partner, but law में उसका नाम रखा गया है Introduction ऑफ पार्टनर। तो लॉ में एडमिशन ऑफ पार्टनर जैसा कुछ नहीं रखा गया। क्या वर्ड यूज हुआ है मेरे बच्चा? Introduction. और वो हमेशा कौन सा पार्टनर होगा? हमेशा मेजर पार्टनर होगा। माइनर पार्टनर को कभी भी आप पार्टनर, माइनर पर्सन को आप कभी भी पार्टनर नहीं बना सकते हो। ओके, और जाने वाला, जाने वाला देखो चार रास्ते हैं जाने के लिए, यानी अगर आप जाना चाहते हो तो there are four ways partnership से जाने के। एक होता है अपनी मर्जी से जाना, that is Retirement. <coughs> एक होता है अपनी मर्जी से जाना, that is Retirement. दूसरा होता है expulsion, बाकी पार्टनर्स ने आपको लात मार के निकाल दिया कि चल निकल यहां से हमारी पार्टनरशिप से, that is known as expulsion. ये अपनी मर्जी से, ये बाकी पार्टनर्स की मर्जी से। एक होता है भैया भगवान की मर्जी से, तो भगवान की मर्जी क्या है? डेथ ऑफ द पार्टनर, यानी भगवान की मर्जी से भैया चले गए, वो दुनिया से ही चले गए, तो पार्टनरशिप से तो ऑटोमेटिकली चले गए। और चौथा होता है लॉ की मर्जी से, जब आपको कोर्ट इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर देता है, जब आपको कोर्ट जो है वो इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कर देता है, उसकी बात ये कर रहा है, उसकी बात कर रहा है। तो how many ways you can leave a partnership? खुद से, that is Retirement. बाकी पार्टनर्स ने जबरदस्ती निकाल दिया, expulsion, ठीक है। थर्ड, भगवान ने बुला लिया था, death of a partner, and law की वजह से that is insolvency of the partner. ये हम धीरे धीरे सारे डिस्कस करेंगे, पहले आना नहीं, पहले मैं आपको जाना सिखाऊंगा, ठीक है, जाना सिखाऊंगा। आओ चलो बातें करते हैं, ठीक है, आओ चलो बातें करते हैं। सबसे पहले let's learn the concept of Retirement of partner. तो आप हमेशा से अपने अकाउंट्स में सुनते होंगे ए बी सी तीन पार्टनर थे। आज मैं उन ए बी सी के नाम आपको बताने जा रहा हूं। तो ए बी सी जो पार्टनर थे, A for Ashish, B for Bhuvan और सी फॉर कैरी भाई, ठीक है। आशीष भाई, भुवन भाई, कैरी भाई, ये तीन पार्टनर थे, ठीक है। तीनों बिजनेस करते थे। सर किस चीज का बिजनेस करते थे? तीनों ने एक चैनल बना रखा था एबीसी की वाइंस, एक यूट्यूब चैनल बना रखा था एबीसी की वाइंस। 100 मिलियन सब्सक्राइबर थे इस चैनल पे, 100 मिलियन सब्सक्राइबर्स और व्यूज तो पूछो ही मत, बहुत तगड़ा पैसा कमा रहे थे ये तीनों इस यूट्यूब चैनल से, मजे कर रहे थे एकदम, बहुत फैन फॉलोइंग थी इनकी। अब हुआ क्या, कैरी को लगा भैया, कैरी को लगा ये दोनों यार मेरे साथ सही नहीं कर रहे, मुझे चले जाना चाहिए, मैं खुद के दम पे कुछ करूंगा, कब तक इनके साथ करता रहूंगा। तो कैरी भाई ने सोचा कि वो खुद का एक नया चैनल बनाएंगे। कैरी भाई ने सोचा वो पार्टनरशिप को छोड़ना चाहते हैं, यानी वो पार्टनरशिप से रिटायर होना चाहते हैं। तो लॉ, लॉ क्या बोलता है रिटायरमेंट के बारे में, कैरी भाई को अब हम बताएंगे, ठीक है। Okay sir, okay sir. So कितने मेथड है रिटायरमेंट के, तो देखना। सबसे पहले पूछना भैया कि आपकी जो पार्टनरशिप है वो पार्टनरशिप एट विल है क्या? आपकी जो पार्टनरशिप है वो पार्टनरशिप एट विल है क्या? अगर वो पार्टनरशिप एट विल है तो कैसे रिटायर हो सकते हैं? सिर्फ कैरी को क्या करना पड़ेगा, एक नोटिस देना पड़ेगा, ठीक है। Partner has to give notice, partner has to give notice to all other partners, बाकी सारे पार्टनर्स को नोटिस देना पड़ेगा। किस चीज का नोटिस देगा भैया? Of his intention to retire. अगर वो रिटायर होना चाहता है तो क्या करेगा, नोटिस देगा मेरे बेटा, नोटिस देगा। क्या ये बात क्लियर हो गई? ठीक है सर। तो partner has to give, give ही लिखना भूल गए बताओ। Partner has to give notice to all other partners of his intention to retire, यानी अगर ये पार्टनरशिप एट विल है तो कैरी भाई भुवन और आशीष को क्या देंगे, एक नोटिस देंगे कि मैं भैया ये फर्म छोड़ के जा रहा हूं, अब मुझे तुम दोनों के साथ काम और नहीं करना है, और रिटायर हो जाएंगे, ठीक है, ओके। बट अगर ये पार्टनरशिप एट विल नहीं है, other than partnership at will, यानी मेनली ये फिक्स पीरियड की बात कर रहे होंगे, other than partnership at will, तो कैसे जाएगा? तो लॉ बोलता है कॉन्ट्रैक्ट में कुछ लिखा हुआ है क्या? कॉन्ट्रैक्ट में as per the contract, as per the contract, यानी पार्टनरशिप डीड, हो सकता है ओरल हो, हो सकता है रिटर्न हो। बट सर अगर कॉन्ट्रैक्ट में भी कुछ ना लिखा हो तो, तो लॉ बोलता है with the consent of all partners, with the consent, consent लगेगी किसकी? Of all partners.
of all partners. बस इतनी सी बात है। अगर कोई भी बंदा रिटायर होना चाहता है तो पहले पूछो पार्टनरशिप एट will है या नहीं है। अगर पार्टनरशिप एट will है तो पार्टनर को नोटिस देना है ऑल अदर पार्टनर्स को कि मैं रिटायर होना चाहता हूं। अगर other than partnership at will है तो एज पर दी कॉन्ट्रैक्ट और with the consent of all other partners, अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ भी नहीं लिखा है तो। तो यही मेरे बच्चा लिखा हुआ है, with the consent of all other partners या एज पर दी एग्रीमेंट, ठीक है। और पार्टनरशिप एट will है तो सिर्फ नोटिस देके काम चल जाता है। क्या ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया, method of retirement? The answer is yes sir, ये बात हमें क्लियर हो गई। अब एक और पॉइंट मैं आपसे बात करना चाहता हूं Retirement पे। मान लीजिए फर्म 1 अप्रैल दो हजार ब-, 2011 में बनी थी, कैरी भाई 2011 आज क्या है, तो मान लो 6 जुलाई 2021 को कैरी भाई रिटायर हो गए, कैरी भाई रिटायर हो गए, ठीक है। यानी इस पीरियड में क्या कैरी भाई पार्टनर थे? The answer is yes, but इसके बाद वो पार्टनर नहीं है। तो लॉ कहता है 6 जुलाई के बाद, मुझे आप लोग पहले बताओ क्या कैरी की कोई लायबिलिटी होनी चाहिए? अब उसका फर्म से कोई नाता नहीं रहा है, अब उसका फर्म से कोई नाता नहीं रहा है, तो क्या 6 जुलाई के बाद करे गए एक्ट, पा-, पार्टनरशिप फर्म का कोई भी एक्ट इसके लिए लायबल होंगे क्या? क्या इसकी लायबिलिटी आएगी क्या? तो लॉ कहता है मुझे बताओ कि तुमने पब्लिक नोटिस दिया था या नहीं दिया था, पब्लिक नोटिस दिया था या नो पब्लिक नोटिस। अगर तुमने पब्लिक नोटिस दिया था तो आपकी कोई लायबिलिटी नहीं होगी, no liability after retirement, that is 6 July 2022, no liability after नहीं, नहीं तो आप इसे गलत पढ़ लोगे, और बेहतर तरीके से लिख देता हूं, no liability for acts of firm, कोई भी काम अगर फर्म कर रही है आफ्टर कौन सी तारीख, 6 जुलाई 2021, 6 जुलाई 2021। बट अगर पब्लिक नोटिस नहीं दिया, अगर पब्लिक नोटिस नहीं दिया तो क्या होगा? तो आपको एक और क्वेश्चन पूछना है, पब्लिक नोटिस अगर नहीं दिया तो जो पार्टी के साथ ट्रांजैक्शन हुई है क्या वो पार्टी अब भी ये यकीन करती है कि कैरी भाई पार्टनर है या नहीं यकीन करती है? यानी थर्ड पार्टी का क्या बिलीव है, थर्ड पार्टी क्या बिलीव करती है, ये आपको देखना है। Third party believe, third party does not believes.
does not believe. तो लॉ कहता है अगर आपने पब्लिक नोटिस नहीं दिया तो जिसके साथ फर्म कॉन्ट्रैक्ट कर रही है, क्या वो ये मानती है कि अभी भी कैरी पार्टनर है, तो yes he will be liable. But अगर थर्ड पार्टी ये नहीं मानती है कि कैरी है तो वो लाइबल नहीं रहेगा। बस इतनी सी बात है, सिंपल सी बात है। पब्लिक नोटिस दिया तो नो लाइबिलिटी, ठीक है। पब्लिक नोटिस अगर नहीं दिया तो आपको ये चेक करना है कि जो थर्ड पार्टी है उसको क्या लगता है, उसको लगता है कि कैरी भाई पार्टनर है या नहीं है। Okay sir, now the question comes, एक और क्वेश्चन आपके दिल में आना चाहिए। 1 अप्रैल 2011 यानी जिस दिन फर्म स्टार्ट हुई से लेकर जिस दिन कैरी भाई ने फर्म छोड़ी, उन दिनों के एक्ट का क्या होगा? इस पीरियड में जो एक्ट्स करे गए थे उसके लिए कैरी भाई लायबल होने चाहिए या नहीं होने चाहिए? तो लॉ कहता है उसके लिए तो लायबल रहेंगे, उसके लिए तो लायबल रहने ही वाले हैं, क्योंकि यहां पर तो वो पार्टनर थे। But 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 एक बड़ा बट आ गया। सर क्यों बड़ा बट आ गया? लॉ कहता है अगर जाते हुए उन्होंने थर्ड पार्टी के साथ कोई एक्सप्रेस एग्रीमेंट कर लिया कि वो लायबल नहीं रहेंगे तो फिर अलग बात है, अदरवाइज वो लायबल रहते हैं। तो बस यही लिखा हुआ है, देखिए कि Retirement से पहले करे गए कोई भी फर्म के काम से वो डिस्चार्ज हो सकते हैं अगर वो क्या कर लेंगे, अगर वो एग्रीमेंट कर लेंगे थर्ड पार्टी के साथ। एक्चुअली में इसे नोवेशन बोलते हैं कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में, नोवेशन कर लिया उन्होंने पुराने वाले, अ, कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल करवा के, है ना, और partners of the reconstituted firm, तो सच एग्रीमेंट जो होगा बेटा वो क्या होगा, लायबिलिटी उनकी खत्म हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद पब्लिक नोटिस वाला पॉइंट है कि अगर आपने पब्लिक नोटिस दिया है तो भैया आपकी लायबिलिटी खत्म हो जाती है, बट अगर आपने पब्लिक नोटिस नहीं दिया है तो थर्ड पार्टी जानती है या नहीं जानती है। थर्ड पार्टी जानती थी कि आ, मानती थी कि आप पार्टनर हो तो आप लायबल रहोगे। अगर वो ये बात जानती ही नहीं थी और मानती ही नहीं थी कि आप पार्टनर हो तो आप लायबल नहीं रहने वाले हो। क्लियर है क्या सबको, यस और नो? अच्छा, ये जो पब्लिक नोटिस है ये किसको देना होता है? लॉ बोलता है ये रिटायरिंग पार्टनर भी दे सकता है या कॉन्टिन्यूइंग पार्टनर भी दे सकते हैं। रिटायरिंग पार्टनर भी दे सकता है या कॉन्टिन्यूइंग पार्टनर भी दे सकते हैं, ठीक है, ओके। अब मैं एक थोड़ा ना बच्चों को, अ, डाउट होता है, वो डाउट मैं क्लियर कर देना चाहता हूं, ठीक है। Outgoing partner, deceased partner इंसॉल्वेंट पार्टनर, इनमें डिफरेंस देख लो, ठीक है। बच्चा कई बारी इनको ना इंटरचेंजेबली यूज करता है, जो मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आता है। आउटगोइंग पार्टनर बेटा वो होता है जो रिटायर हुआ है, रिटायर, ठीक है। डिसीज्ड पार्टनर वो हुआ होता है जिसकी डेथ हुई होती है, यानी डेथ के लिए आप हमेशा क्या यूज करेंगे, डिसीज्ड पार्टनर वर्ड यूज करेंगे। और जो बंदे का दिवाला निकल जाएगा, जो person who has declared partner, who has declared, और यहां पे डिक्लेयर्ड भी नहीं, एडजुडिकेटेड वर्ड आता है लॉ का, जिसको मतलब कोर्ट ने एडजुडिकेट कर दिया, वाह क्या वर्ड है, एडजुडिकेट एज इंसॉल्वेंट, ठीक है। तो आउटगोइंग पार्टनर सिर्फ रिटायरिंग पार्टनर के लगेगा, डिसीज पार्टनर के लिए मत लगाना, इंसॉल्वेंट पार्टनर के लिए मत लगाना। क्लियर है, यस और नो? अच्छा, आउटगोइंग अगर रिटायरमेंट होता है तो बाकी पार्टनर्स को बोलते हैं, रिमेनिंग पार्टनर्स को बोलते हैं कॉन्टिन्यूइंग पार्टनर्स। अगर फर्म चल रही है तो बाकी को क्या कहेंगे, कॉन्टिन्यूइंग पार्टनर्स। जबकि डेथ होती है तो बाकी पार्टनर्स को बोलते हैं सर्वाइविंग पार्टनर्स। सर्वाइविंग, लॉ बार बार ना कभी कॉन्टिन्यूइंग वर्ड यूज करेगा कभी सर्वाइविंग, तो आप समझ जाना जब वो कॉन्टिन्यूइंग पार्टनर बोल रहा है तो रिटायरमेंट के कंटेक्स्ट में बोल रहा है, और जब सर्वाइविंग बोल रहा है तो डेथ के कंटेक्स्ट में बोल रहा है। और यहां पे क्या बोलेंगे, यहां पर भी कॉन्टिन्यूइंग पार्टनर ही वर्ड यूज होता है। क्लियर मेरे बच्चा? यस सर, क्लियर हो गया, गुड मेरे बच्चा। चलो अच्छा, अब ये लाइन आई देखो प्यारी सी, ये एक पार्टनरशिप डीड में लाइन लिखी हुई थी, मैं पढ़ता हूं और आप बताना इसका मतलब क्या है। लिखा हुआ था उसमें, if any partner wants to disassociate from the partnership business, अगर कोई पार्टनर डिसएसोसिएट होना चाहता है पार्टनरशिप बिजनेस का, आपको क्या लगता है ये line retirement of retirement retirement of partner की बात कर रही है या ये लाइन डिसोल्यूशन ऑफ फर्म की बात कर रही है? इस लाइन को ध्यान से पढ़ो। ये लाइन का मतलब क्या है कि कोई पार्टनर रिटायर हो सकता है, ये बोल रही है डीड, या ये लाइन ये कहना चाहती है कि फर्म ही बंद कर दो। इस लाइन से आपको पढ़ के क्या है, फिर से रीड करता हूं। If any partner wants to disassociate from the partnership business, अगर कोई पार्टनर खुद को डिसएसोसिएट करना चाहता है पार्टनरशिप के बिजनेस से, तो क्या रिटायरमेंट ऑफ पार्टनर का मतलब लग रहा है या डिसोल्यूशन लग रहा है? रिटायरमेंट या डिसोल्यूशन? यस बेटा एकदम सही।
Retirement ऑफ पार्टनर लग रही है, ना कि डिसोल्यूशन ऑफ फर्म लग रही है। यही बात बेटा सुप्रीम कोर्ट ने भी बोली। केस हुआ था विष्णु चंद्र वर्सेस चंद्रिका प्रसाद का, जो सुप्रीम कोर्ट तक गया, और सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि if any partner want to disassociate from the partnership business, इसका मतलब है, इसका मतलब है, ये लाइन का मतलब है, ये उस सिचुएशन की बात कर रहा है where a partner wants to retire, retire from the partnership, जहां पे पार्टनर रिटायर होना चाहता है, ये इस लाइन की बात कर रहा है, ना कि डिसोल्यूशन ऑफ फर्म की बात कर रही है लाइन। क्लियर है मेरे बच्चा? यस और नो? यस सर, एकदम क्लियर हो गया है, एकदम क्लियर हो गया है। ठीक है, तो यहां पे बेटा आपका रिटायरमेंट खत्म होता है, इतना ही है बस आपको याद रखना है, मोड्स याद रखने हैं, और पब्लिक नोटिस दिया या नहीं दिया तो लाइबिलिटी क्या रहने वाली है, पब्लिक नोटिस नहीं दिया या दिया तो क्या लाइबिलिटी रहने वाली है। देन आते हैं मेरे बच्चा एक्सपल्शन ऑफ पार्टनर पे, ये इंपॉर्टेंट है, इस पे बार-बार एग्जाम आते हैं। पहले एक्सपल्शन का मतलब समझते हैं लेमैन लैंग्वेज में। देखो क्या हुआ, राम, श्याम, सीता, गीता, ये चारों पार्टनर थे, ये चारों पार्टनर हैं, पार्टनर। एक दिन राम और सीता ने शाम को फर्म का पैसा चोरी करते हुए पकड़ लिया। ये रोज चुपके से फर्म का थोड़ा सा पैसा चोरी करके ले जाता था। मुझे बताओ ये सही बात है या गलत बात है? श्याम पार्टनरशिप के फर्म का पैसा रोज रात को थोड़ा सा निकाल के ले जाता था, क्या ये सही है या गलत है? उसे प्रॉफिट दे तो रहे थे, फिर ये क्यों पैसा लेके जा रहा है? सही है या गलत है? सर ये एकदम गलत है, सर ये एकदम गलत है। बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है, सच बताऊं तो बिजनेस बहुत बढ़िया चल रहा था पार्टनरशिप का, पैसा ही पैसा था, लेकिन ये बंदे ने सही नहीं करा, ये बंदे ने सही नहीं करा। शाम तुमने सही नहीं करा है, लेकिन बाकी लोग पार्टनरशिप को कंटिन्यू करना चाहते हैं और शाम उन्हें पता है अब उनका भरोसा उठ चुका है शाम से, तो वो क्या चाहते हैं? वो चाहते हैं इस शाम को निकाल दें। वो क्या चाहते हैं? इस शाम को निकाल दें। क्यों? क्योंकि वो पार्टनरशिप को बंद नहीं करना चाहते, बिकॉज पार्टनरशिप का बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है, लेकिन इसकी गलती की सजा ये चारों थोड़ी भुगतेंगे। गलती शाम की है तो तो सजा भी किसको मिलनी चाहिए? शाम को मिलनी चाहिए। गलती शाम की है तो सजा तो शाम को मिलनी चाहिए। तो राम, सीता और गीता शाम को निकाल सकती है, बट लॉ कहता है ऐसे ही तुम किसी पार्टनर को नहीं निकाल सकते, तुम्हें पढ़ना पड़ेगा, तुम्हें पढ़ना पड़ेगा सेक्शन नंबर, सेक्शन नंबर 33।
अब ये क्या बोलता है, देखो ये क्या बोलता है, ये बोलता है भैया जब भी आप किसी पार्टनर को निकालना चाहते हो तो तीन कंडीशंस ध्यान रखना, ये तीन कंडीशन फुलफिल होंगी तो पार्टनर निकाला जा सकता है, वरना आप पार्टनर को निकाल नहीं सकते हो। सबसे पहली कंडीशन जो है कि अगर आप उसको निकालना चाहते हैं तो ये पावर कॉन्ट्रैक्ट में लिखी होनी चाहिए। Power of expulsion must exist in the contract, that is the first condition. Second, अगर आप निकालना चाहते हैं तो मेजॉरिटी पार्टनर्स ने, मेजॉरिटी पार्टनर्स ने एग्री करना चाहिए कि हां इस बंदे को निकाल दो। और थर्ड मेरे बेटा, that is good faith, that is good faith, यानी आपने वो गुड फेथ में करना चाहिए। Now the question comes, what is good faith? Now the question come, what is good faith? और एक बात बता दूं, अगर ऊपर की कंडीशन फुलफिल नहीं होती है और आप किसी बंदे को निकाल देते हैं तो वो लॉ की नजरों में नल एंड वॉइड है, यानी वो तब भी पार्टनर रहेगा, भले ही उसने गलत काम किया हो, बट आप उसे निकाल नहीं सकते हैं जब तक ये कंडीशन सेटिस्फाई ना हो जाए। तो फर्स्ट कंडीशन क्या थी? कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होना चाहिए। सेकंड कंडीशन क्या थी मेरे बच्चा? कि मेजॉरिटी पार्टनर्स ने एक्सरसाइज करना चाहिए। और थर्ड क्या थी? गुड फेथ में होना चाहिए। अब बच्चा कहता है सर मुझे सब समझ आ गया, बट मुझे ये नहीं समझ आया व्हाट इज गुड फेथ, कि वो चीज गुड फेथ में है या नहीं है। तो गुड फेथ का मतलब क्या होता है वो हमें सीखना पड़ेगा। गुड फेथ का मतलब क्या होता है, व्हाट इज गुड फेथ? तो लॉ कहता है ये तीन चीजें चेक कर लो, अगर ये तीनों चीजें प्रेजेंट है तो आपने गुड फेथ में दूसरे बंदे को निकाला है। जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन क्या है? Expulsion in the interest of partnership, यानी आप जिस पार्टनर को लात मार रहे हो, जिसको निकाल रहे हो, वो अपने पर्सनल बेनिफिट के लिए नहीं, वो फर्म के बेनिफिट के लिए। जस्ट बिकॉज आप उसे इसलिए नहीं निकाल रहे हो क्योंकि आप उससे नफरत करते हो, आप उसे इसलिए निकाल रहे हो क्योंकि वो फर्म के लिए अच्छा नहीं है। अगर फर्म में रहा तो फर्म का बुरा ही होगा। सेकंड, पार्टनर को आपने नोटिस दिया था इस बात का, क्या दिया था? नोटिस देना बड़ा जरूरी है सामने वाले को, और तो और नोटिस ही नहीं, साथ में उसे एक अपॉर्चुनिटी भी देना। किस चीज की? कि भाई हमें रीजन बता कि तुझे क्यों ना निकाला जाए इस फॉर्म से, उसकी बात जरूर सुनना, ऐसे ही नहीं उससे बिना पूछे निकाल देना। आओ इस पे केस स्टडी करेंगे तो ज्यादा बेहतर समझ आएगी। देखो आपके लिए मैं केस स्टडी लाया हूं, दो तीन केस स्टडी हैं, बहुत प्यारे प्यारे केस स्टडी हैं, ठीक है। ओके सर, देखिए एक फर्म है X Y Z and associates.
X Y Z and associates, जिसमें कौन-कौन पार्टनर है? एक्स पार्टनर है, वाई पार्टनर है, जेड पार्टनर है, ठीक है। कारपेट मैन्युफैक्चरिंग बिजनेस किस चीज का है? कारपेट बनाकर फॉरेन कंट्रीज में एक्सपोर्ट करते हैं। 25 अगस्त 2018 को, 25 अगस्त 18 को इन्होंने क्या करा, एक नया पार्टनर लाया जिसका नाम है मिस्टर जी, न्यू पार्टनर। चलो ठीक है, एक नया पार्टनर आ गया जो कि एक्सपर्ट था कारपेट मैन्युफैक्चरिंग में, उसे एज अ पार्टनर लेके आए। आने के दो साल में ही, दो साल में ही मिस्टर जी के ऊपर ब्लेम लगा कि ये अनऑथराइज्ड एक्टिविटी करता है, यानी ये गलत काम करता है, इसको जिस चीज की पावर नहीं है ये वो भी काम कर रहा है, इसीलिए इसको पार्टनरशिप से निकाल दिया गया by united approval of rest of the partners. यानी एक्स ने भी हां बोली, वाई ने भी हां बोली और जेड ने भी हां बोली। आप मुझे बताओ क्या जी एक्सपेल हो सकता है? आपको क्या लगता है क्या जी एक्सपेल, ये क्वेश्चन पेपर में आया था भैया, क्या जी एक्सपेल हो सकता है? आपको क्या लग रहा है? एक जी पार्टनर है जिसने गलत किया है, ये लोग बता रहे हैं, और इसको तीन लोगों ने अप्रूव कर दिया, क्या जी एक्सपेल हो सकता है? अब मैं अगर बताऊं क्या-क्या चीजें होनी चाहिए थी, मुझे कंडीशन बताओ। First condition, second condition, third condition, और थर्ड कंडीशन में भी तीन कंडीशन थी। फर्स्ट कंडीशन क्या थी? कॉन्ट्रैक्ट में पावर होनी चाहिए। मुझे बताओ क्या सवाल में इंस्टीट्यूट ने आपको बताया कॉन्ट्रैक्ट में एक्सपल्शन की पावर है या नहीं? नहीं बताया। क्वेश्चन इज साइलेंट, क्वेश्चन ने बताया ही नहीं कि साइलेंट है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट में क्या लिखा हुआ है। चलो कोई बात नहीं। सेकंड मैंने आपको बोला था मेजोरिटी ने एक्सरसाइज करना चाहिए। क्या करना चाहिए? मेजोरिटी ने एक्सरसाइज करना चाहिए। क्या सवाल में यह बात बताई गई कि मेजोरिटी पार्टनर से? The answer is yes, united approval है, ये क्वेश्चन में हमें बताया गया है। गुड फेथ में है कि नहीं ये आपको पता चला कि नहीं? बताओ, इसमें बताइए गुड फेथ में है या नहीं है। सर वो तो गुड फेथ की कंडीशन चेक करने से पता चलेगा। गुड फेथ की पहली कंडीशन क्या थी कि वो in, in the interest of the partnership होना चाहिए, यानी पार्टनरशिप के हित में होना चाहिए, in the interest of the partnership होना चाहिए। मुझे बताओ जी गलत काम कर रहा था उसे निकाल देना पार्टनरशिप के हित में है या नहीं है? The answer is yes, the answer is yes. Second condition good faith की क्या थी? नोटिस देना चाहिए था। और चौथी क्या थी? अपॉर्चुनिटी देनी चाहिए थी ऑफ बीइंग हर्ट, है ना। बट क्या नोटिस के बारे में बताया गया? क्वेश्चन साइलेंट था यहां पर भी, क्वेश्चन ने हमें बताया नहीं नोटिस दिया है या नहीं दिया है, क्वेश्चन इज साइलेंट। अपॉर्चुनिटी के बारे में भी नहीं बताया कि उसकी बात सुनी गई थी या नहीं सुनी गई थी, अगेन क्वेश्चन इज साइलेंट। तो question is silent on three point, contract में पावर थी या नहीं थी, नोटिस दिया था कि नहीं, अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड। अब इंस्टीट्यूट ने जो इसका सवाल का आंसर दिया वो कहा है यस सही है, बट बच्चे को कैसे पता चलेगा भाई? बच्चे को तो आपने ये बताया नहीं ना कि कॉन्ट्रैक्ट में लिखा था कि नहीं लिखा था, नोटिस दिया था कि नहीं। बच्चा तो याद करके आया कि ये तीनों चीजें होंगी। अब आप सवाल अधूरा दोगे तो बच्चा कैसे आंसर करेगा? तो यहां पे बेटा आपको लिखनी पड़ेगी एजम्पशन। क्या लिखनी पड़ेगी? एजम्पशन लिखनी पड़ेगी। अगर आप ये एज्यूम कर रहे हो कि कॉन्ट्रैक्ट में पावर थी, नोटिस दिया था, अपॉर्चुनिटी, जिस पे भी क्वेश्चन साइलेंट था, अगर आप एज्यूम कर रहे हो कि वो हुआ था तो आपका आंसर यस होगा, बट अगर आप कुछ और एज्यूम करोगे तो आंसर नो होगा। I hope ये मेरी पॉइंट आपको क्लियर हो गई होगी, because ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है। जहां पे क्वेश्चन में डाटा पूरा नहीं दिया होता वहां तो दिल टूट ही जाता है ना, वहां तो मेरा दिल टूट ही जाता है। आओ केस स्टडी नंबर टू करते हैं, केस स्टडी नंबर टू, ठीक है। हाँ, तीन पार्टनर थे, जेठा, अय्यर और भिड़े, ये तीन पार्टनर थे। बहुत सालों से ये लोग पार्टनर थे, सात साल से ये लोग पार्टनर थे, सेवन ईयर्स से। एक दिन क्या हुआ, अय्यर की वाइफ और भिड़े की वाइफ, अय्यर की वाइफ और भिड़े की वाइफ दोनों भिड़ गए, दोनों में लड़ाई हो गई। और अय्यर की वाइफ जो बबीता जी हैं, है ना, मैं आपको दिखा देता हूं, जो बबीता जी हैं उनको बहुत चोट लगी और बबीता जी रोते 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 जेठालाल के पास चली गई और कहने लगी, जेठा जी मुझे भिड़े की वाइफ ने बहुत मारा, मुझे बहुत मारा। ये सुन के जेठा जी को गुस्सा आ गया और जेठा जी को जब ये सुन के गुस्सा आ गया ना भाई, उन्होंने अय्यर को फोन करा, अय्यर हमें भिड़े को निकाल देना चाहिए, अय्यर हमें भिड़े को निकाल देना चाहिए, हमें भिड़े को निकाल देना चाहिए। अय्यर भी एग्री हो गया क्योंकि उसकी वाइफ को डांट पड़ी थी, उसकी वाइफ को मार पड़ी थी, तो जेठा भी एग्री हो गया, अय्यर भी एग्री हो गया कि भिड़े को निकाल दो क्योंकि भिड़े की वाइफ ने अय्यर की वाइफ को मारा है। आप बताओ ये एक्सपल्शन जो हुआ है, क्या ये एक्सपल्शन, क्या ये एक्सपल्शन जो है वैलिड है या इनवैलिड है? यानी आपको क्या लगता है, क्या ये in the interest of the partnership है या ये पर्सनल प्रॉब्लम को डील कर रहा है? पर्सनल भैया जो उनकी वाइफ का झगड़ा हुआ, that's a personal thing, not a professional business, है ना। तो क्या it is in the interest, क्या पता भिड़ा बहुत अच्छा कर रहा हो उसी की वजह से बिजनेस चल रहा हो, आप उसे ही निकाल रहे हो, है ना। So it is not in the interest of the partnership, it is not in the interest of the partnership. I hope आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि भैया आपकी पर्सनल प्रॉब्लम्स की वजह से अगर आप किसी पार्टनर को निकालते हो, पर्सनल प्रॉब्लम की वजह से अगर आप किसी पार्टनर को निकाल रहे हैं तो वो इनवैलिड होता है। वो क्या होता है? एक इनवैलिड, नल एंड वॉइड होता है।
अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन, अब ये तो समझ गया कि पार्टनर को निकाल सकते हैं, ये तो हमें समझ गया कि हम पार्टनर को निकाल सकते हैं, वो प्रोवाइडेड कि वो सारी कंडीशन फुलफिल हो जाए। लेकिन नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जिस पार्टनर को निकाला उसकी लायबिलिटी क्या खत्म हो जाएगी from the date of expulsion? मतलब द क्वेश्चन इज कि liability of expelled partner, liability of जिस पार्टनर को आपने लात मार के निकाल दिया उसकी लायबिलिटी क्या होगी for acts done by firm, जो भी काम फर्म कर रही है आफ्टर his expulsion, उसकी लायबिलिटी क्या होगी? जब आपने उसे निकाला तो उसकी लायबिलिटी क्या होगी? तो आपको फिर से इसमें कॉन्सेप्ट लगाना होगा रिटायर पार्टनर वाला कि भैया क्या पब्लिक नोटिस दिए थे? कौन सा कॉन्सेप्ट लगेगा? पब्लिक नोटिस दिया था या पब्लिक नोटिस नहीं दिया था? पब्लिक नोटिस दिया था अगर तो नॉट लायबल रहेगा, लेकिन अगर पब्लिक नोटिस नहीं दिया था तो पूछ लेना कि क्या थर्ड पार्टी को अब भी ऐसा लगता है कि ये बंदा है, थर्ड पार्टी बिलीव करती है, believe him as a partner, believe him as partner, अगर ऐसा वो बिलीव करती है तो लायबल है। लेकिन अगर वो ऐसा बिलीव जिस पार्टी के साथ आप कर रहे हो, है ना, देखो पब्लिक नोटिस देते हो तो सबसे ही मुक्त हो जाते हो जो भी एक्ट्स हो रहे हो, लेकिन यहाँ पे नो पब्लिक नोटिस के केस में ना जो थर्ड पार्टी बिलीव करती है कि तुम पार्टनर हो उसको लायबल रहते हो, और जो थर्ड पार्टी को पता ही नहीं होता कि तुम पार्टनर हो उसके लिए लायबल नहीं रहते हो। तो third party does not believe is an partner not liable. Clear है क्या सबको? यस और नो? यानी सेम कॉन्सेप्ट जो हमने रिटायर पार्टनर में पढ़ा था वही सेम कॉन्सेप्ट एक्सपेल्ड पार्टनर में भी लगता है। वही सेम पार्टनर जब आप जबरदस्ती किसी पार्टनर को लगाते हो तो वही सेम चीज लगता है, ठीक है। अच्छा, जब हम पार्टनर को निकाल देते हैं तो क्या डिसोल्यूशन हो जाता है फर्म का? क्या फर्म बंद हो जाती है? The answer is no. जरूरी नहीं है कि फर्म बंद हो जाए, ठीक है। और यस सर, बात आपकी क्लियर हो गई। नाउ नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है इंसॉल्वेंसी ऑफ पार्टनर। जब पार्टनर डूब जाता है, और आप जानते हैं इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट क्या बोलता है, याद कराओ मैं भूल गया हूं। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बोलता है कि एक इंसॉल्वेंट पर्सन कोई भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता। क्या यही बोलता था इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कि एक इंसॉल्वेंट पर्सन कोई भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता है। पार्टनरशिप क्या है? एक कॉन्ट्रैक्ट है, एक चलता हुआ कॉन्ट्रैक्ट है। तो अगर कोई पर्सन इंसॉल्वेंट हो जाएगा तो उस कॉन्ट्रैक्ट को कंटिन्यू नहीं कर पाएगा। वही सेम चीज partnership act में भी लिखी हुई है। There are three partners, मुकेश सर, अदानी सर और विजय माल्या सर। मुझे बताओ कौन इंसॉल्वेंट होगा मेरे एग्जाम्पल में, आप मुझसे ज्यादा बेहतर जानते हो, जल्दी बताओ मेरे एग्जाम्पल में कौन होगा इंसॉल्वेंट। हाँ कौन? एक तरफ गेम चलता है कौन बनेगा करोड़पति और गुरप्रीत सर खिलाते हैं कौन बनेगा इंसॉल्वेंट। बताओ बताओ बताओ, जल्दी बताओ बेटा। हाँ सर हम समझ गए सर, हमारा दोस्त कौन इंसॉल्वेंट होगा? विजय माल्या जी। ओ हो हो हो, विजय माल्या इंसॉल्वेंट हो गया, ठीक है। मान लीजिए अब ये इंसॉल्वेंट हो गया, ये आपको कैसे पता चलता है? मैं कह दूं गुरप्रीत सर इंसॉल्वेंट हो गया, आप मान लोगे क्या? The answer is no. इसका प्रूफ क्या होता है? कोर्ट का ऑर्डर आता है, कोर्ट का ऑर्डर आता है कि ये पर्सन हमने डिक्लेयर कर दिया है, एडजुडिकेट कर दिया है इसे एज इंसॉल्वेंट। यानी जब तक बंदा खुद कह रहा है मैं इंसॉल्वेंट हो गया, उस पर यकीन मत करना, उसे कहना भैया कोर्ट का ऑर्डर दिखा, कोर्ट का ऑर्डर दिखा, जब कोर्ट ने कहा लिखा है कि तू इंसॉल्वेंट है तो वो चीज मांग लेना। अब हुआ क्या, लॉ कहता है, देखना लॉ बड़ी प्यारी बातें कहता है। लॉ कहता है जैसे ही पार्टनर इंसॉल्वेंट हुआ ना, जैसे ही पार्टनर इंसॉल्वेंट हुआ, अब वो कंटिन्यू नहीं कर सकता है एज पार्टनर, अब वो कंटिन्यू नहीं कर सकता एज अ पार्टनर, यानी अब सिर्फ यही दोनों पार्टनर रहेंगे, वो पार्टनर नहीं रहेगा, ठीक है, ओके। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, कौन सी तारीख से वो पार्टनर नहीं रहेगा? फ्रॉम द वेरी डेट जिस दिन एडजुडिकेशन का ऑर्डर आया था, जिस दिन कोर्ट ने ऑर्डर दिया था कि हाँ ये इंसॉल्वेंट है, उस दिन से ही वो पार्टनर बनना बंद हो जाएगा, ठीक है, वो पार्टनर बनना बंद हो जाएगा, ठीक है। और जो एसेट्स हैं इंसॉल्वेंट पार्टनर के, अब वो लायबल नहीं रहेंगे। कोई भी फर्म उस दिन के बाद, यानी उस ऑर्डर के दिन के बाद, जब उस ऑर्डर के दिन के बाद जिस दिन से वो पार्टनर नहीं रहा है, उसके बाद अगर फर्म कोई भी काम कर रही है उसके लिए कौन लायबल नहीं रहेगा? इंसॉल्वेंट पार्टनर की प्रॉपर्टी अब लायबल नहीं रहने वाली है, करेक्ट। और फर्म भी, फर्म भी अब लायबल नहीं रहेगा, इंसॉल्वेंट पार्टनर आगे जाके कुछ भी काम करेगा तो, ठीक है। अच्छा, क्या इंसॉल्वेंट होने से फर्म डिसोल्यूशन हो जाती है, फर्म बंद हो जाती है? तो लॉ कहता है, देखो लॉ कहता है अगर आपका कोई पार्टनर इंसॉल्वेंट हो जाता है तो लॉ कहता है इस फर्म को बंद कर दो, बट बाकी पार्टनर्स अगर चाहें, अगर रिमेनिंग पार्टनर्स यानी कॉन्टिन्यूइंग पार्टनर्स अगर चाहें तो वो आपस में एग्री कर सकते हैं कि भैया इंसॉल्वेंट होने से फर्म बंद नहीं होगी, यानी फर्म बंद हो भी सकती है नहीं भी, फर्म नॉर्मली बंद हो जाती है, बट अगर बाकी पार्टनर्स ये एग्री कर लेता है कि नहीं नहीं हम फर्म बंद नहीं होने देंगे तो फर्म बंद नहीं होगी। ये पाँच पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। इसका एक और स्पेशल पॉइंट जो बच्चा कंफ्यूज होता है, चलो थोड़ा सा आगे जाके करा दूँगा ताकि आपको दिक्कत ना आए, ठीक है। डेथ के बाद करा दूँगा तो और ज्यादा अच्छे से समझ आएगा। लास्ट रास्ता था पार्टनर के जाने का, लास्ट रास्ता था पार्टनर के जाने का, that is जब भगवान ने बुला लिया, तो जब मेरे बच्चे भगवान ही बुला लेता है तो क्या मुझे बताओ अगर पार्टनर की डेथ हो गई तो क्या उसके बाद वो पार्टनर रहेगा? The obviously no, अब तो वो रहा ही नहीं तो क्या ही पार्टनर रहेगा, ठीक है। अच्छा, क्या फर्म बंद हो जाएगी क्या after death of a partner? Partner की डेथ के बाद क्या फर्म बंद हो जाएगी? The answer is it depends, है ना। नो, इफ पार्टनर बंद नहीं होगी, इफ पार्टनर लिखूं या सर्वाइविंग पार्टनर लिखूं? सर सर्वाइविंग पार्टनर लिखें। If surviving partners decided to continue the firm, firm dissolve नहीं होगी अगर सर्वाइविंग पार्टनर डिसाइड करते हैं फर्म को कंटिन्यू करने का, बट अगर सर्वाइविंग पार्टनर डिसाइड नहीं करते हैं तो फर्म डिसॉल्व हो जाएगी। अच्छा, क्या पब्लिक नोटिस रिक्वायर्ड है क्या? ये बड़ा ही प्यारा क्वेश्चन है। डेथ के केस में क्या पब्लिक नोटिस रिक्वायर्ड होता है? The answer is no. तो एक प्यारी सी बात करूँगा, याद कर लेना, ठीक है। पब्लिक नोटिस, पब्लिक नोटिस कहां कहां रिक्वायर्ड है? अगर Retirement हो रहा है, Retirement हो रहा है तो रिक्वायर्ड है, ठीक है, ओके। अगर Retirement के बाद क्या था भैया, expulsion हो रहा है तो भी रिक्वायर्ड है पब्लिक नोटिस, Retirement, expulsion. उसके बाद भैया आपका आ गया इंसॉल्वेंसी का केस। इंसॉल्वेंसी है तो रिक्वायर्ड है क्या पब्लिक नोटिस? Not required.
क्योंकि कोर्ट का ऑर्डर ही पब्लिक को मिल गया, तो अब क्या हम दोबारा से बताएं, ऑटोमेटिकली वो पार्टनर नहीं रहा। और लास्ट है, अगर पार्टनर की डेथ हो जाती है तो क्या पब्लिक नोटिस चाहिए होता है? Not required. Clear है सबको? ठीक है, तो दो जगह पब्लिक नोटिस रिक्वायर्ड होता है, दो जगह नहीं होता है। यानी पब्लिक नोटिस जहां पर रिक्वायर्ड अगर आप नहीं दोगे तो थर्ड पार्टी को आप लायबल रह सकते हो, प्रोवाइडेड उसको ऐसा लगता हो कि आप पार्टनर हैं, प्रोवाइडेड उसको ऐसा लगता हो कि आप पार्टनर हैं। ठीक है, तो यही लिखा हुआ है, डिसीज पार्टनर की लायबिलिटी रहती है क्या? He is not liable for any acts done after his death. उसकी डेथ के बाद वो कोई भी फर्म काम करती है तो उसके लिए वो लायबल नहीं रहते हैं, उसके लिए वो लायबल नहीं रहते हैं। एक प्यारी सी केस स्टडी मैं आपके लिए लाया था, है ना, बहुत प्यारी केस स्टडी है, लवली केस स्टडी। इसके बाद ये है बेसिक केस स्टडी। देखो दो टाइप की केस स्टडी है, दिस इज बेसिक और इसके बाद एडवांस है। बेसिक वाली गुरप्रीत सर सॉल्व करेंगे क्लास में और बच्चे जो हैं वो एडवांस वाली सॉल्व करेंगे, क्योंकि गुरप्रीत सर अपने लेवल के क्वेश्चन करेंगे और बच्चे अपने लेवल के क्वेश्चन करेंगे। हाँ या ना? Yes sir. X was a partner in a firm. X एक पार्टनर था फर्म में, क्या बात है। फर्म ने ऑर्डर करे goods in X life time. तो देखिए यहां पर एक्स की डेथ हो गई, यहां पर एक्स की डेथ हो गई, ठीक है, यहां पर एक्स ने ज्वाइन किया था फर्म। लॉ कह रहा है, लॉ नहीं सॉरी, क्वेश्चन कह रहा है कि पार्टनरशिप फर्म ने, firm ordered, firm ordered goods in X life time, यानी जब एक्स जिंदा था इस मोमेंट पे, क्योंकि यहां पे तो एक्स जिंदा था ना, वहां मरा है, यहां पे फर्म ने ऑर्डर करे थे गुड्स, तब एक्स जिंदा था। बट जो गुड्स की डिलीवरी हुई ना, गुड्स की जो डिलीवरी हुई यहां पर, गुड्स की डिलीवरी उसकी डेथ के बाद हुई। गुड्स कब डिलीवर हुए? यहां पर हुई goods delivery after X death. आपको बताना है कि क्या एक्स की प्रॉपर्टी लायबल होगी या नहीं होगी इस गुड्स की पेमेंट के लिए जो उसके मरने के बाद आए हैं, जिन्हें ऑर्डर पहले किया गया था बट आए बाद में है। क्या एक्स की जो प्रॉपर्टी, क्योंकि एक्स तो मर गया, अब उसे तो पकड़ा नहीं जा सकता, एक्स की जो प्रॉपर्टी है क्या उसमें से ये पैसा लिया जा सकता है? नहीं। बड़ा प्यारा सवाल है, बड़ा प्यारा सवाल है। नाउ इसके लिए आपको पता है क्या, क्योंकि आपको ये पता होना चाहिए कि लायबिलिटी किस मोमेंट पे अराइज हुई है। जब मैंने ऑर्डर दे दिया था क्या लायबिलिटी उसी दिन अराइज हो गई थी या जिस दिन गुड्स डिलीवर हुए लायबिलिटी उस दिन? बिकॉज जिस दिन लायबिलिटी अराइज होगी ना उस दिन अगर वो डेथ से पहले आता होगा लायबिलिटी वाला डे तो हम कहेंगे यस एक्स की प्रॉपर्टी लायबल है, और अगर लायबिलिटी क्रिएशन का डेट बाद में आएगा, बाद में आएगा तो हम कहेंगे भैया एक्स लायबल नहीं है। तो आओ देखते हैं क्या लाए हैं गुरप्रीत सर, आ जाओ पढ़ते हैं प्यार से।
In such a case X की प्रॉपर्टी, स्टेट मतलब एक्स की property would not be liable for the debt, उसकी प्रॉपर्टी डेट के लिए लायबल नहीं होगी, ठीक है। क्रेडिटर क्या कर सकता है, जिसने वो गुड्स भेजे थे वो सिर्फ और सिर्फ किसके अगेंस्ट केस कर सकता है, सर्वाइविंग पार्टनर्स के ऊपर केस कर सकता है। किससे पैसा ले सकता है, सर्वाइविंग पार्टनर से ले सकता है, पर्सनल केस कर सकता है, बट एक्स के ऊपर केस नहीं कर सकता, या एक्स की प्रॉपर्टी के ऊपर, ठीक है। एंड वो पार्टनरशिप के ऊपर भी केस कर सकता है, यानी पार्टनरशिप के एसेट्स में भी केस कर सकता है, ठीक है। लेकिन वो कभी भी केस किसके ऊपर नहीं कर सकता है, representative of the deceased partner, यानी एक्स के लीगल रिप्रेजेंटेटिव के ऊपर। But why, the question is why, क्यों नहीं कर सकता है? तो लॉ कहता है क्योंकि उस दिन लायबिलिटी अराइज ही नहीं हुई थी जब एक्स जिंदा हुआ था, यानी वो बोल रहे हैं लायबिलिटी ऑर्डर पे अराइज नहीं होती है, लायबिलिटी अराइज होती है गुड्स की डिलीवरी पे, लायबिलिटी अराइज होती है गुड्स की डिलीवरी पे। तो इसीलिए यहां पर जब डेट था ही नहीं तो एक्स की प्रॉपर्टी में से क्यों लिया जाए, और उसके बाद अगर कोई डेट आया है तो उसके लिए तो एक्स लायबल नहीं रहने वाला, उसके लिए तो एक्स लायबल नहीं रहने वाला है। क्लियर है क्या? आहा हा, एडवांस केस स्टडी, इसको क्या कहेंगे, इसका तो नाम भी मैंने रखा था बल्ले बल्ले सवाल। कैसा लगा तुम्हें सवाल? बल्ले बल्ले सवाल आया है, ये आप लोग ट्राई करेंगे। चलो दो मिनट आपको दे रहा हूं, सिर्फ दो मिनट है, दो पार्ट है, फटाफट ट्राई करो। Two minutes you have my बच्चा, जस्ट ट्राई इट। क्या लगता है इसका आंसर क्या होगा? आपको दो मिनट है, जिनको लग रहा है दो मिनट कम है पॉज करके पढ़ लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो ही तो है भैया, रिकॉर्डेड वीडियो है, जितना मर्जी पॉज कर लो, पांच मिनट ले लो, क्या ही फर्क पड़ता है, लेकिन आंसर सही आना चाहिए। ठीक है, मैं रीड करूं क्या? चलो मैं रीड करता हूं आपके साथ, है ना। Okay sir, M N P partners थे एक फर्म में, तो तीन पार्टनर थे एम एन पी। फर्म ने एक कंपनी जे आर लिमिटेड को बोला कि भैया हमें सप्लाई करो क्या, फर्नीचर। हमें क्या सप्लाई करो, फर्नीचर सप्लाई करो। पी मर गया और एम और एन ने बिजनेस को कंटिन्यू करा, यानी पी की डेथ हो गई और एम और एन ने बिजनेस को कंटिन्यू करा। फर्म ने कोई भी पब्लिक नोटिस नहीं दिया कि पी मर चुका है। मुझे बताओ क्या पब्लिक नोटिस डेथ के केस में देने की जरूरत होती है? No, the answer is no. तो इस लाइन का कोई रेलेवेंस ही नहीं है। और the person dealing with the firm, उन्होंने किसी को भी पब्लिक नोटिस नहीं दिया। चलो ठीक है, फर्नीचर जो है वो डिलीवर हो गया फर्म को आफ्टर पीस डेथ। तो यहां पे भी वही हुआ, ऑर्डर कब किया था? जब पी जिंदा था, लेकिन डिलीवर कब किया? जब पी मर गया, ठीक है। और डिलीवरी के वक्त भी पी को यह बात पता नहीं, कंपनी जेआर लिमिटेड को यह बात पता नहीं थी कि पी मर चुका है। आफ्टरवर्ड्स फर्म इंसॉल्वेंट हो गई, फर्म का दिवालिया निकल गया, करेक्ट। एंड वो fail to pay the price of furniture, वो फर्नीचर का प्राइस नहीं दे पाई। और आप तो जानते हैं कि फर्म की जो लाइबिलिटी, फर्म जो होता है अगर इंसॉल्वेंट हो जाता है तो किसकी प्रॉपर्टी में से लिया जाता है? पार्टनर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है, उनसे लिया जाएगा। आपको कारण के साथ बताना है। पहला क्वेश्चन, क्या पी की जो पर्सनल प्रॉपर्टी है क्या उससे भी हम फर्नीचर का प्राइस ले सकते हैं क्या? आपको क्या लगता है, क्या पी की जो प्राइवेट प्रॉपर्टी है उससे फर्नीचर का प्राइस लिया जा सकता है क्या? बताओ। और second, whether does it make any difference if company supplied the furniture of the firm believing कि तीनों के तीनों जिंदा है, बिलीविंग तीनों के जिंदा। अच्छा, इसमें पता था क्या? हाँ, यहां पे कह रहा है पता था टाइम ऑफ डिलीवरी, मतलब जब वो डिलीवरी कर रहा था यहां पे पता था कि भैया पी मर गया है, और सेकंड वाले केस में पूछा है कि पी नहीं पता होता कि वो मर गया, तो दोनों का आंसर क्या होगा? लॉ बोलता है since delivery of furniture was made after P's death, तो लाइबिलिटी कब अराइज हुई? पी की डेथ के बाद हुई, और पी की लाइबिलिटी अगर डेथ के बाद अराइज हुई है तो there was no debt due in respect of the goods in P's life time, तो पी की लाइफ टाइम में कोई डेट ड्यू ही नहीं था, इसलिए आप उससे ले नहीं सकते हैं, ठीक है। अच्छा, अगर ये बात उन्हें ऐसा लगता कि तीनों जिंदा हैं तो भी क्या ले सकते थे क्या? The answer is no, यानी पी से आप नहीं ले सकते हो क्योंकि वो एक बार मर गया तो उसका रिश्ता ऑटोमेटिकली फर्म से खत्म हो गया। अब आप किससे ले सकते हो? आप ले सकते हो एम और एन से ले सकते हो, लेकिन किससे नहीं ले सकते हो? पी की प्रॉपर्टी से आप नहीं ले सकते हो, पी के लीगल रिप्रेजेंटेटिव से आप नहीं ले सकते हो। क्या ये पॉइंट आपको क्लियर हो गए सारे? यस और नो? Retirement, डेथ, इंसॉल्वेंसी बिल्कुल क्लियर हो गए, कोई दिक्कत नहीं है सर। चलो ग्रेट। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आता है कि जो पार्टनर जा रहा है, आउटगोइंग पार्टनर, क्या वो फर्म को छोड़ने के बाद कॉम्पीटिंग बिजनेस कर सकता है क्या? कॉम्पीटिंग बिजनेस बताइए, अगर एक पार्टनर फर्म छोड़ के जा रहा है तो क्या वो पार्टनर कॉम्पीटिंग बिजनेस कर सकता है, यानी similar to that of the firm. मान लो एबीसी फर्नीचर मैन्युफैक्चर करती थी, ठीक है, फर्नीचर मैन्युफैक्चर करती थी, टी रिटायर हो गया, टी क्या हो गया? रिटायर हो गया। रिटायर हो गया मतलब कौन बन गया? Outgoing partner. अब वो भी जाने के बाद क्या करना चाहता है? फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस ही करना चाहता है।
फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस ही करना चाहता है। क्या सी फर्म छोड़ने के बाद फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग का बिजनेस कर सकता है या नहीं कर सकता है? तो देखते हैं लॉ क्या कह रहा है। आओ, लॉ कहता है यस यस यस, सी एक आउटगोइंग पार्टनर अगर चाहे तो वो कॉम्पिटिंग बिजनेस कर सकता है, लेकिन वो ये चीजें नहीं कर सकता। क्या नहीं कर सकता? वो अब फर्म का नाम यूज नहीं कर सकता। वो अगर ये फर्म थी एबीसी एंड को, अगर ये फर्म थी एबीसी एंड को, तो अब जाने के बाद वो एबीसी एंड को के नाम पे बिजनेस नहीं कर सकता। वो अब अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं कर सकता कि वो फर्म का ही बिजनेस कर रहा है, यानी वो अपनी दुकान खोलने के बाद फर्नीचर की ये नहीं दिखा सकता कि मैं अभी भी फर्म का ही बिजनेस कर रहा हूं, वो ऐसा भी नहीं कर सकता। और थर्ड मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, वो कस्टमर्स को लेके भाग नहीं सकता, वो वेंडर्स को लेके नहीं भाग सकता। सॉलिसिट करना मतलब जो पुरानी फर्म के लोग थे उनको, या हो सकता है उनके एम्प्लॉइज को, तो solicit the custom of person who were dealing with the firm before he cease to be a partner, यानी जब छोड़ के गया तो वहां के एम्प्लॉइज, वहां के वेंडर्स, वहां के कस्टमर को वो अपने साथ लेके नहीं जा सकता या उनको फोन करके नहीं कह सकता कि प्लीज सर मेरे से सामान लीजिए या मुझे सामान दीजिए। क्लियर है क्या आपको? लेकिन ये लाइन कभी मत भूलना, इसमें क्या सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट, मैंने आपको पहले ही वार्न कर दिया था, मैंने कहा जहां पे ये लाइन आ जाएगी ना वहां पे क्या होगा, यानी लॉ कह रहा है नॉर्मली ये तीनों चीजें वो नहीं कर सकता। नॉर्मली सी ना फर्म का नाम यूज कर सकता है, ना खुद को दिखा सकता है कि मैं फर्म का बिजनेस कर रहा हूं, ना ही वहां के लोग सॉलिसिट कर सकता है। लेकिन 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 क्योंकि यहां पे लिखा है subject to contract between the partners, तो यानी अगर एबीसी ने जाते हुए ये एग्री कर लिया कि हां तुम सी नाम यूज कर लेना या दिखा लेना, तो फिर आप कुछ नहीं कर सकते हो, फिर लॉ एप्लीकेबल नहीं होगा। ये तीन कंडीशंस तभी लगेंगी जब कॉन्ट्रैक्ट में कोई बात इस तरह की नहीं होगी, अगर कुछ और एग्री करा है तो वो लगेगी। क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया? Yes sir. तो फर्स्ट पॉइंट वाज कि क्या कॉम्पिटिंग बिजनेस कर सकते हैं, द आंसर इज यस कर सकते हैं, बट इन तीन बातों का ध्यान रखना, नॉर्मली ये नहीं होती है अनलेस आपने बाकी पार्टनर से अप्रूवल लिया हो तो, ठीक है, ओके। नाउ क्या आप सामने वाले पार्टनर को जाते हुए उसे रोक सकते हो कि तू कॉम्पिटिंग बिजनेस ना करना? मतलब वो कर तो सकता है, बट क्या आप उसे रोक भी सकते हो? The answer is yes. आप जाते हुए पार्टनर के साथ एक एग्रीमेंट कर सकते हो कि जाते वाले है जाने वाले पार्टनर, तू जाने के बाद ना कॉम्पिटिंग बिजनेस मत करना। वैसे लॉ बोलता है वो कर सकता है, बट आप उसे रोक भी सकते हो प्रोवाइडेड एक रिटर्न एग्रीमेंट उसके साथ कर लेना। लेकिन जो कंडीशंस आप उस पर लगा रहे हो वो रीजनेबल होनी चाहिए। यही सेम बात मैंने आपको इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में सिखाई थी, agreement in restraint of trade, कि कोई भी पर्सन किसी को लॉफुल धंधा करने से रोक नहीं सकता, लेकिन उसके कुछ एक्सेप्शन थे, and this is one of those exception कि आप जाने वाले पार्टनर को रोक सकते हो एक एग्रीमेंट करके, लेकिन कंडीशन रीजनेबल होनी चाहिए, तो वो एग्रीमेंट एक वैलिड एग्रीमेंट होता है, वॉइड एग्रीमेंट नहीं होता है। ठीक है, क्लियर है क्या? यस और नो? तो वापस चलते हैं अपने क्वेश्चन में। Can outgoing partner carry on the business of competing business? The answer is yes. But क्या, अ, अगर एग्रीमेंट कर लिया तो फिर नहीं करेगा? यस, वो भी रीजनेबल कंडीशंस होगी तो। चलो यहां पे हमारा खत्म हो गया भाई जी, क्या पॉइंट खत्म हो गया? हाँ, कॉम्पिटिंग बिजनेस कर सकता है कि नहीं, जाने वाला पार्टनर कॉम्पिटिंग बिजनेस कर सकता है या नहीं। नेक्स्ट पॉइंट, नॉर्मली मुझे बताओ, ये ए था, ये बी था, ये सी था। फर्म की बैलेंस शीट बना देता हूं, ठीक है, फर्म की बैलेंस शीट बना देता हूं। एसेट्स, लायबिलिटीज, ए की कैपिटल, बी की कैपिटल, सी की capital, liabilities, third parties liabilities, fixed assets, current assets. ठीक है, फिक्स्ड एसेट है बेटा, हम्म, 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 हम्म। पहले यहां से बनाते हैं ना, थोड़ी इजी जाएगी। दो लाख, दो लाख, दो लाख, छह लाख, ठीक है। और फिक्स्ड एसेट्स पे क्या करें, पांच लाख, पांच लाख, अभी भी कम पड़ रहे हैं, इन्वेस्टमेंट्स डाल देता हूँ लो, इन्वेस्टमेंट्स डाल दी। हम्म, इसको सिक्स सिक्स कर दूं क्या, छः छः बारह लाख हो गया, इसको भी सिक्स कर देता हूँ, ये लो, ठीक है ना। अरे ये क्या हो गया भाई, चलो बारह लाख रुपए हो गए। टैली हो गई क्या बैलेंस शीट? देखो कैसे टैली होगी, तुम लोगों की क्यों नहीं टैली होती है, है बैलेंस शीट गुरप्रीत सर की देखो कैसे टैली होगी, दो दो चार दो छह, छह प्लस छह बारह, छह और छह बारह। हाँ, अब सी जो है मेरे बेटा वो छोड़ के जा रहा है, रिटायर हो रहा है, मान लो वो रिटायर हो गया, मान लो उसे एक्सपेल कर दिया, कुछ भी हो सकता है, रिटायर हो गया, एक्सपेल हो गया, डेथ हो गई, मतलब चला गया। मुझे बताओ जिस दिन ये सी निकला क्या उसका हिसाब किताब कर देना चाहिए या नहीं? यानी उसका कितना पैसा बनता है, दो लाख रुपए बनता है, तो ये पैसा सी को दे देना, अगर वो जा रहा है तो उसके मुंह पे उसके दो लाख रुपए दे दो, हाँ या ना। अगर वो मर गया है तो उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव को दो लाख रुपए दे दो, ठीक है। तो लॉजिकली उसके जाते ही क्या हो जाना चाहिए, सेटलमेंट होना चाहिए। किस चीज का settlement? Settlement of that partner. आपको उस पार्टनर को पैसे दे देने चाहिए जितना भी हिसाब उसका बनता है, है ना, और फिर अपना बिजनेस करना चाहिए। बट लॉ कहता है लॉ क्या कह रहा है भैया? लॉ कह रहा है, लॉ कह रहा है, देखना अगर आपने सेटलमेंट नहीं करा, अगर पार्टनर की डेथ हो गई, Retirement हो गया, expulsion, और आपने क्या नहीं करा, नो लॉजिकली कर देना चाहिए था, बट आपने सेटलमेंट नहीं करा, आपने सेटलमेंट नहीं करा and you are continuing the business, you are continuing the business, और आप बिजनेस को क्या कर रहे हो, कंटिन्यू कर रहे हो। आपने सेटलमेंट भी नहीं करा और बिजनेस को कंटिन्यू भी कर रहे हो, यानी आज भी जो बिजनेस हो रहा है उसमें सी का पैसा लगा हुआ है क्या? आज भी जो वो हो रहा है उसमें सी का पैसा लगा हुआ है क्या? The answer is yes. तो अगर सी का पैसा लगा हुआ है तो भैया उसका तो हिस्सा बनेगा। तो लॉ ने बड़ी प्यारी बात कही, बड़ी प्यारी। लॉ ने कहा फिर हम उसे दो ऑप्शन देंगे। ऑप्शन वन, अगर आपने उसका हिसाब नहीं करा, जब तक आप उसका हिसाब नहीं करोगे उसको दो ऑप्शन दिए जाएँगे, ऑप्शन वन और ऑप्शन टू। ऑप्शन टू क्या है? सिक्स परसेंट, छह परसेंट पर एनम जितना पैसा ड्यू था, छह परसेंट पर एनम जितना पैसा ड्यू था उसका प्रॉपर्टी में उतना, six percent per annum of amount of his share, जितना भी उसका शेयर आपने अभी तक नहीं दिया है उस पर छह परसेंट पर एनम ले सकता है। या option number one, option number one क्या है, कहां गया? हम्म, हाँ, share the profit, to share the profit, share the profit. वो आपसे प्रॉफिट में भी हिस्सा ले सकता है, वो आपसे छह परसेंट, ये उसके ऊपर है डिसाइड करने के ऊपर। सर नहीं समझा सर, सर हमें नहीं समझा सर, बिल्कुल नहीं समझा। कोई बात नहीं बेटा, होता है। एक क्वेश्चन करते हैं फिर समझ आएगा। आ जाओ। ए बी सी पार्टनर थे, ए बी सी पार्टनर्स हैं फर्म में। पार्टनरशिप डीड बोलती थी ए को बीस परसेंट मिलना चाहिए। कितना परसेंट मिलना चाहिए? बीस परसेंट मिलना चाहिए प्रॉपर्टी का एंड प्रॉफिट्स का, बीस percent of property and profits. A retire हो गया from the firm and dies after fifteen days. A retire भी हो गया और कुछ दिन बाद मर भी गया, एंड डाइड। पहले रिटायर हुआ और फिर मरा, ठीक है। बी एंड सी ने कंटिन्यू करा बिजनेस का, बट अकाउंट्स को सेटल नहीं करा। आपको बताना है जो ए का लीगल रिप्रेजेंटेटिव होगा उसके पास क्या हक होंगे। तो बताओ उसके पास क्या हक होंगे? सिंपल दो ऑप्शन होंगे उनके पास। वो चाहे तो आप ट्वेंटी परसेंट मांग सकता है ऑफ प्रॉफिट्स या छह परसेंट पर एनम मांग सकता है ऑन the amount due, जब तक आप उसका नहीं देते। अच्छा बताओ वो कौन सा चुनेगा इन दोनों में से? Which ever is higher ही लेगा ना। अगर उसका दिमाग चलता होगा, अगर फर्म प्रॉफिट कर रहा है तो प्रॉफिट मांगेगा ज्यादा, अगर फर्म लॉसेस में होगा तो कहेगा भैया लॉसेस नहीं, मुझे तो परसेंटेज पे पैसा चाहिए, छह परसेंट पर एनम। तो ये वो कर सकता है। यही बात आपके आंसर में भी लिखी होगी।
A's legal representative shall be entitled at their option, उसके पास ऑप्शन है क्या, 20% share of profit as per the partnership deed और interest at the rate of 6% per annum on the amount due. तो अगर कोई बंदा का आप अकाउंट सेटल नहीं करते हैं तो उसको क्या मिलते हैं, टू ऑप्शंस मिलते हैं। अगर आप करते हैं देन टू ऑप्शन मिलते हैं उसको, टू ऑप्शन, ठीक है, ओके सर। अब आते हैं एक इंपॉर्टेंट से पॉइंट पे, छोटा सा पॉइंट है, छोटा सा पॉइंट क्या बोल रहा है, कह रहा है देखना, हाँ एबीसी पार्टनर थे, सी रिटायर हो गया और आपने उसका अकाउंट सेटल नहीं करा, तो उसको दो ऑप्शन मिलने चाहिए थे, 6% या प्रॉफिट। बट अगर उसने अपना हिस्सा, उसने अपना हिस्सा किसी और पार्टनर को बेचा, अपना शेयर अगर उसने किसी और पार्टनर ए या बी को बेचा, ठीक है, और उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, सी ने रिटायर होने के बाद अकाउंट सेटल होने से पहले ही अपना हिस्सा ए को सेल कर दिया या बी को सेल कर दिया और उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, तो लॉ कहता है अब उसको वो दो ऑप्शन नहीं मिलेंगे। क्यों नहीं मिलेंगे? बिकॉज अब उसे पैसा किससे लेना है, ए से लेना है अपने हिस्से का, ना कि पार्टनरशिप से। अगर पार्टनरशिप से लेना होता तो हम उसको ऑप्शन देते, बट अब तो उसका ऑप्शन ही खत्म हो गया क्योंकि उसने अपना हिस्सा किसी एग्जिस्टिंग पार्टनर को ऑलरेडी बेच दिया। यही बात लिखी है, whereby contract between the partners, अगर ऑप्शन दिया जाता है सर्वाइविंग या कॉन्टिन्यूइंग पार्टनर्स को, सर्वाइविंग क्यों बोल रहा है डेथ के केस में, कॉन्टिन्यूइंग क्यों बोल रहा है रिटायरमेंट और इंसॉल्वेंसी के केस में, purchase the interest of the deceased और आउटगोइंग पार्टनर, और ऑप्शन सामने वाले ने एक्सरसाइज कर लिया यानी बाकी पार्टनर ने एक्सरसाइज कर लिया, तो फिर आपको वो ऑप्शन नहीं मिलेगा, तो आपको वो ऑप्शन नहीं मिलेगा, ठीक है, ओके सर, ओके ओके। नहीं समझे क्या? बच्चा कह रहा है सर अभी भी ये बात नहीं समझ आई। अरे देखो थोड़ा सा और बता देता हूँ, है ना, मेरा मन नहीं मानता यार, मेरा मन नहीं मानता, मैंने कहा बच्चे को ना समझे ना मजा नहीं आएगी, है ना। मैं बस ये कहा कि अगर सी को 2 लाख फर्म से लेने थे, बट उसने वो 2 लाख रुपए ए से ले लिए कि ए भाई तू मुझे 2 लाख दे दे और मेरा हिस्सा पार्टनरशिप का तेरा हो गया, तो अब वो फर्म से कोई भी हिस्सा नहीं मांग सकता है क्योंकि उसने अपना हिस्सा जो है ए से ऑलरेडी इनकैश करा लिया है, और अगर ए ने नहीं दिए तो वो अब ए से मांगेगा ना कि फर्म से। बस इतनी बात मैंने आपको बतानी थी, ठीक है, ओके सर, क्लियर हो गई? यस सर, जाने वाली सारी बातें क्लियर हो गई जब जाना था, है ना। अब आएंगी आने वाली बातें कि अगर कोई नया पार्टनर आना चाहता है पार्टनरशिप फर्म में, जबकि मेथड ऑफ एडमिशन, बट बताओ लॉ क्या बोलता है? लॉ एडमिशन वर्ड यूज नहीं करता, लॉ कौन सा वर्ड यूज करता है? Introduction, method of introduction of a new partner. नए पर्सन को अगर आप पार्टनर बनाना चाहते हो तो क्या रास्ते हैं?
आओ फिर रास्ते देख ले, चलो रास्ते देख लो। कितना बढ़िया सिंगर बन सकता था मैं, बन सकता था कि नहीं, बन सकता था कि नहीं। चलो एक एग्जांपल ले लेते हैं पहले, है ना, फिर रास्ते बता देता हूं। एबीसी तीन पार्टनर थे, आशीष, भुवन और कैरी, और डी आना चाहता था, that is Dhinchak Pooja. ABC तीन पार्टनर थे, ढिंचक पूजा आना चाहती थी, प्लीज प्लीज प्लीज। अबे Retirement क्यों लिखा पर, अरे my gods, oh my gods, ये कैसी गलती हो गई मुझसे। लो बेटा ठीक कर दी, है ना। सेक्शन भी गलत लिखा हुआ है, सेक्शन Retirement वाला ही रह गया, तो एडमिशन ऑफ पार्टनर रख लेते हैं, ठीक है, एडमिशन ऑफ पार्टनर। हाँ इग्नोर कर दो यार। हाँ एडमिशन ऑफ पार्टनर में ढिंचक पूजा कह रही है प्लीज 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 मुझे अपनी फर्म में ले लो ना, हे आशीष, हे भुवन, हे कैरी, तुम कितने स्मार्ट हो, प्लीज मुझे अपनी फर्म में ले लो ना, ऐसा कह रही है एडमिशन ऑफ पार्टनर। और ये लोग सोच रहे हैं, ये लोग सोच रहे हैं, तो लॉ कहता है भैया अगर आपको लेना है, अगर आपको लेना है तो देर आर टू थिंग्स। क्या? No person shall be introduced as a partner into a firm without the consent of all the existing partner, without the consent of all the existing partner, ठीक है। यानी जब तक आशीष, भुवन और कैरी, जब तक आशीष, भुवन और कैरी कंसेंट नहीं देंगे कि ढिंचक पूजा को लेना है, तब तक ढिंचक पूजा इनकी फॉर्म में नहीं आएगी। भले ही कैरी ये कहता रहे कि मुझे ढिंचक पूजा पसंद है, प्लीज इसे ले लो एज अ पार्टनर, ना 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 ना। लॉ ने क्या बोला है, लॉ ने कौन सा गाना गाया है, लॉ ने कौन सा गाना गाया है भाई? लॉ ने गाना गाया है कि तब तक नहीं लेंगे, तब तक नहीं लेंगे जब तक कि सारे पार्टनर्स की कंसेंट नहीं आती। बट यहां पे भी वो स्पेशल लाइन, वो स्पेशल लाइन दिख रही है मुझे, सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट। यानी लॉ क्या बोल रहा है, लॉ कह रहा है अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ और लिखा है पार्टनर को एडमिशन के लिए तो वो फॉलो होगा, बट अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ भी नहीं लिखा है तो लॉ वाला फॉलो होगा, यानी क्या, ऑल कंसेंट, ठीक है। बट अगर कॉन्ट्रैक्ट में यह लिखा हुआ सिर्फ कैरी के कहने से ही ढिंचक पूजा आ जाएगी, अगर कॉन्ट्रैक्ट में तीनों ने यह एग्री करा है कि कैरी जिसको फाइनल करेगा वो एडमिशन ले लेगी, तो फिर कैरी फाइनल करेगा, चलेगा। बट अगर कॉन्ट्रैक्ट साइलेंट है एडमिशन को लेकर तो तीनों पार्टनर एग्री करेंगे, क्योंकि लॉ ऐसा बोलता है तीनों partner agree. It is simple. Profit sharing ratio अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ नहीं लिखा होता है तो ही इक्वल होती है, बट अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ और प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो लिखी हुई है तो वो फॉलो होती है। वैसे ही अगर एडमिशन के बारे में कुछ भी कॉन्ट्रैक्ट में नहीं लिखा है तो ही सबकी अप्रूवल लगेगी, बट अगर कुछ लिखा हुआ है तो वो फॉलो होगा, ना कि सबकी अप्रूवल।
ठीक है, ओके। नेक्स्ट पॉइंट बोलता है कि जब भी आप पार्टनर को इंट्रोड्यूस करते हो ना फर्म को, तो वो लायबल नहीं रहता है किस चीज के लिए, जो फर्म ने पुराने काम करे हुए थे उसकी ज्वाइनिंग से पहले। नॉर्मली उसकी ज्वाइनिंग से पहले जितने भी काम आपने करे हुए थे उसकी ज्वाइनिंग से पहले, यानी जिस दिन डीपी ज्वाइन हुई, मान लो ये ज्वाइन हुई थी 4 अप्रैल 2021 को, तो लॉ कह रहा है इससे पहले करे गए सारे काम, इससे पहले 4 अप्रैल से करे गए सारे कामों के लिए ढिंचैक पूजा लायबल नहीं होगी। बट हाँ, अगर ये एक्सेप्ट कर लेती है थर्ड पार्टी के साथ बैठ के कि हाँ हाँ मैं पुराने एक्ट्स के लिए भी लायबल होंगी तो अलग बात है, वरना नॉर्मली लॉ तो बोलता है भैया ये लायबल नहीं होगी क्योंकि ये भी सब्जेक्ट टू द प्रोविजंस है। ओके मेरे बच्चा, यस और नो, यस और नो, यस सर। तो वही सेम बात बस इन्होंने पैराग्राफ फॉर्म में लिखी हुई है, लिखी हुई है। तो यहां पे बेटा हमारा सब कवर हो गया, एडमिशन कवर हो गया, Retirement कवर हो गया, expulsion कवर हो गया, इंसॉल्वेंसी कवर हो गया, डेथ कवर हो गया, करेक्ट। उसी को हम बोल देते हैं कि Reconstitution हो गया फर्म में। फर्म में Reconstitution हो गया मतलब कोई नया पार्टनर आ गया, पुराना पार्टनर किसी वजह से चला गया, तो हम बोलते हैं Reconstitution of firm, Reconstitution of firm. अब आ रहे हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक पे, that is minor वाला। एक expulsion वाला टॉपिक वो बार बार पूछते हैं, ठीक है। एक कौन सा टॉपिक पूछते हैं, expulsion वाला, और एक पूछते हैं माइनर वाला, ठीक है। माइनर में क्या हुआ मैं आपको बताता हूं। करीना जी हैं, सैफ जी हैं, ये दोनों पार्टनर हैं। कौन सी फॉर्म में पार्टनर हैं ये दोनों? सैफीना एंड को। सैफीना एंड को एक रजिस्टर्ड फॉर्म है, इसके नाम के आगे रजिस्टर्ड भी लिख देता हूं, कितना अच्छा लगेगा। हाँ, तो सैफीना एंड को एक फर्म है जिसमें करीना, जिसमें करीना और सैफ कौन है मेरे बच्चा, पार्टनर है। अब उनका एक बेटा हुआ जिसका नाम आप जानते ही हो, क्या नाम है इसका नाम, क्या नाम है बेटा आपका, है बताओ बताओ क्या नाम है तुम्हारा? कह रहा है मेरा नाम ना तैमूल है। ठीक है बेटा तुम्हारा नाम तैमूल है, ओके ग्रेट, कोई दिक्कत नहीं है। ये अब तैमूर को पार्टनर बनाना चाहते हैं इस फर्म में। सैफ ने कहा हमारा बच्चा कितना प्यारा है, करने का बात तो तुम सही कह रही हो, चलो क्यों ना हम इसे अपनी पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर बना लें, क्यों ना हम इसे अपनी पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर बना लें। वो कह रही है हाँ हाँ, ये दोनों एग्री कर गए। अभी हमने सीखा था एडमिशन अगर होता है तो दोनों पार्टनर, अगर सारे पार्टनर्स एग्री करेंगे, अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ नहीं लिखा और सारे पार्टनर एग्री करते हैं तो हो जाता है, हो जाता है। तो लॉजिकली तो ये पार्टनर एग्री हो जाना चाहिए। तो क्या तैमूर, क्वेश्चन आता है, क्या तैमूर सफीना एंड को में एज अ पार्टनर आ सकता है?
या नहीं आ सकता है? आ सकता है या नहीं आ सकता है? तो मुझे आपको वापस ले जाना पड़ेगा इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट 1872 पे, जो ये बोलता है माइनर के साथ किया गया कोई भी कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है, वाइड एब इनिशियो होता है, बट उसको कॉन्ट्रैक्ट में बेनिफिशियरी बनाया जा सकता है। वो बेनिफिट्स तो ले सकता है कॉन्ट्रैक्ट में, बट कॉन्ट्रैक्ट वैसे वो कर नहीं सकता because contract void ab initio है। आप उसे कभी भी उठा के उसके ऊपर केस नहीं कर सकते हो, वो कभी भी इंसॉल्वेंट नहीं होता है, करेक्ट। तो यहां पे क्योंकि पार्टनरशिप एक कॉन्ट्रैक्ट ही है, ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस है ना, पार्टनरशिप एक कॉन्ट्रैक्ट ही है और तैमूर भाई हमारे माइनर ही हैं, तो एक माइनर कोई कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है नहीं, तो इसीलिए लॉ कहता है तैमूर जी जो हैं, तैमूर जी जो हैं वो पार्टनर नहीं बन सकते, वो पार्टनर नहीं बन सकते क्योंकि भैया वो एक माइनर है और कॉन्ट्रैक्ट वाइड रहेगा। बट क्या वो बेनिफिशियरी बन सकते हैं क्या? माइनर बेनिफिशियरी तो बन सकता है। तो सेक्शन 30 बोलता है कि हाँ तैमूर जी आप बेनिफिशियरी तो बन सकते हैं बट पार्टनर नहीं। तो सवाल को बड़े ध्यान से पढ़ना कि क्वेश्चन में क्या पूछा है कि can a minor become a partner in a partnership firm, the answer will be no. And अगर सवाल ये पूछा है can a partner be beneficiary in the firm, the answer will be yes. ठीक है, क्लियर है क्या? यस और नो? Yes sir. सो यही लॉजिक दिया हुआ है जो मैंने अभी आपको बताया। A minor can not be bound by a contract, इसलिए minor can not become a partner because partnership भी एक स्पेशल टाइप का कॉन्ट्रैक्ट है। हाँ, माइनर पार्टनर तो नहीं बन सकता बट यस वो बेनिफिट्स में आ सकता है, लेकिन बेनिफिट्स में आने के लिए एक पॉइंट याद रखना, बेनिफिशियरी अगर बनना है तो उसके लिए उसे चाहिए चली लगेगी with the consent of all the existing partner. ये लिखा होना चाहिए था यार, चलो ठीक है, with the consent of all existing partners, existing partners, ठीक है। चलो अब मान लो, आओ इस केस स्टडी को करा जाए, ठीक है, आओ इस केस स्टडी को करा जाए। तैमूर का बर्थडे देख ले कब होता है, रुको जरा तैमूर का बर्थडे देख लिया जाए। सर क्यों देख रहे हैं सर तैमूर का बर्थडे? अरे बेटा केस स्टडी कैसे बनेगी, दो मिनट दो बस। तैमूर बर्थडे, 20 दिसंबर 2016, 20 दिसंबर 2016 ये उसका बर्थडे हुआ, ठीक है। अब उसको देखते हैं 18 साल कहाँ होते हैं, है ना, 18, वहां पे वो मेजर कौन सी तारीख को होगा ये देखेंगे, ठीक है। ओके सर, ओके सर, तभी तो केस स्टडी बनेगी। हम्म, कैसा नेट है यार, बताओ, 5G के जमाने में जी रहा हूं। हाँ आ गया, 20 दिसंबर 2034, 20 दिसंबर 2034 मेजर हो जाएगा, ये मेजर हो जाएगा, ठीक है। यहां पे इसका बर्थडे हुआ, यहां पर ये मेजर हो गया, ठीक है। 20 दिसंबर 18 साल हो गए ना, 34 माइनस 18, हाँ। और यहां पे मान लो कहीं पे आज क्या तारीख है, आज की लेक्चर की तारीख डाल देता हूं, आज क्या तारीख है, लेक्चर कौन सी तारीख को आ रहा है, 30 अक्टूबर है ना आज, देख लो चेक कर लो, है ना मेरा बच्चा, 30 अक्टूबर है कि नहीं? यस सर 30 अक्टूबर है, अक्टूबर में 2022, 30 अक्टूबर 2022 को हमने उसे बेनिफिशियरी इंट्रोड्यूस कर दिया, बेनिफिशियरी इंट्रोड्यूस कर दिया। कौन सी तारीख को मेरे बच्चा? 30 अक्टूबर को, ठीक है, क्योंकि एज अ पार्टनर तो इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते क्योंकि वो छोटा है, और यहां पर जाके वो बनेगा major. Now the question will come कि जब तक वो मेजर नहीं होता है, यानी जब तक वो माइनर है, तब तक इसके पास क्या-क्या राइट्स रहेंगे और इसकी क्या-क्या लाइबिलिटीज रहेंगी, उस क्वेश्चन को अब हम आंसर करेंगे। क्या-क्या राइट्स हैं माइनर के जब तक वो बेनिफिशियरी है, यानी जब तक वो बड़ा नहीं हो जाता है, और क्या-क्या लाइबिलिटीज रहेंगी। तो देखना, पहला माइनर का राइट है जिसके लिए हमने उसे लाया है, दैट इज उसको मिलेगा एग्रीड शेयर ऑफ प्रॉफिट। उसे फर्म के प्रॉफिट में हिस्सा मिलेगा, जितना भी हमने कहा था उसको जितने परसेंटेज के लिए लाया गया था वो परसेंटेज उसको पक्का पक्का मिलने वाला है। ये तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में देखना और क्या क्या मिलेगा। वो बुक्स को, वो फर्म की बुक्स को एक्सेस भी कर सकता है, इंस्पेक्ट भी कर सकता है, कॉपी। अब मुझे बताओ, माइनर को जब समझता ही नहीं है तो ये राइट उसे क्यों दे रखा है? कह रहे हैं he can have access to inspect to और कॉपी। वो एक्सेस भी कर सकता है, इंस्पेक्ट भी कर सकता है और कॉपी भी कर सकता है, कॉपी भी ले कर सकता है, मतलब कॉपी, अ, जेरोक्स वगैरह निकाल के रख सकता है अकाउंट्स ऑफ द फर्म के। ये राइट माइनर के पास है, ठीक है, ओके। थर्ड राइट जो है वो पार्टनर के ऊपर केस कर सकता है, किसके लिए? दो चीजों के लिए।
अकाउंट्स मांगने के लिए केस कर सकता है या पेमेंट, अपने हिस्से की पेमेंट के लिए केस कर सकता है, बट वो केस तभी कर सकता है ओनली एंड ओनली जब वो फर्म से अपना हिस्सा अलग कर रहा हो, नॉट अदरवाइज। यानी नॉर्मली ये राइट माइनर के पास नहीं है, यानी नॉर्मली एक माइनर केस नहीं कर सकता है दूसरे पार्टनर्स के ऊपर या फर्म के ऊपर, वो केस नहीं कर सकता है नॉर्मली। सिर्फ एक ही ऐसा सिनेरियो है जब वो फर्म को छोड़ रहा है, मतलब वो बेनिफिशियरी नहीं रह रहा है, तो वो अकाउंट्स और पेमेंट के लिए केस कर सकता है, अदरवाइज उसे ये केस करना अलाउड नहीं है। अच्छा, क्या ये राइट्स आपको समझ आ गए? एक और स्पेशल राइट है कि जिस दिन वो मेजर बन जाता है, जिस दिन वो मेजर बन जाता है, कहां बन रहा था वो मेजर मेरे क्वेश्चन में, कौन सी तारीख थी भैया? यानी इस तारीख की बात कर रहे हैं, 20 दिसंबर 2034 की। जिस दिन वो मेजर बन जाता है, ही मे विद इन 6 महीने के अंदर उसे बताना होता है, 6 मंथ के अंदर उसे एक पब्लिक नोटिस देना पड़ता है कि क्योंकि अब वो बड़ा हो गया है, पार्टनर बनने लायक हो गया है, कि वो पार्टनर बनना चाहता है या नहीं बनना चाहता है, ठीक है। बट ये 6 महीने कहां से काउंट होते हैं, ये बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। तो लॉ बोलता है 6 महीने की स्टार्टिंग डेट पता है कहां से है? जिस दिन वो मेजर बना या जिस दिन उसे ये पता लगा कि वो फर्म के अंदर बेनिफिशियरी था, विच एवर इज लेटर से ये 6 मंथ काउंट होते हैं। फिर से बता रहा हूं, जिस दिन वो मेजर बना, ठीक है, या जिस दिन उसे ये बात पता चली कि वो बेनिफिशियरी, क्योंकि ये तो छोटा है, जब इसको बनाया गया होगा इसको क्या ही पता ये बेनिफिशियरी है, है ना, हो सकता है ना इसे ना पता हो, तो जब ये बड़ा हो गया इसे तब भी नहीं पता, तो इसे अगर बाद में पता चला मेजर बनने के भी कुछ साल बाद, तो लॉ कह रहा है 6 मंथ वहां से काउंट होंगे। कहां से? From the date of major और from he himself knowing that he was a beneficiary, whichever is later date से 6 महीने के अंदर इसे पब्लिक नोटिस देना और बताना है कि मैं पार्टनर बनना चाहता हूं या पार्टनर नहीं बनना चाहता हूं। अगर ये 6 महीने के अंदर नोटिस देना भूल जाता है तो लॉ एज्यूम कर लेता है कि माइनर पार्टनर बन चुका है, माइनर पार्टनर बनने के लिए रेडी है। क्या ये बात आपको क्लियर हो गई? यस और नो? तो हमने क्या सीख लिया? राइट सीख लिए। पहला राइट क्या था? शेयर ऑफ एग्रीड प्रॉफिट या एग्रीड शेयर ऑफ प्रॉफिट, एक ही बात है ना यार, क्या है, लो दोबारा लिख देते हैं भैया, चिंता मत करो। एग्रीड शेयर ऑफ प्रॉफिट पहला राइट था, हाँ या ना? Yes sir. सेकंड राइट क्या था? प्रॉफिट मिल गया, हाँ, इंस्पेक्ट कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, कॉपी ले सकते हैं, किस चीज की? अकाउंट्स ऑफ फर्म की। थर्ड राइट क्या था? वैसे ये राइट सिर्फ एक ही केस में होता है, दैट इज सीयू। सीयू कर सकते हैं, बट कब? व्हेन सवरिंग द कनेक्शन, जब आप सवर कर रहे हैं कनेक्शन को, ठीक है।
जब भी आप कनेक्शन को सवर करेंगे फर्म के साथ तो आप कर सकते हैं, और फिर मेजर होते हैं आपको छह महीने के बाद बताना होता है। ये हो गए राइट्स। अब आती है लाइबिलिटीज की बात कि माइनर की लाइबिलिटी क्या है। इसमें तो बहुत बच्चे गलत करते हैं ये वाला पॉइंट। क्या वो कहते हैं माइनर की कोई लाइबिलिटी होती ही नहीं है? The answer is no. ये समझो, मान लो तैमूर की, आप तो जानते हैं तैमूर कितना फेमस है, उसको बहुत सारे ब्रांड एम्बेसडर आते होंगे, मतलब बहुत सारे ब्रांड्स वगैरह उसको आते होंगे और पैसे देते होंगे। तो मान लो उसके पास खुद के दस करोड़ रुपए पड़े हुए हैं तैमूर के पास, ठीक है, ये उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी है, ठीक है, और फर्म में, फर्म में तैमूर के नाम पे सिक्स करोड़ का कैपिटल पड़ा हुआ है, तैमूर के नाम पे सिक्स करोड़ का कैपिटल पड़ा हुआ है। ये फर्म में तैमूर का कैपिटल पड़ा हुआ है और ये फर्म की पर्सनल प्रॉपर्टी है, तैमूर की पर्सनल प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो लॉ कहता है अगर जरूरत पड़ेगी तो हम तैमूर के ये छह करोड़ मार लेंगे, हम ये छह करोड़ मार लेंगे, बट हाँ इसको टच नहीं करेंगे, उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी को टच नहीं करेंगे। यानी the liability of the minor is confined only to the extent of his share in the profits and the property of the firm, यानी फर्म की प्रॉपर्टी और फर्म के प्रॉफिट्स में उसका जितना हिस्सा है वो तो मारा जा सकता है। तो आप ये नहीं कह सकते कि माइनर की कोई लायबिलिटी नहीं है, क्योंकि माइनर की लायबिलिटी है, लेकिन कितनी है, जितना फर्म में उसका हिस्सा था उतनी है, ठीक है। लेकिन माइनर की कोई पर्सनल लायबिलिटी नहीं है, यानी वो अपने पर्सनल एसेट्स में कुछ भी नहीं देगा आपको। और minor can not be declared insolvent, ये तो आप जानते ही हैं। लेकिन अगर फर्म इंसॉल्वेंट हो गई, माइनर तो इंसॉल्वेंट नहीं हो सकता, लेकिन अगर फर्म इंसॉल्वेंट हो गई तो जो उसका हिस्सा था, उसका हिस्सा मतलब किसकी बात कर रहे हैं ये लोग, उसका हिस्सा था मतलब इस छह करोड़ की बात कर रहे हैं ये लोग, तो वो जो छह करोड़ रुपए थे वो ऑफिशियल रिसीवर या असाइनी को मिल जाएगा जो फर्म का अपॉइंट हुआ है। क्लियर है क्या सबको? यस और नो, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, क्लियर है कि नहीं? हाँ सर क्लियर हो गया, very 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 good. पानी पी ले? हाँ हाँ सर पानी पी लीजिए, पानी पीते रहेंगे तो आप अच्छे सिंगर बन पाएंगे, ये भी बात सही है मेरे बच्चा। चलें? हाँ हाँ सर, चलिए सर चलिए। समझ आ रहा है कि नहीं आ रहा है? हाँ सर आ रहा है सर, समझ आ रहा है, फिर ठीक है, गुड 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 गुड। चलो आगे चलते हैं। अब मेजॉरिटी, जब जब वो मेजर बन जाएगा आफ्टर अटेनिंग मेजॉरिटी, या तो वो पार्टनर बनेगा या वो पार्टनर नहीं बनेगा। पार्टनर बनने के क्या तरीके हैं? पहला तरीका है जब वो इलेक्ट करता है, यानी पब्लिक नोटिस देख के डिसाइड करता है कि मैं पार्टनर बनूंगा। और दूसरा मेथड क्या है? When he forget to gives the public notice, forget to gives पब्लिक नोटिस, तो इन दोनों ही रास्तों से वो पार्टनर बन जाता है। बट वो पार्टनर कब नहीं बनता है, सिर्फ और सिर्फ एक रास्ता है, उसको पब्लिक नोटिस में यह लिखना होता है he elects not to become partner, ठीक है, है ना। व्हेन ही बिकम्स पार्टनर, कब? जब इलेक्ट करता है, या तो पब्लिक नोटिस में लिख देता है कि हाँ मैं पार्टनर बनना चाहता हूं, या पब्लिक नोटिस छह महीने में देना भूल जाता है तो, और अगर वो इलेक्ट कर लेता है कि मैं नहीं बनना चाहता हूं तो। नाउ क्वेश्चन कम कि उसकी जब वो पार्टनर बनता है और जब वो पार्टनर नहीं बनता है तो राइट्स एंड लाइबिलिटीज क्या होती हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे when he becomes partner. When he becomes partner, जब माइनर जो है पार्टनर बन जाता है तो क्या होता है। माइनर अगर डिसाइड कर लेता है कि मैं पार्टनर बन रहा हूं या नोटिस देने में फेल हो जाता है, तो लॉ कहता है पहली चीज, अब वो पर्सनली लायबल हो जाएगा, अब वो पर्सनली लायबल हो जाएगा थर्ड पार्टीज को। बट कौन सी डेट से, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, since he was admitted to the partnership. 99% बच्चों का दिल ये कहता है, 99 क्या, मुझे तो लगता है 100% बच्चों का ये दिल कहता है, सर क्या कहता है, क्या कहता है कि वो पब्लिक नोटिस के दिन से लायबल होगा। लॉ कहता है नहीं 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 नहीं, जिस दिन हमने उसे बेनिफिशियरी बनाया था ना, अगर उसने यहां पे डिसाइड कर लिया पार्टनर बनने के लिए तो वो लायबल होगा किस दिन से, जिस दिन से हमने उसे पार्टनरशिप, यानी यहां से लायबल होता है। तो अपने क्लाइंट को ना हमेशा कहना कि भैया पहले तू इलेक्ट कर ले कि पार्टनर नहीं बनेगा और फिर दोबारा ज्वाइन कर, तो क्या होगा ना, फिर उससे वो तभी से लायबल होगा जब दोबारा ज्वाइन करेगा, क्योंकि अगर वो इलेक्ट कर लेगा तो वो खून के आंसू रो सकता है, बिकॉज वो उन सारे एक्ट्स के लिए लायबल हो जाएगा जब बेचारे को समझ भी नहीं थी, जब बेचारे को किसी चीज की समझ भी नहीं थी। क्या ये पॉइंट आपको क्लियर हुआ क्या? यस सर, ये पॉइंट हमें क्लियर हो गया, ठीक है। अच्छा, उसका प्रॉपर्टी में हिस्सा और प्रॉफिट में हिस्सा बदलेगा या सेम रहेगा? लॉ कहता है सेम रहेगा। जो उसे माइनर होने पे जितना प्रॉपर्टी का हिस्सा मिलता था और प्रॉफिट का हिस्सा मिलता था वही सेम हिस्सा इसका कंटिन्यू करेगा। लेकिन अगर वो ये चुनता है कि नहीं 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 मैं पार्टनर नहीं बनना चाहता हूं, तो, तो क्या होगा? तो कह रहे हैं उसकी राइट्स एंड लाइबिलिटी वैसी ही रहेंगी जैसे कि वो माइनर था, जो माइनर की राइट्स एंड लाइबिलिटी थी। और कब तक रहेंगी? डेट ऑफ पब्लिक नोटिस, यानी जिस दिन पब्लिक नोटिस दे दिया, फर्म अलग माइनर अलग, अब इनका कोई रिश्ता नहीं रहा। हिज शेयर, अब उसका शेयर पब्लिक नोटिस की डेट के बाद से लायबल नहीं रहेगा किसी भी चीज के लिए, वो अपना हिस्सा लेके घर जा सकता है, ठीक है। ओके ओके ओके, It may be noted that such minor shall give notice to the registrar as he has or not become a partner. और ये उसे रजिस्ट्रार को भी बताना है, किसको? माइनर को। रजिस्ट्रार को भी बताना है कि वो पार्टनर बनना चाहता है। रजिस्ट्रार यहाँ पे कौन सा रजिस्ट्रार होगा? Registrar of firm. Registrar of firm की बात कर रहे हैं। तो माइनर वाला क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, पेपर में आता है इसलिए मैंने इंपॉर्टेंट बताया। अब आता है ट्रांसफरी ऑफ इंटरेस्ट। इसको एक एग्जांपल से समझते हैं, एक एग्जांपल से समझते हैं तो बेहतर समझेगा। एबीसी बहुत हो गए, बोर हो गया हूं एबीसी लेके, कुछ नया नाम लेंगे, है ना। सविता, मुन्नी, शीला। सविता, मुन्नी, शीला, तीन पार्टनर्स हैं, ठीक है। शीला को पैसों की जरूरत थी, शीला को पैसों की जरूरत थी। मुझे बताओ, जब किसी को पैसों की जरूरत होती है तो वो क्या करते हैं? अपना सामान बेचने या तो बेच देते हैं या गिरवी रख देते हैं। जैसे अगर मुझे पैसों की जरूरत होगी तो मैं भैया कोई सामान, अपना फोन बेच दूंगा, अपनी कार बेच दूंगा, करेक्ट है ना। वैसे ही क्योंकि शीला पार्टनर थी, उसे पैसों की जरूरत थी, तो वो अपना पार्टनरशिप का हिस्सा बेचना चाहती है। वो क्या बेचना चाहती थी? हो सकता है बेचना चाहती हो वो अपना पार्टनरशिप का शेयर, हो सकता है सेल करना चाहती हो, हो सकता है प्लेज करना चाहती हो। तो क्या ये पॉसिबल है? क्या आप अपना पार्टनरशिप का शेयर किसी थर्ड पर्सन को बेच सकते हो क्या, या किसी को प्लेज गिरवी रख सकते हो क्या उसके पास? क्या आप ऐसा कर सकते हो? क्या लॉ अलाउ करता है शीला को अपना पार्टनरशिप? गुड्स तो हम बेच सकते हैं, बट क्या पार्टनरशिप का हिस्सा बेचा जा सकता है? और अगर बेचा जा सकता है तो कहीं ये गुड्स की डेफिनेशन में तो नहीं फॉलो होता जो हमने सेल ऑफ गुड्स एक्ट में पढ़ी थी, every kind of movable property, भले टेंजिबल हो चाहे इंटेंजिबल हो, है ना। तो बहुत प्यारा क्वेश्चन आ गया। तो लॉ कहता है कि शीला को अगर पैसों की जरूरत है तो वो अपना पार्टनरशिप का शेयर बेच भी सकती है, मॉर्गेज भी कर सकती है, प्लेज भी कर सकती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये भी गुड्स ही होता है, ये भी गुड्स ही है। Yes, a share in a partnership is transferable like any other property. जैसे आप बाकी की चीजें बेचते हो वैसे ही इसे भी एक पर्सन से दूसरे पर्सन को ट्रांसफर करा जा सकता है, ठीक है, करा जा सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आप इसे सेल भी कर सकते हैं, आप इसे मॉर्गेज भी कर सकते हैं, या कुछ और भी कर सकते हैं, रेंट पे भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लॉ बोल रहा है, ठीक है।
ओके सर, बट फिर क्वेश्चन आता है जब हम अपना हिस्सा किसी को बेच देते हैं, मान लो शीला ने, शीला ने अपना हिस्सा धन्नो को बेच दिया, शीला ने अपना हिस्सा किसको बेच दिया? धन्नो को बेच दिया। आप मुझे बताओ क्या धन्नो ये पार्टनरशिप का शेयर खरीद के पार्टनर बन जाएगी क्या? अगर शीला ने अपना हिस्सा धन्नो को सेल कर दिया, हमने मा-, बोला कि सेल कर सकता है, लॉ कह रहा है सेल कर सकता है, तो क्या इसका मतलब यह है कि धन्नो जैसे ही पार्टनरशिप का हिस्सा खरीदेगी तो क्या धन्नो पार्टनर बन जाएगी? The answer is no. तो वो पार्टनर नहीं बनती है जब आप बेचते हो वो, फिर धन-, सर धन्नो क्या बनेगी? धन्नो का नाम रखा जाएगा ट्रांसफरी, धन्नो को बोला जाएगा ट्रांसफरी, ठीक है, और शीला को बोला जाएगा ट्रांसफरर, ठीक है, ओके। तो सर अगर वो पार्टनर नहीं बनती है तो फिर वो क्यों खरीद रही है? धन्नो ने क्यों खरीदा जब वो पार्टनर नहीं बन रही है? तो लॉ कहता है हम उसको कुछ राइट्स देते हैं। क्या राइट्स देते हैं? इसके दो टाइप होंगे। क्या राइट्स देंगे? इसके दो टाइप होंगे, यानी खरीदने वाले को, ये बार-बार थ्योरी में आता है क्वेश्चन, और क्वेश्चन में कैसे पूछा जाता है, ट्रांसफरी के दो राइट्स हैं, ड्यूरिंग कॉन्टिन्यूएंस, जब तक फर्म चल रही है, कॉन्टिन्यूएंस ऑफ फर्म, तब क्या राइट रहेंगे, या ऑन डिसोल्यूशन, यानी अगर फर्म ही बंद हो रही है, ऑन डिसोल्यूशन ऑफ फर्म और during continuance of firm, on dissolution of firm, और on retirement of transferring partner, transferor partner, retirement, यानी अगर शीला रिटायर हो रही है तब, या फर्म ही बंद हो रही है तो उसके राइट्स क्या होंगे। तो क्वेश्चन बड़े ध्यान से पढ़ना कि ट्रांसफरी के rights during continuance of firm में पूछे गए हैं या फर्म के बंद होने या रिटायर होने पे पूछे गए हैं, ये दोनों आपको ध्यान रखने हैं। तो लॉ कहता है देखो अगर फर्म कंटिन्यू कर रही है तो क्या राइट्स होंगे, पहला देखना, हाँ, तो सिर्फ और सिर्फ एक ही राइट मिलता है आपको, सिर्फ और सिर्फ एक राइट, that is जितना प्रॉफिट का हिस्सा है बस, यानी धन्नो को सिर्फ क्या मिलेगा, only entitled to receive the share of the profit, यानी जो शीला को प्रॉफिट मिलने वाला था बस वही मिलेगा। वो बुक्स में, वो, वो बिजनेस में हाँ इंटरफेयर कर सकती है कि नहीं, बिजनेस में कौन इंटरफेयर कर सकता है, वो शीला ही कर सकती है, because शीला अभी भी पार्टनर है।
क्या वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स मांग सकती है क्या धन्नो? यानी ट्रांसफरी क्या बुक्स ऑफ अकाउंट मांग सकता है? नहीं। क्या वो बुक्स ऑफ, अ, रिक्वायर मतलब मांग भी नहीं सकता, क्या इंस्पेक्ट कर सकता है? द आंसर इज नहीं। यानी ये तीन चीजें वो नहीं कर सकता है, ना वो बिजनेस में हेरफेर कर सकता है, ना वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स मांग सकता है, ना वो बुक्स ऑफ अकाउंट्स को चेक कर सकता है। सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ उसे प्रॉफिट का हिस्सा मिलेगा, और वो भी वो प्रॉफिट जो एग्री करा है बाकी पार्टनर्स ने, मतलब जो भी अकाउंट्स फाइनल करे हैं उनको वो चैलेंज नहीं कर सकता, यानी अकाउंट्स को वो चैलेंज नहीं कर सकता। तो इसमें एक बड़ी प्यारी केस स्टडी आती है, लाया हूं क्या मैं, एक सेकंड देखता हूं केस स्टडी कहां चली गई। केस स्टडी आओ लाओ मैं ही बना देता हूं केस स्टडी, आ जाओ। देखो क्या हुआ, बेचने के बाद तीनों पार्टनर्स ने प्रॉफिट फाइनल करा 6 लाख रुपए। तीनों पार्टनर ने कितना प्रॉफिट फाइनल करा करंट ईयर का? 6 लाख रुपए। धन्नो कह रही है सविता और मुन्नी को कह रही है कि तुमने धोखा किया है, 6 लाख नहीं प्रॉफिट ज्यादा आना चाहिए, मुझे बुक्स ऑफ अकाउंट्स दिखाओ, मुझे बुक्स ऑफ अकाउंट्स दिखाओ। तो सविता और मुन्नी कहेगी कि लॉ ने तुम्हें ये पावर नहीं दी है, लॉ ने तुम्हें ये पावर नहीं दी है कि तुम बुक्स ऑफ अकाउंट मानो, तुम्हें जो पैसा हमने बताया है 6 लाख रुपए प्रॉफिट, उसमें जितना हिस्सा बनता है शीला का वो बस तुम्हें मिलेगा, बाकी कुछ भी हम तुम्हें नहीं देने वाले हैं। ये बात याद रखना। यानी वो चैलेंज नहीं कर सकती है बुक्स ऑफ अकाउंट्स को, वो बुक्स ऑफ अकाउंट को मांग नहीं सकती है, देख नहीं सकती है, बिजनेस में इंटरफेयर नहीं कर सकती। ये सारे राइट्स उसको लॉ ने नहीं दिए हैं, सिर्फ एक ही राइट दिया है, that is to accept the profit, that is to accept the profit. ठीक है, ओके सर। एंड अगर फर्म बंद हो जाती है या वो पर्सन रिटायर हो जाता है जिसने अपना हिस्सा बेचा था, ट्रांसफर करा था, तो क्या राइट्स होते हैं? तो क्योंकि फर्म बंद हो रही है या फर्म वो जा रहा है तो हिस्सा मिलेगा, अब प्रॉफिट नहीं मिलता, अब एसेट्स में, प्रॉपर्टी में जितना तुम्हारा शेयर था वो मिलेगा। और इस प्रॉपर्टी का हिस्सा निकालने के लिए कि तुम्हें कितना हिस्सा मिलने वाला है, उसके लिए तुम बुक्स ऑफ अकाउंट्स मांग सकते हो, लेकिन कहां से? From the date of dissolution या फ्रॉम द डेट ऑफ, यहां पे एक्चुअली में Retirement भी आना चाहिए था बट नहीं लिखा हुआ लॉ ने, क्या कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, तो from the date of dissolution और from the date of Retirement, वहां से आगे के बुक्स ऑफ अकाउंट मांग सकते हो। क्यों? सिर्फ इसलिए अपना हिस्सा निकालने के लिए कि भैया जाते हुए मुझे कितना हिस्सा मिलेगा, दैट्स इट। यानी पुराने अकाउंट्स आप तब भी नहीं मांग सकते हो, डिसोल्यूशन के बाद वाले ही अकाउंट्स आप मांग सकते हो अपना हिस्सा निकालने के लिए। तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, डिसोल्यूशन वाला आया है या कॉन्टिन्यूएंस ऑफ फर्म वाला आया है, ठीक है, ओके सर। अब थोड़ी सी बे-, अब आएंगी बेसिक बेसिक बातें, बहुत हो गया आना जाना, है ना, अब बेसिक बेसिक बातें फाइनली स्टार्ट हो जाएंगी। चलो आओ बातें करते हैं, आओ मेरे बेटा बातें करी जाए। Four general duties of partner, four general duties of partner, section 9। Law कहता है कोई सी भी पार्टनरशिप हो, लॉ क्या कहता है, कोई सी भी पार्टनरशिप हो, चाहे वो फिर पार्टनरशिप एट विल हो, चाहे वो पर्टिकुलर पार्टनर हो, पर्टिकुलर पार्टनरशिप हो, चाहे वो जनरल पार्टनरशिप हो, चाहे टाइप्स ऑफ पार्टनर में भी एक्टिव हो स्लीपिंग हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सारे पार्टनर्स को ये ड्यूटी निभानी पड़ेगी। ये चार ड्यूटी हर पार्टनर को निभानी है। पहली क्या ड्यूटी है, उसको जो बिजनेस करना है वो ग्रेटेस्ट कॉमन एडवांटेज करना है। ग्रेटेस्ट कॉमन एडवांटेज, इसको समझेंगे, इस वर्ड को जब तक आप समझेंगे नहीं आपको पता ही नहीं चलेगा। मैंने कहा जी ग्रेटेस्ट कॉमन एडवांटेज, आपने भी याद कर लिया, हाँ भैया ग्रेटेस्ट कॉमन, समझ तो लो क्या लिखा है ग्रेटेस्ट कॉमन एडवांटेज। क्या हुआ, एक पार्टनर था, उसको फर्म ने बोला कि जा मार्केट से रॉ मटेरियल परचेज करके ला, ठीक है, जा मार्केट से रॉ मटेरियल परचेज करके ला। अब एक शॉप वो रॉ मटेरियल 10 करोड़ का सेल कर रही है, शॉप वन, और एक शॉप वो रॉ मटेरियल 15 करोड़ का सेल कर रही है। फर्म ने पार्टनर को भेजा कि जा जा रॉ मटेरियल खरीद ला। फर्म ने पार्टनर को भेजा, हे पार्टनर जाके रॉ मटेरियल खरीद ला। एक दुकान पे सेम मटेरियल 10 करोड़ का मिल रहा है, एक दूसरी दुकान पे वही सेम मटेरियल 15 करोड़ का मिल रहा है। मुझे बताओ इस पार्टनर को वो मटेरियल कहां से खरीदना चाहिए? सिर्फ सिंपल दिमाग लगाओ कहां से खरीदना चाहिए, कोई भी अंधा भी बता देगा कि भाई ये शॉप 2 से खरीदना चाहिए, है ना, शॉप 2 से खरीदना चाहिए, ठीक है। सर ये कैसी बात कर रहे हो, शॉप 2 से क्यों खरीदेगा सर, वो तो शॉप 1 से खरीदेगा क्योंकि सस्ता वहां मिल रहा है, तो रॉ मटेरियल परचेज होता है, हमारी कॉस्ट होती है, तो हम तो सस्ते में खरीदेंगे। यही बात, यही बात तो मैं कह रहा हूं, यही बात मैंने इस पार्टनर को भी कही कि तुझे यहां से खरीदना है, बट ये पार्टनर पता है कहां से खरीद के लाया, इस पार्टनर ने फिर भी यहां से खरीदा। पता है क्यों? क्योंकि इस शॉप वाले ने इसकी जेब गर्म कर दी। आहा, इसने 2 करोड़ रुपए, शॉप वाले ने 2 करोड़ रुपए इस पार्टनर को दिए कि तू सामान हमसे खरीदना 15 करोड़ में, और ये पगले ने 15 करोड़ में खरीद लिया, है ना। क्यों, क्यों भैया क्यों? क्योंकि इसे 2 करोड़ रुपए मिल रहे थे। तो लॉ क्या कह रहा है कि ये जो इसने करा ये अपनी ड्यूटी नहीं निभाई, बिकॉज इसकी ड्यूटी क्या थी कि इसे वो डिसीजन लेने थे जिनसे फर्म का फायदा हो, ना कि पर्सनल फायदा। फर्म का फायदा हमेशा देखना पहले जब बिजनेस की डीलिंग्स हो रही हो, to the greatest common advantage, to the greatest common advantage. Firm का फायदा पहले, पर्सनल फायदा बाद में। This is the first duty.
ये तो कुछ भी नहीं। Second duty, just and faithful to each other, क्योंकि पार्टनरशिप है ही कॉन्फिडेंस का चीज है, तो आपको एक दूसरे के साथ फेथफुल रहना है, कभी भी एक दूसरे से झूठ नहीं बोलना है, कभी भी एक दूसरे से झूठ नहीं बोलना है, आपको हमेशा सच ही बताना है। और अगर दूसरा पार्टनर या उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव आपसे कुछ अकाउंट्स, कुछ बात पूछ रहा है, तो आपको उसे हमेशा ट्रू अकाउंट्स ही देने हैं और आपको उसे हमेशा फुल इंफॉर्मेशन ही देनी है। ये चार ड्यूटी हर पार्टनर की है। पहली ग्रेटेस्ट कॉमन एडवांटेज है ना, greatest common advantage, just and faithful to each other, एक दूसरे से फेथफुल रहना। बुक्स ऑफ अकाउंट्स अगर मांगे जाए तो ट्रू अकाउंट्स देना, यानी जो बात आपको पता है, और फुल इंफॉर्मेशन देना, ठीक है। ये चारों बातें सारे पार्टनर्स को करनी है, ऐसा लॉ ने सेक्शन 9 में बोला है। And this section is not subject to contract, मतलब ये तो सबको ही फॉलो करनी है, ये तो सबको ही फॉलो करनी है। अब लॉ कहता है अगर पार्टनर की वजह से लॉस हुआ है फर्म को, अगर पार्टनर की वजह से लॉस हुआ है फर्म को, तो पूछना, क्या पूछना कि वो पार्टनर ने जो लॉस हुआ है फर्म को वो फ्रॉड की वजह से हुआ है या नेग्लिजेंस की वजह से हुआ है। नेग्लिजेंस की वजह से हुआ। जैसे पीछे ही एग्जांपल में मैं जाता हूं, बताओ पीछे फर्म को कितना लॉस हुआ, पहले बताओ फर्म को कितना लॉस हुआ। फर्म को 5 करोड़ का लॉस हो गया, फर्म को 5 करोड़ का लॉस हुआ। बताओ ये इस पार्टनर की नेग्लिजेंस की वजह से हुआ है या आपको फ्रॉड नजर आ रहा है? नेग्लिजेंस या फ्रॉड? सर ये तो साफ दिख रहा है फ्रॉड है, क्योंकि इसको पता था सस्ते में मिल रहा है फिर भी महंगे में खरीदा क्योंकि इसको 2 करोड़। तो लॉ कहता है अगर ये फ्रॉड है, अगर ये फ्रॉड है तो इस पार्टनर को इंडेमनीफाई करना पड़ेगा, इंडेमनीफाई करना पड़ेगा। क्या? टू फर्म, फर्म को इंडेमनीफाई करना पड़ेगा। कितना अमाउंट जो फर्म को लॉस हुआ है, कितना लॉस हुआ था फर्म को? 5 करोड़। इसने 2 करोड़ लिए हैं, बट लॉ ने कहा है अगर पता पकड़ा गया ये, देखो सजा तो तभी मिलती है ना जब पकड़े जाते हो, लॉ में तो बहुत सारी चीजें लिखी होती है। तो अगर ये पकड़ा जाता है तो इसे फर्म को 2 करोड़ नहीं देने पड़ेंगे जो इसे मिले थे, फर्म को कितना लॉस हुआ है वो देना पड़ेगा। फर्म को तो 5 करोड़ का लॉस हुआ है तो ये फर्म को 5 करोड़ भरेगा, ठीक है। अगर नेग्लिजेंस होती, नेग्लिजेंस मतलब क्या? मतलब उस पार्टनर को पता ही नहीं था कि कहीं किसी और शॉप पे 10 करोड़ का भी मिल जाता है और वो बेचारा बेवकूफों की तरह 5-15 करोड़ में खरीद लाता है। ऐसा नॉर्मली हमारे साथ होता है, मम्मी कहती है जाके टमाटर ले आ, मार्केट में रेट चल रहा होता है भैया 20 रुपए, हम 40 रुपए के खरीद लाते हैं क्योंकि हमें नॉलेज ही नहीं होती कि मार्केट में टमाटर का रेट क्या चल रहा है। ऐसे ही अगर उस पार्टनर को बेचारे को पता ही नहीं था कि मार्केट में वो सामान 10 करोड़ का भी मिल सकता है और वो 15 करोड़ का ले आया, so this is not fraud. उसने इंटेंशनली डिसीव करने के लिए करा है क्या?
नहीं। उसने क्यों करा है? बिकॉज नेग्लिजेंस था, उसने ध्यान से चेकिंग नहीं करनी। तो यहां पर भी वो इंडेमनीफाई करेगा, यहां पर भी वो क्या करेगा? इंडेमनीफाई करेगा। यहां पर भी वो पांच करोड़ रुपए देगा फर्म को। तो सर आपने चार्ट में अलग अलग क्यों बताया? फ्रॉड एंड नेग्लिजेंसी कर देते हैं, अननेसेसरी स्पेस को वेस्ट करते हो आप। बेटा सुन लो, अगर फ्रॉड होता है तो ये चीज मैंडेटरी है, अगर फ्रॉड होता है और पकड़े जाते हो तो मैंडेटरी है इंडेमनीफाई करना, बट अगर नेग्लिजेंस होता है तो लॉ ने लिखा हुआ है सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट। लॉ ने क्या लिखा हुआ है? सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट, मतलब बाकी पार्टनर्स अगर अप्रूव करे तो इसकी ये गलती माफ करी जा सकती है, बट ये गलती उसकी माफ नहीं होगी, वो गलती उसकी माफ भी करी जा सकती है। क्लियर है क्या? इसीलिए मैंने दोनों को अलग अलग बनाया, इसीलिए मैंने ये किसी और सेक्शन, वो सेक्शन थर्टीन में आता है, ये सेक्शन टेन में ही बात हो जाती है। चलो क्लियर है सबको? यस और नो? यस सर, क्लियर हो गया सर आपने जो भी कहा। गुड मेरे बच्चा, very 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 good. आगे चलते हैं। पार्टनर के क्या क्या राइट्स उसके पास हैं बिजनेस से रिलेटेड, क्या क्या राइट्स उसके हैं, है ना, और क्या क्या ड्यूटीज उसको करनी है, ये हमें कैसे पता चलेगा? लॉ कहता है भैया ये आपको अगर पता करना है कि अगर आप कल को पार्टनरशिप में एंटर कर जाते हो, किसी के साथ आपने पार्टनरशिप खोल ली, तो आपके क्या हक है ये आपको कैसे पता चलेगा, है ना, आपकी क्या ड्यूटीज, आपको क्या काम करना है वो कैसे पता चलेगा? तो लॉ कहता है सबसे इंपॉर्टेंट है कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन द पार्टनर, यानी पार्टनर ने जो भी कॉन्ट्रैक्ट में राइट्स एंड ड्यूटीज एग्री करी है वही राइट्स एंड ड्यूटीज आप करेंगे, but this is subject to the provisions of the act. लेकिन अगर एक्ट में कुछ और ड्यूटीज दी हुई है, जैसे अभी हमने जनरल ड्यूटीज पढ़ी ना चार, वो कॉन्ट्रैक्ट में नहीं दी हुई, वो कहां दी हुई है? एक्ट में दी हुई है। तो आपको यानी आपके दो सोर्स हो गए। अगर आपको पता करनी है ना राइट्स एंड ड्यूटीज, तो there are two sources. Source one, कितनी प्यारी बात लिखी है, source one is act, partnership act में जो दिया हुआ है वहां से राइट्स एंड ड्यूटीज पता चल जाएंगी। और सोर्स टू, सोर्स टू क्या है आपकी राइट्स एंड ड्यूटीज का, that is contract between the partner, जो कि ओरल भी हो सकता है, एक्सप्रेस भी हो सकता है, इंप्लाइड, उससे फर्क नहीं पड़ता। कॉन्ट्रैक्ट एक्सप्रेस हो, इंप्लाइड हो, एक्सप्रेस में भी ओरल या राइटिंग हो, फर्क नहीं पड़ता। लेकिन राइट्स एंड ड्यूटीज या तो कॉन्ट्रैक्ट से आएंगी या आपकी एक्ट से आएंगी, या तो कॉन्ट्रैक्ट से आएंगी या एक्ट से आएंगी। जैसे एक्ट से अभी हमने चार ड्यूटीज पढ़ी, चार ड्यूटीज क्या पढ़ी कि ग्रेटेस्ट कॉमन एडवांटेज में होना चाहिए भैया, है ना, है ना, वो सारी चार ड्यूटीज हमने पढ़ी थी। और कॉन्ट्रैक्ट में सोर्स टू में जो भी आपने कॉन्ट्रैक्ट में राइट्स एंड ड्यूटीज लिए हैं वो भी आएंगी, ठीक है।
अच्छा, अगर कॉन्ट्रैक्ट की ड्यूटीज में राइट्स एंड ड्यूटीज को चेंज करना है, यानी कॉन्ट्रैक्ट में अगर हेरफेर करनी है तो वो कैसे होगा? With the consent of all the partner. वो पार्टनर की कंसेंट से आप चेंज कर सकते हो, वो पार्टनर की कंसेंट से आप चेंज कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि क्या जब आप किसी पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर हो तो क्या आप कोई और बिजनेस कर सकते हो? I am not talking about competing business, I am talking about any other business including competing business. अभी हमने एक टॉपिक पढ़ा था जिसमें जाने वाला पार्टनर कर सकता है या नहीं, जिसमें जाने वाला पार्टनर कर सकता है या नहीं, उस पर चर्चा करी थी। अब उस पर नहीं हो रही है, अब क्या चर्चा हो रही है, कंफ्यूज मत होना। अब चर्चा हो रही है कि भैया जो पार्टनर है अभी गया नहीं है, वो फर्म में काम कर रहा है, क्या वो पार्टनर कोई और बिजनेस, और बिजनेस वहां पे कॉम्पिटिंग था, यहां पे सिर्फ और बिजनेस की बात हो रही है, और मतलब कोई भी बिजनेस क्या वो कर सकता है जब वो पार्टनर है? तो लॉ कहता है यस, लॉ कहता है यस कर सकता है, कौन रोक रहा है, कर सकता है। बट अगर उसने कॉन्ट्रैक्ट में रेस्ट्रिक्शन डाल दिया, अगर कॉन्ट्रैक्ट में रेस्ट्रिक्शन डाला हुआ है कि वो नहीं कर सकता है, तो वो नहीं कर पाएगा, तो वो नहीं कर पाएगा। कर सकता है बट अगर कॉन्ट्रैक्ट में रेस्ट्रिक्शन है कि कोई और पार्टनर भैया दूसरा काम नहीं करेगा तो वो नहीं कर सकता है। अदरवाइज वो लॉ तो बोलता है करने में कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर कॉन्ट्रैक्ट में ही पार्टीज ने डिसाइड करा है तो हम क्या करते हैं, उनकी मर्जी भैया, कॉन्ट्रैक्ट में डिसाइड हुआ है तो वो कर सकते हैं, और वो एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट भी होगा। क्यों? क्योंकि agreement in restraint of trade वाला पॉइंट यहां पर नहीं लगता है, because that is an exception. ठीक है, ओके सर, ओके सर। चलिए, तो मैंने आपको बताया था कि अभी अभी बताया था अभी कि राइट्स एंड ड्यूटीज के दो सोर्स है, source one act, source two contract. तो मैं आपको कॉन्ट्रैक्ट के बता सकता हूं कि कॉन्ट्रैक्ट से राइट्स एंड ड्यूटीज क्या आ रही है, नहीं बता सकती क्योंकि वो तो हर कॉन्ट्रैक्ट में अलग होगी, हर पार्टनरशिप के कॉन्ट्रैक्ट में। तो मैं आपको क्या सिखाऊंगा, मैं आपको सिर्फ सिखाऊंगा लॉ में राइट्स एंड ड्यूटीज क्या है, और वो भी देखो subject to contract, subject to contract, यानी कॉन्ट्रैक्ट में कुछ और लिखा होगा तो वो लगेगा, अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ नहीं लिखा हुआ है तो ये बातें याद रखना। यानी कॉन्ट्रैक्ट में कुछ और एग्री करा तो वो राइट्स एंड ड्यूटीज, और अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ नहीं लिखा हुआ है तो जो मैं अभी पढ़ाने वाला हूं। इसलिए मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था कि प्रोविजन जिनके आगे ये बात लिखी हुई है ना सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट, वो बड़े खतरनाक प्रोविजन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि आपको यह भी याद रखना है कि लॉ में ये लिखा है और यह भी याद रखना है कि भैया वहां पे कॉन्ट्रैक्ट से इस लॉ की कोई इज्जत नहीं रह जाएगी, हट जाएगा। चलो, सबसे पहला है सारे के सारे पार्टनर्स को बिजनेस में पार्ट लेने का हक है। यानी अगर 10 पार्टनर है तो लॉ कहता है अगर आपने कुछ और एग्री नहीं करा है तो 10 के 10 पार्टनर्स को कॉन्ट्रैक्ट में, बिजनेस में पार्ट लेने का हक दिया गया है। बट अगर मैंने ये एग्री करा कि नहीं सिर्फ 5 लोग काम करेंगे और 5 लोग नहीं करेंगे, 5 लोग काम करेंगे और 5 लोग नहीं करेंगे, तो क्या होगा?
तो फिर पांच लोग करेंगे और पांच लोग नहीं करेंगे। जैसे मैं यहां पे एक केस स्टडी लाया हूं, देख रहा सेम इसी पॉइंट के ऊपर है, फर्स्ट पॉइंट के ऊपर एक एग्जांपल कर लूंगा ना तो आपको क्लियर हो जाएगा मुझे लगता है। मैनेजमेंट, मैनेजमेंट पावर, एक पार्ट, एक पार्टनर की जो मैनेजमेंट पावर थी बिजनेस की, वो इंटरफेयर करी गई और हमने उसको रॉन्गफुली करने से मना कर दिया। रॉन्गफुली मतलब वो करना चाहता था मैनेज बिजनेस को, बट हमने उसे नहीं करने दिया। तो क्या कोर्ट इंटरफेयर कर सकता है क्या? क्या आप कोर्ट के पास जा सकते हो क्या कि भैया लॉ ने तो मुझे राइट दिया हुआ है, लॉ ने तो मुझे राइट दिया हुआ कि हर पार्टनर जो है बिजनेस में मैनेज कर सकता है, बट ये लोग मुझे बिजनेस मैनेज नहीं करने दे रहे हैं। The answer is yes. Court आपको इंजंक्शन लगा देगा। इंजंक्शन मतलब बाकी पार्टनर्स को रोक देगा ये करने से कि भैया अब आप इस पार्टनर को मत रोकना, अब आप इस पार्टनर को नहीं रोकेंगे, ये भी अब बिजनेस में कंडक्ट में पार्ट लेगा। But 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 अगर आपने, अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट में ही ये एग्री करा था कि उस पार्टनर को पावर नहीं मिलेगी, यही बात पहले ही एग्री हो चुकी है कॉन्ट्रैक्ट में कि उसको पावर नहीं मिलेगी, फिर कोर्ट इंटरफेयर नहीं करेगा, फिर कोर्ट इंटरफेयर नहीं करेगा। ठीक है, सारे पार्टनर्स को डिलीजेंटली अपनी ड्यूटीज निभानी है, डिलीजेंटली अपनी ड्यूटीज निभानी है सारे के सारे पार्टनर्स को। ठीक है, ये भी बोला गया। फिर अगर बिजनेस का कोई भी मैटर है और डिसीजन लेना है, बिजनेस का कोई मुद्दा है जिस पर डिसीजन लेना है कि ये चीज खरीदनी चाहिए या नहीं खरीदनी चाहिए, ये चीज करें या नहीं करें, इस एम्प्लॉय को रखना है या नहीं रखना है, कोई भी डिसीजन, हर पार्टनर को हक है कि वो अपना ओपिनियन रख सकता है कि ये करना है या नहीं करना है। यानी every partner has a right to express his opinion. Her partner के पास राइट है ओपिनियन देने का, किस चीज का, कि भैया बिजनेस में ये वाला डिसीजन लेना चाहिए या नहीं। बट आखिरी में सुनी किसकी जाएगी? कह रहा अगर वो एक नॉर्मल मैटर है तो मेजॉरिटी ऑफ द पार्टनर्स की सुनी जाएगी। यानी अगर दस पार्टनर थे, छह पार्टनर बोल रहे हैं करना चाहिए और चार पार्टनर बोल रहे हैं नहीं करना चाहिए, तो लॉ कहता है मेजॉरिटी पार्टनर बोल रहे हैं तो बिजनेस में वो चीज होगी, बिजनेस में वो चीज होगी। लेकिन अगर आप फर्म का धंधा ही चेंज करना चाहते हैं, आपने धंधा खोला था किसी और चीज का और अब आप किसी और चीज में जाना चाहते हैं, तो उसके लिए सारे पार्टनर्स की कंसेंट लगेगी। यानी अगर आप बिजनेस का नेचर ही चेंज कर देना चाहते हैं, change in nature of firm, तो लॉ कह रहा है भाई फर्म के बिजनेस में तो आपको सारे, फिर आपके दस के दस पार्टनर्स हाँ बोलने चाहिए, तभी आप उसे चेंज कर सकते हैं। ठीक है, और सारे ही पार्टनर और उनके एजेंट, सारे ही पार्टनर और उनके एजेंट, और अगर पार्टनर मन जाता है तो उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव को राइट है, किस चीज का राइट है, बुक्स को एक्सेस करने का, यानी वो एक्सेस कर सकता है, चाहे तो चेक भी कर सकता है और चाहे तो कॉपी भी ले सकता है। यानी वो पार्टनर, पार्टनर का एजेंट, और अगर पार्टनर मर गया है तो उसका लीगल रिप्रेजेंटेटिव क्या कर सकता है, बुक्स की एक्सेस ले सकता है, इंस्पेक्ट कर सकता है और कॉपी ले सकता है। But these all rights are again subject to contract, these all rights are again subject to contract. Clear है क्या आपको? यस और नो? बट यहां पे अभी खत्म नहीं हुए हैं, अभी तो पढ़ा रहा हूं, अभी तो चल रहे हैं, अभी तो बेटा स्टार्ट करा है मैंने। राइट्स एंड ड्यूटीज तो बहुत बड़ा चैप्टर है, है कि नहीं? हाँ या ना? Yes sir. Partner is not entitled to any remuneration for taking part in conducts of business. पहले लॉ ने कहा कि हर बंदा पार्टनर जो है वो बिजनेस में हिस्सा ले सकता है। फिर लॉ ने देखो एक प्यारी बात कही, कह रहा है लेकिन बिजनेस में भाग लेने के लिए आपको कोई अलग से सैलरी, कोई कमीशन, कोई बोनस, इस तरह की चीजें नहीं मिलेंगी, सिर्फ आपको प्रॉफिट मिलता है, ये नहीं मिलेगा। लेकिन again this is subject to contract, यानी अगर आप चाहें तो पार्टनर को रेम्यूनरेशन दे सकते हैं अगर बाकी पार्टनर्स ने एग्री करा। इस पे थोड़ा सा डिटेल डिस्कशन करते हैं, ऐसे मजा नहीं आएगा, ऐसे मजा नहीं आएगा, इस पे तो डिटेल डिस्कशन करना पड़ेगा। देखो, no partner is entitled to receive remuneration, उसको प्रॉफिट के अलावा कोई रेम्यूनरेशन नहीं देंगी। बट अगर आपने कोई एग्रीमेंट करा हुआ है, अगर आपके बीच कोई एग्रीमेंट है, एक्सप्रेस एग्रीमेंट है, तो रेम्यूनरेशन मिलेगी क्या? यस। बट यहां पे एक और स्पेशल पॉइंट है, क्या है? अगर फर्म कस्टमरी, यानी फर्म में नॉर्मली ये कस्टम है रेम्यूनरेशन पे करना, तो फिर भले ही एग्रीमेंट नहीं भी होगा बट फर्म में कस्टम है तो आपको पे करनी पड़ेगी, या अगर आप पहले से ही फर्म में पे करते आए हो तो भी आपको पे करनी पड़ेगी, तो भी आपको पे करनी पड़ेगी। इसमें देखो मैं क्वेश्चन लाया हूं, आपको समझ आएगा। मोनी टोनी, दो लोग थे, मोनी और Tony, were partners in the firm M S Moto and com. इनका एक फर्म है जिसका नाम क्या है, Moto and Co. They admitted Soni as partner, एक न्यू पार्टनर आया जिसका नाम क्या है, सोनी, ठीक है, in the firm and he is actively engaged in day to day activities, और वो काम भी यानी एक एक्टिव पार्टनर है। ट्रेडिशन है फर्म का कि सारे एक्टिव पार्टनर्स को, देखो क्या सोनी एक एक्टिव पार्टनर है? यस, क्योंकि वो एक्टिवली एंगेज्ड है, और फर्म का ट्रेडिशन है यानी कस्टम है कि सारे एक्टिव पार्टनर्स को बीस हजार रुपए पर मंथ रेम्यूनरेशन दी जाएगी, बट इसका कोई एक्सप्रेस एग्रीमेंट नहीं है, इसका कोई एक्सप्रेस एग्रीमेंट नहीं है। सोनी के आने के बाद मोनी और टोनी इन दोनों को तो सैलरी मिल रही थी, करेक्ट, लेकिन सोनी को एग्रीमेंट वो लोग नहीं दे रहे थे। सोनी ने कहा भाई जब तुम सैलरी ले रहे हो तो मुझे भी तो सैलरी दो, बट उन लोगों ने कहा क्योंकि एक्सप्रेस एग्रीमेंट नहीं है तो तुम्हें सैलरी नहीं मिलेगी। आप बताइए indian partnership act 1932 को ध्यान में रखते हुए क्या सोनी को भी सैलरी मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए? तो फिर से आपको ले जाता हूं इस वर्ड पे कि लॉ कहता है अगर आपके यहाँ ट्रेडिशन या कस्टम है, फिर चाहे एक्सप्रेस एग्रीमेंट हो चाहे नहीं हो, आपको रेम्यूनरेशन पे करनी पड़ेगी। यानी लॉ कहेगा सोनी सोनी अखियों वाले, ओ कहां चला गया मैं गाने में, सोनी को भी मिलेगी, सोनी को भी रिम्यूनरेशन मिलेगी, भले ही एक्सप्रेस एग्रीमेंट नहीं है। क्यों मिलेगी? बिकॉज ट्रेडिशन है उस फर्म का, कस्टम है उस फर्म का, तो इसको भी आपको देनी पड़ेगी। आप दोनों ले रहे हो तो इसने क्या गुनाह किया है, आप दोनों ले रहे हो तो इसने क्या गुनाह किया है। क्लियर है क्या ये पॉइंट आपको? यानी रिम्यूनरेशन नॉर्मली नहीं मिलती है, बट अगर कोई एक्सप्रेस एग्रीमेंट है या अगर कस्टम ट्रेडिशन है तो फिर देनी पड़ती है, तो फिर देनी पड़ती है। अच्छा, प्रॉफिट और लॉस, प्रॉफिट और लॉस जो होता है, अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट में कुछ नहीं लिखा है तो वो इक्वली शेयर होता है amongst the partner, amongst every partner वो इक्वली शेयर होता है अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ और नहीं लिखा है तो। ठीक है। Interest on capital, there are two types of interest जो पार्टनर को मिलते हैं, interest on capital, interest on advances और loan. Interest on capital, interest on advances on loan. Law कहता है कि इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हम नॉर्मली नहीं देते अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ नहीं लिखा है और कोई ट्रेडिशन नहीं है फर्म का, तो हम नॉर्मली इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं देते हैं। बट अगर आपने एग्री कर लिया कि हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल देंगे, ठीक है, तो वो हमेशा आउट ऑफ प्रॉफिट ही दिया जाएगा, यानी फर्म को जिस साल प्रॉफिट होगा उस साल इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दिया जाएगा, लेकिन जिस साल वो लॉस में आएगी और उसके पास कोई रिजर्व एंड सरप्लस में पैसा नहीं पड़ा होगा तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे नहीं किया जाएगा। ठीक है, ओके सर। लेकिन अगर मैं बात करूँ कैपिटल से ऊपर जो अमाउंट आता है दैट इज एडवांसेस और लोन, उस पे भले ही कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हो चाहे नहीं लिखा हो, लॉ कह रहा है कि हम क्या देंगे, 6% पर एनम के हिसाब से देंगे इंटरेस्ट, 6% पर एनम के हिसाब से इंटरेस्ट देंगे। और अगर पार्टनर ने इमरजेंसी में कोई लायबिलिटी करी है या कोई भी काम किया है तो हम उसको इंडेमनीफाई कर देंगे। ठीक है, ओके सर। अभी आगे जाके डिटेल में और पढ़ेंगे, चिंता मत करो। ये हो गया ना, हाँ हाँ, तो मैंने आपको बताया इंटरेस्ट ऑन कैपिटल अगर एक्सप्रेस एग्रीमेंट है तो पे करना पड़ेगा, कोई कस्टम है तो पे करना पड़ेगा, या अगर लॉ बोलता है तो पे करना पड़ेगा। तो तीन रास्ते हैं। नॉर्मली हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं देते हैं, बट अगर कोई एक्सप्रेस एग्रीमेंट है यानी पार्टनर्स ने आपस में डिसाइड करा है, या कस्टम ट्रेडिशन चलता आ रहा है तो भी देना पड़ेगा, या अगर लॉ की रिक्वायरमेंट है तो भी देना पड़ेगा, तो भी देना पड़ेगा। ठीक है, ओके। और इंटरेस्ट ऑन एडवांसेस 6% पर एनम पे देंगे, और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल किस रेट पे देंगे, वो कहते हैं इंटरेस्ट ऑन कैपिटल उस रेट पे देंगे जो भी आपने एग्री करा था। ठीक है, okay. While interest on capital account ceases to run on dissolution, The interest on advances keep running even after the dissolution. ये एक केस स्टडी अभी तक तो नहीं आया, बट मुझे लगता है बन के आ सकता है, इसलिए मैं केस स्टडी खुद बना के ले आया हूं। देखना इस लाइन को समझाने के लिए जो अभी अभी समझेंगे। देखो क्या लिखा हुआ, कह रहा है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल तो आपको डेट ऑफ डिसोल्यूशन तक मिलेगा, बट इंटरेस्ट ऑन एडवांसेस आपको कब मिलेगा? Till the date of actual payment, till the date of actual payment. एक क्वेश्चन करेंगे तो समझ आ जाएगा। एबीसी एक एबीसी तीन पार्टनर थे फर्म में, एबीसी एंड को में। ए ने कंट्रीब्यूट करे तीन लाख, उसने तीन लाख दिए एज कैपिटल और दो लाख दिए as advance to the firm. एक अप्रैल 2022 को उसने तीन लाख और दो लाख दिए, तीन लाख कैपिटल दो लाख वो। कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है कि कैपिटल पे इंटरेस्ट पांच परसेंट पर एनम मिलेगा, पांच परसेंट पर एनम मिलेगा, और कॉन्ट्रैक्ट साइलेंट है इंटरेस्ट ऑन एडवांस पे। बताओ अगर इंटरेस्ट ऑन एडवांस पे साइलेंट है तो कितना मिलेगा? छह परसेंट पर एनम मिलेगा। फर्म ने तीस जून 2022 को डिसॉल्व कर लिया, खुद को डिसाइड कर लिया कि बंद करेंगे फर्म। दोनों कैपिटल और एडवांस वापस करे गए इकतीस अगस्त को डिसोल्यूशन के इतने दिन बाद जाकर उन्हें पैसा मिला, क्योंकि पहले एसेट बिकेंगे, तीस जून को तो डिसाइड हुआ है, फिर एसेट बिकेंगे, फिर लाइबिलिटीज पे करी जाएंगी, तो करते करते इकतीस अगस्त को आपको बताना है कितना इंटरेस्ट जो है पेबल होगा। ए इंटरेस्ट ऑन कैपिटल पे कितना मिलेगा, इंटरेस्ट ऑन एडवांसेस पे कितना मिलेगा। तो सॉल्व करके दिखाता हूं। Interest on capital, interest on capital बताओ प्रिंसिपल अमाउंट कितना है? तीन लाख रुपए, थ्री लाख इंटू ये कहां तक मिलेगा मेरे बच्चा? एक अप्रैल से लेके तीस जून तक, क्योंकि डेट ऑफ डिसोल्यूशन पे खत्म हो जाता है, लॉ बोलता है। तो एक अप्रैल से तीस जून मतलब कितने महीने हो गए? अप्रैल मई जून, तीन महीने। किस रेट पे मिलेगा? कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हुआ है पांच परसेंट, तो फाइव अपॉन हंड्रेड। करो फटाफट। कैल्सी कहां गया मेरा? रुको एक सेकंड, कैल्सी ले लेता हूं। कैल्सी कैल्सी, हाँ भैया कैल्सी कैल्सी, आओ जरा दिखाएं तुम्हें कैलकुलेशन। कहाँ गया यार कैल्सी? चोरी हो गया क्या फोन में से? मिल गया भाई, मिल गया। हाँ, तीन लाख इंटू तीन इंटू पांच डिवाइड बाय ट्वेल्व हंड्रेड, तीन हजार सात सौ पचास रुपये मिलेगा। देख लेना कैलकुलेशन, मेरे हिसाब से तो यही आएगा, ठीक है। और अगर मैं बात करूं इंटरेस्ट ऑन एडवांस की, तो ये कितने महीने तक मिलेगा? अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, पांच महीने मिलेगा। ये इस डेट तक मिलेगा, और वो भी छह परसेंट के हिसाब से अमाउंट पे दो लाख, तो दो लाख इंटू छह परसेंट, इसलिए हंड्रेड लगा देता हूं, जब छह परसेंट लिख दिया तो या तो हाँ परसेंट लिख लो या हंड्रेड लिख लो, है ना। हाँ, उसके बाद महीने कितने निकाले थे मैंने, महीने ने कितने निकाले थे मैंने, डिवाइड में तो ट्वेल्व ही रहेगा क्योंकि बारह ही महीने होते हैं। अप्रैल मई जून जुलाई अगस्त, मई जून जुलाई अगस्त, पाँच महीने ना। हाँ, तो पाँच महीने में अमाउंट निकालो कितना आ रहा है, दो लाख। बताओ, मैथ्स के सवाल कर रहा हूँ मैं लो में, कभी देखा है तुमने मैथ्स के सवाल करते हुए? मुझे करने पड़ते हैं बेटा, करने पड़ते हैं। इंटू कितना आ रहा है यार, मेरा तो कैलसी नहीं चल रहा है, तुम ही बता दो यार, तुम तो मेरे दोस्त हो अच्छे, अपनी सर की मदद नहीं करोगे बताओ? अपने सर की मदद नहीं करोगे तो किसकी करोगे? पांच हजार रुपए ये मिलना चाहिए। इंटरेस्ट ऑन कैपिटल लेकिन तभी मिलेगा जब प्रॉफिट होगा, but interest on advances profit नहीं भी होगा तो भी मिलता है। क्लियर है क्या आपको? यस और नो? यस सर, एकदम क्लियर हो गया है। तो ये याद रख लेना। अच्छा, क्योंकि मेरे वैसे तो मुझे लगता है मंथ वाली ही कैलकुलेशन पूछेंगे, बट अगर मंथ के बीच में आया तो आप डेज में भी निकाल सकते हो। यहाँ पे बारह की जगह डिवाइड बाय तीन सौ पैंसठ और जितने डेज आएंगे ऊपर डेज में भी आप कैलकुलेट कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी। I hope this point is clear, I hope this point is clear, ठीक है, ओके। नाउ नेक्स्ट पॉइंट क्या बोलता है कि every partner has the right to be indemnified by the firm in respect of payments made and liabilities incurred by him in the ordinary and proper conduct of the business of the firm as well as in the case of the emergency. Simple सा केस है, दो एग्जांपल लूंगा, एग्जांपल वन, एग्जांपल टू। फर्म को रॉ मटेरियल की जरूरत थी, फर्म को रॉ मटेरियल की जरूरत थी जो दस लाख रुपए का आना था, ठीक है। फर्म को रॉ मटेरियल की जरूरत थी तो दस लाख का आना था। फर्म के पास उस टाइम पे इतना कैश नहीं था, तो पार्टनर सी ने फर्म के बिहाफ पे दस लाख पे कर दिया। मुझे बताओ, अगर पार्टनर सी ने फर्म के बिहाफ पे दस लाख पे करा है, पे किसको करना था? फर्म को करना था, बट फर्म के पास पैसे नहीं थे तो सी ने पे कर दिया। तो लॉ कहता है अगर सी ऑर्डिनरी बिजनेस में कुछ काम फर्म के बिहाफ पे करता है तो फर्म उसको कंपनसेट करेगा, यानी फर्म उसे कितने रुपए देगा? दस लाख रुपए देगा। That's it. Example number two है इमरजेंसी सिचुएशन का।
फर्म के फैक्ट्री में फायर लग गई, फायर लग गई, तो पार्टनर सी ने क्या करा, पार्टनर सी ने, पार्टनर सी क्या करेगा, हम फायर लग गई तो फोन करेगा किसको, फायर ब्रिगेड को, करेक्ट। फायर ब्रिगेड वाले को फोन करेगा और फायर वाले जब आएंगे तो उन्हें क्या देगा, ये लोग आग बुझाएंगे लेकिन कुछ पैसे लेके जाएंगे, तो वो पैसे सी ने पे करे, तो वो पैसे जो सी ने पे करे हैं, तो लॉ कह रहा है इमरजेंसी केस में जो ऑर्डिनरी पर्सन खर्चा करता, अगर वो आपके पार्टनर ने खर्चा करा है तो आप उसे वो भी रिम्बर्स करेंगे। यानी आप उसको दो चीज रिम्बर्स करेंगे, अगर नॉर्मल बिजनेस है, नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में वो कुछ पे कर रहा है तो भी इंडेमनीफाई कर देना, अगर इमरजेंसी में कुछ कर रहा है जो एक नॉर्मल बंदा खर्चा करता ही करता, फर्म को बचाने के लिए, फर्म की है ना आग बुझाएगा तभी तो, नहीं तो फर्म का तो सब कुछ जल जाएगा, तो इसीलिए आप उसे रिम्बर्स करेंगे ये पैसा भी, ठीक है। Okay sir, okay sir. Next आता है concept what is partnership property and फिर आएगा व्हाट इज पार्टनर्स प्रॉपर्टी। तो पार्टनरशिप प्रॉपर्टी में तीन चीजें आती हैं, एक, दो और तीन। इसको हम एक एग्जांपल से समझेंगे। एबीसी ने एक फर्म खोली, एबीसी ने फर्म खोली, ठीक है, ध्यान देना, हाँ, फर्म ओपन करी जिसका नाम था X Y Z and co. ABC ने एक फर्म खोली जिसका नाम था X Y Z and co. अब हुआ क्या, इस फर्म ने क्या करा, इस फर्म में से ए ने रुपीज टेन लाख कैपिटल दिया, बी ने रुपीज फाइव लाख कैपिटल दिया, सी ने मशीनरी दी, सी ने मशीनरी एज कैपिटल दी, मशीनरी एज कैपिटल दी। कोई दिक्कत? नो सर, नो प्रॉब्लम। तो ए ने दस लाख कैपिटल दी, बी ने पांच लाख कैपिटल दी और सी ने मशीनरी एज कैपिटल डाली। तो लॉ कहता है ये जो तीनों कैपिटल आई है ना, ये फर्म की प्रॉपर्टी है। ये क्या है? This is the firm property, ठीक है। अब फर्म क्या करेगा, फर्म ने इन पंद्रह लाख रुपए से पंद्रह लाख रुपए का रॉ मटेरियल मंगा लिया, मान लो पंद्रह लाख रुपए का रॉ मटेरियल मंगा लिया। तो ये जो पंद्रह लाख से रॉ मटेरियल आया है ना, ये भी फर्म की प्रॉपर्टी है। यानी फर्म में जो हम कैश लाए थे और जो मशीनरी लाए थे वो भी फर्म की प्रॉपर्टी थी, और अगर फर्म कुछ एक्वायर करता है वो भी फर्म की प्रॉपर्टी है। मान लो ये X Y Z and firm 20 साल पुरानी हो गई, 12 इयर्स ओल्ड हो गई, तो मार्केट में अब इसकी गुडविल बन जाएगी कि नहीं, मार्केट में लोग इसे जानने लगेंगे कि नहीं, तो गुडविल ऑफ बिजनेस वो भी फर्म की ही रहेगी। तो यही चीज बेटा यहां लिखी हुई थी, यही चीज मेरे बच्चा यहां लिखी हुई थी, क्या कि पहली चीज पार्टनर जो एज अ कैपिटल कंट्रीब्यूट करते हैं, चाहे वो प्रॉपर्टी हो, राइट हो, इंटरेस्ट हो, यानी कोई टेंजिबल चीज या इंटेंजिबल। कई बार क्या होता है, कोई पार्टनर ना मशीनरी ना लाके कोई कॉपीराइट ले आता है, कॉपीराइट ले आता है, तो उसकी बात कर रहे हैं। या अगर कोई चीज खरीदता है फर्म, अगर कोई चीज खरीदता है, परचेज करता है या खुद से बनाता है, वो भी पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी है। और गुडविल ऑफ द बिजनेस, जो इतने सालों में बिजनेस की गुडविल बनती है, वो भी पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी है। तो पार्टनरशिप प्रॉपर्टी में कितनी चीजें आती है, तीन चीजें आती हैं, ठीक है। एक जो पार्टनर्स ने कंट्रीब्यूट करा वो, चाहे वो कैश हो, चाहे वो, अ, टेंजिबल इंटेंजिबल हो, जो फर्म ने खरीदा वो, और फर्म की गुडविल जो अपने आप जनरेट होती गई, ये तीन चीजें आपकी पार्टनरशिप प्रॉपर्टी में आती हैं, ठीक है। क्लियर है क्या यहां तक? यस सर, ये क्लियर हो गया। Now what is the property of partner? Partner की प्रॉपर्टी क्या है? पार्टनर की प्रॉपर्टी का मतलब है जो सिर्फ और सिर्फ पार्टनर यूज कर सकता है, वो पार्टनर की प्रॉपर्टी होता है। अब आप ओनरशिप को जानते हो, मैंने आपको सिखा दिया था ओनरशिप का मतलब क्या होता है, मतलब जिसको सिर्फ मैं यूज कर सकता हूँ या मेरे कहने पे कोई और यूज कर सकता है, जिसके सारे राइट्स मेरे पास हैं। कब सिखाया था? सेल ऑफ गुड्स एक्ट में ओनरशिप का मतलब मैंने आपको सिखाया था, ठीक है। जो the property which exclusively belong to that person, तो वो पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी नहीं होती है। अब देखना, मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, आप मुझे बताना ये पार्टनर की प्रॉपर्टी है या फर्म की प्रॉपर्टी है? पार्टनर की प्रॉपर्टी है या फर्म की प्रॉपर्टी है? एक्स ने फर्म को बिल्डिंग दे दी एज कैपिटल, एज कैपिटल। आप मुझे बताओ, एक्स ने फर्म को बिल्डिंग दी एज कैपिटल, क्या ये बिल्डिंग फर्म की प्रॉपर्टी है या एक्स की मानी जाएगी? किसकी मानी जाएगी? फर्म की मानी जाएगी। वेरी वेरी गुड। एक्स ने फर्म को बिल्डिंग रेंट पर दे दी, फर्म ने, अ, एक्स ने फर्म को बिल्डिंग दी, यहाँ पर भी बिल्डिंग दी थी, यहाँ पे, यहाँ पे एज अ कैपिटल कंट्रीब्यूट कर दी, यहाँ पे रेंट पे चढ़ा दी दस हजार रुपए पर मंथ। अब किसकी प्रॉपर्टी मानी जाएगी? एक्स की प्रॉपर्टी मानी जाएगी। फर्म सिर्फ उसको क्या कर रही है, यूज कर रही है। तो यही लाइन यहाँ लिखी हुई है, आप उसे पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी मत मानने लगना जस्ट बिकॉज वो पार्टनरशिप में यूज हो रही है, जस्ट बिकॉज वो पार्टनरशिप में यूज हो रही है, क्योंकि प्रॉपर्टी तब तक पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी नहीं बनती है जब तक एग्रीमेंट नहीं होता है, यानी जब तक एक्स ये डिसाइड नहीं करता है। और ये कैसे पता चलता है? ये पता चलता है इंटेंशन से, इंटेंशन से। सर ये बात तो हमें क्लियर होगी, लेकिन एक और बात बताओ, क्या बताऊँ बेटा, क्या बताऊँ कि सर पार्टनरशिप प्रॉपर्टी के और क्या क्या नाम है? बेटा पार्टनरशिप प्रॉपर्टी का नाम है, इसे हम पार्टनरशिप एसेट भी कहते हैं क्योंकि पार्टनरशिप के एसेट्स होते हैं, इसे हम ज्वाइंट स्टॉक भी कहते हैं क्योंकि ये ज्वाइंटली ओन्ड होती है, इसे हम कॉमन स्टॉक भी कहते हैं और इसे हम ज्वाइंट स्टेट भी कहते हैं, इसे हम ज्वाइंट स्टेट भी कहते हैं। क्लियर है क्या सबको? यस और नो? यस सर, क्लियर है। नाउ द क्वेश्चन कम, हमें कैसे पता चलेगा कि वो प्रॉपर्टी पार्टनर की है या पार्टनरशिप की है? अभी मैंने आपको सिखा दिया ना, क्या हमने इस एग्जांपल में देखा, इसमें भी बिल्डिंग दे रहा था, इसमें भी बिल्डिंग दे रहा था, यानी हमें पता किससे चलता है? इंटेंशन से पता चलता है कि पार्टनर ने किस इंटेंशन से पार्टनरशिप फर्म को दिया है। नहीं तो हमें एग्रीमेंट से पता चल जाता है कि उसने एग्रीमेंट क्या किया है फर्म के साथ। हमें इंटेंशन और एग्रीमेंट से पता चल जाता है कि भैया कि वो पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी बन चुकी है, है ना, या वो पार्टनर की ही प्रॉपर्टी है अभी तक। नाउ अगर वो पार्टनर की प्रॉपर्टी है, ओ पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी है, तो उसका यूज कैसे कर सकते, मतलब लॉ क्या बोल रहा है, how to use, how to use partnership property. तो लॉ कहता है अगर पार्टनर्स ने कुछ और डिसाइड नहीं करा है तो पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी का सिर्फ और सिर्फ एक यूज है, सिर्फ और सिर्फ एक यूज है, that is, that is exclusively for the purpose of business of firm, for the purpose of business of firm. आप पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी को पर्सनल कामों के लिए यूज नहीं कर सकते हैं, सिर्फ बिजनेस, फर्म के बिजनेस के लिए फर्म की प्रॉपर्टी यूज होगी। But again a very difficult section, why? Because यहां पे क्या लिखा हुआ है, सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट, यानी क्या पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी किसी और पर्पस के लिए भी यूज हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, अगर बाकी पार्टनर्स एग्री कर रहे हैं तो करो। बाकी पार्टनर्स ने अगर कॉन्ट्रैक्ट में एग्री करा है कुछ और करने के लिए तो वो कर सकते हैं, बट अगर कुछ भी एग्री नहीं करा है तो there is only one use of partnership property, that is for the purpose of business of firm, not the partners business. Firm के बिजनेस के लिए वो यूज हो सकती है। केस स्टडी ले लूं क्या इस पे? बताओ, तुम लोग बोलोगे तो केस स्टडी ले लेंगे। हाँ सर, केस स्टडी ले लो।
ए और बी पार्टनर्स हैं, ए और बी पार्टनर्स हैं, ठीक है, किस चीज में? कार रेंट पे। उन्होंने कार्स ले रखी है और वो कार क्या देते हैं? रेंट पे देते हैं अपने क्लाइंट्स को, इस बिजनेस में कार को रेंट में देने में। अब ए को अपनी गर्लफ्रेंड को घुमाने लेके जाना था, ए को अपनी गर्लफ्रेंड को घुमाने लेके जाना था, तो वो उसने क्या करा, उसने कार उठाई पार्टनरशिप की और पार्टनरशिप की कार उठा के अपनी गर्लफ्रेंड को ड्रॉप करने चला गया, या जहां भी जो भी जहां भी छोड़ना था या लेने जाना जो भी था वो करने उसने कार, यानी उसने पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी किस लिए यूज करी बेटा, किस लिए यूज करी? पर्सनल पर्पस के लिए यूज करी। लॉ कह रहा है आप ये नहीं कर सकते हो, लॉ कह रहा है आप ये नहीं कर सकते हैं। बट हाँ, अगर ए और बी ने आपस में एग्री करा है कि भैया आप अपने पर्सनल पर्पस के लिए भी यूज कर सकते हैं, तो वो क्या कर सकता है? बिल्कुल ए सिर्फ और सिर्फ तब यूज कर सकता है अगर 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 उसने क्या किया होगा, कॉन्ट्रैक्ट किया होगा पहले बी के साथ। बट अगर नहीं किया और आप कर देते हैं तो आपको कार का रेंट पे करना पड़ेगा फर्म को, आपको कार का रेंट पे करना पड़ेगा फर्म को, जितना भी लगा होगा आपकी गर्लफ्रेंड के लिए वो सारा रेंट आपको फर्म को इंडेमनीफाई करना पड़ेगा, बिकॉज आपने फर्म की प्रॉपर्टी बिना कॉन्ट्रैक्ट के आपने यूज करी है, बिना कॉन्ट्रैक्ट के आपने यूज करी है, ठीक है। यस सर। आपने सर एक और पॉइंट भी बताया था, क्या बताया था कि प्रॉपर्टी में तीन चीजें आती हैं, उसमें थर्ड चीज क्या थी? उसमें थर्ड चीज थी सर गुडविल। उसमें थर्ड चीज क्या थी? बिजनेस की गुडविल। तो सर गुडविल क्या होती है, पहले एक बार लेमन लैंग्वेज में समझ लेते हैं। What is goodwill, what is goodwill, बहुत लेमन लैंग्वेज में समझूंगा। देखो, मैंने एक नई कंपनी खोली है जिसका नाम है छाता, और छाता के मैं चप्पलें बनाता हूं, छाता ब्रांड के अंदर मैं चप्पलें बनाता हूं। और वहीं आप एक दुकान पे गए जहां पे बाटा की चप्पल मिलती है। मुझे बताओ दोनों का रेट सेम लिखा हुआ है, रुपीज हंड्रेड, रुपीज हंड्रेड। दोनों की आपने क्वालिटी भी चेक कर ली एक बार, आपने देखा यार चप्पल दोनों की एकदम सेम दिख रही थी, सेम चप्पल दिख रही थी। सौ रुपए में चाटा ले लो, सौ रुपए में बाटा ले लो, सौ रुपए में चाटा ले लो भैया, सौ रुपए में बाटा ले लो, चप्पल ले लो चप्पल, ठीक है। मुझे बताओ एक कस्टमर कौन सी खरीदना चाहेगा? क्या कहता है आपका दिल, क्या कह रहा है भैया? आपका दिल क्या कह रहा है? आपका दिल कह रहा है भैया जो लोग हैं वो कौन सा खरीदेंगे? बाटा की खरीदेंगे। क्यों? गुडविल। मार्केट में इतने टाइम से बैठा और चप्पलों के लिए इतना पॉपुलर है, इसलिए लोग खरीदना चाहते हैं, लोग इसलिए खरीदना चाहते हैं। एक और एग्जांपल ले लेते हैं, एग्जांपल्स की कमी थोड़ी है।
मैं फोन बेच रहा हूं जिसका नाम है बनाना, आई बनाना नहीं, जिसका नाम है बनाना, हाँ बनाना कंपनी का फोन है एक तरफ और एक तरफ एप्पल कंपनी का फोन है। एक तरफ बनाना कंपनी का फोन, एक तरफ एप्पल। बनाना कंपनी का फोन 45,000 का है और एप्पल कंपनी का फोन 46,000 रुपीज का है। बताइए आप कौन सा खरीदना चाहेंगे? बनाना कंपनी का फोन ले लो, एप्पल कंपनी का फोन ले लो। ऑब्वियसली एक बंदा एप्पल कंपनी के ऊपर जाएगा क्योंकि उसे पता है हजार रुपए देके एक ट्रस्ट मिल रहा है एप्पल का, एक ट्रस्ट। ये जो ट्रस्ट है यही तो गुडविल है जो इतने इतने सालों में बनाई है, बस यही गुडविल है। तो उसी की बात कर रहे हैं कि जो गुडविल भी होती है नॉर्मली वो किसकी होती है? पार्टनरशिप की होती है। यही एक बारी पढ़ लेते हैं कि एक्ट में क्या लिखा हुआ है। तो सेक्शन 14 बोलता है कि भैया जो गुडविल होती है बिजनेस की वो फर्म की प्रॉपर्टी होती है but subject to a contract, यानी नॉर्मली वो प्रॉपर्टी फर्म की है, ठीक है, बट अगर कॉन्ट्रैक्ट में कुछ और लिख दिया तो वो किसी पार्टनर की भी हो सकती है, वरना वो फर्म की ही रहती है। But this section does not define the term goodwill, but इस सेक्शन में गुडविल के क्या होती है वो पता ही नहीं। अब देखो इन्होंने क्या लिखा, कह रहे गुडविल वो कॉन्सेप्ट है जो समझने में तो which is easy to understand, मैंने अभी आपको समझाया आप समझ गए, बट डिफिकल्ट टू डिफाइन। कह रहे गुडविल समझ में तो आता है लेकिन डिफाइन करने नहीं आता है। वाह, है ना गुडविल को। लेकिन अगर हम डिफाइन करें तो it is a value of the reputation, जो बिजनेस की रेपुटेशन है जिसकी वजह से वो ज्यादा प्रॉफिट कमा रहे हैं नॉर्मल लेवल से। कितनी टेक्निकल बातें करने हैं कि नॉर्मल लेवल से। देखो इन्होंने क्या कहा, इन्होंने कहा बनाना कंपनी जितना प्रॉफिट कमाएगी उससे ज्यादा प्रॉफिट एप्पल कंपनी कमाएगी। क्यों? Because of its goodwill. क्यों? क्योंकि गुडविल वो रेपुटेशन है, वो रेपुटेशन की वैल्यू है जो कि जो कि एप्पल कंपनी जिस वजह से, जिस रेपुटेशन की वजह से ज्यादा प्रॉफिट कमाएगी। और ये ज्यादा प्रॉफिट क्यों कमा रही है? बिकॉज इसके फोन ज्यादा बिक रहे हैं। क्यों बिक रहे हैं? बिकॉज इसकी गुडविल है। वही बात इन्होंने ऐसे लिख दी, हाँ या ना? यस सर, बात क्लियर हो गई, ठीक है। तो जब भी जब भी पार्टनरशिप बंद होती है ना, जब भी पार्टनरशिप बंद होती है तो हम कहते हैं पार्टनर को प्रॉपर्टी में हिस्सा मिलता है, पार्टनरशिप प्रॉपर्टी का। और क्योंकि गुडविल पार्टनरशिप की प्रॉपर्टी होती है इसीलिए हर पार्टनर को गुडविल में भी हिस्सा मिलता है, अगर कुछ और कॉन्ट्रैक्ट में ना लिखा हो तो, क्योंकि ये सबको मिलता है। और अगर आप गुडविल को सेल कर देते हैं, अगर आप गुडविल को सेल करते हैं अलग से, तो सारे पार्टनर्स को उसमें भी हिस्सा मिलता है। और साथ में यही है कि सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट की भैया आप जब गुडविल बेचते हो तो आप कोई और बिजनेस नहीं कर सकते हैं सिमिलर स्पेसिफाइड लिमिट और स्पेसिफाइड टाइम में। क्यों? बिकॉज रीजनेबल अगर कंडीशन लगाई है तो वो agreement in restraint of trade का एक्सेप्शन होता है। क्या यहां तक क्लियर है कि मेरे बच्चा? जल्दी बताओ, यहां तक क्लियर हो गया भैया? यहां तक क्या आपको पॉइंट्स क्लियर हैं? यस सर, नो?
क्लियर है भाई, क्लियर है, सब कुछ क्लियर है, ग्रेट। चलो आगे चलते हैं, बात करते हैं पर्सनल प्रॉफिट्स। पर्सनल प्रॉफिट्स अगर कोई पार्टनर कमाता है, इसमें दो अलग-अलग बातें लिखी हुई हैं, पहली बात और दूसरी बात, और इसको तो हमेशा ही ध्यान रखना, subject to contract between the partners, ठीक है। अगर कोई पार्टनर प्रॉफिट कमाता है पर्सनली फॉर हिमसेल्फ, मतलब पर्सनली कोई प्रॉफिट कमा रहा है, किससे? फर्म की किसी ट्रांजैक्शन से या फर्म की प्रॉपर्टी यूज करके, जैसे मैंने भी आपको बताया था ना कि फर्म की प्रॉपर्टी बिजनेस के लिए यूज होनी चाहिए, ना कि अपने पर्सनल फायदे के लिए। फर्म की प्रॉपर्टी यूज करके या फर्म का नाम यूज करके, ठीक है, तो वो प्रॉफिट जो उसने कमाया है वो फर्म को पे करेगा, ठीक है। इसका एक एग्जांपल है, let's read it. A B C and D establish partnership business for refining sugar. चार पार्टनर्स है, किस चीज का बिजनेस है? शुगर को रिफाइन करने का, यानी शुगर तो है उनके पास, उसको और क्लियर करते हैं और साफ करते हैं। A who was himself a wholesale grocer, वो खुद ही होलसेलर था ए, तो उसको काम दिया गया कि तुम जाओ और जाके शुगर खरीद के लाओ ताकि हम रिफाइन कर सके, यानी उसे रॉ मटेरियल लाने का काम दिया गया। As a wholesale grocer A को पूरी मार्केट्स का पता था कि कब मार्केट गिरता है शुगर में, कब मार्केट बढ़ता है, उसे सब कुछ पता था, ठीक है। ही हैड ऑलरेडी, उसने पहले से ही शुगर खरीद के रखी हुई थी कम दामों पर, which he sold to the firm when it was in need of some without informing the partner. उन्होंने पार्टनर्स को नहीं बताया और उसने पहले रखी थी। The sugar had belong to him, it was held. अब उसने क्या करा कि उसने सस्ते दामों पे जो शुगर खरीदी थी, ए ने जो सस्ते दामों पे शुगर खरीदी थी वो फर्म को बेच दी, वो अपनी फर्म को बेच दी, ठीक है, वो अपनी फर्म को महँगे पे बेच दी, यानी प्रॉफिट। यानी मान लो अगर उसने सौ रुपए में खरीदी थी तो उसने दो सौ रुपए में purchase price PP, selling price दो सौ, सौ रुपए प्रॉफिट कमा लिया हर केजी शुगर पे। तो लॉ कहता है, लॉ ने क्या कहा, अगर आपने पर्सनल प्रॉफिट कमाया है फर्म की किसी ट्रांजैक्शन से तो आपको वो अकाउंट फॉर करना पड़ेगा, फर्म को वापस देना पड़ेगा, यानी जितना भी प्रॉफिट ए ने कमाया होगा he has to pay it to the firm lawfully, ठीक है। बट अगेन क्या लिखा हुआ है, Subject to contract between the partners, यानी अगर पार्टनर्स ने पहले ही एग्री करा हुआ है कि भैया हाँ ए जो है अपनी खरीद के बेच सकता है और फायदा कमा सकता है, फिर ए को फर्म को पैसा नहीं देना है। ठीक है, तो क्वेश्चन में ध्यान से पढ़ना कि क्या कॉन्ट्रैक्ट हुआ है पार्टीज के बीच में पहले या नहीं हुआ हुआ है। अगर कुछ भी नहीं लिखा है तो आप मान लेना ऐसा कोई भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। सेकंड केस पढ़ते हैं, सेकंड केस पढ़ते हैं। अगर पार्टनर कॉम्पीटिंग बिजनेस करता है, ठीक है, लॉ कहता है कि आप बिजनेस कर सकते हो, बट अगर आप कॉम्पीटिंग बिजनेस करते हो जब आप पार्टनर हो तो आपको कॉम्पीटिंग बिजनेस में सारा का सारा प्रॉफिट जितना भी हुआ है वो आपको फर्म को पे करना पड़ेगा, वो आपको फर्म को पे करना पड़ेगा। सिंपल सा एक एग्जांपल है, देखना। एबीसीडी ने एक बिजनेस स्टार्ट करा, सोल्ट को इंपोर्ट करेंगे फॉरेन पोर्ट से एंड उसको बेचेंगे चितागोंग में। चितागोंग में मुझे लगता है ये इंडिया के बाहर आता है चितागोंग, जहां तक मुझे याद आ रहा है, तो यानी इंपोर्ट करके एक्सपोर्ट करेंगे। ए ने क्या करा, कुछ ट्रांजैक्शन सोल्ट की ऑन his own account, खुद से मंगाई चुपचाप और बाहर बेच दी, which were found to be of the same nature as the business carried on by the partnership, यानी कॉम्पीटिंग बिजनेस करा एक पार्टनर ने, तो लॉ ने कहा it was held that A was liable to account to the firm for profits of the business so made by him. और ये भी अगेन सब्जेक्ट टू कॉन्ट्रैक्ट, अगर बाकी पार्टनर्स ने अलाउ करा हुआ है तो वो कर सकता है, लेकिन अगर अलाउ नहीं करा और वो चुपके से कर रहा है तो उसे ये वाला पैसा जो है वो देना पड़ेगा। अब कई बच्चों को ना बड़ी सारी कंफ्यूजन होने लगती है कॉम्पीटिंग बिजनेस को लेकर, तो मुझे लगता है मुझे एक थोड़ा सा क्लैरिटी इस पे प्रकाश डाल देना चाहिए ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे। ठीक है, पहले बात करते हैं आउटगोइंग पार्टनर की। क्या आउटगोइंग पार्टनर कॉम्पीटिंग बिजनेस कर सकता है? क्या आउटगोइंग पार्टनर कॉम्पीटिंग बिजनेस कर सकता है? द आंसर इज, अगर आपने कोई एग्रीमेंट नहीं करा, if no agreement, if no agreement in restraint, अगर आपने कोई उसे रोका नहीं है तो यस ही कैन डू. ठीक है, और इफ आपने उसके साथ एग्रीमेंट करा है कि वो नहीं करेगा इन रिस्ट्रेंट, तो वो कर सकता है क्या? तो फिर वो बिजनेस नहीं कर पाएगा क्योंकि उसने एग्री करा है कि वो नहीं करेगा। क्लियर है? और जब वो यहां पे बिजनेस कर रहा है, है ना, कॉम्पीटिंग बिजनेस कर सकता है अगर आपने उसे रोका नहीं है, तो yes he can do the business, but उसको वो बातों का याद ध्यान रखना है कि वो फर्म का नाम नहीं यूज करेगा, फर्म का काम कर रहा है वो नहीं दिखाएगा और सॉलिसिट नहीं करेगा कस्टमर्स को। अब जो पार्टनर आउटगोइंग नहीं है, जो पार्टनर है current partner, he is currently a partner, अगर वो करंट पार्टनर है, ठीक है, तो क्या वो बिजनेस कर सकता है? अब बिजनेस दो टाइप के होते हैं, एक होता है कॉम्पीटिंग बिजनेस और एक होता है अदर देन कॉम्पीटिंग बिजनेस। हाँ या ना, जल्दी बताओ। अदर देन कॉम्पीटिंग बिजनेस, एक होता है कॉम्पीटिंग बिजनेस और एक होता है other than competing business. Excuse me, हाँ ठीक है, business, competing business, other than competing business. Competing business पहली चीज है, क्या वो बिजनेस भी कर सकता है कोई भी? द आंसर इज यस, अगर आपने कोई एग्रीमेंट नहीं करा है तो वो कर सकता है। कॉम्पीटिंग बिजनेस करेगा तो वो क्या करेगा? प्रॉफिट्स रीपे करेगा to the firm, provided again this is also subject to contract, repay करेगा। But other than competing business करेगा, नो नीड टू रीपे, फिर चाहे कॉन्ट्रैक्ट में लिखा हो चाहे नहीं लिखा हो, no need to repay. So business कर सकता है कि नहीं कोई और? यस कर सकता है, प्रोवाइडेड आपने कोई कॉन्ट्रैक्ट में ये ना कराओ कि कोई और काम नहीं कर सकता है। और अगर आपने कोई और काम नहीं करा और वो कर सकता है तो कॉम्पिटिंग बिजनेस करेगा तो प्रॉफिट रिपे करेगा फर्म को, अदर देन कॉम्पिटिंग बिजनेस है तो नो नीड टू रिपे। चलो ठीक है, ये ऑलरेडी भी हम देख चुके थे कि चेंज फर्म के कॉन्स्टिट्यूशन में चेंज कब कब माना जाता है, जब कोई नया पार्टनर आता है या पार्टनर्स आते हैं, जब कोई नया पार्टनर आता है या पार्टनर आते हैं, व्हेन सम पार्टनर और पार्टनर गोज आउट, जब भी कोई पार्टनर या पार्टनर जाते हैं, जब भी कोई पार्टनर पार्टनर आते हैं, या जब आपने पार्टनरशिप करी थी कौन से वाली, एक बिजनेस करने के लिए आपने कोई पार्टनरशिप करी थी ए बिजनेस करने के लिए, और अब आप बी बिजनेस करना चाहते हो, तो भी हम बोलेंगे बिजनेस फर्म का कॉन्स्टिट्यूशन चेंज हो गया। या पार्टनरशिप जो आपने करी थी when where the partnership business is carried on after the expiry of term fixed, यानी आपने तीन महीने के लिए करी थी पार्टनरशिप बट तीन महीने खत्म हो गए उसके बाद भी कंटिन्यू कर रहे हो, तो हम बोलेंगे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ फर्म चेंज हो गया। इन चारों चीजों में माना जाता है कॉन्स्टिट्यूशन चेंज हो गया। बट क्वेश्चन ये नहीं है कि कॉन्स्टिट्यूशन चेंज हो गया, क्वेश्चन तो मेन ये है कि जो राइट्स एंड ड्यूटीज पहले थी एडमिशन से पहले, अब एडमिशन के बाद क्या होंगी। जो राइट्स एंड ड्यूटीज डेथ से पहले थी, अब डेथ के बाद क्या होगी फर्म में। जो राइट्स एंड ड्यूटीज पार्टनरशिप के ए बिजनेस में थी, अब बी बिजनेस में कैसी रहेंगी, क्योंकि अभी आपने राइट्स एंड ड्यूटीज सीखी है कैसे, there are two sources and rights and duties जो business carried on fix period के लिए था उसके बाद क्या होंगी। तो ये सेक्शन बोलता है, देखना सेक्शन बोलता है सेक्शन सत्रह, सेक्शन सत्रह बड़ी प्यारी बात बोलता है, कहता है According to section 17, according to section 17, simple सा आंसर इसमें दिया हुआ, सिंपल कह रहे हैं जैसे पहले थी वैसे ही रहेंगी जितनी पॉसिबल है। They were immediately before the change as far as may be, यानी अगर फर्म एक्सपायर होगी और आप उसके बाद कंटिन्यू कर रहे हैं तो वो बिल्कुल एक्सपायरी से पहले जैसी राइट्स एंड ड्यूटीज थी, एक्सपायरी से पहले पार्टनर्स की जो राइट्स एंड ड्यूटीज थी वही रहेंगी as far as may be possible. और जहां पे आप कोई नया बिजनेस स्टार्ट करते हैं वहां पर भी सेम रहेंगी as far as possible. Simple सी बात, कोई नई बात लिखी नहीं, कह रहा है भैया जो पहले थी राइट्स एंड ड्यूटीज वही सेम रहने वाली है, लेकिन कितनी, जितनी पॉसिबल हो पाएंगी, जितनी पॉसिबल हो पाएंगी। बट अगर आपने कुछ और एग्री करा है, अगेन अगर आपने नई फॉर्म के लिए कुछ और एग्री करा है तो वो चलेगा, बट अगर कुछ भी एग्री नहीं करा, यानी सिंपल सी बात है, एक एग्जांपल लेता हूं, आपने 3 मंथ के लिए एक पार्टनरशिप खोली थी जिसमें ए को बोला था, ए को बोला था तू परचेज देखेगा, तू परचेजेस देखेगा, और बी को बोला था तू सेल देखेगा। ए को परचेज देखने को बोला और बी को सेलिंग पार्ट देखने को बोला। 3 महीने बाद ये एक्सपायर हो गई, लेकिन आपने फिर भी कंटिन्यू करी और आपने कुछ भी डिसाइड नहीं करा, तो लॉ कह रहा है ए अभी भी परचेजेस देखेगा और बी अभी भी सेलिंग देखेगा, यानी राइट्स एंड ड्यूटीज सेम रहेंगी। इवन आपने पहले कहा था कि 3% per annum interest on capital मिलेगा, तो यहां पर अगर आपने कुछ और एग्री नहीं करा है तो 3% पर एनम ही आपका कंटिन्यू करने वाला है। बस इतनी ही बात वो कह रहा है, अगर कुछ और एग्री नहीं किया है तो। फाइनली अब कुछ जाके मजे वाली चीजें आप स्टार्ट हुई, जहां पे बच्चा ऐसे ऐसे हो जाता है, ऐसे ऐसे कह रहा है ये क्या हो रहा है भैया, ये क्या चालू हो गया है, वो चीज अब चालू हो गई है। वैसे भी अंत में रखी गई है, अब तक तो बच्चा पहले ही गिर चुका होगा, है ना। बहुत साहसी और वीर बच्चे ही बचे होंगे, करेक्ट। वीर कुमार वर्मा, जिंदगी हमेशा आपको मौका देती है एक बारी वीर बनने का, आपको बस साहस दिखाना है। तो जो बच्चे अब तक बचे हैं, इतने घंटे होने के बाद भी यहाँ पे टिके हुए हैं, उनके लिए तालियां मेरी तरफ से। चलो स्टार्ट करते हैं म्यूचुअल एजेंसी का कॉन्सेप्ट, है ना। म्यूचुअल एजेंसी का कॉन्सेप्ट सिखाने से पहले सिखाऊंगा एजेंसी का कॉन्सेप्ट, फिर ले जाऊंगा म्यूचुअल एजेंसी के कॉन्सेप्ट पे। What is agency, technical language में नहीं सिखाऊंगा, एकदम सिंपल भाषा में बताऊंगा। What is agency, what is agency, ठीक है। मान लो ए को अपना घर सेल करना है, प्यारा होम लिख देता हूं, प्यारा घर।
ए को अपना प्यारा घर बेचना है, इसने एक एजेंट अपॉइंट करा मिस्टर जेड। इसने एक एजेंट अपॉइंट करा, इस पर्सन को बोला कि हे एजेंट, तू मेरा घर, मैं तुझे काम दे रहा हूं, तू मेरा घर मिनिमम 2 करोड़ में बिकवा देना। ठीक है, तो यहां पे लॉ कहता है A is a principal and mister Z is the agent. और एजेंट नॉर्मली कोई मेरा घर बेच नहीं सकता, अगर ए का ये घर है तो कोई ऐसे नहीं बेच सकता। जेड के पास बेचने की पावर कैसे आई? क्योंकि प्रिंसिपल ने उसे क्या दी है? अथॉरिटी दी है। और वो भी कौन सी अथॉरिटी दी है मेरे बच्चा? Express authority. मैंने उसे बताया है कि हाँ तेरे पास ये पावर है, अब तू मेरा घर 2 करोड़ में सेल करा सकता है। That is known as express authority. तो प्रिंसिपल एजेंट को अथॉरिटी देता है, क्या देता है? वो भी कौन सी दी है? एक्सप्रेस अथॉरिटी दी है कि जेड। अब जेड ने क्या करा? जेड ने ए की कार बेच दी, जेड ने ए की कार बेच दी। मुझे बताओ क्या जेड ए की कार बेच सकता है या नहीं बेच सकता है? जल्दी बताओ, क्या जेड के पास ए की पावर है कि वो ए की कार बेच दे? The answer is no, the answer is no. But why, why he does not have the power? Why he does not have the power? उसका रीजन है मेरे बच्चा, उसका रीजन है क्योंकि हमने अथॉरिटी उसे घर सेल करने की दी थी, ना कि कार सेल करने के लिए। इसीलिए एजेंट वो सिर्फ उतना ही है जितनी हमने उसे पावर दी थी हमारे बिहाफ पे। यानी एजेंट मेरे बिहाफ पे काम कर रहा है और वो उतना ही काम कर सकता है जितनी मैंने उसे अथॉरिटी दी थी। ठीक है, ओके सर। अब उसने मान लो मेरा घर 1 करोड़ में बेच दिया, मैंने उसे कितने में बेचने को कहा था? मिनिमम 2 करोड़ में, बट उसने कितने में बेच दिया? 1 करोड़ में। अगेन जेड अपनी अथॉरिटी में नहीं है, यानी जेड जो है एज अ एजेंट उसे वही करना है जो मैंने कहा था, जितनी मैंने उसे पावर दी है वो ये सब कर सकता है। This is the concept of agency. बदले में जेड नॉर्मली कमीशन चार्ज कर सकता है, कमीशन चार्ज नहीं भी कर सकता, वो जेड के ऊपर है। But this is a valid contract always, चाहे विद कंसिडरेशन हो चाहे विदाउट कंसिडरेशन हो, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट यही बोलता है। ठीक है, अब आते हैं म्यूचुअल एजेंसी कॉन्सेप्ट पे, जो कि एक पार्टनरशिप में लगता है। ठीक है, मान लो there are three, three partners लूं, टू पार्टनर्स लूं, तीन ले लेता हूं, थोड़ा सा बढ़िया रहेगा। ए बी सी तीन पार्टनर्स हैं, तो म्यूचुअल एजेंसी का कॉन्सेप्ट बोलता है, देखना हाँ, ए एजेंट है और बी एंड सी प्रिंसिपल है। ठीक है, या और अगर मैं बात करूं बी की, बी एजेंट है और ए एंड सी प्रिंसिपल है।
या सी एजेंट है, सी एजेंट है, बट कितना, किसका, ए एंड बी प्रिंसिपल है। This is known as mutual agency. मैं तेरा एजेंट तू मेरा एजेंट, मैं तेरा एजेंट तू मेरा एजेंट, मैं तेरा एजेंट तू मेरा एजेंट। समझ रहे हो क्या, क्या बात समझ रहे हो? जब एक पार्टनर दूसरे पार्टनर्स का एजेंट, म्यूचुअल एजेंसी का मतलब यही है, एक पार्टनर दूसरे पार्टनर्स का एजेंट है और दूसरे पार्टनर इसके एजेंट है। This is known as mutual agency. And how it is different from normal agency? Normal agency में एक प्रिंसिपल होता है और उसका एजेंट होता है, बट ये पर्सन इसका प्रिंसिपल नहीं है। बट म्यूचुअल एजेंसी में दोनों ही एक दूसरे के प्रिंसिपल नहीं है और दोनों ही एक दूसरे के एजेंट भी माने जाते हैं। क्या ये पॉइंट क्लियर हो गया? अब म्यूचुअल एजेंसी आती है बेटा सेक्शन 18 से। बट मैंने अभी आपको बताया कि भैया आपके पास क्या होनी चाहिए, अगर आप किसी के बिहाफ पे काम कर रहे हो तो आपके पास क्या होनी चाहिए, एज अ एजेंट आपके पास अथॉरिटी होनी चाहिए, क्योंकि आप अपनी अथॉरिटी से कभी बाहर काम नहीं कर सकते। आप अपनी अथॉरिटी से बाहर काम नहीं कर सकते हैं अगर आप एक एजेंट हैं। अब यहां पे अथॉरिटी कहां से आएगी, तो लॉ कहता है यहां पे दो टाइप की अथॉरिटीज दूंगा। एक होगी एक्सप्रेस अथॉरिटी जो आपने खुद से दी है, और एक होगी इंप्लाइड अथॉरिटी जो लॉ ने दी है। एक होगी, मजा नहीं आ रहा क्या, रुको, हाँ, तो यानी हर पार्टनर के पास अथॉरिटी होगी, कौन सी, एक्सप्रेस अथॉरिटी जो हमने कैसे दी है, बाय कॉन्ट्रैक्ट दी होगी, बाय कॉन्ट्रैक्ट से दी होगी। और एक होगी बेटा इंप्लाइड अथॉरिटी, इंप्लाइड अथॉरिटी जो कैसे आएगी बेटा, बाय लॉ मिलेगी आपको, बाय लॉ, ठीक है, ओके सर, ओके। तो express authority, implied authority clear है। एक बार म्यूचुअल एजेंसी रीड कर लेते हैं, ये तो बता दिया ना कंसेप्ट, एजेंट कॉन्सेप्ट। एक बार सेक्शन 18 पढ़ लेते हैं क्या कहता है। सेक्शन 18 बोलता है subject to the provisions of this act, a partner is the agent of the firm, partner is the agent of the firm for the purpose of the business of the firm. यानी एक पार्टनर दूसरे पार्टनर का एजेंट तो है, लेकिन किस पर्पस के लिए, only and only for the purpose of business. यानी वो अगर पर्सनल कोई काम कर रहा है तो प्रिंसिपल एजेंट नहीं, रिलेशन नहीं रहेगी। For the purpose, for the purpose of business, for the purpose of business, सिर्फ बिजनेस के पर्पस के लिए एक दूसरे के एजेंट है, पर्सनल पर्पस के लिए एक दूसरे के लिए एजेंट माने नहीं जाएंगे, एक दूसरे के एजेंट नहीं माने जाएंगे। एजेंट कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझा दिया।
टाइप्स ऑफ अथॉरिटी भी बता दिया, एक्सप्रेस अथॉरिटी, इंप्लाइड अथॉरिटी। हाँ, अब कई बच्चा सर एजेंट में क्या डिफरेंस होता है और पार्टनर में क्या डिफरेंस होता है? मेरा बेटा एजेंट हम तब कहते हैं जब सिर्फ एक ही टाइप की रिलेशन है, प्रिंसिपल और एजेंट, एक प्रिंसिपल है एक एजेंट है। बट पार्टनर कब? जब प्रिंसिपल एजेंट और एजेंट प्रिंसिपल वो दोनों का एक्ट कर रहा है तो पार्टनर के पास दोनों चीजें होती है। और एजेंट का कोई इंटरेस्ट नहीं होता है। <coughs> एजेंट का, जैसे हमने एग्जांपल लिया था, तो एजेंट का उस घर में कोई इंटरेस्ट नहीं था। एजेंट का कहां गया वो एग्जांपल? एजेंट का यानी जेड का इस घर में कोई इंटरेस्ट नहीं है, ये घर उसका नहीं है, करेक्ट। लेकिन पार्टनरशिप में एबीसी पार्टनर्स का तीनों का ही पार्टनरशिप में इंटरेस्ट होता है, बिजनेस में प्रॉपर्टी उन्हीं के नाम पे होती है, हाँ या ना? तो वो भी एक डिफरेंस होता है एजेंट और पार्टनर में, एजेंट और पार्टनर में, ठीक है। ओके सर, ओके सर, बात समझ गई सर, हमें बात हमें समझ गई। तो now what is implied authority? तो इंप्लाइड अथॉरिटी क्या होती है? The authority of a partner to bind the firm, यानी एक पार्टनर कोई काम करके बाकी पार्टनर्स को बाइंड कर सकता है, is called implied authority, is called implied authority. मैंने स्टार्टिंग में ही म्यूचुअल एजेंसी का मतलब दो एग्जांपल से समझाया हुआ है, I hope आपको याद होगा, करेक्ट। अब लॉ कहता है, देखना, लॉ कहता है इंप्लाइड अथॉरिटी बहुत वास्ट है, यानी बिजनेस में अगर आप कोई भी काम करोगे, बिजनेस में अगर आप कोई भी काम करोगे, बिजनेस में अगर आप कोई भी काम करोगे तो वो इंप्लाइड अथॉरिटी का पार्ट बन सकता है। लेकिन ये एक्ट्स, लेकिन ये एक्ट्स कभी भी इंप्लाइड अथॉरिटी का पार्ट नहीं बनेंगे। क्या क्या, यानी पार्टनर कुछ काम इंप्लाइड अथॉरिटी से कर सकता है क्योंकि लॉ ने उसको अथॉरिटी दी हुई है कि वो दूसरे पार्टनर के बिहाफ पे एक्ट कर सकता है, बट कुछ काम लॉ ने कहा इंप्लाइड अथॉरिटी में नहीं आएंगे, यानी ये कब मिलेंगे? सिर्फ एक्सप्रेस अथॉरिटी से ही मिल सकते हैं। That is submit a dispute, ये इंपॉर्टेंट है, लिस्ट बार बार पूछी जाती है कि क्या क्या पार्टनर की इंप्लाइड अथॉरिटी में नहीं आता है, यानी उसको उसकी एक्सप्रेस अथॉरिटी ही लेनी पड़ती है। Submit a dispute relating to the business of the firm to arbitration. आप कोई भी लड़ाई, आप कोई भी लड़ाई जो डिस्प्यूट है फर्म का, वो आर्बिट्रेशन के लिए नहीं ले जा सकते। Second, open a bank account on behalf of the firm. आप अपने नाम पे फर्म का बैंक अकाउंट नहीं खुलवा सकते हैं, आपको इसके लिए एक्सप्रेस अथॉरिटी चाहिए होगी बाकी सारे पार्टनर से। कॉम्प्रोमाइज, अगर कोई फर्म का पैसा किसी से लेना है तो आप उसको कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते, यानी अगर किसी से सौ रुपए लेने हैं तो आप उससे अस्सी रुपए नहीं ले सकते, या रेलिंक्विश मतलब पूरा ही माफ कर देना कि सौ रुपए लेने थे, अरे जा तुझसे क्या लूंगा, पूरे के पूरे पैसे माफ नहीं कर सकते, ये पावर आपकी अथॉरिटी में नहीं है। अगर कोई केस फर्म ने फाइल करा था, आप जाके उसे विड्रॉ नहीं कर सकते फर्म के बिहाफ पे, आप उस केस को वापस नहीं ले सकते हो।
Admit any liability in a suit. अगर कोई केस फर्म के अगेंस्ट चल रहा था और फर्म में ये बोला गया कि भैया कोई पैसा देना है तो आप उसको एडमिट नहीं कर सकते हो, ठीक है। आप कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी भी फर्म के नाम पे नहीं खरीद सकते हो जब तक आपके पास एक्सप्रेस अथॉरिटी नहीं है। आप कोई इमूवेबल प्रॉपर्टी ट्रांसफर भी नहीं कर सकते हो। यानी ये सारे एक्ट्स इंप्लाइड अथॉरिटी का पार्ट नहीं है, इसीलिए ये सारे एक्ट जो होते हैं वो, ये जो सारे एक्ट्स होते हैं वो एक्सप्रेस अथॉरिटी से ही मिलते हैं। नॉर्मली, नॉर्मली एक पार्टनर बिजनेस के नॉर्मल ट्रांजैक्शन में सारी चीजें कर सकता है। नॉर्मली एक पार्टनर बिजनेस के नॉर्मल ट्रांजैक्शंस में सारी चीजें कर सकता है, बट ये एक्ट जो पीछे लिखे हुए हैं ये इंप्लाइड अथॉरिटी में कवर नहीं है। यानी ये तभी कर सकता है एक पार्टनर जब उसके पास या तो इनकी एक्सप्रेस अथॉरिटी हो या सारे पार्टनर्स का अप्रूवल लेके आया हो। Simple. Okay sir, mode of doing act to bind the firm. अब एक पार्टनर, मान लो हमारी समोसे की दुकान थी, तो समोसे के लिए आलू लगते हैं, तो मैं दुकान पे गया किसी की और समोसे, अ, आलू लिए, आलू खरीदे। ये कैसे पता चलता है कि ये आलू मैंने अपने घर के लिए खरीदे हैं या ये आलू मैंने बिजनेस के लिए खरीदे हैं? क्योंकि मैं तो घर के लिए भी ले सकता हूं दुकान से और मैं बिजनेस के लिए भी ले सकता हूं। तो पता कैसे चलता है? यही पार्टनर एक दिन दुकान पे जाता है तो मानते हैं कि फर्म के लिए लिया है, और एक दिन दुकान पे जाता है तो मानते हैं कि, मानते हैं कि किसके लिए लिया है, घर के लिए लिया है। तो लॉ कहता है सेक्शन 22 से आपको पता चलेगा कि अगर आप ये फर्म के लिए ले रहे हैं तो आपको कोई ऐसा काम या कोई डॉक्यूमेंट बनाना पड़ेगा, एग्जीक्यूट करना पड़ेगा जिसपे कि आपको पता चले कि हमने फर्म से, नॉर्मली जब हम फर्म के लिए काम करते हैं तो उनके लेटर हेड पे साइन करके देते हैं, लेटर हेड से ऑर्डर देते हैं कि भैया ये लो लेटर हेड पर दिया है, ये प्रूफ है कि मैं फर्म के लिए लेने आया हूं। या आपकी इंटेंशन भी है। कई लोग अगर छोटा मोटा कॉन्ट्रैक्ट होता है, जैसे चाय मंगानी है, अब चाय के लेटर हेड पे देके मंगाऊंगा क्या? अगर फर्म में पार्टनर्स के लिए चाय मंगानी है तो क्या लेटर हेड पे मंगाऊंगा? नहीं ना। With an intention to bind the firm, अगर आपकी इंटेंशन है आप बता देंगे तो हम मान लेंगे कि आपने फर्म के लिए ही ये काम किया है, फर्म के लिए ही काम किया है। ठीक है, एक एग्जाम्पल लेते हैं, बहुत प्यारा एग्जाम्पल है, बड़ा प्यारा एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल क्या बोलता है, एक्स एक पार्टनर है फर्म में ऑफ सॉलिसिटर। सॉलिसिटर कौन से होते हैं? एडवोकेट। एक्स एक पार्टनर है जो एडवोकेट की फर्म है। एक्स ने उधार लिया पैसा, एक्स ने पैसा उधार लिया और पैसा उधार लेके एक प्रोमिसरी नोट दिया। प्रोमिसरी नोट मतलब वादा करा, फर्म के नाम पे एक प्रोमिसरी नोट दिया कि मैं वादा करता हूं बिना अथॉरिटी के, बिना अथॉरिटी के उसने ये वादा कर दिया कि मैं वापस कर दूंगा। The other partners are not liable on this note, other partner liable नहीं होंगे क्योंकि ये ऑर्डिनरी बिजनेस, देखो इंप्लाइड अथॉरिटी जो होती है ना, वो सिर्फ और सिर्फ ऑर्डिनरी बिजनेस पे काम करती है। सिर्फ और सिर्फ किस पे काम करती है? जो बिजनेस का नॉर्मल है। एडवोकेट्स का बिजनेस उधार लेना है, प्रोमिसरी नोट इशू करना है, the answer is no. Advocate का बिजनेस है कि भैया वो अपने क्लाइंट्स को लीगल मसले सॉल्व करें, है ना। वो ट्रांजैक्शन होती तो हम कहते कि इंप्लाइड अथॉरिटी काम करिए, यहाँ पे इंप्लाइड अथॉरिटी काम नहीं करेगी, इसलिए बाकी लोग उस प्रोमिसरी नोट के लिए लायबल नहीं होंगे, एक्स को ही पैसे अपनी जेब से देने पड़ेंगे। बट अगर यही पार्टनरशिप फर्म का बिजनेस बैंकर्स का बिजनेस होता, पैसा उधार लेके लोगों को, यानी पैसा लोगों से डिपॉजिट लेके लोगों को बांटना, इंटरेस्ट पे देना, तो फिर ये नॉर्मल ट्रांजैक्शन हो जाती और ये वाला जो ट्रांजैक्शन होता ये बाकी पार्टनर्स को बाइंड कर देता। यही बात बेटा मैंने पिछली स्लाइड में लिखी हुई है, normal transaction versus special transaction, यानी इंप्लाइड अथॉरिटी सिर्फ नॉर्मल ट्रांजैक्शन में काम करती है, स्पेशल ट्रांजैक्शन में काम नहीं करती है। अगर आपका वो नॉर्मल ट्रांजैक्शन आपके बिजनेस में रूटीन एक्टिविटी है तो वहां पे इंप्लाइड अथॉरिटी काम कर जाएगी, बट अगर वो स्पेशल एक्टिविटी है तो वहां पे इंप्लाइड अथॉरिटी काम नहीं करेगी। एंड क्या it differ, it differ from business to business, क्या नॉर्मल है क्या स्पेशल है वो डिफर करता है। अगर मेरी समोसे की दुकान है और मैं फर्नीचर बेच रहा हूं, वो मेरा रोज का काम नहीं है, तो वहां पे मेरी इंप्लाइड अथॉरिटी काम नहीं करती है। लेकिन अगर मेरी फर्नीचर की दुकान है और मैं फर्नीचर बेच रहा हूं तो that will be a normal activity for my business. तो इंप्लाइड अथॉरिटी सिर्फ काम करती है कहां पर? इंप्लाइड अथॉरिटी सिर्फ कहां काम करती है बेटा? सिर्फ नॉर्मल ट्रांजैक्शन में काम करती है, स्पेशल ट्रांजैक्शन में काम नहीं करती। लेकिन इसका भी एक एक्सेप्शन है, अगर आपकी पार्टनरशिप जनरल कॉमर्शियल नेचर की है तो लॉ कहता है फिर सारी ही ट्रांजैक्शंस आपकी क्या हो जाती हैं, नॉर्मल हो जाती है। अगर आपकी कौन सी है कि आपकी अगर बिजनेस का नेचर ही जनरल कॉमर्शियल है कि कुछ भी करो तो फिर आप कुछ भी कर सकते हो, चाहे प्लेज करो, चाहे सेल करो, चाहे गुड्स करो, चाहे पैसा उधार लो, चाहे इंडोर्स करो, सारी चीजें आप कर सकते हो, सब इंप्लाइड अथॉरिटी में आएगा। लेकिन only one exception, that is general. Normally आपकी बिजनेस की ट्रांजैक्शन को ऑर्डिनरी और स्पेशल में बांटा जाता है। ऑर्डिनरी इंप्लाइड अथॉरिटी में है और स्पेशल ट्रांजैक्शन इंप्लाइड अथॉरिटी में नहीं है, करेक्ट। उसके बाद हाँ, उसके बाद लेकिन अगर जनरल कॉमर्शियल नेचर है तो आप सारी ट्रांजैक्शन आपकी नॉर्मली मानी जाती है और ये सारी चीजें आप कर सकते हैं, ये सारी चीजें आप कर सकते हैं। क्लियर है क्या? क्या आपकी इंप्लाइड अथॉरिटी को बढ़ाया घटाया जा सकता है या नहीं? क्या आपकी इंप्लाइड अथॉरिटी को बढ़ाया जा सकता है? क्योंकि हम जानते हैं कि इंप्लाइड अथॉरिटी में आ, वो एक्टिविटीज नहीं आती जो सेक्शन 19 में लिखी हुई है, तो क्या वो भी आपको दी जा सकती है? The answer is yes. क्या आपकी इंप्लाइड अथॉरिटी बढ़ाई जा सकती है? यस। क्या आपकी इंप्लाइड अथॉरिटी घटाई जा सकती है? The answer is yes. But इसके में एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, देखना, अगर आपकी इंप्लाइड अथॉरिटी को एक्सटेंड किया गया है या हो सकता है रिड्यूस किया गया हो, ठीक है। But the question is, next question is, is third party aware? क्या थर्ड पार्टी को यह बात पता है? क्योंकि थर्ड पार्टी को कैसे पता चलेगा कि आपने पार्टनर की अथॉरिटी को बढ़ाया या घटा रखा है? उसे लॉ तो पता होगा इंडिया का, बट उसे ये नहीं पता होगा कि एक्सटेंड कर रखा है या रिड्यूस करा हुआ है। सर आपकी राइटिंग, अरे बेटा कितनी तारीफ करोगे मेरी। Is third party aware? अगर वो अवेयर थी कि जो एक्सटेंड हुई हुई है इंप्लाइड अथॉरिटी या रिड्यूस हुई हुई है, then firm is not liable, तो फर्म लाइबल नहीं होगी, firm is not liable. But अगर उसे नहीं पता है और उसने पार्टनर के साथ कराया तो फर्म इज लाइबल। यानी अगर आपने उसकी अथॉरिटी घटा दी थी, वो वो काम नहीं कर सकता था, बट थर्ड पार्टी के साथ उसने फिर भी ट्रांजैक्शन कर लिया, क्योंकि हो सकता है उसे पता हो, हो सकता है ना पता हो। अगर नहीं पता है तो वो फर्म से पैसे लीगली ले सकता है। अगर पता है, एक एग्जांपल ले लेंगे तो समझ जाएगा। कितना बड़ा एग्जाम्पल है यार, मैं तो एग्जाम्पल देख के डर गया हूं। ऐसे बड़े एग्जाम्पल मत लाया करो भाई, बच्चा डर के भाग जाता है यार, बंद कर देता है वीडियो, कहता है इतना बड़ा एग्जाम्पल, ना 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 ना, इतना बड़ा एग्जाम्पल नहीं देखेंगे, देख लो यार। चलो, ए एक पार्टनर है, borrows from B, A partner ने बी से उधार लिए कितने हजार रुपए, in the name of the firm. A ने जो पार्टनर है बी से हजार रुपए उधार लिए in the name of firm, but in excess of his authority and utilise the same in paying off the debts of the firm. उसने अपनी अथॉरिटी से ज्यादा हजार रुपए लिए और यूटिलाइज कर लिए। The fact कि फर्म ने डेट्स लिया हुआ है suggest that it is a trading firm. इससे पता चलता है कि ये एक बैंकिंग फर्म है। And as such it is within the implied authority of A. Implied A की इंप्लाइड अथॉरिटी में था पैसे को उधार लेना, ठीक है, है ना, पैसे को उधार लेना ये ए की इंप्लाइड अथॉरिटी में था। The implied authority may be restricted, हो सकता है आपने ए की अथॉरिटी छीन ली हो, हो सकता है आपने ए की अथॉरिटी छीन ली हो, बट द क्वेश्चन रिमेन कि क्या बी को पता था या नहीं पता था। बी अगर इस बात के बारे में नहीं जानता था कि ए की आपने पावर छीन रखी है तो फर्म लाइबल रहेगी, वो पैसा आपको बी को देना ही पड़ेगा, फर्म को पैसा देना ही पड़ेगा। बट अगर बी को ऑलरेडी पता था कि ए के पास पावर नहीं थी ये कॉन्ट्रैक्ट करने की फर्म के बिहाफ पे, तो फिर वो फर्म से पैसा नहीं लेगा, फिर वो ए से ही पैसा लेगा। इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर देता हूं, बड़े क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट मार्क कर दूं तो एकदम टीचर की धौंस जम जाती है कि देखो बड़े-बड़े सवाल देता है ये हमें, है ना।
ओके चलो अच्छा, अगर कोई इमरजेंसी सिनेरियो आता है तो पार्टनर क्या-क्या कर सकता है? तो पार्टनर वो सारे काम कर सकता है जो फर्म को लॉस से बचाने के लिए एक नॉर्मल ऑर्डिनरी बंदा करता, एक ऑर्डिनरी समझ का बंदा जो भी काम करता उस लॉस को कम करने के लिए, वो सारे काम पार्टनर भी कर सकता है। फिर चाहे उसकी इंप्लाइड अथॉरिटी में आते हो चाहे ना आते हो, वो सारे काम, और उसको रीइंबर्समेंट भी मिलेगा, उसको रीइंबर्समेंट भी मिलेगा। चलो आओ एक क्वेश्चन और आ गया, मैं बड़े क्वेश्चन फिर से आ गया। अरे भाई इतने बड़े क्वेश्चन नहीं लाऊँगा <laughs> डीपीपी में तो बेटा इससे भी बड़े क्वेश्चन मिलेंगे तुम्हें, चिंता मत करो, क्वेश्चंस की कमी नहीं है। A B and C are partners in a firm called ABC firm. एक फर्म थी जिसमें तीन पार्टनर थे। A with the intention of deceiving D, A ने डी को बेवकूफ बनाना था। A supplier of office stationery, उसने बाय करे certain stationery on behalf of the ABC firm. उसने एबीसी फर्म से स्टेशनरी खरीदी, उसने बाय सर्टेन, अच्छा sorry, buy stationery on behalf of ABC firm, यानी उसने एबीसी फर्म के नाम पे ए ने डी से स्टेशनरी खरीद ली। The stationery is of the use in the ordinary course, normal use आती थी फर्म में, लगती ही लगती थी स्टेशनरी, ये ऑर्डिनरी ट्रांजैक्शन है, यानी वो कहना चाह रहे हैं ये एक नॉर्मल ट्रांजैक्शन है, इसे स्पेशल मत समझना। और क्यों कहना चाह रहे हैं? बिकॉज ये दिखाना चाहेंगे कि इंप्लाइड अथॉरिटी में कवर होता है। A does not give the stationery to the firm, A ने स्टेशनरी घर ले गया और फर्म को दी ही नहीं, ली फर्म के नाम पे, ली फर्म के नाम पे, ए ने ली तो स्टेशनरी फर्म के नाम पे, लेकिन घर ले गया उठा के। Instead brings it to his own use. ठीक है, सप्लायर जिसको ये पता ही नहीं था कि उसने पर्सनल यूज कर लिया, उसने पैसे किससे मांगे? उसने जाके पैसे फर्म से मांगे, और फर्म ने पैसे देने से मना कर दिया ये कह के कि स्टेशनरी तो हमें कभी मिली ही नहीं। आपको बताना है कि क्या फर्म सही कह रही है कि मुझे पैसा नहीं देना है, या फर्म गलत कह रही है। सोचो इसके बारे में, फर्म सही कह रही है या फर्म गलत कह रही है, फर्म सही कह रही है या मेरे बेटा फर्म गलत कह रही है। सर नहीं पता सर। चलो लॉजिकली सोचते हैं। फर्म थी एबीसीडी, ए ने जो सामान लिया क्या उसकी इंप्लाइड अथॉरिटी में आता था या नहीं आता था? सर उसकी अथॉरिटी में आता था, तो क्या वो फर्म को बाइंड करेगा? The answer is yes. But आप कहेंगे फर्म ने तो धोखा दिया, ए ने तो धोखा दिया, ए तो अपने पास ले गया है ना। तो लॉ कहेगा ए की एक्टिविटी से फर्म तो बाइंड हो गया, ए की एक्टिविटी से फर्म तो बाइंड हो गया, तो फर्म तो डी को पे करेगा, फर्म तो डी को पैसे स्टेशनरी के देगा, बट मैंने आपको बताया था ना, अगर कोई पार्टनर फ्रॉड करता है जिसकी वजह से फर्म को लॉस होता है तो वो किससे रिकवर कर सकती है? ए से रिकवर कर सकती है। यानी firm will pay to D but it can also recover from A also. यानी फर्म डी को स्टेशनरी का पैसा दे देगा और ए से वो रिकवर कर सकता है लीगली। सेकंड क्वेश्चन कह रहे तुम्हारा आंसर क्या होता अगर आधी स्टेशनरी, आधी स्टेशनरी वो फर्म को दे देता और आधी स्टेशनरी वो खुद यूज करता, तो तुम्हारा आंसर क्या होता? तो भी आंसर सेम ही रहता कि भैया फर्म को तो पूरा ही पैसा देना है और फिर वो ए से आधा पैसा रिकवर कर लेती है ना, क्योंकि आधी स्टेशनरी उसने यूज करी है तो आधा ही पैसा फिर वो ए से रिकवर करती। यही बात हमने आंसर में भी लिखी होगी। The firm's contention is not tenable for the reason that the partner, क्योंकि इंप्लाइड अथॉरिटी यूज करी थी उसने यूजुअल कोर्स में करा था, फर्म को बाइंड करा, thus firm has to pay the price of the goods to D. In the second case also answer हमारा चेंज नहीं होगा, सेम रहेगा, क्योंकि इंप्लाइड अथॉरिटी तो यहां भी काम करेगी। हाउएवर दोनों ही केसेस में पार्टनरशिप जो है वो केस कर सकती है किसके ऊपर, उस पार्टनर के ऊपर जिसने उनके साथ धोखा करा है, जिसने उनके साथ धोखा करा है। और यहां पे हो सकता है एक्सपल्शन भी हो जाए, प्राइस तो ले, हो सकता है एक्सपल्शन भी हो जाए। एक और केस स्टडी, अब कितनी केस स्टडी ले आऊं यार मैं, हाय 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 हाय। हम्म, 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 हम्म। चलो ये होमवर्क दे देता हूं, होमवर्क कुछ चीजें होमवर्क भी दे देनी चाहिए, है ना, होमवर्क है कर लेना, ठीक है। देखा आंसर भी नहीं लाया था, मतलब डिलीट ही करने वाला था मैं, क्योंकि मैंने डीपी में डाल दिया ऑलरेडी, मुझे पता है। तो होमवर्क नहीं भी करा तो चलेगा क्योंकि डीपीपी में डाला हुआ है मैंने, so there is no problem as such, ठीक है, is no problem as such. चलो बहुत प्यारी, अ, सेक्शन आ गया है। सेक्शन बोलता है कि अगर पार्टनर कोई बात बोलता है ऑर्डिनरी कोर्स में बिजनेस के, तो माना जाएगा कि वो फर्म ने बोली है, माना जाएगा कि वो फर्म ने बोली है, बस यही बात ये बोल रहा है। एक एग्जांपल लाया हूं उससे समझ आएंगे। देखो एक्स और वाई पार्टनर्स हैं फर्म में, एक्स और वाई पार्टनर्स है फर्म में, जिनका बिजनेस क्या है, स्पेयर पार्ट्स का है, स्पेयर पार्ट्स का बिजनेस है। जेड आया और कहने लगा कि मुझे अपनी यामाहा बाइक के लिए क्या चाहिए, स्पेयर पार्ट चाहिए। एक्स ने कहा हाँ हाँ, एक्स ने जेड को कहा हाँ हाँ ये लो स्पेयर पार्ट, ये तुम्हारी यामाहा बाइक के लिए ही बना है, इग्नोरेंट अबाउट, और जबकि वाई को इस बारे में नहीं पता था, ठीक है, वाई को इस बारे में नहीं पता था। एक्स ने जेड को एक स्पेयर पार्ट बेचा ये कह के कि ये तुम्हारी यामाहा बाइक के लिए ही बना है। Spare part proves to be unsuitable for the motorcycle. बाद में पता चला कि भैया स्पेयर पार्ट तो यामाहा बाइक के लिए बना ही नहीं है एंड वो डैमेज्ड है।
लॉ कहेगा भले ही एक्स ने जेड को ये बात कह के बेचा था, लेकिन क्योंकि एक दूसरे की एजेंट है तो दोनों एक्स एंड वाई दोनों ही रिस्पॉन्सिबल होंगे इस जेड के लॉस के लिए। तो यही बात है, अगर कोई फैक्ट या रिप्रेजेंटेशन कोई पार्टनर बोलता है ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस में, तो वो पूरे फर्म की लायबिलिटी बन जाती है अगर वो बात बिजनेस में बोलता है तो। बस यही सेक्शन में लिखा हुआ है। और ये सेक्शन, यही वाला एग्जांपल मैंने शुरू में म्यूचुअल एजेंसी का जब स्टार्टिंग में लेक्चर किया था वहां पे एग्जांपल लिया था। सेकंड है, अगर आप कोई बात एक्टिव पार्टनर को बताते हो, अगर आपने कोई बात किसी एक्टिव फर्म के एक्टिव पार्टनर को बताई तो मान लिया जाएगा ये सारी बात, ये बात आपने सारे पार्टनर्स को बता दी है, except in case of fraud. अगर आप एक बात किसी एक पार्टनर को बताते हो तो अगर उस फर्म में चारों पार्टनर हैं और वो पार्टनर जिसको आपने बताई वो एक्टिव पार्टनर है, तो लॉ मानता है आपने ये बात चारों पार्टनर्स को बता दी है, भले ही उन तीनों को सच में पता चले या ना पता चले, because these are the mutual agency दे रहे हैं, एजेंट्स हैं एक दूसरे के, तो एक एजेंट को बता दी तो प्रिंसिपल को तो पता चल ही गई। लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है, दैट इज फ्रॉड। अगर फ्रॉड हुआ है तो फ्रॉड के केस में ये बात एप्लीकेबल नहीं होती है। एक एग्जाम्पल देखेंगे समझ आ जाएगा। देखो, क्यू और आर पार्टनर थे बिजनेस में, जो क्या करते थे, परचेज एंड सेल करते थे सेकंड हैंड गुड्स। आर ने परचेज करी एक सेकंड हैंड कार फर्म के बिहाफ पे एस से, ठीक है, उसकी इंप्लाइड अथॉरिटी में वो खरीद सकता है। In the course of dealing जब वो ये कार खरीद रहा था, एस ने उसे बताया कि ये कार तो चोरी की है एंड ये एक्चुअली में कार एक्स की है। ये एक्चुअली में कार किसकी है, एक्स की है। तो ये बात किसको पता चली, आर को, लेकिन पी और क्यू को ये बात नहीं पता थी। लेकिन लॉ कहेगा अगर आपने एस ने ये बात आर को बताई है तो ये ऑटोमेटिकली किसको पता चल गई, पी और क्यू को भी पता चल गई, और इसके लिए ऑल दी पार्टनर्स अब लायबल होंगे एक्स को, यानी जब रियल ओनर सच में आ जाएगा तो आप उसको लायबल रहेंगे। तीनों को ही अपनी जेब से पैसा देना पड़ेगा उस कार का, क्योंकि आप जानते हैं कि जिसके पास टाइटल नहीं होता वो आगे किसी को टाइटल ट्रांसफर नहीं कर सकता है, तो रियल ओनर को वो वापस करनी पड़ती है, है ना। जो मेरे पास नहीं है वो मैं आपको कैसे दे दूं, याद है कि नहीं वो रूल? यस सर। लेकिन there is only one exception जहां पे हम ऐसा नहीं मानते, अगर फ्रॉड हुआ हो, चाहे एक्टिव फ्रॉड हुआ हो चाहे टैसिट फ्रॉड हुआ, उस केस में हम ये नहीं मानते। So this is the case of fraud, ठीक है। एक बारी पढ़ते हैं इसको भी एग्जांपल को। ए एक पार्टनर है who actively participates in the management of the business of the firm. A एक पार्टनर है जो एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा है in the management of the business of the firm, bought for his firm certain goods while he knew of a particular defect.
ए ने एक एक्टिव पार्टनर है, उसने कुछ सामान खरीदा फर्म के लिए, खरीद सकता है क्या? यस, इंप्लाइड अथॉरिटी में आता है। सर्टेन गुड्स खरीदे, लेकिन उसे पता था कि इसमें क्या है, डिफेक्ट है। अब ए को जब पता था डिफेक्ट है तो लॉ नॉर्मली क्या मानता है? लॉ नॉर्मली ये मानता है कि बाकी पार्टनर जो भी इसके होंगे उन्हें पता चल गया कि ये डिफेक्टिव गुड्स है, लेकिन अगर फ्रॉड है तो फ्रॉड के केस में नहीं। तो देखिएगा, his knowledge as regards the defect ordinary would be constitute, normally कि इसे डिफेक्ट के बारे में पता है तो माना जाएगा बाकी सारे पार्टनर्स को भी डिफेक्ट के बारे में पता ही है, लेकिन अगर ए उस डिफेक्ट को छुपाने की कोशिश करता है, अगर ए बाकी पार्टनर से जानबूझ के वो डिफेक्ट छुपाने की कोशिश करता है अदर पार्टनर से, तो ये केस फ्रॉड का माना जाएगा। और इस केस में क्योंकि ये फ्रॉड का केस है, यहां पर अद, ये नहीं माना जाएगा कि अदर पार्टनर्स को पता था और अदर पार्टनर्स उस गुड्स को रिजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, जैसे ही उन्हें उस डिफेक्ट का पता चलेगा, ठीक है। तो ये दोनों भी हम इंपॉर्टेंट मार्क करा देते हैं। दोनों ही, एक फ्रॉड का केस है जहां पे वो रूल नहीं लगता है और एक बिना फ्रॉड का केस है जहां पे वो रूल लगता है। क्लियर है क्या? यस और नो, जल्दी बताओ। अच्छा, पार्टनर्स की लाइबिलिटी कैसी होती है? पार्टनर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है और यहां पे एक प्यारा सा वर्ड यूज करा हुआ है, ज्वाइंटली एंड सवरली, यानी पार्टनर्स की लाइबिलिटी अनलिमिटेड तो होती है बट नेचर क्या होता है? ज्वाइंटली एंड सवरली, ठीक है, ज्वाइंटली एंड सवरली। ये सेम कॉन्सेप्ट यहां पे लगेगा जो मैंने आपको इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में ज्वाइंट प्रॉमिसर के केस में डेवोल्यूशन ऑफ ज्वाइंट लाइबिलिटीज में सिखाए थे। जितने भी एग्जाम्पल, वो सारे एग्जाम्पल पार्टनरशिप के केस में एज इट इज लगेंगे। वो सारे एग्जाम्पल पार्टनरशिप के केस में एज इट इज लगते हैं, क्योंकि वहां पे भी ज्वाइंट एंड सेवरल होती है और यहां पे भी ज्वाइंट एंड सेवरल होती है। तो जितने भी एग्जाम्पल मैंने वो गोपाल श्याम वाले सिखाए थे, वो सेम एग्जाम्पल पार्टनरशिप के केस में भी लगते हैं। So the partners are jointly and severally responsible, यानी आपको अगर, अगर फर्म ने किसी को 10 लाख रुपए देने हैं तो सारे पार्टनर से भी वो पैसा लिया जा सकता है और किसी एक पार्टनर को भी पकड़ के पूरा पैसा लिया जा सकता है। बट अगर किसी एक पार्टनर से पूरा पैसा ले लिया गया तो वो बाकी पार्टनर से रिकवर कर सकता है। बस यही बात इसमें लिखी हुई है, यही बात मेरे बच्चा इसमें लिखी हुई है, ठीक है, ओके। बाकी एक और पॉइंट है कि भैया आपने फर्म ने किसी का ट्रेडमार्क यूज कर लिया, अगर फर्म ने किसी का ट्रेडमार्क यूज कर लिया तो ट्रेडमार्क लॉ को तोड़ दिया, तो आपको जब भी किसी का ट्रेडमार्क यूज करते हैं तो उसे पेनल्टी भरनी पड़ती है, उसे डैमेजेस देने पड़ते हैं। तो लेकिन जब तक डैमेजेस का केस हुआ तब तक फर्म बंद हो चुकी थी, तो अगर फर्म बंद हो गई तो क्या अब, क्या अब डैमेजेस देने नहीं पड़ेंगे? तो लॉ कहता है भैया इट इज इमैटीरियल, कि डैमेजेस भले ही फर्म के बंद होने के बाद हुए हो, आपको तब भी देने ही पड़ेंगे, आप भाग नहीं सकते हो, आप भाग नहीं सकते हो, ठीक है, ओके। अगर पार्टनर कोई गलत काम करता है तो क्या, अगर पार्टनर कोई गलत काम करता है तो क्या फर्म को पैसे देने पड़ते हैं? The answer is yes. अगर पार्टनर कोई भी गलत काम करता है जो फर्म अपनी इंप्लाइड अथॉरिटी में, जिसकी वजह से फर्म को पैसा देना पड़ सकता है, तो वो देना पड़ेगा, but yes it can be recovered from that partner, it can be recovered from that partner, ठीक है। इसका एक प्यारा सा एग्जांपल है, दो, one of the partner in a coal mine, coal mine में था एक पार्टनर था जो मैनेजर था, उसने क्या करा, नेग्लिजेंस करी, उसने क्या करा, नेग्लिजेंस करी और वो क्या भूल गया, शाफ्ट हटाना भूल गया माइन का properly, in omitting to have the shaft properly fenced, उसने सही से शाफ्ट को, माइन के शाफ्ट को प्रॉपरली फेंसिंग नहीं करी थी, जिसकी वजह से वर्कमैन को इंजरी होगी जो वहाँ फैक्ट्री में काम करते थे। अदर पार्टनर, लॉ कहेगा other partner was also liable for the same, यानी अगर एक पार्टनर गलत करता है तो दूसरा पार्टनर भी, बाकी सारे पार्टनर्स भी लायबल होते हैं, क्योंकि पूरी फर्म लायबल है, ठीक है। बट यस, आप जानते हैं कि नेग्लिजेंस के केस में आप फर्म क्या कर सकती है, दूसरे पार्टनर से पैसा रिकवर कर सकती है, दूसरे पार्टनर से पैसा रिकवर कर सकती है। क्लियर है क्या? यस और नो? यस सर, क्लियर है, ठीक है। ये सेम ही बात लिखी हुई है। ओके, आगे चलते हैं। हाँ, ये आया कुछ इंपॉर्टेंट बात। अगर कोई पार्टनर मिस अप्लाई, गलत इस्तेमाल करता है, किसका, पैसे का या प्रॉपर्टी का, पैसे का या प्रॉपर्टी का जो थर्ड पार्टी से मिली है, है ना। अब पार्टनर को अगर कोई पैसा या प्रॉपर्टी थर्ड पार्टी से मिली है, क्यों मिली है, क्योंकि वो फर्म का पार्टनर है, उसका गलत इस्तेमाल करता है, या फर्म को कोई पैसा या प्रॉपर्टी मिली थी थर्ड पार्टी से और वो उस मनी या प्रॉपर्टी को गलत इस्तेमाल करता है, तो उसको जो भी फर्म ने जो भी लॉस हुआ है वो फर्म को पे करना पड़ता है थर्ड पार्टी को, और थर्ड पार्टी को पे करने के बाद फर्म उसे किससे रिकवर कर सकती है, पार्टनर से रिकवर कर सकती है। बहुत सिंपल सा एग्जांपल है, एबीसी पार्टनर से किस चीज के, कार पार्किंग प्लेस में लोगों से कार पार्किंग करा के पैसे लेते थे। पी ने उस दिन क्या करा, पी ने का, का एक पार्किंग में कार खड़ी हुई थी तो पी ने उस कार को बेच दिया, ठीक है, पी ने नहीं, आ, हाँ, पी ने अपनी कार खड़ी करी और पार्टनर ए ने उस कार को बेच दिया to a stranger. Partner A ने उस कार को स्ट्रेंजर को बेच दिया। अब बताओ ये प्रॉपर्टी कार पार्किंग में क्यों खड़ी थी, ये प्रॉपर्टी किसे मिली थी, ये कार किसको मिली थी, ये कार मिली थी फर्म को, फर्म के पास देके गया था, बट उसे किसने बेच दिया, ए ने बेच दिया। तो अब पी किससे पैसे मांगेगा, पी ए से पैसा नहीं माँगता, P A B and C तीनों से पैसा मांगेगा, वो फर्म से पैसा मांगेगा और फर्म को पैसा देना भी पड़ेगा, फर्म को पैसा देना भी पड़ेगा। बट फर्म जो है वो किससे पैसा मांगेगी, ए से पैसा मांगेगी। स्ट्रेंजर यानी पी अपनी कार का पैसा फर्म से लेगा क्योंकि फर्म के किसी पार्टनर ने उनकी प्रॉपर्टी को मिसअप्लाई कर दिया, और फर्म ये पैसा ए से रिकवर कर सकती है, फर्म ये पैसा ए से रिकवर कर लेगी। हो, फाइनली आखिरकार हम लोग फिनिश कर गए भाई साहब Partnership Act. थोड़ा सा ज्यादा थ्योरेटिकल था, I know, but I hope आपकी अंडरस्टैंडिंग क्लियर होगी होगी, है ना। और जितने भी डीपीपीज में क्वेश्चन है उनको मैंडेटरी मस्ट है करके ही जाना। कोई भी डाउट्स है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, हम अपने जनरल डाउट सेशन में अगली बार ले लेंगे। टाटा बाय बाय। होप आपको इस सेशन में मजा आया होगा और मजे से ज्यादा सब कुछ समझ आ गया होगा जो मैं आपको समझाना चाह रहा था। Thank you.